Hello everyone, how are you all. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से एक बार। महत्वपूर्ण एक प्लेटफॉर्म आपके सामने लाया गया है UPPSC से रिलेटेड। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों, मैं जगदीश चंद्र जांगिड़ आपका जेजे सर फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म UPSC Wallah channel के नए और एक सबसे उत्कृष्ट उपहार इस नए यूट्यूब चैनल के ऊपर हम लेकर आए हैं आपके सामने एक क्रैश कोर्स और रिवीजन कोर्स UPPSC के संदर्भ के अंदर। I hope आप सभी बहुत ही बेहतरीन हैं और ऑडियो विजुअल्स आपको क्लैरिटी के साथ में सुनाई दे रहा है। तो जल्दी से मेरे को कमेंट करके बता देंगे ऑडियो विजुअल्स क्लियर हैं? यस, जल्दी से क्लैरिटी से एक कमेंट कर देंगे कि yes sir, audio video both are clear, so that we can move ahead in the class. Hello everyone, how are you all? Right, नमस्कार नमस्कार नमस्कार, welcome welcome welcome, good afternoon to all of you. All clear, get set and go. कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शंस रहने वाला है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। पहला इंस्ट्रक्शन जो रहने वाला है वो है ये कि you will all have the pen and paper ready with you. आप सभी स्टूडेंट जो हैं अपने साथ में क्या तैयार रखेंगे, पेन और पेपर। और यहां पे जैसा कि आप सब देख पा रहे हैं और थंबनेल में भी देखा होगा, संपूर्ण भूगोल। और यहां पे हम एक प्रिसाइज जो है, आ, उसकी स्टडी करने की कोशिश करेंगे in a form of the swift revision to the pointers, है ना। आपको पॉइंटर्स लिखते जाना है, कोई प्रश्न हो उन्हें भी बेसिकली पूछना है, राइट। बिल्कुल, welcome welcome जिन्होंने ऑब्लाइज किया है आप सभी का स्वागत है इस लाइव सेशन के अंदर। और जो स्टूडेंट्स अभी तक नहीं आए या बाद में इसको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में देख रहे हैं, प्लीज नोट्स बनाते चलिएगा क्लास के साथ साथ में। और अगर कहीं आप क्लास की स्पीड के साथ में, आ, बेसिकली अगर नहीं चल पा रहे हैं और कोई बिंदु आपके लिखने में जो चूक गया है, आपको बिल्कुल उसमें जो है चिंता नहीं करनी है, क्योंकि सारे के सारे यहाँ पे वन शॉट जो है आपकी पूरी वीडियो की पीडीएफ जो है क्लास के एंड के बाद में आपको टेलीग्राम चैनल्स पे अवेलेबल करवाई जाएगी। So you need not worry about it. पूरा का पूरा फोकस जो है आपको खाली पॉइंटर्स, फ्लो चार्ट्स, कीवर्ड्स लिखने पे होना चाहिए और समझने पे होना चाहिए। अगर आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर पाते हैं भूगोल के इस विषयों के बारे में, तो डेफिनेटली यहां पे चार चांद लग जाएंगे। आपके प्रीलिम्स के अंतर्गत पूछे जाने वाले मुख्य प्रश्न जो हैं वो लगभग इन्हीं संदर्भ से पूछे जाएंगे। तो क्या आप सभी लोग तैयार हैं? एक बार फिर से बता दीजिए कि कितना होश में है और कितना जोश में है। Very good afternoon and a very very warm welcome back. चलिए शुरुआत करते हैं ज्योग्राफी का UPPSC स्पेसिफिक सेगमेंट। और इस सेगमेंट के लिए मैं सभी स्टूडेंट्स को बेसिकली कह देना चाहता हूं कि आप सभी स्टूडेंट जो हैं डेफिनेटली यहां पे जो प्रिपरेशन कर रहे हैं या अगले साल यहां पे अगर लिखने वाले हैं या इस साल आप लिखने वाले हैं, दोनों स्टूडेंट्स के लिए 2024 या 2023 दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए यह रेलेवेंट वीडियो रहने वाला है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना है, आपको इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, सारे नोट्स आपको मिलेंगे क्लास के अंत में। राइट, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, क्लास को शुरू करने से पहले मैं ये कहना चाहता हूं कि सर कॉपीराइट डिस्क्लेमर रिलेटेड मैं कुछ इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि सर यहां पे कुछ फेयर यूज के तहत कुछ सामग्री जैसे कुछ फोटोग्राफ्स हैं, कुछ इमेजेस हैं, कुछ वीडियोस हैं, स्टूडेंट्स के लिए बेसिकली मैं लेकर आया हूं for the teaching purposes, for the education and the research purposes only. यहां पे हमारा कोई इंटेंशन नहीं है, एक बोनाफाइड इंटेंशन खाली टीचिंग का है, एक एजुकेशन इंपार्ट हो मेरे भारत के गांव देहात में बैठे हुए बच्चों को उन्हीं विषयों का जो कि एग्जाम में महत्व रखते हैं, उनकी एक संपूर्ण और सकल जो है महत्वता, उनको बेसिकली अंडरस्टैंडिंग, एक समझ डेवलप हो पाए, उसके लिए मैं किस तरीके से अपने टीचिंग मेथड्स में कुछ नए इनोवेशन कर पाऊंगा। बट यहां पे उसका कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट से कोई लेना देना नहीं है। विद बोनाफाइड इंटेंशन हम इस क्लास को आगे लेके जा रहे हैं। सिर्फ टीचिंग और एजुकेशन पर्पज से कुछ क्लिप्स को मैं लेके आऊंगा ताकि जो मैं समझा रहा हूं उसको आप एनिमेशन की मदद से समझ भी पाइएगा। तो इस क्लास को बेसिकली क्या खाली आप रजिस्टर में लिख लेने से ये क्लास खत्म नहीं होगी, इस क्लास में एक समझ बनानी होगी और इस क्लास को आप बीच से देखना नहीं शुरू कीजिएगा। अगर शुरुआत से देख रहे हैं तो अंत तक आप देखेंगे कि यह एक लेयर बाय लेयर है और अंडरस्टैंडिंग शुरुआत की छूट गई तो अंत में भी बेसिकली जो है वह अधूरी रहने वाली है। तो आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है वह शुरुआत से ही बेहतर हो, इसके लिए हमको क्या चाहिए होगा कि सर आप जब क्लास को शुरू कर रहे हैं तभी से सारे पॉइंटर्स को अच्छे से समझे, क्योंकि पहला चैप्टर का कंसेप्ट दूसरे चैप्टर में काम आएगा, पहले और दूसरे का फिर तीसरे में काम आएगा, वन टू थ्री चैप्टर के कंसेप्ट फोर्थ में काम आएंगे। तो एक सीक्वेंस, एक सीरीज है। ज्योग्राफी अपने आप में एक साइंस है, it not less than a math, है ना। तो इसको भी बेसिकली अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए आप यूज कर सकते हैं। I hope you all are clear on that, right. आप सभी स्टूडेंट्स जो हैं यहां पे लिखने के साथ साथ में लिखने के साथ साथ में अंडरस्टैंडिंग के ऊपर भी ज्यादा फोकस करेंगे। और यस, कोई भी डाउट्स आएंगे आप यहां पे देने वाले हैं कमेंट सेक्शन के अंदर, और अगर डाउट गलती से मिस हो जाता है तो again you will be able to paste it, है ना। आप अपने डाउट को वापस पेस्ट कर सकते हैं। कई बार कमेंट्स जो है ऊपर चले जाते हैं, नहीं दिखा जाता है, तो आपके डाउट्स पीछे ना रहे। मेरी कोशिश ये रहेगी कि हर टॉपिक के एंड में मैं आपके डाउट्स लूं। जैसे एक टॉपिक कंप्लीट कराया, उसके एंड में उसके डाउट्स पांच मिनट, एक टॉपिक कंप्लीट फिर उसके डाउट्स पांच minute. I hope this This is quite clear to all of you. चलिए आगे शुरू करते हैं। आपके पास में बेसिक जो है, मैं यहाँ पे इंट्रोडक्शन आपको देना चाहता हूं कि what are all the things जो बेसिकली आपके पास में यूपी के अंतर्गत बेसिकली आपको कंसेप्चुअल वे में समझना है। क्या है आपके पास में, देखिए फैक्ट्स का कोई अंत नहीं है, पर कॉन्सेप्ट्स जो हैं वह सबसे महत्वपूर्ण चीज मैं मानता हूं, क्योंकि एक बार आपके कंसेप्ट्स क्लियर हो गए, एक बार आपके पास में कंसेप्ट्स क्लियर हो गए, आप किसी भी बुक से पढ़ेंगे आपको वो चीज समझ में आएगी, आप किसी भी बेसिकली नोट से पढ़ेंगे वो चीज समझ में आएगी। पर इस क्लास को मैं बेसिकली कहीं भी फैक्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं ले जा रहा हूं कि बेटा फैक्ट को रट लो, फैक्ट रटने नहीं है, फैक्ट को बेसिकली अगर समझने की कोशिश करेंगे तो कंसेप्ट्स के थ्रू किया जा सकता है। तो क्या-क्या पॉइंटर्स हम करने वाले हैं, हम सबसे पहले बेसिकली जो है फिजिकल ज्योग्राफी के कुछ पॉइंटर्स, भौतिक भूगोल के कुछ पॉइंटर्स को यहाँ पे शुरू करने वाले हैं दोस्तों। और भौतिक भूगोल के अंतर्गत बेसिकली यहाँ पे जो देखा गया है कि sir earth, origin of the earth और यूनिवर्स से रिलेटेड बेसिक क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं। तो हम अर्थ से रिलेटेड, अर्थ के शेप से रिलेटेड, अर्थ की मूवमेंट से रिलेटेड जो है क्वेश्चंस यहाँ पे आपके सामने डिस्कस करते रहेंगे। तो I hope that आप लोग भी बेसिकली पूरा साथ देंगे और हम सब मिल करके बहुत ही अच्छे से इस अंडरस्टैंडिंग पे पहुंचेंगे। फिर हम जो है लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, अक्षांश और देशांतर समझेंगे। और फिर यहाँ पे जो है अर्थ के ही, आ, जो किस तरीके से अर्थ की भूपर्पटी या फिर लिथोस्फीयर का निर्माण हुआ है, कैसे ओशियंस कॉन्टिनेंट बने हैं, उसके लिए क्या-क्या थ्योरीज दी गई हैं। आप अगर class seventh, eighth, ninth, tenth की एनसीईआरटीज के थ्रू बेसिकली आपने जाना होगा कि सर यहाँ पे ज्योग्राफी के अंतर्गत दो महत्वपूर्ण सिद्धांत, दो महत्वपूर्ण थ्योरीज जरूर आती हैं सर। सबसे पहली थ्योरी जो है आपके पास में कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी और दूसरी है प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी। इन दोनों थ्योरीज को हम यहाँ पे जानने की कोशिश करने वाले हैं। जिस तरीके से लिथोस्फीयर का निर्माण हुआ, महाद्वीपों का, महासागरों का निर्माण हुआ, उसकी समग्र वैज्ञानिक एक तरीके से परिचर्चा हम आपके सामने लेके आएंगे टू द पॉइंट। तथैव उसके पश्चात हम लेके आने वाले हैं आपके पास में रॉक्स, चट्टान। चट्टानों से रिलेटेड क्या प्रश्न पूछे गए हैं उतने ही संदर्भ में मैं वो सारी चीजें आपके सामने सारगर्भित करूंगा। जहां पे आपके पास में ज्यादा समय देना है वहां ज्यादा समय, जहां कम समय देना है वहां कम समय भी दिया जाएगा। राइट सर, अ, यहाँ पे कॉपी में बना ले जिसका सक्षम वाला लिख रहे हैं, डेफिनेटली आप यहाँ पे फ्लो चार्ट है उसको अलग तरीके से नोट कीजिएगा, क्योंकि यह रिवीजन क्लास है, यह क्रैश कोर्स क्लास है, यह वन शॉट क्लास है, ठीक है। तो यहाँ पे चीजें उतनी स्लो नहीं चलेगी, पेस होगा, तो लिखने पे कम और समझने पे ज्यादा ध्यान देना है आपको। उसके पश्चात बेसिकली हम जिन पॉइंटर्स पे फोकस करने वाले हैं वो रहेगा आपका एटमॉस्फेयर, वायुमंडल। उसके पश्चात है आपके पास में प्रेशर, प्रेशर बेल्ट, दाब व दाब पेटियां। कई सारे क्वेश्चंस इस पे बनते हैं, हर साल पूछे जाते हैं, स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, इनके बारे में समझेंगे। विंड्स हैं उसके बारे में जानेंगे, ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर, ओशनिक करंट्स, इन तमाम चीजों के बारे में हम बेसिक जानकारी लेने की कोशिश करेंगे।
यहां पे मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं, अगर आपके फिजिकल ज्योग्राफी के यह चैप्टर्स कंप्लीट है, उसके पश्चात आप कभी भी indian geography या वर्ल्ड ज्योग्राफी को अगर कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे तो यहां पे सारे के सारे यही टेन ट्वेंटी कंसेप्ट जो हैं वह indian geography पे और वर्ल्ड ज्योग्राफी पे भी लगने वाले। मैं वापस दोहराता हूं, फैक्ट्स रटने नहीं हैं, कंसेप्ट समझने हैं, फैक्ट्स उसी का पार्ट बन जाएगा, फैक्ट्स उसी का पार्ट बनता जाएगा। I hope this point is quite clear to all of you. I hope this point is quite clear to all of you guys, right? चलो, good afternoon, good afternoon to all of you. चलिए आगे बढ़ते हैं। आप सभी लोग हेडिंग लगा सकते हैं आपका chapter number one, chapter number one earth, पृथ्वी। देखिए पृथ्वी के बारे में अगर हम कहने की कोशिश करें, हमारे यूनिवर्स में मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर यहां हमारे पृथ्वी की अगर हम बात करें तो सोलार सिस्टम के अंतर्गत एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेनेट है जो कि गोल्डीलॉक जोन में, हैबिटेबल जोन में स्थित है। पृथ्वी का शेप बेसिकली अगर यहां पे हम बात करें तो शेप ऑफ द अर्थ सबसे पहले पूछा जाता है कि क्या शेप रहा है हमारे अर्थ का। तो सर शेप जो है वह बेसिकली यहां पे कोई पर्टिकुलरली ज्योमेट्रिकल ज्यामिति में कोई शेप नहीं। क्या आप मुझे बता सकते हैं विद्यार्थियों कि ज्यामिति में कौन सा शेप ऐसा दिखता है? क्योंकि हमको जो ग्लोब दिखता है वह बेसिकली एग्जैक्ट स्फेयर दिखाई देता है, राइट? हम उसको एग्जैक्टली बेसिकली स्फेरिकल शेप देते हैं, पर एग्जैक्टली स्फेरिकल तो है नहीं, वह ध्रुवों पे चपटा है, कहीं पे बल्ज है इक्वेटर के आसपास में। तो कभी आपने गिल्ली मिट्टी का ढेला बनाया होगा ना, कभी भी वो क्या नहीं होता, एग्जैक्टली राउंड नहीं होता, वो कहीं से निकला होगा, है ना। यहाँ पे इक्वेटर के ऊपर अर्थ भी इसी तरह प्रसारित रहती है, एक्सपेंडेड रहती है, एक्सटेंडेड रहती है, जबकि पोल्स के ऊपर वो क्या है, फ्लैटेंड है, चपटी रहती है। तो यह जो आकार है पृथ्वी का वह आकार किसी से भी रिलेटेड नहीं है, बिल्कुल आस्था वह भी पढ़ाया जाएगा, आप निश्चिंत रहे बेटा, वह भी चलने वाला है। तो यहां पे पृथ्वी अपने आप में ही एक यूनिक आकार लिए हुए हैं। Number one point, earth has a unique, earth has a unique shape, और उस यूनिक शेप के कारण जो है किसी दूसरे शेप में उसको फिट नहीं कर सकते। अतएव पृथ्वी का जो आकार है उसको भूआभ लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है हम लोग? भू आभ, भू आब लिखा जाता है। पृथ्वी के लिए वर्ड यूज किया जाता है जियो, है ना, तो जियोइड शेप बेसिकली इसका कहा जाता है। अच्छा, इसमें बेसिकली एक और चीज हमको देखने की आ, कोशिश करेंगे कि सर इक्वेटर के आसपास में, विषुवत रेखा के आसपास में आपके पास में यहां पे आप देख पा रहे हैं कि यह एक्सटेंडेड है, यह एक्सटेंडेड है, जबकि पोल्स के आसपास में यह थोड़ी सी फ्लैट नजर आती है हमको, ठीक है ना। तो इस पृथ्वी के प्रसारण का और ध्रुवों के ऊपर चपटे होने का कारण दिया बोला बताया जाता है घूर्णन को। किसको? कि पृथ्वी अपने अक्ष के ऊपर लगातार पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर घूर्णन कर रही हैं, जिसको हम कहते हैं भू जो है आपके पास में भूपरिघूर्णन, ठीक है ना, यह याद रख सकते हैं। अतएव यहाँ पे एग्जैक्ट राउंड शेप नहीं होकर के क्या है, जियोड शेप है अर्थ का। तो पृथ्वी का आकार भूआब है और यहाँ पे अर्थ के शेप के जैसा कोई शेप नहीं है आपके पास में। और यहाँ पे पृथ्वी विषुवत रेखीय क्षेत्र में अधिक प्रसारित है, ध्रुवों पे अधिक चपटी है। यह कई प्रश्नों पत्रों के अंदर पहली बार पूछा गया है कि what do you mean by geoid, या पृथ्वी का शेप निम्न में से कैसा है, है ना, सर्कुलर, एलिप्टिकल, एग शेप्ड और जियोड। तो geoid will be the right answer there. अच्छा, अब यहाँ पे पृथ्वी हम कहते हैं कि सर ये जो केंद्र के अंदर जियोड बाहर की तरफ जो है अपसारित है, कहीं ना कहीं फैली हुई है। अच्छा, यह क्यों फैली हुई है, उसका कारण बताया जाता है दोस्तों, पृथ्वी के घूर्णन के कारण, परिभ्रमण के कारण बाहर की तरफ एक बल लगता है जिसको हम सेंट्रीफ्यूगल अपकेंद्रीय बल कहते हैं, है ना। This is exerted to the centre due to which the earth bulge out the equatorial region. तो इक्वेटर से बाहर की तरफ यहाँ पे यह बल लगने वाला है। तो अर्थ का जो इक्वेटोरियल रेडियस है वह ज्यादा है। अगर हम देखने की कोशिश करें, पोल्स पे तो फ्लैट है और इक्वेटर पे फैला हुआ है, पोल्स पे फ्लैट है, इक्वेटर पे फैला हुआ है। तो जो ये रेडियस है इक्वेटर पे तो ज्यादा है, पोल्स पे कम है, है ना। इक्वेटर पे रेडियस जो है वो ज्यादा है, तो equatorial radius is always more than आपके पास में पोलार रेडियस। क्या ये मैं लिख सकता हूँ, है ना, क्या मैं ये लिख सकता हूँ? डेफिनेटली यह चीज आपके संदर्भ की है और गत वर्षों में भी पूछी गई है। अप्रत्यक्ष तरीके से यह जो स्टेटमेंट्स में आपके पास में पूछी जा चुकी हैं और आपको यह अच्छे से याद हो। इसीलिए हमारा लक्ष्य क्या रहने वाला है कि आप जब भी कोई चीज को पढ़े अच्छे से पढ़े और पढ़ाई के साथ साथ में आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है वह भी मार्वेलस होनी चाहिए, वह भी मार्वेलस होनी चाहिए दोस्तों। चलिए आइए आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। I hope आपने अभी तक यहाँ पे ये लिख दिया होगा कि सर ये ध्रुवीय त्रिज्या कम होती है और विषुवत रेखीय त्रिज्या ज्यादा होती है, कारण होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, अप केंद्रीय बल, ठीक है ना। आपके पास में यह चीज याद रख सकते हैं आप लोग। इक्वेटोरियल रीजन जो है प्रसारित रहता है और ध्रुवों पे जो है बेसिकली अंदर की तरफ बल लगता है, right. <clears throat> Sir economics, <clears throat> right right, new batch आएगा, बहुत जल्दी आएगा। दीपक सर यहाँ पे हैं, नमस्कार दीपक सर। एंड डेफिनेटली आप सभी से एक वादा है कि सर जो आपकी तैयारी है उसको एक नए आयाम पे लेके जाना, एक नई ऊंचाई पे लेके जाना, तो बेस्ट टीम और बेस्ट लीडरशिप के साथ में जो है आपको आगे लेके जाएगा दोस्तों। डेफिनेटली समझ पे ध्यान रखिएगा और सारे फैक्ट्स हैं वह भी उसी के साथ में जुड़ते जाएँगे दोस्तों। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर्स की, तो क्या इसी कारण रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर्स भी जो हैं वो लगभग लगभग पूर्व दिशा की तरफ रहते हैं? यस सर, लगभग लगभग सारे रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर हैं वह भी हमारे इक्वेटोरियल रीजन में जितने भी विषुवत रेखीय क्षेत्र हैं उसके अंदर लगे हैं। और वह जैसे हमारा ये प्यारा भारत है तो भारत के भी पूर्वी तटीय क्षेत्रों के आसपास में बेसिकली जो है वो क्या है, वहां पे हमारे प्रक्षेपास्त्रों को, हमारे सैटेलाइट्स को, हमारे रॉकेट्स को बेसिकली जो है उनका लॉन्चिंग स्टेशन हमेशा इसी साइड में होता है। यही नहीं, हर एक देश बेसिकली इसी बेसिकली इक्विटोरियल सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का यूज लेने के लिए कि सर यहां से अगर मेरे को कोई भी चीज को, सैटेलाइट को, प्रक्षेपास्त्र को छोड़ना है तो वहां पे फ्यूल कम लगेगा, बाहर की तरफ बल लगता है हर चीज के ऊपर, अतएव बेसिकली रॉकेट के ऊपर भी क्या होगा, बाहर की तरफ बल लगेगा। मतलब जो इक्वेटोरियल रीजन में बेसिकली मेरे को यहां पे फोर्स लगाना पड़ेगा वह फोर्स बेसिकली कम होगा ध्रुवीय क्षेत्र से। तो ध्रुवीय क्षेत्र में क्या है, यहां पे फोर्स ज्यादा लगाना पड़ेगा। तो याद करने की कोशिश करना, ये यूरोपियन यूनियन स्पेस एजेंसी वगैरह ये लोग जो है ना, ईएसए, नासा, ये लोग भी अपना इक्वेटोरियल रीजन के अंदर सैटेलाइट्स ला करके फिर लॉन्च करते हैं। क्या कभी आपने आज से पहले ये सारी चीजें सुनी हैं? क्या आपने ये सारी चीजें सुनी हैं कि आपके पास में सैटेलाइट्स जो हैं, नासा के सैटेलाइट्स इसरो रिलीज कर रहा है, यूरोपियन यूनियन के सैटेलाइट्स इसरो रिलीज कर रहा है, फ्रांस के सैटेलाइट्स इसरो रिलीज कर रहा है? तो वो ऐसा क्यों बताया जाता है? क्योंकि सर हमारे सारे सैटेलाइट्स जो प्रक्षेपास्त्र के जो बेसिकली लॉन्च पैड्स हैं वो लॉन्च पैड यहां पे पूर्वी स्थल पे रखे गए। तो एक बार और यह प्रश्न उठ करके आता है आपके सामने कि क्यों हमें बेसिकली ज्यादा से ज्यादा विषुवत रेखीय क्षेत्र के आसपास से यहां पे, अ, लॉन्च पैड्स बनाने चाहिए? तो यहां पे रीजन है आपका आउटवर्ड फोर्स के सर यहां पे हर एक चीज जो है बाहर जाती हुई उस पे पृथ्वी की तरफ कम बल लगेगा, अर्थ की तरफ कम बल लगेगा, क्योंकि यहां पे रेडियस ज्यादा है, अर्थ की सेंटर की तरफ कौन सा फोर्स लगता है, ग्रेविटी, तो यहां पे ग्रेविटी कम फील होगा। प्लस यहां पे बाहर की तरफ एक और बल लग रहा है, अतएव बेसिकली क्या हुआ, खींचने वाला बल तो कम है और बाहर धकेलने वाला बल अच्छा खासा होगा, प्लस रॉकेट का खुद का इंजन काम करेगा, तो कम फ्यूल में जो है वह रॉकेट स्पेस में ऑर्बिट में भेजा जा सकता है। I hope this point is quite clear to all of you. I hope this point is quite clear to all of you. Kindly write it down, kindly write it down कि अर्थ जो है आपके पास में पश्चिम से पूर्व दिशा के अंदर रोटेट होती है, अतएव बेसिकली जो है मुख्य रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर्स जो हैं वह विषुवत रेखीय इक्वेटोरियल रीजन के अंतर्गत ईस्टर्न कोस्ट में लगाए जाते हैं। अब आप कहेंगे सर ईस्ट कोस्ट पे क्यों लगाया, वेस्ट कोस्ट पे क्यों नहीं लगाया यहां पे? अच्छा, देखने की कोशिश कीजिएगा, ईस्ट कोस्ट के आसपास में क्या है, यहां पे आप देखेंगे कि सर बे ऑफ बंगाल है, मतलब अगर वो प्रक्षेपास्त्र, अगर वो रॉकेट फेल भी हो जाता है तो कहां गिरेगा, बे ऑफ बंगाल में, बंगाल की खाड़ी में। पर अगर मैं यहां से सपोज आपके गुजरात से, मुंबई से, बेंगलुरु से उसको मैं लॉन्च करता हूं, सोचो अगर वो फेल हो गया तो वो बेसिकली अर्थ किधर रोटेट कर रही है सर, वेस्ट से ईस्ट, मतलब वो इस तरफ बेसिकली अर्थ आएगी, वो लॉन्च हो रहा है ऊपर, अगर फेल हो गया तो वापस गिरेगा अर्थ हमारे इंडिया के मेनलैंड पे। तो हम कोई भी खतरा भारत की पॉपुलेशन जनमानस पे नहीं लाना चाहते। अगर फेलियर भी होता है तो वह कहां पे होना चाहिए, बंगाल की खाड़ी के अंदर डेफिनेटली। तो इन बिंदुओं को आप लोग जो है अच्छे से समझ सकते हैं। बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल मैं कमेंट्स देख पा रहा हूं, या all points are quite clear to all of you I guess, right.
ये सारे पॉइंटर्स आप लोगों को साथ साथ में लिखने हैं कि रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र जो है विषुवत रेखा के आसपास के क्षेत्र में महाद्वीपों के ईस्टर्न, ईस्टर्न कोस्ट पे रहते हैं। एग्जाम्पल इंडिया का हरिकोटा जो आंध्र प्रदेश के अंदर है, सतीश धवन स्पेस केंद्र, स्पेस सेंटर, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये तमाम जो हैं बिंदुवार आप लोग लिखते हुए जाने वाले हैं। बिल्कुल निश्चिंत रहे, आपको बेसिकली पॉइंटर, जैसे अगर इस स्लाइड को समझाने में मेरे को आपको दो मिनट लग रहे हैं तो आप उन दो मिनट में से बीस सेकंड निकाल करके खाली इतना लिख सकते हैं, equatorial region, west coast, satellite launch pads, example Sriharikota. ये चार शब्द लिखे जा सकते हैं, ये फ्लो पॉइंट्स आपके बने जाएँगे, फ्लो चार्ट्स आपके बने जाएँगे, पॉइंटर्स बनते जाएँगे और इन पॉइंटर्स को आप बाद में आसानी से रिवाइज कर पाएँगे, राइट। डेफिनेटली ये सारी पीडीएफ और कंटेंट आपको अवेलेबल करवाया जाएगा। बहुत मेहनत लगी है इन तमाम चीजों के पीछे। चलिए आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं दोस्तों। तो अभी तक बेसिकली हमने पांच सात पॉइंटर्स क्लियर कर ली हैं आपके। फिर है, क्या हमें पता है कि ये जो अर्थ है हम इसको एग्जैक्टली हमारे मॉडल के लिए, स्टडीज के लिए बेसिकली हम इसको स्फेरिकल शेप देंगे अब से। पर हमें एग्जैक्टली पता है कि अर्थ है क्या, इक्वेटोरियल रीजन में तो बल्ज है बाहर की तरफ और पोल्स के ऊपर यह चपटी है, ध्रुवों पे बेसिकली क्या है, यह फ्लैटेंड है, राइट सर। इक्वेटोरियल रेडियस जो है ज्यादा है, पोलार रेडियस जो है वह कम है, राइट सर। ये सारी चीजें हम लोग समझ में आ चुकी हैं बेहद बेहतरीन तरीके से। पर आगे से हम जब भी अर्थ बनाएँगे तो हम टेढ़ा मेढ़ा गोला नहीं बनाएँगे, हम एग्जाम में भी बनाएँगे तो भी बेसिकली सर्कुलर शेप ही बनाने वाले हैं, so as to, so as to understand it better, right. ये चीज याद रख सकते हैं। तो हमारा बेसिकली अगर देखें ये जो अर्थ है, इस अर्थ का बेसिकली आपके पास में मैं एक लंबवत रेखा खींचूं जो अर्थ को बेसिकली दो भागों में बांटे, तो अर्थ बेसिकली रोटेट तो हो रही है, पृथ्वी की आ, जो है अर्थ जो है रोटेट हो रही है वो अपनी एक्सिस के चारों तरफ हो रही है, पर अर्थ की एक्सिस जो है वो लंबवत रेखा से लगभग साढ़े तेईस डिग्री का कोण पे है, twenty three and half degree के कोण पे यह बेसिकली झुकी हुई है। मतलब ये क्या है, एक इमेजिनरी लाइन है, this is nothing but imaginary line. और इसके चारों तरफ पृथ्वी जो है वह बेसिकली क्या है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ क्या कर रही है, रोटेट कर रही है, रोटेट कर रही है। क्या हमें यह याद रहेगा? Can we remember this? Very important point, very very important point, इसको याद रख सकते हैं, राइट। तो axis of the earth again very important point क्या है आपके पास में, this is inclined, this is tilted twenty-three and half degree from, from the, from the central plane, right. इस पॉइंट को याद रख सकते हैं। इमेजिनरी लाइन आपके पास में अक्ष क्या है, हमारा एक्सिस क्या है, this is nothing but imaginary line. मतलब अर्थ के अंदर आप घुस के देखेंगे तो कोई ऐसी रेखा दिखेगी नहीं, this is just a line around which the earth is rotating. तो imaginary line at which earth rotates, इस लाइन को हम लोग क्या कह रहे हैं, एक्सिस ऑफ अर्थ कह रहे हैं। इसी लाइन को, इसी रेखा को एक्सिस ऑफ अर्थ कह रहे हैं। तो पृथ्वी की धुरी जो है वह लंबवत रेखा से साढ़े तेईस डिग्री के कोण पर झुकी हुई होती है। इस झुकाव को अक्षीय झुकाव कहते हैं। We call this bending as the axial bending, axial bending. तो एक बार प्रश्न पूछा जाता है एक बार प्रश्न पूछा जाता है गत वर्ष के प्रश्न पत्र के अंतर्गत कि Earth is inclined from the from the central plane. आपके पास में यहां पे पूछा गया था कि सर अर्थ जो है अपनी लंबवत रेखा से कितने डिग्री पे झुकी हुई है, 23 एंड हाफ डिग्री। बस यह एक सिंपल सा था। कई लोगों ने कहा कि यार ये क्वेश्चन सिक्स्थ एनसीईआरटी का क्वेश्चन और पीसीएस के एग्जाम में पूछा जाएगा, पूछा गया है, है ना। तो आप ये चीज देख सकते हैं कि चीजें बहुत सिंपल सी पूछी जाती हैं कई बार, है ना, और कई बार बहुत कलिष्ठ भी पूछी जाती है। कलिष्ठ चीजों पे भी हम लोग आने वाले हैं, कलिष्ठ चीजों पे भी जो टफ चीजें होगी उन पे भी हम लोग बात करने वाले हैं। अच्छा, अब हम लोगों को यह चीज पता चल चुका है, तो अब हम पृथ्वी की कक्षा के ऊपर भी बात कर देते हैं कि सर जो हमारी अर्थ है, कि सर वो क्या कर रही है, इंक्लाइंड है, इंक्लाइंड के साढ़े तेईस डिग्री के एंगल के ऊपर, और सर वेस्ट से ईस्ट के अंदर, पश्चिम से पूर्व की दिशा के अंतर्गत रोटेट करिए। ठीक है सर, कहां रोटेट करने के साथ साथ में वह सूर्य की परिक्रमा भी कर रही है। पर सर जिस परिक्रमा कर रही है उस परिक्रमा का जो पथ है, जो ऑर्बिटल पाथ है, जो कक्षा है, वह क्या एग्जैक्टली सर्कुलर है? क्या सन जो है वह सेंटर में है और पृथ्वी उसके चारों तरफ एग्जैक्टली सर्कुलर ऑर्बिट के अंदर जा रही है? नहीं सर, यह सर्कुलर नहीं हो करके एलिप्टिकल ऑर्बिट में जाती है। तो एलिप्टिकल ऑर्बिट को क्या कहते हैं कि सर इसी सर्कल को अगर मैं थोड़ा सा और बढ़ा दूं, और बढ़ा दूं आपके पास में कि सर यहां पे एक बार तो बहुत दूर है और एक बार बहुत ही नजदीक है सूर्य पृथ्वी से, इसको हम लोग एलिप्टिकल ऑर्बिट कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं, एलिप्टिकल ऑर्बिट कहते हैं आपके पास में। तो मतलब आपके पास में पृथ्वी सूर्य की जो परिक्रमा करती है वह किस ऑर्बिट में करती है, किस कक्षा में करती है, दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में करती है। किस कक्षा में करती है, दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में करती है, है ना। आप इस चीज को क्या लिख सकते हैं, एलिप्टिकल ऑर्बिट लिख सकते हैं आपके पास में। आप देख पा रहे हैं पृथ्वी की सूर्य से दूरी, पृथ्वी की सूर्य से दूरी एक बार ज्यादा है, एक बार कम है। मतलब एक अवस्था में जो है पृथ्वी सूर्य के बहुत नजदीक है और एक अवस्था में बहुत ज्यादा दूर है। जब नजदीक वाली अवस्था है 3 जनवरी की अवस्था, जब आपके पास में ये डिस्टेंस जो है 14.7 करोड़ किलोमीटर है। जब आपके पास में ज्यादा डिस्टेंस है, जुलाई वाला दिन है 4 जुलाई वाला, तब 15 करोड़ किलोमीटर का डिस्टेंस है। कितना है, 15.2 करोड़ किलोमीटर का डिस्टेंस है। अच्छा, जब नजदीक होगी, जब नजदीक होगी तब हम इसको कहते हैं उपसौर, सूर्य के नजदीक उपसौर, है ना। इसी को अंग्रेजी में हम कह देंगे perihelion, perihelion. I hope this point is quite clear to all of you. अच्छा, इसके ठीक विपरीत जब सूर्य व पृथ्वी के बीच में सापेक्ष रिलेटिवली ज्यादा डिस्टेंस है, यहां 14.7 करोड़ है, यहां उससे भी ज्यादा आधा करोड़ ज्यादा, मतलब 15.2 करोड़ किलोमीटर का डिस्टेंस है, इसको मैं अपसौर अवस्था या एपिहीलियन अवस्था कहूंगा, है ना। तो पृथ्वी की कक्षा कैसी है, ऑर्बिट कैसी है, सूर्य के चारों तरफ दीर्घवृत्ताकार एलिप्टिकल ऑर्बिट है।
हम्म, एक बार 15.2 करोड़ बहुत ज्यादा दूर है, अतएव अपसौर अवस्था, एपिहेलियन अवस्था। एक बार 14.7 करोड़, अतएव उपसौर अवस्था, पेरिहेलियन अवस्था के अंतर्गत पृथ्वी होगी आपके पास में। तो एक वर्ष आपके पास में पूछा जाता है कि पृथ्वी कौन से महीने में सूर्य से 14.7 करोड़ किलोमीटर दूर रहने वाली है। यहां पे 4 महीने दे दिए गए थे आपके पास में, आप बताने वाले हैं क्या सही आंसर होगा। वहां में एक ऑप्शन यहां पे जनवरी होगा और वो सही होगा। अगर यह इस बार या इस वर्ष या अगले वर्ष पूछ लिया जाए पृथ्वी किस वर्ष जो है सूर्य से लगभग 15.2 करोड़ किलोमीटर्स की दूरी पे होगी, तो ऑब्वियसली आप यहां पे आंसर में जुलाई मार्क करने वाले। क्या यह पॉइंटर्स क्लियर हुए? क्या यह पॉइंटर्स क्लियर हुए? I hope this point is quite clear to all of you. आपके कमेंट्स देख रहा हूं मैं, आप लगातार कमेंट्स करते चले। आपको अगर स्पीड का प्रॉब्लम आ रहा है वो भी हम लोग सॉल्व कर देंगे, है ना। Very soon we are going to solve this as well for all of you. Okay guys, या राइट। चलिए, दीर्घवृत्ताकार कक्षा है, ये पता होना चाहिए आपके पास में। एक स्थायी मार्ग पर प्लैनेट्स चलते हैं, पृथ्वी भी जो प्लैनेट है सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण करती है स्थायी कक्षा के अंतर्गत, है ना। और उस कक्षा का शेप कैसा है, यहाँ पे सर्कुलर ना होकर के एलिप्टिकल है, वृत्त की नहीं, सर्कुलर नहीं, दीर्घवृत्ताकार एलिप्टिकल ऑर्बिट के अंतर्गत है। और डिस्टेंस जो है सूर्य से कभी ज्यादा है कभी कम है, इट कीप ऑन चेंजिंग। मतलब ऐसा नहीं है कि सूर्य से एग्जैक्ट सेम डिस्टेंस के ऊपर जो है अर्थ हर बार है, नहीं सर, अर्थ जो है it will keep on changing the distance. तो एवरेज डिस्टेंस जो है आपके पास में वो लगभग 150 मिलियन किलोमीटर्स के आसपास में, 150 मिलियन किलोमीटर्स के आसपास में। अच्छा, हमने शेप पढ़ा अर्थ का, हमने एक्सियल बैंड देखा, हमने अर्थ की ऑर्बिट देखी। अब हम अर्थ की जो है मूवमेंट्स, मोशंस को जानने की कोशिश करते हैं। अर्थ की जो मूवमेंट्स है दोस्तों वह बेसिकली दो प्रकार की होती है, एक है रोटेशन और एक है रेवोल्यूशन। मतलब एक तो पृथ्वी जो है अपने जो है एक्सियल बैंड के साथ में इस एक्सिस के चारों तरफ, इस अक्ष के चारों तरफ पश्चिम से पूर्व दिशा की तरफ लगातार घूमती रहती हैं, घूमती रहती हैं। चलो सर, अ, अदर टीचर्स का वीडियो फास्ट करके देखता हूं, आपका वीडियो स्लो करके पढ़ना पड़ता है। <laughs> इट इज ए कॉम्प्लीमेंट, <laughs> है ना। इसका मतलब हमारा कंटेंट जो है वो ठूस ठूस के भरा हुआ है क्लास के अंदर, है, आपको निकालना पड़ता है पकड़ पकड़ के। चलो अच्छी बात है, पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, थैंक यू। आगे अटेंशन से पढ़ो इसको। तो यहाँ पे एक तो रोटेट करती है, यहाँ पे घूर्णन करती है, एक रिवॉल्व भी करती है कि सर सूर्य के चारों तरफ एलिप्टिकल ऑर्बिट में घूम भी रही है। तो मतलब पृथ्वी क्या है, कभी घूमर डांस देखा है? श्रुति, आरोही, राहुल, क्या हमने कभी घूमर डांस देखा है? घूमर डांस में क्या होता है आपके पास में, द गर्ल इज है ना, शी इज लाइक, हाँ, अपनी ही जगह पे वो बेसिकली घूम भी रही है, प्लस वो एक सर्कुलर फॉर्मेट में भी घूम रही है, प्लस वो एक सर्कुलर फॉर्मेट में भी घूम रही है। तो यहाँ पे थोड़ा सा अर्थ भी कुछ घूमर परफॉर्म कर रही होती है, कहीं परिभ्रमण के साथ परिक्रमण भी कर रही होती है, वो अपनी जगह पे रोटेट भी कर रही है, सूर्य के चारों तरफ रिवॉल्व भी कर रही है। थोड़ा एग्जाम्पल है, इसको समझने की कोशिश करना दोस्तों। पहला, पहली गति जो है परिभ्रमण, इसको हम लोग अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। तो सर यहाँ पे पृथ्वी अपनी एक्सिस के चारों तरफ है ना, पश्चिम से पूर्व की ओर एक जो है घूर्णन, एक जो है चक्र कब पूरा कर लेती है कि सर तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड के अंदर। अतएव लगभग हम कहते हैं कि सर एक दिन कितने का होता है, एक दिन कितने का होता है सर? हम कहते हैं सर एक दिन तो चौबीस घंटे का होता है, है ना। ये एग्जैक्टली चौबीस घंटे का नहीं है करण भैया, ये कितने घंटे का है? तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड। इसमें अभी भी तीन मिनट और छप्पन सेकंड बाकी है, तीन मिनट और छप्पन सेकंड बाकी है आपके पास में, याद रखेंगे है। तो यहाँ पे जनरली हम लोग ये मान लेते हैं, जनरली ये मान लेते हैं चौबीस घंटे हैं, है ना, सामान्यतः, क्योंकि कौन आदमी जो है तीन, तीन मिनट और छप्पन सेकंड्स का हिसाब रखे, तो बोले चौबीस घंटे कर दो, ना तेरा ना मेरा, चौबीस घंटे, याद आसानी से रहेगा, है, याद आसानी से रहेगा। हाँ सर कल का क्वेश्चन यही था आंसर राइटिंग का, वाह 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 क्या बात है, मजा आया कि नहीं आया फिर अब? सर आज ही देखेंगे अब घूमर डांस, बिल्कुल करिएगा मत, पढ़िए अभी, है ना, शुरुआत में छह सात घंटा अच्छे से पढ़ो, फिर रात को घूमर डांस करना अगर एनर्जी बच जाए तो। चलो भैया, <clears throat> तो यहाँ पे पृथ्वी द्वारा अपनी धुरी पर चारों ओर की जाने वाली गति को परिभ्रमण कहते हैं, राइट। और यहाँ पे जो मोशन ऑफ द अर्थ है अपनी एक्सिस के चारों तरफ, अराउंड इट्स एक्सिस, है ना, अपने अक्ष के चारों तरफ वह घूम रही होती है, है ना, और सूर्य के भी चारों तरफ वह परिक्रमा लगा रही होती है। दोनों मोशन जो है वह लगातार हो रहे हैं, ऐसा नहीं है कि पहले अपना तरफ एक चक्कर मारा फिर सूर्य का एक चक्कर मारा, हाँ, ऐसा नहीं हो रहा है, दोनों चीजें साथ साथ में हो रही होती है, रोटेशन और रेवोल्यूशन साथ साथ में हो रहा होता है। और पृथ्वी के घूमने की दिशा कौन सी है? पृथ्वी के घूमने की दिशा है पश्चिम से पूर्व। पृथ्वी किस दिशा में घूमती है? पहले पूर्वी भाग सूर्य की तरफ जाएगा, फिर पश्चिमी भाग सूर्य की तरफ जाएगा। पृथ्वी वेस्ट से ईस्ट की तरफ मूव हो रही है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ मूव हो रही है। तो पृथ्वी का परिभ्रमण पूरा करने के लिए चौबीस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड का समय लगता है। और अर्थ लगभग जो है इतना ही समय एक दिन के अंदर, हम लोग कहते हैं इसको अर्थ डे कहते हैं। हम लोग क्या कहते हैं इसको? अर्थ डे कहते हैं। चलो सर इसको याद रख सकते हैं। सर आज रात वाला क्लास कैंसिल करवा दीजिए। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, सुनने की कोशिश कीजिए। देखिए हर एक चीज में सिस्टम बहुत जरूरी है भैया, और आप ब्यूरोक्रेट बनने वाले हैं तो आपको तो नियमों से, कायदा कानून से प्रेम होना चाहिए, डिसिप्लिन से प्रेम होना चाहिए, है ना। तो डिसिप्लिन तो यही कहता है हर क्लास अपनी ऑक्सीजन की तरह है, है ना, ऑक्सीजन की तरह है वो। या <clears throat> हाँ अमिता, बिल्कुल आप इसको पढ़ें, अच्छे से पढ़ें। चलो भैया, यह पॉइंट क्लियर हो गया आपके पास में। अभी हम लोग पढ़ते हैं कि इस परिभ्रमण का प्रभाव क्या पड़ता है, इस परिभ्रमण का प्रभाव क्या पड़ता है। अब आप लोगों से अगर मैं प्रश्न पूछता हूं कि मुझे बताइए कि सूर्य किस दिशा में उगता है, तो आप मेरे को क्या जवाब देंगे? आप जवाब देंगे पूर्व में उगता है। फिर मैं कहूंगा सूरज ढलता कहां है? पश्चिम में ढलता है। तेरे को कैसे पता? पापा ने बोला। कैसे पता? सुबह सुबह लोटा लेके पूर्व दिशा की तरफ वो जल चढ़ाते हैं सूर्य को। ओके, दैट्स इट। सिर्फ इसी चीज से सोचने की कोशिश करो, सूर्य पूर्व में ही क्यों उगा और पश्चिम में ही क्यों अस्त हुआ? पॉइंटर अच्छा है, राइट? पॉइंटर अच्छा है ना सोचने के लिए। सर पूर्व में ही क्यों होगा? कारण है पृथ्वी का रोटेशन। सूर्य तो वही है, पृथ्वी जो है पहले अपना, पहले अपना पूर्वी भाग सूर्य की तरफ ले जा रही है, तो सूर्य उदय कहां से हो रहा है? पहले पूर्वी भाग में हुआ, फिर बेसिकली पश्चिमी भाग जो है वहां तक सूर्य पहुंच रहा है। तो हम कहते हैं सूर्य उगा कहां से? सूर्य उगा पूर्व में, है ना। फिर पृथ्वी धीरे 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 रोटेट करती है, सूर्य अस्त कहां हुआ? पश्चिम में। समझ में आई? बिल्कुल, यह याद रख सकते हैं। इसका भी हम लोग पॉइंटर्स बना सकते हैं। It will take 23 and 23 hour 56 minute. अच्छा, क्या यहां पे यह क्लास चलेगी? यस, अगले 5-6 घंटे यह क्लास चलने वाली है। क्या पीडीएफ मिलेगा? हाँ मिलने वाला है। अच्छा, कहां मिलेगा, कैसे मिलेगा, यह मैं क्लास के अंत में बताऊंगा। क्लास के एंड में मैं ये बताने वाला हूं कि यहां पे इसकी पीडीएफ आपको कहां मिलने वाली है। पूरा अटेंशन से पढ़ लो, सारी चीजें फ्री होकर के। अगर तुम पेन साइड में रख के भी बैठ जाओगे ना, पेन और पेपर साइड में भी रख के बैठ जाओगे ना, तो मेरा चैलेंज है कि क्लास के अंत तक तुम्हारा एक्साइटमेंट बना रहेगा, है ना। रात को 8-10 बजे तक जब तक मुझसे पढ़ोगे तब तक तुम्हारा एक्साइटमेंट यूं का यूं जारी रहेगा। तो क्योंकि अर्थ पश्चिम से पूर्व की तरफ रोटेट होती है, पहले पश्चिम का हिस्सा सूर्य की तरफ गया तो सूर्योदय पश्चिम में, पूर्व में, जो पूर्वी हिस्सा सूर्य की तरफ पहले गया तो पूर्व के हिस्से में पहले सूर्योदय हुआ। तो हम लोग कहते हैं sun rises in the, sun rises in the east. तो हम कहते हैं सर सूर्य ईस्ट में तो होगा, फिर वेस्ट में बेसिकली अस्त कैसे हुआ? कभी हम लोग बेसिकली गाड़ी में बैठे हैं, कार में बैठे हैं, तो कार में बैठते हम आगे जाते हैं और पास में पेड़ होता है वो पीछे की तरफ जाता हुआ महसूस होता है। यस, पास वाले घर हमको पीछे की तरफ जाते हुए महसूस होते हैं। यस, हाँ या ना? बिल्कुल होते हैं सर, बिल्कुल यह होते हैं सर आपके पास में। वैसे ही सूर्य कहां से उगा? सूर्य देवता उगे, सूर्य देवता तो अपनी जगह पे ही है, sun is at his point. पर पृथ्वी का कौन सा हिस्सा? पूर्वी हिस्सा, ईस्टर्न पार्ट पहले सूर्य की तरफ जाता है, तो हम कहते हैं सूर्योदय पूर्व से हुआ। फिर पृथ्वी तो लगातार रोटेट हो रही है, मतलब ये ईस्ट का हिस्सा अब धीरे धीरे हटेगा, वेस्ट भी सूर्य की तरफ जाएगा, फिर धीरे धीरे अभी हम लोग मूव हो रहे हैं। मूव कौन हो रहा है? मूव हम हो रहे हैं, पृथ्वी हो रही है, किधर से किधर, कि लगातार पृथ्वी वेस्ट से ईस्ट की तरफ रोटेट हो रही है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ रोटेट हो रही है। सूर्य तो अपनी ही जगह पे बना हुआ है, सूर्य तो अपनी ही जगह पे बना हुआ है, तो ये सूर्य हमको पीछे की तरफ जाता हुआ महसूस होगा। तो हम कहेंगे सूर्य उगता है पर पूर्व से अस्त होता है पश्चिम में, पृथ्वी ईस्ट टू वेस्ट रोटेट करती है। इसी वजह से जब हम गाड़ी में जा रहे होते हैं तो सूर्य पूर्व से पश्चिम की ओर जाता हुआ प्रतीत होता है।
है ना। जैसे हर एक चीज, तो यहाँ पे अर्थ का पूर्वी हिस्सा सूर्य के सामने पहले जाता है, फिर पश्चिम हिस्सा जाता है। यह चीज को याद रख लेना आप लोग, बहुत ही बेसिक सी चीज है, पर कई बार हम खुद नहीं समझा पाते। हम सिर्फ ये कहते हैं कि पूर्व पूर्व है क्योंकि वो पूर्व है, है ना। You are you because you are you, हाँ? नहीं, आपको पता होना चाहिए कि why and who are you, right. चलो ये पॉइंटर्स आपको पता चले, पीछे का तर्क आपको पता चले, यही लक्ष्य था इस क्लास का। अच्छा, इस, इस परिभ्रमण का प्रभाव पश्चिम से पूर्व की ओर परिभ्रमण करती है, सूर्य पूर्व से उदय होता है, पश्चिम में अस्त होता है। यह पॉइंट हमारा क्लियर हो गया। और क्या प्रभाव होगा इसका, और क्या प्रभाव होगा इस रोटेशन की मूवमेंट का? रोटेशन की मूवमेंट का यहाँ पे दिन और रात होता है। पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ चक्र भी लगाती है, पर उससे ऋतु परिवर्तन होता है, पर अपनी अक्ष पे लगातार बेसिकली रोटेट भी कर रही है, रिवॉल्व भी कर रही है। इसके कारण बेसिकली क्या हो रहा होता है, यह यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण गतिविधि हो रही है। इस गतिविधि को हम क्या कहते हैं, परिभ्रमण के कारण, रोटेशन के कारण डे और नाइट होता है, डे और नाइट होता है। पृथ्वी लगातार घूम रही है, सूर्य का प्रकाश जिस भाग पे गिर रहा है वहाँ पे लिट भाग, प्रकाशित भाग दिन होगा, इसके ठीक विपरीत आधे भाग पे सूर्य का प्रकाश नहीं होगा। राइट और रॉन्ग, राइट और रॉन्ग। जैसे अभी यहाँ से सामने से लाइट लगी हुई है, कैमरे के ऊपर लाइट लगी हुई है, वहाँ से मेरे हाथ के ऊपर क्या गिर रहा है, प्रकाश गिर रहा है, तो इसके दूसरी तरफ क्या होगा, डार्कर पार्ट, अप्रकाशित भाग, अनलिट पार्ट, नाइट होगी, यस और नो, वही बात है। और लगातार बेसिकली सपोज यहाँ पे अर्थ अगर रोटेट करे, अर्थ अगर रोटेट करे तो बेसिकली क्या होगा, यहाँ पे वही भाग जहाँ पे कभी रात हुआ करती थी, जैसे ही वो भाग सूर्य की तरफ घूमेगा तो दिन हो जाएगा। तो पृथ्वी के परिभ्रमण के कारण, रोटेशन के कारण डे और नाइट होता है, पृथ्वी के रोटेशन के कारण डे और नाइट होता है। सक्षम बैच अब कॉन्फिडेंस भी हो जाएगा for exam after this one shot, definitely definitely हमारा लक्ष्य वही रहेगा, सक्षम उसी को तो कहते हैं। चलो अच्छा, पृथ्वी के चारों तरफ एक टोटल एक सर्कल सा बन जाएगा, एक सर्कल सा बन जाएगा, और उस सर्कल में बेसिकली क्या होगा, उस सर्कल के एक तरफ का हिस्सा प्रकाशशील जहाँ दिन है, एक तरफ का हिस्सा अंधेरमय जहाँ पे रात होने वाली है। तो इस सर्कल को, इस वृत्त को हम लोग प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन कहते हैं। दिन तथा रात के स्थानों को अलग-अलग करने वाले वृत्त को प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। गत वर्ष का प्रश्न है ये आपके, गत वर्ष का प्रश्न है ये आपके आरोही, यह याद रखो आप लोग, ठीक है। तो अभी तक हमने ये चीज जानी कि सर पृथ्वी के घूमने से क्या होगा। पहली बात हमने जानी कि घूमने की दिशा क्या, घूमने में कितना समय लगा, और फिर हमने ये जानने की कोशिश की कि किसके चारों तरफ घूम रही है, जो एक्सिस है वो कितने डिग्री झुकी हुई है। अच्छा, फिर उस एक्सिस के चारों तरफ घुमाव है वह पश्चिम से पूर्व की तरफ है, तो पश्चिम से पूर्व के कारण क्या हुआ कि सर सूर्य जो है वह पूर्व की तरफ उगता हुआ नजर आता है। अब मेरे को यह चीज बताओ, अब मेरे को एक चीज बताओ, अगर हमारी पृथ्वी कल की तारीख में बोले नहीं मजा नहीं आ रहा, मैं पश्चिम से पूर्व की तरफ नहीं घूमूँगी, अब मैं कहां से घूमूँगी? पूर्व से पश्चिम की तरफ घूमूँगी। विपिन, ऋत्विका, अगर पृथ्वी मेरी कहां से कहां घूमना शुरू कर दे, पश्चिम से पूर्व की जगह पूर्व से पश्चिम की तरफ घूमना शुरू कर दे, तो बताओ सूर्योदय, सूर्योदय सनराइज कहां से होगा? सनराइज फिर कहां से होगा? फिर पश्चिम से सनराइज होगा। जो भाग सूर्य की तरफ पहले जाएगा उस भाग में बेसिकली क्या होगा? सनराइज होगा, राइट? क्या ये याद रख सकते हैं? तो ऐसा ही एक काल्पनिक सवाल बना करके, कंसेप्चुअल सवाल बना करके यहां पे पूछ लिया जाता है आपके एग्जाम में, और यहां पे कई स्टूडेंट्स उसका आंसर नहीं दे पाते हैं, क्योंकि स्टूडेंट्स को तो बेसिकली क्या लगता है, श्रीवास्तव जी स्टूडेंट्स को क्या लगता है यहां पे, शर्मा जी स्टूडेंट्स तो ये जानते हैं सूर्य उदय पूर्व से होगा, फर्क नहीं पड़ता, हम तो लोटा उधर ही, सुबह सुबह सूरज को उधर ही अर्घ देने वाले, बात खत्म, तुम चाहे रोटेशन को घुमा लो ऑपोजिट डायरेक्शन में। पर यहां पे एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन था कि तुमको पता है या नहीं है कि पृथ्वी के घूर्णन के कारण सूर्योदय जो है वो पूर्व से हो रहा है। अगर वह दिशा विपरीत हो जाए, है ना, पश्चिम से पूर्व की जगह पूर्व से पश्चिम हो जाए, तो पश्चिम वाला हिस्सा सूर्य के समय पहले सामने जाएगा, तो पश्चिम से बेसिकली सूर्योदय होगा। यस और नो? यस और नो? बिल्कुल, है ना। पढ़ने में मजा आ रहा है, चीजों के साथ में तर्क को जोड़ा जा रहा है, चीजों के साथ में बेसिकली एलिमेंट्स को जोड़ा जा रहा है जो पास्ट ईयर के अंदर। और अभी तक आपको जानकर के खुशी होनी चाहिए कि आप सिर्फ 20 पेज पे आए हैं और आपने 36 कंसेप्ट्स सीख लिए हैं। हाँ, 36 कॉन्सेप्ट्स बातों ही बातों में, अभी टाइम ही कितना हुआ है, है ना। तो हर मिनट आप जितना मेरे साथ में बने रहेंगे उतने ही कंसेप्ट, और न जाने आप कितनी किताबों और एनसीईआरटीओ के अंदर डूब के तैर के बाहर आकर के फिर वो कंसेप्ट्स को अपनी कॉपी में लेके आएंगे, फिर याद करेंगे नहीं करेंगे, नहीं तो अभी समझ में भी आ रहा है, लिखा भी जा रहा है, सुनाई भी दे रहा है, मजा भी आ रहा है। यस और नो? यस और no? I hope that you all are able to understand. Moving forward sir and ma'am, अब हम यहां पे इस कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस को, इल्यूमिनेशन को क्लियर कर चुके हैं। तो प्रदीप्ति का व्रत क्या है? यह एक काल्पनिक व्रत है और यहां पे पृथ्वी पर तथा दिन रात वाले स्थानों को अलग-अलग करता है। मतलब अर्थ के चारों तरफ, अर्थ के चारों तरफ बेसिकली इस वाले भाग में तो क्या होगा, दिन होगा जो सूर्य के तरफ है, और इस वाले भाग में क्या होगी, नाइट होगी। यहां पे क्या है, नाइट है, यहां पे क्या है, डे है, राइट, दिन और रात। चलो sir, I hope this point is clear. अब हमारे पास में एक और पॉइंटर आपको पता होना चाहिए, एक और पॉइंटर आपको पता होना चाहिए। अब मैं आपके सामने पहले एक कॉन्सेप्ट दे रहा हूं, पहले एक सर ट्रेवल करते करते पढ़ रही हूं, बहुत ही बढ़िया। मैं कह रहा हूं वॉकिंग, जॉगिंग, रनिंग, ट्रैवलिंग करते करते पढ़ना बहुत ही बढ़िया होता है, पर नजर जो है सड़क पे भी बनाए रखना, नहीं तो कुछ और भी हो सकता है, हा? <laughs> चलो आगे ध्यान रखते हैं दोस्तों, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन के बाद में पृथ्वी के परिभ्रमण, घूर्णन, रोटेशन के कारण एक और चीज होती है। क्या चीज होगी, क्या चीज होगी, आइए उसको समझने की कोशिश करते हैं। Yes Sonali, this is a fast track revision, इसको समझने की कोशिश करते हैं। सर आज तैयार और रिवीजन भी हो जा रहा है, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए, तो यहां पे कोरियोलिस बल का निर्माण होता है, है ना, कोरियोलिस फोर्स जिसको कहा जाता है। यहां पे क्या होगा कि सर सेंट, ये कोरियोलिस के ऊपर जब भी कोई भी चीज आपके पास में इक्वेटर पे रोटेट हो रही होती है, जब भी कोई चीज इक्वेटर से रोटेट हो रही होती है, अर्थ पे रोटेट हो रही होती है, अर्थ भी रोटेट हो रही है, तो क्या अर्थ के साथ साथ में हम भी रोटेट हो रहे हैं? अर्थ पे ही तो बैठे हो आप सभी लोग, पृथ्वी पे ही हो, या कोई मेरी लाइव क्लास मून से ले रहा है, या कोई मंगल ग्रह पे बैठा है तो कमेंट करके बताओ, हैं अपन चांद पे हैं सर, है ना। I hope you are not Ganesh Gaitonde, right. तो आप सभी मानव मात्र मेरी तरह इसी गोले पे हैं। तो यहां पे हम लोग बताते हैं कि पृथ्वी भी लगातार घूम रही है, पृथ्वी लगातार जो है पश्चिम से पूर्व दिशा की तरफ घूम रही है। मान लिया सर आपने दस बार बता दिया, अब क्या बताना चाह रहे हो? अब मैं बताना चाह रहा हूं, पृथ्वी पे कोई भी चीज जब लगातार घूर्णन कर रही है, लगातार सर्कुलर मोशन के अंदर गोल गोल घूम रही है, उसके ऊपर एक बल लगता है। हर एक वस्तु जो फ्री फ्लाइंग ऑब्जेक्ट है, जो फ्री फ्लाइंग ऑब्जेक्ट है, जो पृथ्वी पे बैठी है उस पर बल नहीं लग रहा है, जो पृथ्वी से जुड़ी हुई, जैसे अभी मैं पृथ्वी से जुड़ा हुआ, मेरे पांव जो है वो पृथ्वी पे, मेरे पे नहीं लग रहा है, पर अगर मैं एक प्रक्षेपास्त्र छोड़ दूं, अगर मैं एक रॉकेट भेजूं उस पे लगेगा, है ना, अगर मैं एक एरो छोड़ दूं उस पे लगेगा, अगर मैं एक बुलेट छोड़ दूं उस पे लगेगा, अगर मैं हवाओं को, पवनों को देखूं उस पे भी लगेगा। यस और नो, हमें यह चीज तो पता होना चाहिए। तो यहां पे पृथ्वी के इक्वेटर को अगर हम देखें, जीरो डिग्री विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा पृथ्वी को दो गोलार्धों में बांटती हैं, और पृथ्वी के जब ये दो गोलार्धों में पृथ्वी को बांट रही हैं तो हमें क्या पता रहना चाहिए यहां पे, we will be knowing that ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर उत्तरी गोलार्ध, दूसरा दक्षिणी गोलार्ध। यहां पे लग रहा है कोरियोलिस फोर्स। कोई भी चीज जो फ्री फ्लाइंग ऑब्जेक्ट है, फ्री फ्लाइंग ऑब्जेक्ट मतलब पृथ्वी से उसका कोई लेना देना नहीं है, वो अपनी ही गति में उड़ रही है, है ना। जैसे हवाएं चल रही हैं, पवनें, विंड चल रही है आपके पास में, पॉइंट नंबर वन। कोई बैलिस्टिक्स चल रहा है आपके पास में, है ना, जैसे कोई आपके पास में मिसाइल्स हो गए आपके पास में, गन का बुलेट हो गया आपके पास में। फ्री फ्लाइंग ऑब्जेक्ट जो है वह नदर्न हेमिस्फीयर में सीधा नहीं जाकर के राइट दिशा में डिफ्लेक्ट हो गए, सदर्न हेमिस्फीयर में सीधा नहीं जाकर के जब वो उड़ रहे होंगे तब लेफ्ट दिशा में डिफ्लेक्ट हो जाएंगे। तो कोरियोलिस बल भी क्यों लग रहा है? घूर्णन के कारण लग रहा है, रोटेशन के कारण लग रहा है, परिभ्रमण के कारण लग रहा है, राइट, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो यह चीज भी आप लोग याद रख सकते हैं, कोई भी फ्री फ्लाइंग ऑब्जेक्ट होगा वह उत्तरी गोलार्ध में राइट और दक्षिणी गोलार्ध में लेफ्ट की तरफ मुड़ जाएगा। और इक्वेटर के ऊपर जो है यहां पे यह न्यूनतम होगा। जैसे जैसे देख रहे हैं इक्वेटर से, देखो यहां पे इक्वेटर से अगर मैं नॉर्थ पोल की तरफ जाऊं, इक्वेटर से नॉर्थ पोल की तरफ जाऊं तो यहां पे ध्रुव की तरफ जाते जाते देखो ये डिफ्लेक्शन ज्यादा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इक्वेटर से सबसे कम डिफ्लेक्शन है, सबसे कम बेसिकली जो है इनकी दिशा परिवर्तन हो रही है। पर जैसे जैसे मैं ध्रुव की तरफ जा रहा हूं डिफ्लेक्शन जो है इनका पथ में चेंज होना, पाथ में डिफ्लेक्शन चेंजेस आना वो ज्यादा हो रहा है। मतलब इक्वेटर के आसपास में क्या है, कोरियोलिस बल नगण्य, जीरो तो नहीं होता, exactly near to the zero होता है आपके पास में, है ना, न्यूनतम होता है। और जैसे जैसे मैं देखूं ध्रुवों के आसपास में तो अधिकतम होता है, ध्रुवों के आसपास में अधिकतम होता है। देखो ये ज्यादा से ज्यादा ध्रुव की तरफ, पोल्स की तरफ जाते जाते सबसे ज्यादा बैंड देखने को मिल रहा है, सबसे ज्यादा बैंड देखने को मिल रहा है। यस और नो, यह पॉइंट भी क्लियर हो चुका है सर आपके पास में। इसी को कि सर कोई भी free flying object northern hemisphere में राइट में घूम जाएगा, सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट में घूम जाएगा। इसी को बेसिकली हम क्या कहते हैं, कोरियोलिस बल कहते हैं। इसी को फेरल्स लॉ भी कहते हैं। परीक्षा में पूछा गया निम्न में से कौन-कौन से कथन सत्य हैं पृथ्वी के परिभ्रमण के संदर्भ में। एक ये था कि फेरल्स लॉ, फेरल्स लॉ और द फेरल्स फोर्स और the Coriolis force is result of the rotation. Yes, that was correct answer, that was correct statement, right. I hope ये पॉइंट भी क्लियर है। बिल्कुल इंडियन भी होगा, वर्ल्ड भी होगा, फिजिकल भी होगा, है ना, पर उन सबके पॉइंटर्स जो हैं वो फिजिकल में आते हैं, अतएव हम पहले फिजिकल पढ़ रहे हैं। चलिए इसको अगर मैं और बेहतर तरीके से आपको समझाऊं, इसको अगर मैं और बेहतर तरीके से समझाऊं तो मैं कुछ ऐसे समझा पाऊंगा। क्या ये हमारी अर्थ रोटेट हो रही है? यस सर, ये है हमारी अर्थ और ये है हमारी इक्वेटर। ये क्या है हमारी इक्वेटर सर। अब ये हमारी अर्थ है और ये हमारी इक्वेटर है। मेरे को बताओ कि सर यहां से मेरे को पूरा का पूरा एक चक्कर, देखो अर्थ तो एक साथ में रोटेट कर रही है ना, यस और नो? अर्थ एक साथ रोटेट कर रही है कि नहीं कर रही है? ऐसा तो नहीं है कि अर्थ इक्वेटर पे जो है अलग रोटेट कर रही है और नीचे साउथ वाला भाग अलग से रोटेट हो रहा है, नहीं, पूरा अर्थ एक पूरा गोलार्ध है, एक पूरा गोला है और वह जियोइड एक साथ में रोटेट कर रहा है। अब देखो इक्वेटर वाला जो रेडियस होगा क्या उसको फास्ट घूमना होगा? क्या यहां पे गति कुछ फास्ट होगी? बड़ा एरिया है ना, इसको भी 23 घंटे वही 56 मिनट 4 सेकंड में एक चक्र पूरा करना है, रोटेशन पूरा करना है। और यहां पे पोल में बेसिकली पोल की तरफ मैं चला जाऊंगा तो यहां पे क्या हो गया, कम एरिया, कम एरिया होगा आपके पास में, तो कम एरिया को भी बेसिकली वापस वही समय लेना। अब एरिया कम है आपके पास में, अब एरिया कम है पर आपके पास में क्या करना होगा, इसको भी 23 घंटे 56 मिनट और 4 सेकंड में एक चक्र पूरा करना है। अब मेरे को बताओ स्पीड किस कहां पे ज्यादा होगी, अर्थ की रोटेशन की स्पीड कहां ज्यादा होगी, इक्वेटर पे ज्यादा होगी, गोज विदाउट सेइंग इक्वेटर पे ज्यादा होगी, क्योंकि इक्वेटोरियल रेडियस भूमध्य रेखीय त्रिज्या ज्यादा है, भूमध्य रेखीय त्रिज्या ज्यादा है। सपोज मैं कहता हूं यहां पे रेडियस जो है लगभग वो क्या है, जो है वो 200 किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से कोई भी जो है ये इक्वेटर जो है यहां पे अर्थ जो है वह रोटेट कर रही है इक्वेटर के आसपास में। यहां पे रोटेट कर रही है 100 किलोमीटर पर सेकंड, यहां रोटेट कर रही है 50 किलोमीटर पर सेकंड। समझने की कोशिश कर रहे हैं, यह धीरे धीरे हो रहा है, ठीक है ना।
यह धीरे धीरे आपके पास में कम हो रहा है, सबसे ज्यादा यहां पे होगा। अच्छा, यहां पे कोई एक बंदा बैठा है, यहां पे कोई बंदा बैठा है, ठीक है ना, इसकी बंदी यहां पे बैठी, कहां पे, समझने की कोशिश कर रहे हो? यह बेसिकली क्या करते हैं, यह क्या है आपके पास में, यह है मिस्टर मजनू, यह है मिसेस लैला, है ना, और ये कौन है आपके पास में, लैला के पापा। कौन है आपके पास में, लैला's पापा। अब what happens is, यह यहां से बेसिकली क्या करता है, एक पत्थर के अंदर लव लेटर बांधता है एंड he is throwing it, कहां से, इक्वेटर से जो है 20 डिग्री नॉर्थ पे वो फेंकने की कोशिश कर रहा है, बट फ्री फ्लाइंग ऑब्जेक्ट क्या करेंगे, जैसे ही नदर्न पोल में गया, वो तो सोचा कि सीधा कहां जाएगा, श्रीमती जी के पास में, पर गलती से वो क्या हो गया, नदर्न हेमिस्फीयर में डिफ्लेक्ट होकर के कहां पहुंच गया, यहां पे हर एक चीज, क्योंकि यहां पे तो 200 किलोमीटर की स्पीड से फेंका ना, यहां पे वही चीज 200 किलोमीटर की डिस्टेंस है, वो जो पत्थर भी फेंका वो 200 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से ट्रेवल कर रहा है, और वह ट्रेवल करते करते यह लड़की आई 100 किलोमीटर आगे, पर उसने कौन सी स्पीड पे फेंका, उसको पता नहीं था अर्थ का रोटेशनल स्पीड 200 किलोमीटर के हिसाब से घूम रहा है यहाँ पे, तो उसने फेंका, वो गया सीधा उसके पप्पा के पास में। तो लैला जी यहाँ पे, लेटर उनके पप्पा के हाथ में, और दोनों की तबाही सुनिश्चित है। हुआ ये क्यों, फेरल्स लॉ के कारण, फेरल्स लॉ के कारण, क्योंकि यहां पे जो है इक्वेटोरियल रेडियस ज्यादा है, अर्थ का रोटेशन मूवमेंट सबसे ज्यादा स्पीड यहां पे होगा। अब सोचो 200 किलोमीटर की स्पीड से यहां से कोई भी चीज फेंकूंगा तो कहां जाएगी, नॉर्थ तक जाते जाते यहां तक पहुंचेगी, 200 किलोमीटर सीधा नहीं जाएगी, वो राइट में डिफ्लेक्ट हो पाएगी। यह याद रखने की कोशिश कीजिएगा। और सदर्न हेमिस्फीयर में है तो वह बेसिकली जो है लेफ्ट में, क्योंकि इस बार मूवमेंट जो है साउथवर्ड है, साउथवर्ड है तो यह लेफ्ट है, यह राइट है, तो वह लेफ्ट में मूव कर जाएगी। बस यही चीज है। कभी भी आप हमेशा यह याद रखना कि नदर्न हेमिस्फीयर में कोई भी चीज को अगर आप घुमा रहे हैं तो उसको हमेशा राइट में बेंड कर देंगे, और सदर्न हेमिस्फीयर है तो उसको लेफ्ट में बेंड कर देंगे। इसको कोरियोलिस बल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कोरियोलिस बल कहा जाता है। अब इस स्टोरी को हम बस कोरियोलिस बल तक समझेंगे, इसके बाद में क्या हुआ टू बी कंटिन्यूड है, और वह जो है आपको आफ्टर क्लास बताया जाएगा, है ना। उसके आगे की भी कई घटनाएं हैं आईपीसी सीआरपीसी के अंतर्गत हम पढ़ाएंगे लॉ वाला चैनल पे। अभी हम लोग आपको UPPSC वाला चैनल पे पढ़ा रहे हैं। चलो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। चलो सर, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, फोकस फोकस सभी लोग। कोरियोलिस बल मुक्त रूप से गति कर रही वस्तुओं पर लगता है और इस बल के कारण उत्तरी गोलार्ध में वस्तुएं दाईं ओर मुड़ती हैं, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में वस्तुएं बाईं ओर मुड़ती हैं आपके पास में। तो कोरियोलिस बल जो है ये कहां एप्लीकेबल होता है? फ्री मूविंग ऑब्जेक्ट्स पे होता है, है ना। अगर कोई चीज पृथ्वी से जुड़ी हुई है जो मूव कर रही है तो उसके ऊपर नहीं लगेगा। तो क्या इसके ऊपर कोई चीज, कोई वीडियो देखने की कोशिश करें? एक वीडियो देखते हैं, अच्छा खासा वीडियो है आपके पास में जो हमको समझाएगा। इसको फेरल्स लॉ भी करते हैं। को, कोरियोलिस बल जो लग रहा है वो डिफ्लेक्ट कर रहा है चीजों को, तो इसको को-, क्या कहते हैं? फेरल्स लॉ कहते हैं। अच्छा, ये हाईएस्ट कहां है? ध्रुवों पे सबसे ज्यादा है। अच्छा, ये सबसे कम कहां होगा? इक्वेटर पे सबसे कम होगा। तो प्रश्न कई बन सकते हैं, हमने सारे के सारे प्रश्नों को समझने की कोशिश की है। समझ में आया?
क्या सभी स्टूडेंट्स को समझ में आया कोरियोलिस बल क्यों लगा? क्या हुआ, वो लड़की बॉल फेंक रही थी और बॉल सीधी नहीं गई, कहां चली गई? फ्री फ्लाइंग, क्योंकि वो लड़की तो उस, उस लगातार रोटेटिंग ऑब्जेक्ट का हिस्सा थी। वैसे ही आप उस रोटेटिंग ऑब्जेक्ट का हिस्सा हो, अर्थ का हिस्सा हो, पर जैसे ही आप कोई चीज फ्री फ्लाइंग फेंकते हो, चाहे फुटबॉल हो, चाहे विंड्स हो, चाहे बुलेट हो, चाहे पत्थर हो, वो हर चीज क्या कर जाएगी? Free flying object rightward bend कर जाएगा। यस और नो? समझ में आया? किस किस को यहां पे ये पूरा मेथड समझ में आया? तो क्या कभी कोरियोलिस फोर्स को इस तरीके से पढ़ा हमने? आज से पहले कईयों बार कोरियोलिस फोर्स को पढ़ा होगा, पर क्या इस इनोवेटिव तरीके से पढ़ा? मजा आया, उस चीज को जानने का मिला, सीखने को मिला? यस, काफी सारी चीजें नई सीखने को मिलेगी इस सेशन के साथ साथ में आपको। तो कोरियोलिस बल जो है उसके बारे में तमाम जानकारी आपने यहां पे ले ली है भैया। चलिए, तो इस वस्तु की गति अधिक होने पर उस पर लगने वाला कोरियोलिस बल भी बढ़ जाता है। अगर वस्तु धीरे से फेंकी तो डिफ्लेक्शन कम होगा, वस्तु को फेंका जोर से, स्पीड से, तो डिफ्लेक्शन भी ज्यादा होगा, डिफ्लेक्शन भी ज्यादा होगा सर। तो कोरियोलिस बल के कारण ही बेसिकली देखो, जब विंड धीरे धीरे चलती है ना, जब विंड धीरे धीरे चलती है तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट की तरफ घूम जाएगी, सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट की तरफ घूम जाएगी, slowly, no objection milord. But अगर विंड ने पकड़ ली स्पीड, अगर विंड ने पकड़ ली स्पीड, हवा, चक्रवात, तो उस वक्त क्या होगा आपके पास में 200-300 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, अब ज्यादा स्पीड ज्यादा कोरियोलिस बल, अब हवा सीधी जा रही है, थोड़ा बहुत डिफ्लेक्ट नहीं करेगी, ज्यादा डिफ्लेक्ट करेगी। अब हवाएं गोल गोल पानी, कितना कितना पानी लगातार क्या करेगी कोरियोलिस बल के कारण चक्रवात बनाएगी। So if the speed of the object is high then the more Coriolis force is effective on the object. जैसे साइक्लोन और एंटी साइक्लोन्स होते हैं, उसमें क्या होता है, विंड की स्पीड ही तो ज्यादा होती है, विंड्स की स्पीड ही तो ज्यादा होती है, और जब विंड्स की स्पीड ज्यादा होती है बच्चा लोग, तभी तो बेसिकली क्या होता है आपके पास में, विंड्स की स्पीड ज्यादा होने के कारण चक्रवात बनने लगता है। कोरियोलिस बल तो अभी भी चल रहा है, जो हवाएं चल रही है, कोरियोलिस बल तो अभी भी उन पे इफेक्ट हो रहा है, अभी भी उन पे लग रहा है, पर उन पे क्या नहीं लग रहा, ज्यादा स्पीड नहीं होने के कारण कम कोरियोलिस बल लग रहा है। अगर स्पीड ज्यादा पकड़ ली तो ज्यादा डिफ्लेक्शन, और डिफ्लेक्शन धीरे धीरे फिर राइट की तरफ नहीं होगा, फिर बहुत ज्यादा डिफ्लेक्शन होगा, बहुत ज्यादा डिफ्लेक्शन होगा, और हवाएं धीरे धीरे सर्कुलर फॉर्मेट में घूमना शुरू कर देगी। किस फॉर्मेट में घूमना शुरू कर देगी? सर्कुलर फॉर्मेट में घूमना शुरू कर देगी। चलो भैया, ये चीज समझ ली हमने कि सर हवाएं जो हैं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाती हैं। ये तो चीज हमने बहुत बचपन से समझी। जैसे हमको पता है कि सूर्य पूर्व से उगता है, मैं अच्छा बच्चा हूं, गाय हमारी माता है, वैसे हमको ये भी पता है कि हवाएं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाती है, ये तो पता है ना। तो सोचो अगर यहां पे उच्च दाब से निम्न दाब की तरफ जो पवने, जो विंड्स जा रही है, कई बार बेसिकली क्या होता है कि वह क-, पवनों के केंद्र में हाई प्रेशर होता है, कई बार लो प्रेशर होता है। तो साइक्लोन के केंद्र में हमेशा क्या होता है, लो प्रेशर होता है, है ना। जब विंड्स बेसिकली क्या है आपके पास में यहां से ऊपर उठ रही होती है, तो ऊपर उठती हुई पवनें बेसिकली क्या है, सीधी नहीं जाएगी, फिर वो साइक्लिक मूव करेगी। तो यहाँ पे जब भी ऐसा साइक्लोन बनेगा, हवाएँ ऊपर की तरफ उठेगी, लो प्रेशर केंद्र में होगा, साइक्लोन कहलाएगा। उच्च दाब, हाई प्रेशर में तो क्या होगा, हवाएँ चारों तरफ बाहर जाएगी, उच्च दाब से निम्न दाब की तरफ हवाएँ चारों तरफ से बाहर जा रही है। पर इस बार जब हवाएँ चारों तरफ से बाहर निकल रही है ना बच्चा लोग, तो क्या ये एक तरीके से डिफ्लेक्शन करेगा? क्या विंड जा रही है तो क्या यहाँ पे हवाओं की स्पीड ज्यादा होगी? यस। तो यहाँ पे जब चक्रवात के समय, साइक्लोन के समय उच्च दाब हाई प्रेशर केंद्र पे है एंटी साइक्लोन, जब निम्न दाब केंद्र पे है साइक्लोन। तो साइक्लोन एंटी साइक्लोन समझे, साइक्लोन एंटी साइक्लोन समझे, कोरियोलिस बल समझे, स्पीड के कारण अब हवाएँ पूरा सर्कुलर फॉर्मेशन में जा रही है, इसलिए उनको साइक्लोनिक मूवमेंट्स कहा गया है, साइक्लोनिक मूवमेंट्स कहा गया है। I hope you all are able to understand the pointers that I am going to deliver in the class, है ना। यह चीज लिख दी आपने, साइक्लोन क्यों फॉर्मेशन हुआ, कोरियोलिस बल के कारण, है ना। लो प्रेशर से हवाएँ ऊपर की तरफ उठ रही हैं, पर सा-, अगर हवाओं की स्पीड ज्यादा है तो वह हवाएँ बेसिकली क्या, ज्यादा कोरियोलिस बल के कारण साइक्लिक मोमेंट में घूमना शुरू कर देगी। उच्च दाब से निम्न दाब की तरफ हवाएँ जाती हैं चारों तरफ, है ना, और वही हवाएँ अगर सर्कुलर फॉर्मेट में हाई विंड स्पीड के कारण, हाई कोरियोलिस फोर्स के कारण अगर चलना शुरू कर दे तो एंटी साइक्लोन का निर्माण कर लेगी। चलो सर, ये पॉइंट भी क्लियर हुआ। तो हमारे नदर्न हेमिस्फीयर में क्या हो रहा है, हमारे उत्तरी गोलार्ध में क्या हो रहा है? उत्तरी गोलार्ध मतलब समझ पा रहे हैं, जब मैं कह रहा हूँ उत्तरी गोलार्ध तो क्या आप लोग समझ पा रहे हैं? ये हमारा गोला, इस गोले के दो भाग, इक्वेटर, ये है हमारा नदर्न हेमिस्फीयर, ये है हमारा सदर्न हेमिस्फीयर। हमने क्या कहा, नदर्न हेमिस्फीयर में बेसिकली जो है राइट की तरफ, सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट की तरफ बेंड करेगी चीजें कोरियोलिस बल के कारण। ओके, पॉइंट अंडरस्टूड सर। तो यहाँ पे हवाएँ हमेशा किधर से किधर चल रही हैं सर? हाई से लो, हाई से लो, हाई से लो, हाई से लो, समझ में आ गया हमको। पर नदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा कि सर हवाएँ राइटवर्ड बेंड कर रही हैं, हाई से लो की तरफ जाना सीधा नहीं गई, राइटवर्ड बेंड, हाई से लो जाना था सीधा नहीं गई, राइटवर्ड बेंड, सीधा नहीं गई, राइटवर्ड बेंड। अच्छा, इस बार क्या हो गया आपके पास में, क्या आप देख पा रहे हैं हवाओं की ये एक तरह की, की मूवमेंट जो है हवाओं ने पकड़ ली है। हवाएँ जो है एक तरीके से जो है यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव होना शुरू हो गई है। जो ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव होना शुरू हो गई है तो साइक्लोन जब भी नदर्न हेमिस्फीयर में बनेगा, हवाएँ यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बनना शुरू होगी। घड़ी की सुई जिस दिशा में घूमती है ना, घड़ी की सुई जिस दिशा में घूमती है उसके ठीक विपरीत दिशा, उसके ठीक विपरीत दिशा। अच्छा, आ जाओ दक्षिणी गोलार्ध पे, आ जाओ दक्षिणी गोलार्ध पे। दक्षिणी गोलार्ध पे भी क्या है, हवाएँ हमेशा हाई से लो की तरफ ही जाएगी, उत्तरी हो चाहे दक्षिणी गोलार्ध हो, है ना, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। पर इस बार क्या होगा, हवा अपने लेफ्ट में बेंड हो जाएगी, हवा अपने लेफ्ट में बेंड हो जाएगी। हवा को जाना था सीधा हाई से लो, पर इधर जाते वक्त ये राइट ये लेफ्ट, ये हवा इधर की तरफ बेंड हो गई। हवा को जाना था सीधा लेफ्ट में बेंड हो गई, हवा को जाना था सीधा लेफ्ट में बेंड हो गई, हवा को जाना था सीधा लेफ्ट में बेंड हो गई। तो क्या हवाओं का बेसिकली इस तरह का एक सर्कुलर मूवमेंट आपको दिख रहा है?
यस, क्या हवाएं यहां पे जो है साइक्लिक, सॉरी क्लॉकवाइज मूवमेंट आपको दिख रही है? यस, तो यहां पे साइक्लोन्स की दिशाओं से रिलेटेड एक प्रश्न बनता है कि नदर्न हेमिस्फीयर में साइक्लोन्स जो हैं एंटी क्लॉकवाइज होते हैं, जबकि सदर्न हेमिस्फीयर में साइक्लोन्स जो है क्लॉकवाइज होते हैं। समझ में आया? है? समझ में आई बात? क्यों हुआ ये? ये छोटा सा एक स्टेटमेंट दे रखा है सुप्रिया, छोटा सा बेटा एक स्टेटमेंट दे रखा है एनसीईआरटी में। अब उसने कहीं भी बेसिकली इस चीज को एक्सप्लेन नहीं किया है, even in the eleventh physical fundamental of the physical geographic में, है ना। परंतु आपको ये चीज पता होनी चाहिए कहां पे क्यों हो रहा है, है ना, कहां पे क्यों हो रहा है। तो यहां पे साइक्लोन की क्या परिस्थितियां होगी और एंटी साइक्लोन की क्या परिस्थितियां होने वाली। इसका ठीक उल्टा होगा एंटी साइक्लोन। एंटी साइक्लोन क्या है कि सर साइक्लोन के केंद्र में हाई प्रेशर है, साइक्लोन के केंद्र में हाई प्रेशर है। पर अगर नदर्न हेमिस्फीयर की बात करूं, उत्तरी गोलार्ध की अगर मैं बात करूं, यहां पे किसकी बात करूं, नदर्न, नदर्न हेमिस्फीयर के अंदर, तो सर नदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, हवाएं सर हाई प्रेशर से लो प्रेशर बाहर की तरफ जा रही है, पर राइटवर्ड बैंड हो जा रही है। हवाएं हाई से लो पर राइटवर्ड बैंड, लो हाई से लो राइटवर्ड बैंड, हाई से लो पर राइटवर्ड बैंड, हवाएं सर एक साइक्लिक मूवमेंट में जा रही है। तो यहां पे नदर्न हेमिस्फीयर के अंदर यहां पे क्या हो जाएगा आपके पास में, साइक्लोन की जगह जो एंटी साइक्लोन होगा वह क्लॉकवाइज मूवमेंट करेगा, वह क्लॉकवाइज मूवमेंट करेगा। सदर्न हेमिस्फीयर में क्या हो जाएगा सर, सदर्न हेमिस्फीयर में हम सबको पता है कि हर चीज जो है लेफ्टवर्ड मूव होती है, लेफ्टवर्ड मूव होती है। तो यहां पे क्या होगा, हाई से लो तरफ जाते हुए ये इस तरफ से जाना है, पर इस बार बेसिकली क्या है, लेफ्ट की तरफ बैंड, हवा इस तरफ बैंड हो गई, इधर से इधर जाना है पर हवा लेफ्ट की तरफ बैंड, इधर से इधर जाना है, हाई से लो की तरफ जाना है पर हवा लेफ्ट की तरफ बैंड, हाई से लो जाना है पर हवा लेफ्ट की तरफ बैंड हो जाएगी। तो क्या आपके पास में एंटी साइक्लिक मूवमेंट दिख रहा है? ये एक तरह का एंटी साइक्लिक मूवमेंट दिख रहा है, इस तरह का मूवमेंट दिख रहा है क्या सर? एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट दिखा, कैसा है? क्लॉकवाइज मूवमेंट तो होती है घड़ी जब इधर से आए, पर उसके ठीक विपरीत चली जाए तो एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट। हम्म, यह पॉइंट भी आपका क्लियर होना चाहिए। तो यहां पे आपके पास में इसके ठीक विपरीत, बस आप ये याद रख लो, सिर्फ एक पॉइंट आप याद रख लो, सिर्फ एक पॉइंट याद रख लो कि सर नदर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट होती है, नदर्न हेमिस्फीयर में साइक्लोन की एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट होती है, बस इतना सा याद रख लो। उसका ठीक विपरीत सदर्न हेमिस्फीयर में है ना। इस बार बेसिकली हम लोग क्या कर देंगे, आ, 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 एंटी साइक्लोन के अंदर बेसिकली वापस हम क्या बता देंगे कि सर साइक्लोन की जगह एंटी साइक्लोन में आते ही यहाँ पे क्लॉकवाइज मूवमेंट हो जाएगी इसी की, तो एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज, है ना, बिल्कुल शाबाश, पॉइंट क्लियर हो गया। अच्छा, एक और पॉइंट क्लियर हो गया आपका, क्योंकि ऐसे ऐसे कई पॉइंटर्स हम लोग साथ साथ में करते जाएंगे और सारे ये एक ही कंसेप्ट से रिलेटेड है, मतलब ये है तो अलग अलग चैप्टर से रिलेटेड, पर इन सारे चैप्टर्स को हम लोगों ने क्या कर दिया, असेस कर दिया, कंपाइल कर दिया आपके पास्ट ईयर पेपर्स के अनुसार क्या क्या प्रश्न पूछे गए और उसके क्या सिस्टर कंसेप्ट बन सकते हैं, उन तमाम चीजों को मैं यहां पे आपके सामने लेके आ रहा हूं। ठीक है, याद हो गया?
कितनों को याद हो गया ये? पूछ लूंगा मैं, कभी भी पूछ सकता हूं, ठीक है, जवाब देना होगा आप लोगों को, ये आपकी ड्यूटी बनेगी अब। चलो भैया, तो अब हमने क्या कर दिया, अर्थ का रोटेशन कंप्लीट कर दिया, अर्थ का रोटेशन जो है वह कंप्लीट कर दिया कि सर पृथ्वी साढ़े तेईस डिग्री पे इंक्लाइंड है, वह जो है पश्चिम से पूर्व की तरफ रोटेट कर रही है। जनरली आपके पास में क्या होगा कि कुछ पुस्तकों में यह एक पैराग्राफ या दो पैराग्राफ में बात खत्म कर दी जाती है, पर आप जब आ चुके हैं UPPSC Wallah चैनल के ऊपर और पढ़ रहे हैं हमसे, तो डेफिनेटली अब आपने देखा कि जो चीज दो पैराग्राफ में हम भी खत्म कर सकते थे, पर हमने उस चीजों को दस आयामों से जोड़ दिया, गत वर्ष प्रश्नों से जोड़ दिया। यही इस वन शॉट की बेसिकली क्या है, उपयोगिता है, जो आपको एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करवाने वाली है। बिल्कुल क्वेश्चन भी कराएंगे, पर क्वेश्चंस के लिए अगला सेशन है। जो आज मैं पढ़ा रहा हूं इन सब पे बेसिकली पास्ट ईयर पेपर होंगे, उन सब के ऊपर इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी प्रैक्टिस होगी। तो हर सब्जेक्ट के तीन तीन बेसिकली क्लासेस होगी। एक वन शॉट होगा आपके पास में जहां पे सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, एक होगा उन सब्जेक्ट्स के ऊपर, जैसे ज्योग्राफी के ऊपर मेरा अगला जो वीडियो होगा अगले दस दिनों में, सात दिनों में, उस वीडियो में मैं आपके सामने लेके आऊंगा सारे एमसीक्यूज ज्योग्राफी के पिछले दस सालों के। फिर होंगे आपके पास में कुछ आपके पास में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इस वर्ष पूछे जा सकते हैं, तीसरा सेशन। तो ये तीन सेशन अगर आप कंप्लीट कर ले रहे हैं, मजा आ जाएगा आपको, ठीक है ना। चलो पॉइंटर्स क्लियर हैं आपके, पॉइंटर्स क्लियर हैं। चलो अब हम बात करते हैं रेवोल्यूशन की। क्या पृथ्वी जो है सूर्य के चारों तरफ अपनी अक्ष पे बेसिकली क्या है, घूर्णन करती है? यस और नो? घूर्णन करती है सर। तो अब मेरे को ये चीज बताएंगे आप लोग, दिशा क्या है? जो रोटेशन की दिशा है वही रेवोल्यूशन की भी दिशा है, जो परिभ्रमण की दिशा है वही परिक्रमण की भी दिशा है। तो जो परिक्रमा भी हो रही है वह पश्चिम से पूर्व की तरफ की जा रही है, पश्चिम से पूर्व की तरफ की जा रही है आपके पास में। इस पॉइंट को भी आप लोग याद रख लीजिए। तो आपके पास में यह परिभ्रमण, जो परिक्रमण है, रेवोल्यूशन है, वो कब पूरा हो रहा है? तीन सौ पैंसठ दिन वे छह घंटे के अंदर। जनरली हम बेसिकली जो है तीन सौ पैंसठ दिन मानते हैं। ये छह छह घंटे हर चार साल में जोड़ करके जो चौबीस घंटे हो जाते हैं, तो हम लोग हर चौथे साल को लीप वर्ष के रूप में मनाते हैं, जहां पे हम फरवरी के अट्ठाईस की जगह फरवरी को उनतीस दिन की कर देते हैं, एक दिन एक्स्ट्रा हम लोग जोड़ देते हैं, एक दिन जोड़ देते हैं, इसको लीप वर्ष कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लीप वर्ष। आपको पता होना चाहिए। तो आपको लीप वर्ष की कैलकुलेशंस भी पता होनी चाहिए। एक बार आपके पास में एग्जाम में पूछ लिया गया है ना, लीप वर्ष कौन सा था, है ना, आ, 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 आज से जैसे जिस वर्ष परीक्षा है उससे पहले के जो दो सीधा सीधा सी गणित है, आप लोग सीधा याद रखो कि कौन सा लीप वर्ष था कौन सा नहीं था, आपको याद हो जाएगा। वीडियो के कमेंट में लिख के बताओ पिछला लीप वर्ष कौन सा था, which was the last leap year, which was the last leap year. Paper से पहले सब हो जाएगा कविता, डोंट वरी बेटा, है ना, हो जाएगा, पेपर से पहले होगा ये।
राइट, तो रेवोल्यूशन का पता चल गया आपके पास में कि परिक्रमण होता है, अक्ष पे झुकी हुई और अक्ष पे पृथ्वी जो है झुकी भी हुई भी है। इसके कारण क्या होता है दोस्तों? ऋतु परिवर्तन होता है। इसके कारण क्या होता है? ऋतु परिवर्तन होता है आपके पास में रेवोल्यूशन और एक्सियल बेंडिंग के कारण। तो अगर मैं आपसे यह प्रश्न पूछूँ, अगर मैं आपसे यह प्रश्न पूछूँ अश्मी कि ऋतु परिवर्तन पृथ्वी पे देखा गया है? हाँ सर। कि सर पृथ्वी पे कभी सर्दी है, कभी गर्मी है, कभी वसंत है, कभी पतझड़ है, है सर, चार ऋतुएँ देखी जाती है, पर क्यों देखी जाती है? तो उसका कारण आप बोलेंगे सर पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है, पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है। मैं कहूँगा रॉन्ग। मैं क्या कहूँगा? रॉन्ग। क्यों? क्योंकि सूर्य की परिक्रमा के अलावा आपके पास में अक्षीय झुकाव को भी बताना होगा कि सर अगर ये एक्सियल बेंडिंग ना होता, एक्सिस झुकी हुई ना होती, तो पृथ्वी पे, पृथ्वी पे सीजन्स चेंज ना होते, है ना। पृथ्वी पे सीजन चेंज होने का एक महत्वपूर्ण कारक रेवोल्यूशन के साथ साथ पूरा आंसर क्या होगा? रेवोल्यूशन एंड एक्सियल बेंडिंग, है ना। तो आपका परिक्रमण व अक्षीय झुकाव के कारण ऋतु परिवर्तन होता है, यह पूरा इसका जवाब होगा। तो पृथ्वी का जो हिस्सा सूर्य की तरफ झुका होता है वहाँ गर्मियाँ होगी, और जो हिस्सा दूसरी तरफ होगा, सीधी सी बात है, जो हिस्सा सूर्य की तरफ है ज्यादा सन, ज्यादा हीट, तो समर्स गर्मियाँ। दूसरा हिस्सा सूर्य से परे है, कम गर्मी कम हीट, सर्दियाँ होगी वहाँ पे। सीधी सी बात है सर आपके पास में, ठीक है ना। तो यहाँ पे छह महीने, और ध्रुवों पे क्या होगा, पोल्स पे क्या होगा, छह महीने का दिन, छह महीने की रात भी होगी। और यहाँ पे ड्यूरेशन ऑफ द डे जो है वह भी इसके ऊपर निर्भर करता है। तो परिक्रमण के कारण ऋतु परिवर्तन होता है, ध्रुवों पे छह महीने के दिन छह महीने की रातें होती हैं, वह दिन की अवधि बढ़ती घटती रहती है। ये सारी चीजें क्यों हुई? परिक्रमण के कारण, परिक्रमण परिभ्रमण के कारण। तो आपके पास में जब रिवॉल्व कर रही है तो परिक्रमण करिए, परिक्रमा चल रही है आपके पास में यहाँ पे सूर्य की। चलिए सर, तो पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर की जाने वाली गति को परिक्रमण गति कहते हैं। The motion of the earth around sun is is called the revolution. तो यहाँ पे रेवोल्यूशन 365 दिन छह घंटे एक्स्ट्रा होते हैं। तो जो छह घंटे एक्स्ट्रा होते हैं चार वर्षों में जोड़ के यहाँ पे तीन दिन, एक दिन एक्स्ट्रा है, इसको फरवरी का 28 नहीं मान के उनतीसवां दिन एक और ऐड किया जाता है, जिसे लीप वर्ष कहा जाता है। अंतिम लीप वर्ष दो सौ दो हजार बीस था, अगला लीप वर्ष 2024 होने वाला है, अगला लीप वर्ष 2024 होने वाला है। हाँ या ना? बिल्कुल सर। चलिए, तो I hope आप इस चीज को लिखते भी चल रहे हैं। तो रेवोल्यूशन और एक्सियल बेंडिंग के कारण ऋतु परिवर्तन होता है और दिन रात में परिवर्तन होता है और पोल्स पे छह महीना दिन छह महीने की रात होती है। तो जिस तरीके से आपने पृथ्वी के परिभ्रमण के ऊपर रोटेशन के प्रभाव पड़े थे, वैसे ही परिक्रमण रेवोल्यूशन के भी प्रभाव आपको पता होने चाहिए कि आप खड़े खड़े गिना दो कि सर ये तीन चार चीजें होती है, ये तीन चार चीजें होती है सर।
चलिए अब यह बेसिकली आप लोग ये समझ सकते हैं कि इसी के साथ में हमने पृथ्वी की जो है मेजर मूवमेंट्स जो है वह कंप्लीट की है, मेजर जो है मूवमेंट्स कंप्लीट की है। यस, सो यहाँ पे हमने देखने की कोशिश की किस तरीके से अर्थ के रोटेशन और रेवोल्यूशन, इन दो मूवमेंट्स के कारण, इन दो मेजर मूवमेंट्स के कारण जो है अर्थ के ऊपर जो है ऋतु परिवर्तन होता हुआ नजर आता है। क्या इस वीडियो से हमने काफी सारी चीजें देखी कि सर जब अर्थ जो है सूर्य के चारों तरफ क्या कर रही है, <clears throat> यहाँ पे रोटेट कर रही हैं और रिवॉल्व कर रही हैं, तो यहाँ पे सूर्य की ऊर्ध्व किरणें 90 डिग्री पे कभी इक्वेटर पे गिर रही हैं, तब इक्विनॉक्सेस आ रहे हैं, कभी जो है आपके पास में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर्क रेखा पे, तो कभी मकर रेखा पे गिर रही है। तो यहाँ पे हमने कुछ लाइंस को बनते हुए देखा कि सर एक यहाँ पे लाइन होगी जीरो डिग्री इक्वेटर भूमध्य रेखा, एक जो है साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ जिसको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहते हैं, एक साढ़े तेईस डिग्री साउथ जिसको ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन कहते हैं, 90 डिग्री साउथ साउथ पोल और 90 डिग्री नॉर्थ जो है वह नॉर्थ पोल होगा। तो यह आर्कटिक वृत्त, एंटार्क्टिक वृत्त, यह सारी चीजें हमने जानने की कोशिश की। पृथ्वी के ऊपर कई काल्पनिक रेखाएं, महत्वपूर्ण रेखाएं हम बनाने की कोशिश करते हैं। जब मैं पृथ्वी के ऊपर कई काल्पनिक रेखाएं बनाने की कोशिश करता हूं तो उसका सबसे पहले मेरे को महत्व जानना है कि why do I made what I made, मैं ये ऐसी रेखाएं क्यों बना रहा हूं, why do I make lines like this. चलिए सर समझने की कोशिश करते हैं हम लोग यहां पे क्या हो रहा है कि सर ये जो साढ़े तेईस डिग्री जो है आपके पास में नॉर्थ है, कभी सूर्य की सीधी रेखाएं ऊर्ध्व इसके ऊपर गिर रही है, तो कभी जो है आपके पास में जून के महीने के बाद में दिसंबर के महीने में जब दक्षिणी गोलार्ध सूर्य की तरफ है, जब सदर्न हेमिस्फीयर सूर्य की तरफ है, क्योंकि अर्थ तो इंक्लाइंड है ना, ऐसे अर्थ तो ऐसे इंक्लाइंड है, अर्थ तो ऐसे इंक्लाइंड है ना, साढ़े तेईस डिग्री पे झुकी हुई है, तो कभी सूर्य की तरफ होगा ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, पूरा का पूरा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर देखो सूर्य की तरफ है, वापस इंक्लाइंड है, तो कभी सदर्न हेमिस्फीयर जो है सूर्य को फेस कर रहा है, तो वापस सूर्य की सीधी रेखा है 90 डिग्री की जो रेखाएं हैं, ऊर्ध्व रेखाएं जो है वह मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री साउथ पे आ रही है, ठीक है ना। तो यहां पे क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा हीट जो है वह सदर्न हेमिस्फीयर में आएगी, तो यहां सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगी, समर्स होगी आपके पास में, सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगी, ज्यादा से ज्यादा गर्मी होगी आपके पास में, यस और नो, यस। तो यहां पे अगर वैसे ही यहां पे जो है सीधी रेखाएं जो है वह सदर्न नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पड़ रही हैं, तो यहां पे सबसे ज्यादा से ज्यादा क्या होगी, सूर्य की गर्मी होगी। तो यहां पे आपको पता होना चाहिए कि मई जून के महीने के अंदर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में गर्मी है, तो आपके पास में जब मकर रेखा पे सीधी रेखाएं गिरेगी दिसंबर के महीने में, तो सदर्न हेमिस्फीयर में गर्मी होने वाली है। इसी चीज को बेसिकली हम इस तरीके से पढ़ते हैं। सूर्य की रेखाएं जो कर्क रेखा पे आ रही हैं तो यहां पे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में गर्मी है, जब सीधी मकर रेखा पे आ रही है तो आपके पास में सदर्न हेमिस्फीयर में गर्मी है। पर ऐसा भी होगा कि जब पृथ्वी यहां पे रोटेट होते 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 मार्च के महीने में और यहां से रोटेट होते होते सितंबर के महीने के अंदर ऐसा भी होगा कि सूर्य की सीधी रेखाएं जो है वह इक्वेटर पे जाके गिर रही है। ये जो हमारी इक्वेटर है ना, ये जो हमारी इक्वेटर है, सूर्य की सीधी रेखाएं इक्वेटर पे जाके गिर रही है, उस वक्त क्या होगा फिर आपके पास में? उस वक्त आपके पास में 12 घंटे का दिन, 12 घंटे की रात होने वाली है, 12 आवर्स का डे, 12 आवर्स की नाइट होने वाली है। इस पॉइंट को भी आप लोगों को याद रखना है, है ना। तो यह दो सॉलिस्टिस हो गए आपके पास में, यह हो गया आपके पास में विंटर सॉलिस्टिस सर्द ऋतु, और यह हो गया आपके पास में समर सॉलिस्टिस, जिसको हम लोग क्या कहेंगे कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में गर्मी की ऋतु है। दूसरा हो गया आपके पास में स्प्रिंग का टाइम और एक हो गया फॉल का टाइम, वसंत ऋतु व पतझड़ ऋतु। इक्वेटर पे बेसिकली 12 घंटे का दिन है, 12 घंटे की रात है। चलो सर, सो यहां पे विषुव क्या होते हैं, इक्विनॉक्सेस क्या होते हैं, आइए उनके बारे में बेसिक जानकारी हम लेने की कोशिश करते हैं। जो हमारा विषुव है इसके बारे में जानो कि वह स्थिति जब सूर्य विषुवत रेखा के ठीक ऊपर लंबवत स्थित होता है, मतलब 90 डिग्री एंगल, तो उसे विषुव की स्थिति कहते हैं। इसको इक्विनॉक्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इक्विनॉक्स। इक्वी, इक्वी मतलब बराबर, 12 घंटे का दिन 12 घंटे की रात होने वाली है सर आपके पास में। इस दौरान पृथ्वी के सभी स्थानों पर 12 घंटे के दिन व 12 घंटे की रात होने वाली है। इसके आगे बेसिकली क्या होगा आपके पास में कि सर इन अ ईयर, लगभग आपके पास में एक साल में लगभग दो इक्विनॉक्स होंगे कि सर 21 मार्च और 23 सितंबर, इन छह महीने का डिफरेंस होगा, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त एंड सितंबर। तो इन छह महीने के गैप में बेसिकली हमको दो इक्विनॉक्सेस, दो विषुव देखने को मिलने वाले हैं। तो जो मार्च में आता है, याद करो बसंत पंचमी के आसपास में, याद करो कौन सा होगा, वसंत विषुव, जिसको हम लोग क्या कहेंगे, स्प्रिंग इक्विनॉक्स। फिर जो होगा आपके पास में एक सितंबर में आता है, सितंबर के महीने में क्या होता है, जो इक्विनॉक्स, जो विषुव आता है, इसको शरद विषुव कहते हैं कि सर्दियों के पहले का, इसको बेसिकली हम लोग कहते हैं फॉल, फॉल इक्विनॉक्स। यह पतझड़ का इक्विनॉक्स भी होता है भैया आपके पास में। अब हम सॉलिस्टिसेस के बारे में, मतलब आयनांत के बारे में पढ़ने की कोशिश करेंगे। पहला है विंटर सॉलिस्टिस। विंटर सॉलिस्टिस कब आएगा आपके पास में? जब सदर्न हेमिस्फीयर में, सदर्न हेमिस्फीयर में बेसिकली जो है मकर रेखा है साढ़े तेईस डिग्री साउथ के ऊपर, है ना। अच्छा, यहां पे जो है सूर्य की रेखा जो है वह क्या है, ऊर्ध्व गिर रही है, 90 डिग्री पे गिर रही है। तो सर सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, सूर्य का सबसे ज्यादा प्रकाश मिलने वाला है। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, इसका ठीक उल्टा होगा। उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, सर्दी होगी, है ना, और ज्यादा गर्मी कहां होगी फिर आपके पास में, यहां पे गर्म ज्यादा होगा, यहां पे ज्यादा गर्मी देखने को मिलेगी। तो मकर रेखा पे अगर आपके पास में लंबवत सूर्य की रेखाएं गिरती है, ऐसा होता है 22 दिसंबर के समय, है ना, तब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो है आपके पास में रातें लंबी हो गई, दिन छोटे हो गए, और आपके पास में सदर्न हेमिस्फीयर में दिन का टाइम ज्यादा हो जाएगा, दक्षिणी गोलार्ध में दिन लंबे हो जाएंगे, दिन लंबे हो जाएंगे। यह डायग्राम आप बना सकते हैं आपके पास में, यह प्रदीप्ति वृत्त है, ये सूर्य का प्रकाश आप देख पा रहे हैं, you are able to see the sunlight, है ना। आपके पास में यहाँ पे यह है इक्वेटर, यह है इक्वेटर, और यहाँ पे अगर आप देखने की कोशिश करेंगे कि सर ये सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन जो है यहाँ पे देखने की कोशिश कर सकते हैं कि सर सूर्य की सीधी रेखा है जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ज्यादा गिर रही है, यस और नो, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ज्यादा गिर रहा है प्रकाश आपके पास में, तो क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में प्रकाश ज्यादा गिर रहा है तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा फिर आपके पास में ज्यादा हीट और यहाँ पे गर्मी, इसका ठीक उल्टा होगा यहाँ पे सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर। यह बेसिक है, आपको जो पता होने चाहिए। सो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन क्या करता है यहाँ पे, it divides equator into the two equal part. प्रदीप्ति का वृत्त विषुव रेखा को दो समान हिस्सों में बांट देता है। बाकी ये जो है आपके पास में ये पता होना चाहिए कि सर जब आपके पास में 21 जून का समय है, मकर रेखा, कर्क रेखा के ऊपर सूर्य की जो है 90 डिग्री एंगल के ऊपर जो है ये किरणें गिर रही हैं, तब बेसिकली क्या होगा आपके पास में, यहाँ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में गर्मी होगी। जब मकर रेखा पे गिर रही हैं तो यहाँ पे सर्दी होगी, जब इक्वेटर पे गिर रही है तो या तो ऑटम है या स्प्रिंग है, इक्विनॉक्स है आपके पास, 12 घंटे का दिन 12 घंटे की रात, बेसिक सा चीज है, इससे ज्यादा ये कंसेप्ट है नहीं। अब इनको बेसिकली हम संक्षिप्त रूप से जानने की कोशिश करेंगे कि सर मुख्य हमने परिक्रमण, परिक्रमण चीजें, इंक्लिनेशन क्या है, ऑर्बिट क्या है, शेप क्या है, अर्थ की बेसिक जानकारी ले ली है। बिल्कुल <clears throat> ठीक है, अब हम उसके आगे की जानकारी लेने की कोशिश करते हैं दोस्तों। ठीक है, चैप्टर नंबर 2 पे आ जाते हैं हम लोग। चैप्टर नंबर 2 में बेसिकली हम अक्षांश व देशांतर की बेसिक जानकारी लेने की कोशिश करेंगे। आपके पास में अक्षांश कौन से होते हैं, जिनको लैटिट्यूड्स कहते हैं, कि सर आपके पास में पृथ्वी के केंद्र से, पृथ्वी के केंद्र से मैं लगातार बेसिकली क्या करने की कोशिश करूँ, अगर यहाँ पे 0 डिग्री के एंगल के ऊपर पृथ्वी के केंद्र से मैं सारे पॉइंट्स को यहाँ पे कनेक्ट करूँ, सारे पॉइंट्स को यहाँ पे कनेक्ट करूँ, है ना, और उसको मैं एक बेसिकली क्या कर लूँ, सर्कुलर लाइन बना दूँ पृथ्वी के चारों तरफ, तो जो यहाँ पे मेरे को 0 डिग्री का एक सर्कल पृथ्वी के चारों तरफ देखने को मिलेगा, पृथ्वी के लगभग बीच में से, जो पृथ्वी को लगभग दो समान भागों में बांटेगा, एक होगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर उत्तरी गोलार्ध, एक होगा सदर्न हेमिस्फीयर दक्षिणी गोलार्ध। ठीक है, इसको भी याद करिए। बिल्कुल क्वेश्चंस जो इसके रिलेटेड होंगे वह क्वेश्चन सीरीज के साथ में करवाए जाएँगे, है ना। अदरवाइज अगर मैं आपके पास में जो 10-12 टॉपिक्स यहाँ पे ले रहा हूँ, अगर सारे क्वेश्चंस अगर मैं यहाँ पे कराऊँगा तो यह क्लास कल सुबह तक चलती रहेगी। इतना ना ही आपकी कैपेसिटी है और ना ही एक टीचर की होती है कि वो क्लास को बियॉन्ड रीजनेबल लिमिट टाइम बढ़ाए उसका, ठीक है ना। बिल्कुल सर, बिल्कुल। आप अर्पिता जी क्या करिए, टेक्निकल हेल्पलाइन के जो भी नंबर्स हैं आपकी जो एप्लीकेशन पे भी हैं वहाँ मैसेज कीजिए और एक ईमेल डाल दीजिए। इसके साथ में ही वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी जो नंबर दे रखे हैं, हेल्पलाइन आपको मदद करेगी, आपके कमेंट्स भी जरूर ऑब्जर्व किए जा रहे होंगे, definitely they will reach out to you. चलिए, तो लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड्स की बेसिक जानकारी हम यहाँ पे लेते हैं कि सर जो आपके पास में हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं उनको बेसिकली हम क्या कहते हैं, लैटिट्यूड। जो आपके पास में वर्टिकल लाइंस है जो पोल से पोल की तरफ आ रही है, नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, उनको हम क्या कह रहे हैं आपके पास में यहाँ पे we are calling them as देशांतर। चलिए सर, अक्षांश जो बेसिकली उसका कार्य क्या कहता है, क्यों हम बेसिकली अक्षांश रेखाएं खींचते हैं जो समानांतर चलती है एक दूसरे के? सर ये हमारे तापमान के अनुसार क्या सर बताती है कि किस अक्षांश पे कितना तापमान है। तो बेसिकली अक्षांश रेखाएं हमने क्यों बनाई सर? वहां पे तापांतर को बताने के लिए, टेम्परेचर को दिखाने के लिए। फिर सर अक्षांश और देशांतर दोनों रेखाओं को, मतलब इन आड़ी लाइंस को और इन खड़ी लाइंस को हम जब बेसिकली साथ में बनाते हैं तो एक ग्रिड पैटर्न बन जाता है, रेखा तंत्र बन जाता है। इस ग्रिड पैटर्न को बेसिकली मैं जो है ग्रेटिक्यूल सिस्टम भी कहता हूं। कई बार आपने जीपीएस के बारे में जाना होगा, कई बार आपने जीपीएस के बारे में जानकारी ली होगी कि सर ये लोकेशन बताने में मदद करता है। क्या बताने में मदद करता है? लोकेशन बताने में मदद करता है। अच्छा सर, जो यहां पे नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ जो ये इस तरह की जो लाइंस होती हैं, है ना, जो ये वाली लाइंस होती हैं, ये लाइंस का क्या काम होता है sir? What is the purpose of this? Sir यह टाइम को, यह किसके लिए खींची जाती है? टाइम के लिए। तो एक बताती है हमको डिस्टेंस, क्या बताती है? डिस्टेंस और टेम्परेचर, और जबकि आपके पास में एक क्या बताती है? समय को। तो दोनों ही चीजों का टाइम एंड डिस्टेंस का सकल ध्यान हो, इसके लिए हम बेसिकली इस रेखा तंत्र ग्रिड सिस्टम को बनाते हैं कि सर हम हमारी पृथ्वी के ऊपर पूरा एक इक्वेटर बनाते हैं, है ना, फिर इसके नॉर्थ में कुछ अक्षांश बनाते हैं, साउथ में कुछ अक्षांश बनाते हैं, और नॉर्थ से साउथ पोल को जोड़ते हुए कुछ बेसिकली क्या खींचते हैं, फिर आपके पास में देशांतर भी खींचते हैं। तो एक पूरा ग्रिड सिस्टम ये काल्पनिक है, मतलब अगर मैं पृथ्वी को स्पेस से देखूंगा I will not be able to see any grid system, मेरे को कोई ग्रिड सिस्टम पृथ्वी पे नहीं दिखने वाला है। I will not be able to see any grid system on my earth. चलिए सर, आप लिख सकते हैं लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स आप आर द ग्रेटिक्यूल सिस्टम, जो बेसिकली एक लोकेशन की जानकारी के लिए हम लोग यूज करते हैं। जैसे कि आपके पास में मैं एक ग्रिड सिस्टम यहां पे आपके लिए तैयार करूं, आप ही लोग उसका जवाब देने की कोशिश कीजिएगा कि सर यहां पे बेसिकली ये क्या है, ए बी सी डी, और यहां पे ये क्या है आपके पास में वन टू थ्री फोर। अगर मैं कहूं Harsh is located over here, है ना, and Prajal is located over here, तो मेरे को बताओ एग्जैक्टली हर्ष और प्रजल कहां हैं। आप कहेंगे सर हर्ष भैया जो है वह बी टू पोजीशन पे है, है ना, और प्रजल जो है वो कहां है, मेरे को कमेंट करके बताओ, डी थ्री लोकेशन पे है। यस और नो, यस और नो। अगर पृथ्वी पे यह लोकेशंस, यह ग्रिड लाइन में बनाऊं ही नहीं तो क्या मुझे पता चलेगा? नहीं पता चलेगा। तो इन ग्रिड लाइंस का बनाने का मकसद क्या हुआ? यह अक्षांश देशांतर, आड़ी रेखाएं खड़ी रेखाएं खींचने का मकसद क्या रहा? यह मकसद रहा कि यह सर हमें लोकेशन दर्शाती हैं, यह हमें लोकेशन दर्शाती है कि सर मैं कहां खड़ा हूं, वो कहां खड़ा है, हमारे बीच की दूरी कितनी है, राइट और रॉन्ग। तो डिस्टेंस, प्लेस, लोकेशन को बताने के लिए ग्रिड सिस्टम को और टाइम को बताने के लिए भी ग्रिड सिस्टम को यूज किया जाता है। तो <clears throat> जैसे अभी आप लोग ए बी सी डी समझ पाए हैं ना, वैसे ही ये खड़ी रेखा है क्या है, ये ए बी सी डी की जगह अगर मैं कहूं ये टेन डिग्री ईस्ट, ये टेन डिग्री वेस्ट है, है ना। इस तरीके से अगर मैं समझाऊं तो ये देशांतर रेखाएं हो गई, लॉन्गिट्यूड लंबी रेखाएं लॉन्गिट्यूड हो गई, देशांतर, है ना। आड़ी रेखाएं अक्षांश लैटिट्यूड जिनको हमने कह दिया, पैरेलल्स जिसको हमने कह दिया, तो ये जैसे वन टू थ्री फोर हमने बनाया इस तरीके से। पर सहज रूप से समझाने के लिए ये आपको एग्जाम्पल दिया गया। आइए वृहद रूप से समझते हैं। अगर मैं मेरे गोले पे अभी जो मैं बाहर खड़ा हूं, अगर मैं अंदर जाऊं अंदर जाऊं अंदर जाऊं, रेडियस क्रॉस करते करते पृथ्वी के सेंटर पे आ गया। कहां आ गया? अर्थ के सेंटर पे आ गया। अब अर्थ के सेंटर से बेसिकली मैं जीरो डिग्री का एंगल क्या है ये, ये क्या है आपके पास में, this is the equatorial plane. एक ऐसा प्लेन, एक ऐसा वृत्त जो पृथ्वी को दो भागों में, दो हिस्सों में तोड़ दे, इक्वेटोरियल प्लेन कहता हूं मैं, है ना, इक्वेटोरियल वृत्त। अच्छा, इसके ऊपर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर उत्तरी गोलार्ध, इसके नीचे सदर्न हेमिस्फीयर दक्षिणी गोलार्ध। अब क्या होगा आपके पास में, जीरो डिग्री से बेसिकली जो है मैं यहां पे, मतलब इस इक्वेटोरियल प्लेन से जीरो डिग्री के एंगल के ऊपर एक रेखा खींचता हूं, एक रेखा खींचता हूं। ये हो गई आपके पास में इक्वेटर लाइन। ये क्या हो गई? इक्वेटर लाइन आपके पास में। तो आपके पास में वो सारे बिंदु जो इस इक्वेटोरियल प्लेन पे है, जीरो डिग्री के पॉइंट पे पृथ्वी के चारों तरफ, क्योंकि पृथ्वी मेरे को एक तरफ से दिखेगी तो मेरे को खाली एक रेखा दिखेगी, पर वो एक रेखा नहीं है। पृथ्वी जो है एक तरीके से जियोड है, शेप है, गोल, तो वो पूरी की पूरी क्या है, एक वृत्त है, एक सर्कल है पृथ्वी के चारों तरफ। इमेजिनरी, हम अपने टाइम, लोकेशन, डिस्टेंस के लिए बेसिकली ये सारी चीजें कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं विज्ञान भूगोल के अंतर्गत, ठीक है सर। अच्छा, अब अगर मैं क्या करूं आपके पास में यहां पे एंगल लूं कि सर इस बार मेरे को इस यहां पे जो है इक्वेटोरियल प्लेन से 10 डिग्री का एंगल लेना है। कितना एंगल लेना है? ऑर्बिटल प्लेन से 10 डिग्री का एंगल लेना है। तो इसी ऑर्बिटल प्लेन से 10 डिग्री के एंगल पे जितने भी बिंदु आए पृथ्वी के चारों तरफ, उन सभी को मैं एक रेखा में जोड़ दूं तो मेरे पास में जो लैटिट्यूड आया 10 डिग्री नॉर्थ। यहां पे भी ऐसे ही आपके पास में एक और एंगल बनाया जो 10 डिग्री के सारे बिंदुओं को जोड़ दूं तो सारे के सारे बेसिकली क्या हो जाएगा, 10 डिग्री साउथ आ जाएगा आपके पास में, ठीक है। इसको भी याद रख सकते हैं, right. They are part of the technical team, right, typing and all other, right. चलिए आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। Focus on the screen everyone, ध्यान स्क्रीन पे रखें, इधर उधर ना रखें। यहां पे अर्थ के सेंटर से अगर मैं 45 डिग्री का एंगल इस डायरेक्शन में बनाऊं, 45 डिग्री का एंगल इस डायरेक्शन में बनाऊं, है ना, और अर्थ के चारों तरफ 45, 45, 45, 45 का एक पूरा पूरा क्या अर्थ के सेंटर से चारों तरफ 45 डिग्री के पॉइंट्स को मैं मार्क करूं और उन सभी पॉइंट्स को मैं बेसिकली एक लाइन से कनेक्ट कर दूं, तो जो बेसिकली इस बार मेरे को जो अक्षांश, इस बार जो लैटिट्यूड मिला है वो क्या है, 45 का। इसी तरीके से मैं 90 डिग्री का पॉइंट करूं तो इस बार जो मेरे को मिलेगा 90 डिग्री जो है लैटिट्यूड मिलेगा। क्या लैटिट्यूड समझ में आया? क्या लैटिट्यूड समझ में आया? वही चीज अगर मैं दक्षिणी गोलार्ध पे कर दूं तो मेरे को दक्षिणी गोलार्ध में भी ऐसे ही सर्कल मिलेंगे, ऐसे ही सर्कल मिलेंगे 45 डिग्री। जब मैं कहता हूं 45 डिग्री तो 45 डिग्री एक लाइन नहीं है, वो लाइन हमको दिख रही है क्योंकि हमको अर्थ का एक ही भाग दिख रहा है। मैं टू डी बना सकता हूं, थ्री डी तो नहीं दिखा सकता, थ्री डी अभी दिखाऊंगा, पर वो होते क्या है, सारे सर्कल्स होते हैं। सारे क्या होते हैं, सर्कल्स होते हैं। बिल्कुल सर।
चलिए, तो आपके पास में कितने सर्कल्स बन सकते हैं? हर एक डिग्री का एक सर्कल बन सकता है। हाँ, एक तो हो गया जीरो डिग्री इक्वेटर, इसके ऊपर जो है एक डिग्री से लेकर नब्बे डिग्री तक, हाँ, जीरो डिग्री से लेकर एक डिग्री से लेकर के ऐसे दो तीन चार पांच से लेकर के नब्बे डिग्री तक कितने ऐसे वृत्त बन सकते हैं, कितने ऐसे लैटिट्यूड बन सकते हैं कि सर नब्बे। अच्छा सर, साउथ में भी वापस ऐसे कितने बन सकते हैं? एक डिग्री नॉर्थ से लेकर के एक डिग्री साउथ से लेकर के साउथ में भी कितने बन सकते हैं? नब्बे डिग्री तक। ये हर डिग्री का एक एक बेसिकली क्या बन सकता है आपके पास में? सर्कल बन सकता है। तो अगर मैं आपको यहां पे कहने की कोशिश करूं कि सर इक्वेटर के अलावा पोलवर्ड कितने लैटिट्यूड होंगे? नब्बे। इक्वेटर के अलावा पोलवर्ड कितने लैटिट्यूड होंगे? नब्बे। तो आपके पास में नब्बे डिग्री नॉर्थ, नब्बे डिग्री साउथ और इक्वेटर का जीरो डिग्री। टोटल अक्षांश, मानक अक्षांश, स्टैंडर्ड लैटिट्यूड्स कितने होते हैं? एक सौ इक्यासी होते हैं। कितने होते हैं? एक सौ इक्यासी होते हैं। जबकि अगर मैं आपके पास में इसमें से यह कह दूं कि सर कितनी रेखाएं होगी, क्योंकि सर अगर मैं ये देखूं यहां से ये सीधा नब्बे डिग्री देखूं, ये नब्बे डिग्री, ये सीधा नब्बे डिग्री देखूं, ये नब्बे डिग्री, तो ये तो मात्र दो बिंदु है ना, they are nothing but the two points. ये इक्वेटर है, ये धीरे धीरे ऊपर की तरफ जा रहा हूं पोल की तरफ, तो ये तो मात्र एक बिंदु है ना। यहां पे कोई वृत्त बनेगा क्या? यहां पे कोई सर्कल बनेगा क्या? बिल्कुल नहीं बन रहा सर। नब्बे डिग्री पे सीधा एक सिंगल एक पॉइंट होगा। तो यह बिंदु मात्र है, यह बिंदु मात्र है। अतएव अगर मैं आपसे पूछूं कितनी लैटिट्यूड लाइंस हैं, कितनी रेखाएं हैं अक्षांश की, तो इन एक सौ इक्यासी में से दो पोल्स के बिंदुओं को, डॉट्स को माइनस कर दूंगा, एक सौ उन्यासी लाइंस। आप देखिएगा, आप नोटिस कीजिएगा कि आपके एग्जाम में क्या प्रश्न बना है, क्या उसने स्टैंडर्ड लैटिट्यूड्स पूछा है या लैटिट्यूड लाइंस पूछी है। टोटल लैटिट्यूड लाइंस एक सौ उन्यासी। अगर टोटल आपको स्टैंडर्ड लैटिट्यूड्स या फिर सर्कल पूछ लिया ओवरऑल, जिसमें सर्कल्स भी हैं, सारे सर्कल्स भी हैं और पोल के पॉइंट्स भी हैं, तो एक सौ इक्यासी होगा, एक सौ इक्यासी होगा। This point is clear, this point is clear all of you. बच्चा लोग ये पॉइंट क्लियर हुआ ना? अगर क्लियर हो गया तो यार कमेंट करके बताया करो थोड़ा बहुत, है ना, तो कि मेरे को भी समझ में आए कि मेरे स्टूडेंट्स को समझ में आ रहा है। हाँ शाबाश शाबाश, वेरी गुड। ये पॉइंटर्स भी क्लियर हो रहे हैं हमारे, है ना। तो <clears throat> यहां पे जैसे जैसे मैं लैटिट्यूड में ऊपर जाऊंगा, जैसे जैसे मैं लैटिट्यूड में ऊपर जाऊंगा तापमान कम होगा, और यहां पे दो लैटिट्यूड्स के बीच में समान दूरी होती है। तो इन लैटिट्यूड्स को बेसिकली पैरेलल्स भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चा? पैरेलल्स, है ना, समानांतर। क्या है? समानांतर रेखा है। क्या ये सारी पैरेलल है? क्या ये कहीं एक बिंदु से जुड़ रही है? नहीं सर। परंतु जैसे मैं कहता हूं सर नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ अगर मैं ये रेखाएं खींचना शुरू करूं बच्चा लोग, है ना, जिसको मैं देशांतर रेखाएं कहता हूं, क्या ये देशांतर रेखाएं पैरेलल लाइंस है?
Are they parallel line? No sir, क्योंकि सर ये एक बिंदु से नॉर्थ पोल से निकल रही है, ये दूसरे बिंदु साउथ पोल पे आके मिल रही है, इनके बीच की दूरी इक्वेटर के आसपास में तो ज्यादा है, जबकि पोल्स के पास में बहुत ही कम है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो ये आड़ी रेखा है, लैटिट्यूड्स है, वो पैरेलल समानांतर, एक दूसरे से समान अंतर, इक्वल डिस्टेंस मेंटेन रखेगी, जबकि जो खड़ी रेखाएँ हैं, लॉन्गिट्यूड है, देशांतर है, वह एक पोल से दूसरे पोल की तरफ जाएगी और इक्वेटर पे ज्यादा डिस्टेंस रखेगी, पोल्स के आसपास में आते आते सब मिल जाएगी, अथेव यहाँ पे कम डिस्टेंस पोल की तरफ होने वाला। एक और चीज आप लिख सकते हैं कि अगर मैं इन्हीं अक्षांश में विषुवत रेखा से ध्रुव की तरफ चलता हूं, जीरो डिग्री से twenty, thirty, forty, sixty, seventy, eighty, ninety तक, तो धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाते जाते क्या होगा, जैसे जैसे मेरे डिग्री ऑफ द लैटिट्यूड ऊपर जाएगा वहाँ पे तापमान कम होगा। सबसे ज्यादा तापमान, सबसे ज्यादा तापमान कहाँ पे होगा? सबसे ज्यादा तापमान होगा इक्वेटर के आसपास में, क्योंकि यहाँ पे सूर्य की रेडिएशन जो है, सूर्य की किरणें जो हैं वह सीधी गिरती है। हमने देखा था कभी कर्क रेखा पे, कभी इक्वेटर पे, कभी मकर रेखा पे, मतलब इसी ट्रॉपिकल, इसी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में सबसे ज्यादा होगा। Yes sir, latitudes are parallels and longitudes are not parallels. चलो पॉइंटर्स क्लियर हो रहे हैं भैया? क्या हमारे पॉइंटर्स क्लियर हो रहे हैं? एक बार कमेंट कर लो, कोई डाउट है तो। चलो <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कि सर अर्थ की सरफेस के ऊपर latitude of any place represent the angular distance from the equatorial plane. कि सर जो इक्वेटोरियल प्लेन है ना, यहाँ पे अर्थ के केंद्र से इसका बेसिकली क्या है, यह यह क्या बताता है, जैसे मैं कहता हूँ टेन डिग्री, तो ये टेन डिग्री के ऊपर जो ये अभी जो वृत्त बनेगा नया, वो बेसिकली क्या बताता है, इक्वेटोरियल डिस्टेंस बताता है, है ना। आपके पास में एंगुलर डिस्टेंस बनाता है कि सर ये कितने डिस्टेंस के ऊपर, टेन डिग्री के डिस्टेंस के ऊपर यह दूसरा सर्कल, ट्वेंटी पे तीसरा, इसी तरीके से सेवेंटी, एटी, नाइंटी, है ना। तो आपके पास में क्या होते हैं लैटिट्यूड्स? लैटिट्यूड जो हैं पृथ्वी की सतह पे किसी स्थान का अक्षांश जो है वह उस स्थान की विषुवत रेखीय तल से, इक्वेटोरियल प्लेन से एंगुलर डिस्टेंस होता है, इक्वेटोरियल प्लेन से एंगुलर डिस्टेंस होता है। कई बच्चों को लैटिट्यूड्स नहीं पता, कई बच्चों को लैटिट्यूड नहीं पता, लैटिट्यूड समझ में आता, बोलना नहीं आता, समझाना नहीं आता, सीधा बोलेगा आड़ी रेखा खींच दे लेफ्ट से राइट की तरफ। भैया परिभाषा बता दो। आ, कुछ तो था, कुछ कोण बनाया था सर ने, कुछ तो बोला था सर ने, केंद्र से एक रेखा भी खींची थी कुछ डिग्री के एंगल, सर्कल्स भी बनाए थे, बताया था ये सब समानांतर होते हैं, इक्वल डिस्टेंस पे होते हैं। यार क्या लिखूं क्या लिखूं, सीधा रट ले, समझ ले, लिख ले। क्या लिखेगा भाई? लिखेगा आपके पास में विषुवत रेखीय तल से कोणीय दूरी को, इक्विटोरियल प्लेन से एंगुलर डिस्टेंस को, इक्विटोरियल प्लेन से एंगुलर डिस्टेंस को। सर जब आप पढ़ाए तो कोई डाउट होगा और <clears throat> अगले दो पल में अपने आप सॉल्व हो जाता है, ऐसा बात है क्या? <laughs> चलो, इक्वेटोरियल प्लेन से इक्वेटोरियल, ये जो इक्वेटोरियल प्लेन है जो पृथ्वी को दो भागों में तोड़ रहा है, इससे एंगल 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 ऊपर चढ़ता जाएगा। तो इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे अक्षांश, इसको बोलेंगे हम लोग लैटिट्यूड, इसको कई लोग पैरेलल्स भी कहते हैं, समानांतर। ठीक है, चलो बच्चा। सो, पृथ्वी पर कुल कितने स्टैंडर्ड लैटिट्यूड्स हैं? 181, 90 डिग्री, 90 डिग्री और इक्वेटर, 90 डिग्री नॉर्थ के, 90 डिग्री साउथ के, और एक इक्वेटर भी तो बेसिकली क्या है, सबसे बड़ा क्या है, सर्कल है, वो भी सबसे बड़ा क्या है आपके पास में, एक लैटिट्यूड है। चलिए सर, अगर खाली रेखाएँ पूछूँ, रेखाएँ पूछूँ तो दो पोल्स को गायब करो, तो 181 से दो पोल्स, पोल्स तो खाली दो डॉट है, दो बिंदु है, तो दो बिंदु गए, 181 माइनस टू, 179 लाइंस होती है टोटल स्टैंडर्ड्स में, लाइंस प्लस डॉट्स, तो लाइंस कितनी है 179, डॉट्स कितने हैं, डॉट्स कितने हैं 2, north pole south pole. Hence आपके पास में अगर मैं टोटल लाइंस पूछूँ तो 179, स्टैंडर्ड पूछ लूँ तो 181 होना चाहिए। Mark it right, mark it right. अच्छा, अभी हमने कहा कि सर यहाँ पे latitudes are running parallel to each other, कभी एक दूसरे से मिलते नहीं है, है ना। यह बेसिकली यह मान के चलो कि एक दूसरे से कभी नहीं मिलते, लॉन्गिट्यूड तो मिलते ही मिलते, लॉन्गिट्यूड तो मिलते ही मिलते। पर अब अगर मैं कहूँ कि आप जीरो डिग्री पे हो, है ना, अगर मैं आपसे कहूँ कि भैया <clears throat> जे जे सर कहाँ हैं, जे जे सर जीरो डिग्री इक्वेटर के ऊपर है, हमारे दूरदर्शन वाले दीनदयाल भैया जो हैं वह हैं वन डिग्री नॉर्थ पे, है ना। आपके पास में इन्हीं की जगह पे जो है अश्मी जी हैं वो खड़े हैं आपके पास में जो है टू डिग्री नॉर्थ के ऊपर खड़े हैं अश्मी जी, है ना। और आपके पास में एक स्टूडेंट और है यहाँ पे जो है, क्या नाम है इनका, अंजल, ये जो है भैया ये खड़े हैं तीन डिग्री नॉर्थ के ऊपर, थ्री डिग्री नॉर्थ के ऊपर अंजल खड़े हैं यहाँ पे। अब मेरे को बताओ जे जे सर, दीनदयाल, अश्मी और अंजल, इन चारों के बीच में डिस्टेंस क्या होगा? मेरे और दीनदयाल के बीच का डिस्टेंस क्या है? एक डिग्री का डिस्टेंस, वन डिग्री का डिस्टेंस, जीरो से वन का, और जीरो से वन के डिस्टेंस को हम लोग क्या कहते हैं कि दो अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी एक सौ ग्यारह किलोमीटर होती है। मतलब मेरे और दीनदयाल के बीच की दूरी कितनी है? एक सौ ग्यारह किलोमीटर। अच्छा, मेरे और यहाँ पे अश्मी के बीच की दूरी दो डिग्री, टू डिग्री, कितना डिस्टेंस हो गया? एक सौ ग्यारह इंटू दो, तो दो सौ बाईस किलोमीटर। मेरे और अंजल के बीच की दूरी वापस देखो, एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, तीन डिग्री का डिस्टेंस, हाँ, 111 को तीन से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये कितना डिस्टेंस हो गया, 333 का डिस्टेंस हो गया आपके पास में। यस और नो, यस और नो। चलो सर, यह पॉइंट भी क्लियर हो गया आपका, यह पॉइंट भी क्लियर हो गया, राइट। तो 1 degree is equal to 111 kilometres, है ना, ओनली टू लैटिट्यूड लाइंस, तो दो रेखाओं के बीच में, और ये दोनों क्या है, पैरेलल है, दोनों क्या है, समान दूरी मेंटेन किए हुए। समझने की कोशिश करो। तो मैंने शुरुआत में बताया था क्यों लाइंस खींची सर, लाइंस इसलिए कि सर यहां पे अगर मेरे को बताना हो कि मैं कहां तुम कहां, कैसे बताऊंगा, कैसे बताऊंगा, है लैटिट्यूड के डिफरेंस पे। आज हम कह पाते हैं कि सर ये फला फला, अ, कैपिटल फला स्टेट मेरे से इतना डिस्टेंस पे है, फला कंट्री इतना डिस्टेंस पे है। How do I know this? I know sir lines है या सर्कल? भैया आनंद ये है तो सर्कल, है तो सर्कल, पर मेरे को क्या दिखेगा, लाइन ही दिखेगा ना। मेरे को क्या दिखेगा, लाइन ही दिखेगा। यस और नो, यस और नो, लाइन ही तो दिखेगा। एक सर्कल जो बना हुआ है अर्थ के चारों तरफ है, है ना, पर आपको टू डी में तो एक लाइन ही दिखेगी। कहां गया ये देखो, ये फोटोग्राफ, ये, ये नहीं, ये नहीं, ऑफिशियल फोटोग्राफ देखो, <clears throat> ये, ये रेखा दिख रही है ना, पर ये रेखा एग्जैक्टली रेखा नहीं है। This is not a line, this is a circle, this is a circle. समझ में आया? तो ऐसे ऐसे कितने सर्कल हैं, एक इक्वेटोरियल सर्कल है, पृथ्वी को दो भागों में तोड़ा, ऐसे ही हर एक डिग्री के ऊपर बेसिकली 90 और मतलब ऊपर वाला तो लास्ट वाला एक डॉट ही है, ऊपर वाला सर्कल पूरा नहीं है, लाइन नहीं है, खाली एक डॉट है। 90 डिग्री नॉर्थ, 90 डिग्री साउथ, खाली दो पॉइंट्स हैं, they are not circle, hence not lines, and not standard, right? Are we clear? चलो आनंद से सुनना चाहूंगा वापस। मेरे क्लास में जनरली कोई भी एक स्टूडेंट ऐसा नहीं हो कि जिसको ये लगे कि यार हमने डाउट था और जे जे सर ने क्लियर नहीं किया, है ना, क्योंकि ये सारे कलिष्ठ चैप्टर्स हैं, है ना, और अगर इनको ढंग से नहीं किया गया तो बाद में परेशानी होगी, है ना, बाद में परेशानी होगी आपके पास में। इसको अच्छे से क्लियर कर लो शुरुआत से ही। होते तो ये सर्कल ही हैं, पर मैं अर्थ, मैं जब बेसिकली अर्थ को टू डी में ड्रॉ कर रहा हूं तो बेसिकली क्या दिखेगा आपको, इस तरीके से दिखेगा। चलो सर, लंबे टाइम तक दिमाग में रहने वाली है दोस्तों। चलो भैया अब हम आगे बढ़ते हैं। लैटिट्यूड समझ लिया हमने, है ना, लैटिट्यूड्स ऑलमोस्ट सारी जानकारी ले ली है। तो सभी अक्षांश रेखाएं एक पूर्ण वृत्त का निर्माण करती हैं और ध्रुवों की ओर बढ़ने पर अक्षांश रेखाओं की लंबाई कम होती है, क्योंकि इक्वेटर पे तो बहुत ही बड़ा इक्वेटर है, हमने बताया था इक्वेटोरियल रेडियस ज्यादा है, पोलर रेडियस कम है आपके पास में, तो पोल्स के आसपास में तो छोटे छोटे सर्कल्स होंगे, पोल्स के आसपास में जाऊंगा तब तक छोटे छोटे सर्कल, और 90 डिग्री तो खाली एक डॉट ही है, यस और नो, 90 डिग्री तो मात्र एक डॉट ही है, यस और नो, यस। तो ध्रुवों की ओर बढ़ने पर अक्षांश रेखाओं की लंबाई कम होती जाती है, right. While moving toward the pole the length of the latitudinal lines decreases, the length of the latitudinal lines decreases, right. शाबाश।
अक्षांश बढ़ने के समय तापमान कम होता है। जैसे मैं कहता हूं ये हमारा गोला है, ये हमारा जीरो डिग्री इक्वेटर है, ये हमारे सूरज मामू हैं। अच्छा, इनसे जो सूर्य की रेखाएं आएगी वो ज्यादा से ज्यादा बेसिकली कहां पे, हमने कहा कि सर साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ तक बेसिकली क्या है, ऊर्ध्व गिरेगी, मतलब 90 डिग्री का एंगल बनाएगी। अदरवाइज इससे ऊपर कैसी है सूर्य की रेखाएं, तिरछी जा रही है। कैसी जा रही है, तिरछी जा रही है। When sun rays are slanting, when sun rays are slanting, तिरछी रेखाएं जा रही है, तो वहां पे क्या होगा, ज्यादा एरिया ट्रेवल करेंगे, ज्यादा हीट जो है वो ज्यादा डिस्टेंस में जो है वो बेसिकली स्प्रेड होगी। हेंस वहां पे क्या हो जाएगा, कम से कम हीट पहुंच पाएगी, कम ताप, कम उष्मा, कम गर्मी, मतलब ज्यादा से ज्यादा बेसिकली या तापमान कम होगा। हाँ sir, we will not get such live classes for BPSC aspirants. Soon you will get it, soon you will get for the BPSC as well, है ना। आप इस, इसको भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि देखो ये rotation, revolution, latitude, longitude, earth का shape billions of the year से सेम है। अगर हम आज से एक लाख वर्ष बाद में भी बिहार पीसीएस की तैयारी करेंगे तब भी बेसिकली हम इन्हीं प्रिंसिपल्स को पढ़ेंगे, हाँ या ना, इन्हीं प्रिंसिपल्स को पढ़ेंगे। उस वक्त ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि सूर्य जो है वह, वह ध्रुवों के ऊपर <laughs> पहुंच जाएगा। पहुंच भी सकता है सर, आइस एज है, है ना, एक लाख वर्ष का नहीं कहूंगा मैं, अभी के लिए कह रहा हूं, है ना, जब तक आपकी एलिजिबिलिटी बनी रहेगी, है ना, तब तक बेसिकली प्रिंसिपल्स फिजिक्स के यही रहेंगे। बिल्कुल सर, क्या ये क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ की है? सिक्स टू ट्वेल्थ मतलब समझा नहीं बेटा, एनसीईआरटी कह रहा हूं, ये एनसीईआरटी क्लास नहीं है, दिस इज नॉट एनसीईआरटी, ये समझ लो, है ना। ये सारे कंसेप्ट आपको एक ही जगह एनसीईआरटी में मिलेंगे भी नहीं, आप देख पाओगे तो, है ना। चलो सर, अब इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स लिख लो कि सर सबसे इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड होता है जीरो डिग्री, जीरो डिग्री, जो अर्थ को दो पार्ट में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, सदर्न हेमिस्फीयर, उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में बांटता है। इसके पश्चात पांच डिग्री नॉर्थ और साउथ वाला रीजन जो है इसको विषुवत रेखीय क्षेत्र, इक्वेटोरियल रीजन कहते हैं, जीरो से पांच डिग्री नॉर्थ साउथ। फिर होता है सर आपके पास में पच्चीस डिग्री के आसपास का क्षेत्र, इसको हम लोग क्या कहते हैं, शीत कटिबंधीय, या आपके पास में सॉरी पच्चीस डिग्री के आसपास के रीजन को हम लोग कहते हैं ट्रॉपिकल रीजन। अच्छा, जो छियासठ डिग्री नॉर्थ और छियासठ डिग्री साउथ वाला जो रीजन रहता है, यहां पे एक जो रीजन बनता है इसको हम फ्रिजिड जोन कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्रिजिड जोन, जो पोल्स के आसपास में टेम्परेचर बहुत ही कम, ऑलमोस्ट शून्य के आसपास में, ठीक है ना, शून्य या शून्य के आसपास में। तो आपके पास में ये इक्वेटोरियल रीजन हो गया, ये ट्रॉपिकल रीजन हो गया, ये टेम्परेट रीजन पच्चीस से लेकर छियासठ के बीच में, छियासठ से लेकर के साउथ पोल और छियासठ से नॉर्थ पोल के बीच में फ्रिजिड जोन रहेगा। इसको याद रखो, फ्रिजिड जोन रहेगा, इसको याद रखने की कोशिश करो। चलो भैया, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स है, इक्वेटोरियल, फिर आपके आगे ट्रॉपिकल, फिर आपके आसपास में आ गया ये पोल्स और फ्रिजिड जोन के बीच की लाइंस जो है आपके पास में, इसको हम पोलार रीजन कहते हैं। शीत कटिबंध ध्रुवीय क्षेत्रों में बेसिकली यह पाया जाएगा, ठीक है ना।
हाँ बिल्कुल, एनसीईआरटीज में कुछ चीजें छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, और एनसीईआरटी के जो कंसेप्ट्स है ना वो कुछ इस तरीके से दे रखे हैं कि they are not consistent. Concept बहुत शानदार है, बहुत ल्यूसिड और शानदार लैंग्वेज है उनकी, पर उनकी भाषा इस तरीके से है और उनकी लय एक बांधी हुई नहीं है, they are not consistent. वो कुछ कंसेप्ट इधर के हैं राजू, तो कुछ कंसेप्ट उधर के आ रहे हैं आपके पास में, है ना। हम्म, इसको याद रख सकते हैं। टुंड्रा, टाइगा, वो भी आप लोग इनको कह सकते हैं, ठीक है ना। चलो सर आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे। अब हम कहते हैं कि क्यों सर आपके पास में इक्वेटोरियल रीजन में जहाँ 90 डिग्री एंगल के ऊपर पृथ्वी पे सूर्य की रेखा सीधी गिर रही है वहाँ पे ज्यादा टेम्परेचर है, जबकि यहाँ पे जैसे जैसे मेरा जो एंगल जो है 25, 30, 40, 50, 60 की तरफ जा रहा है, सूर्य की किरणें तिरछी जा रही हैं, तो यहाँ पे बेसिकली क्या होगा आपके पास में ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे क्या होगा, लाइट का स्कैटरिंग होगा। देखो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में क्या कम डिस्टेंस है, पर यहाँ से यहाँ पहुँचने में ज्यादा डिस्टेंस है, यस और नो? हाँ, क्या हमने सेवंथ के अंदर एक प्रमेय पढ़ी होगी, थ्योरम पढ़ी होगी, याद करो। हाँ कौन सी थी वो, हाइपो, आ, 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 मैं तो उस प्रमेय का नाम भी भूल गया हूँ। हम्म, I am forgetting the name, but आप लोग बस उसको इस तरीके से याद करने की कोशिश करो कि सर यहाँ की और यहाँ की दूरी से ज्यादा दूरी ये होने वाली है, है ना। लंब और आधार से ज्यादा कर्ण होता है। अब उसको अंग्रेजी माध्यम वाले किस तरीके से जानेंगे, माफी चाहूँगा हम नहीं बता पाएँगे, पर यह डिस्टेंस हमेशा ज्यादा होगा जो स्लांटिंग सनरेज का होगा, है ना। अब हमारे एटमॉस्फेयर में क्या है, पृथ्वी के गोले में चारों तरफ क्या है सर, चारों तरफ क्या है, धूल के कण है, चारों तरफ क्या है, वाटर वेपर है, चारों तरफ क्या है, डस्ट है। अच्छा, इस डस्ट के कारण बेसिकली क्या होगा, अगर मेरा सन जो है सूर्य से आने वाली किरणें कम ट्रेवल डिस्टेंस कर रही हैं तो कम स्कैटरिंग होगी, पर यही किरणें अगर ज्यादा ट्रेवल डिस्टेंस कर रही हैं तो अब वो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में कितना ट्रेवल कर रही है, डिस्टेंस ज्यादा कर रही है। और सूर्य की किरणें ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे बेसिकली क्या है, यहाँ पे कम स्कैटरिंग होगी, है ना, उसका प्रकीर्णन कम होगा, या ज्यादा बेसिकली क्या है, फिर सूर्य की किरणें बहुत ही ज्यादा उसमें स्कैटरिंग देखने को मिलेगी। स्कैटरिंग मतलब प्रकीर्णन, है ना। इसी कारण ध्रुवीय क्षेत्रों में हायर लैटिट्यूड्स में आपको जो है यहाँ पे लालिमा का निर्माण बहुत ही ज्यादा समय के लिए होगा, जबकि हमारे यहाँ पे सुबह सूर्य उगता है तो लालिमा होती है, यस सर, पर जब सूर्य की किरणों के कारण सुबह और शाम जो लालिमा बनती है, डॉन और डस्क का जो टाइम होता है, है ना, सुबह गोधूली वेला, शाम को जो है बेसिकली होती है आपके पास में, उस वक्त भी लालिमा होती है आपके पास में जब सूर्य अस्त होता होता है, क्षितिज में होता है, पर उस वक्त वह समय बहुत कम होता है, 10-20 सेकंड का मुश्किल से, है, सॉरी 10-20 मिनट का मुश्किल से। पर ध्रुवीय क्षेत्रों के अंदर जैसे जैसे मैं जाऊँगा, जैसे जैसे मैं टेम्परेट रीजन में जाऊँगा, तिरछी सूर्य की रेखाएँ ज्यादा जो है बेसिकली हमारे एटमॉस्फेयर में रहेगी, ज्यादा एटमॉस्फेयर में ट्रेवल डिस्टेंस करने के कारण, ज्यादा धूल के कणों से संपर्क में आके ज्यादा प्रकीर्णन, ज्यादा स्कैटरिंग और ज्यादा स्कैटरिंग के कारण सन का जो बेसिकली पूरा का पूरा सन की लाइट्स का ज्यादा प्रकीर्णन, वे वहाँ पे ज्यादा लालिमा देखने को मिलेगी, <clears throat> राइट, रेडनेस वहाँ पे ज्यादा होगी। यह याद रख सकते हैं, यह याद रख सकते हैं हम लोग, ठीक है सर।
सो, अगर मैं कहूं मैं जीरो डिग्री से तीस डिग्री तक जा रहा हूं तो मैं इसको कहता हूं लोअर लैटिट्यूड, है ना। अगर मैं कहूं जीरो डिग्री से तीस डिग्री तक जा रहा हूं तो मैं इसको कह रहा हूं लोअर लैटिट्यूड। अगर मैं कह रहा हूं मैं तीस डिग्री से साठ डिग्री के मध्य जा रहा हूं तो मैं इसको कहूंगा मिडल लैटिट्यूड। अगर मैं कहूंगा साठ डिग्री से नब्बे डिग्री के बीच में बैठा हूं तो मैं इसको कहूंगा हायर लैटिट्यूड। उच्च अक्षांश, मध्य अक्षांश व निम्न अक्षांश। तो अगर मैं आपको कभी भी कह दूं, अनीश, आनंद, सोमवती, अगर मैं आपको कह दूं कि आप अभी हायर लैटिट्यूड्स में हैं तो आपकी स्थिति कहां होगी? साठ से नब्बे डिग्री के बीच में। अगर मैं कह दूं आप जो हैं लोअर लैटिट्यूड में हैं, आपकी स्थिति कहां होगी? वहीं सर जीरो से तीस के बीच में। आप मिडल में हैं तो तीस से साठ के बीच में होंगे। तो कई जगह पे मैं ये शब्द यूज करूंगा कि यह फिनोमिना, यह घटना लोअर लैटिट्यूड में होगी, यह घटना हायर लैटिट्यूड में होगी। तो क्या आप समझ पाएंगे उस पॉइंट को? यस, आपको समझना होगा। तो वहां पे इन पॉइंटर्स को आप लोगों को याद रखते हुए चलना है दोस्तों, याद रखते हुए चलना है। तो लॉन्गिट्यूड्स क्या होंगे? लॉन्गिट्यूड्स क्या हैं? अब हम देशा जो है आपके पास में अक्षांश पढ़ चुके हैं, अब हम देशांतर पे आ गए हैं, लॉन्गिट्यूड्स पे आ गए। लॉन्गिट्यूड्स को जब मैं पढ़ने की कोशिश करता हूं, नॉर्थ पोल से साउथ पोल को मिलाने वाली एक तरीके से ये सेमी सर्कल्स होंगे। ये क्या होंगे? पूरे सर्कल नहीं है, पृथ्वी के चारों तरफ नहीं बना रहा हूं, ये सेमी सर्कल्स है। ये क्या है आपके पास में? अर्धवृत्त है। तो आपके पास में एक जो प्राइम मेरिडियन प्लेन होगा कि सर एक पहले जैसे इक्वेटर जो है हाफ में बांट रहा था पृथ्वी को, इक्वेटर हाफ में बांट रहा था, वैसे ही जो नॉर्थ और साउथ हेमिस्फीयर में बांट रहा था, वैसे ही क्या मैं एक ऊर्ध्व रेखा खींच सकता हूं पृथ्वी के ऊपर जो उत्तरी ध्रुव से निकल के दक्षिणी ध्रुव पे आ रही है, और यहां पे इसको मैं कह दूं प्राइम मेरिडियन, और इस प्राइम मेरिडियन प्लेन से फिर मैं जो एंगुलर डिस्टेंस लेता चलूं, एंगुलर डिस्टेंस लेता चलूं, कोणीय डिस्टेंस लेता चलूं, वहां से फिर मैं एक डिग्री के ऊपर जितने भी बिंदु है सबको जोड़ता चलूं, एक और सर्कल, फिर दूसरा सर्कल, फिर तीसरा सर्कल, फिर चौथा सर्कल, इस तरीके से जो है प्राइम मेरिडियन से ईस्ट में और प्राइम मेरिडियन से वेस्ट में बेसिकली मेरे पास में क्या बनते जाएंगे दोस्तों? सर्कल बनते जाएंगे। जैसे हमारे इक्वेटर जो है आड़ी रेखा थी, लैटिट्यूड था, यहां पे प्राइम मेरिडियन क्या खड़ी रेखा होगी, ऊर्ध्व रेखा होगी जो उत्तर और दक्षिणी ध्रुव को जोड़ेगी। यह याद रख सकते हैं, यह याद रख सकते हैं हम लोग। चलिए सर, तो <clears throat> अगर मैं बेसिकली यहां पे ये चीज कहूं कि सर हमारी पृथ्वी के ऊपर यहां पे प्राइम मेरिडियन कहां से निकलेगी, तो हम कहते हैं सर ग्रीनविच से निकलती है। ग्रीनविच कहां है? लंदन के अंदर है, ग्रीनविच शहर है, जहां ऑब्जर्वेटरी के अंदर यह मीटिंग रखी गई थी कि सर किससे बेसिकली हम शुरुआत करें, है ना। पृथ्वी को तो कहीं से भी आधा आधा काटा जा सकता है सर, इस तरीके से आधा तो खाली इक्वेटर से काटा जा सकता है, पर इस तरीके से आधा इधर से, इधर से, उधर से कहां से काटोगे सर? वर्ष था आपके पास में गत बीसवीं शताब्दी का, और बीसवीं शताब्दी के टाइम में मतलब लास्ट सेंचुरी के अंदर आपको पता होगा औपनिवेशिक काल का बोलबाला था। और जब औपनिवेशिक काल का बोलबाला था, इक्वेटोरियल, सॉरी कॉलोनियल पावर्स जो थी उनका बोलबाला था, जिसकी लाठी उसकी भैंस, है ना। अमिताभ बच्चन का डायलॉग है कि जहां से हम खड़े हो गए लाइन वहीं से बनेगी, है ना, वही बात है। वो बोले सर ग्रीनविच, लंदन, बोले प्राइम मेरिडियन खींचनी है, रुको मेरे घर से ही खींचो ना, इसी बहाने क्या होगा, कल मेरे हाथ से भले ही दुनिया की कमांड चली जाए पर दुनिया इसी बहाने याद तो रखेगी कि कभी हमारे दद्दा का भौकाल हुआ करता था पूरी दुनिया के अंदर। तो इसी लंदन शहर ग्रीनविच रेखा से गुजरती हुई नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ एक रेखा खींची जाती है, एक रेखा खींची जाती है जिसको जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन कहा जाता है, जिसको ग्रीनविच लाइन कहा जाता है, जो यूरो, जो ब्रिटेन के लंदन शहर से होते हुए निकलती है। यह चीज याद रख लीजिए। अब इससे एक डिग्री के एंगल पे दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री, है ना, हम क्या कहते हैं कि सर पूरा वृत्त जो होता है ना उसके चारों तरफ हम लोग कहते हैं कि सर पूरा चक्कर लगाते हैं, तो हम क्या कहते हैं कि सर तीन सौ साठ डिग्री का चक्कर लगाते हैं, तब बेसिकली एक एंगल पूरा होता है, एक सर्कल पूरा होता है। जी सर बिल्कुल। वैसे ही यहां पे तीन सौ साठ को अगर कवर करना है तो एक सौ अस्सी तो इधर बनेंगे, एक सौ अस्सी इधर बनेंगे। जैसे यहां पे टेन डिग्री ये क्या हो गया आपके पास में वेस्ट, और ये क्या हो गया ईस्ट। तो यहां पे यह ग्रीनविच रेखा पूरी पृथ्वी को दो हेमिस्फीयर में, दो गोलार्धों में बांट रही है। जैसे इक्वेटर जो है नदर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में बांट रही थी, यह ग्रीनविच रेखा जो है यह ईस्टर्न में और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में, पूर्वी गोलार्ध पश्चिमी गोलार्ध में बांट रही है। यह ईस्टर्न हेमिस्फीयर, यह वेस्टर्न हेमिस्फीयर हो गया। यहां से ऐसे ही एक डिग्री दो डिग्री करते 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 एक सौ अस्सी डिग्री तक बेसिकली मैं क्या खींच सकता हूं, नॉर्थ से साउथ को कनेक्ट करने वाली जो सेमी सर्कल्स है, जो लॉन्गिट्यूड हैं, जो देशांतर हैं, वह खींचे जा सकते हैं, जो देशांतर हैं वह खींचे जा सकते हैं। क्या ये पॉइंटर्स क्लियर हैं भैया आपके लिए? Yes sir, these pointers are clear to all of you. चलिए सर <clears throat> इन पॉइंट्स को समझना। So on the surface of the earth longitude क्या है, देशांतर क्या है, they represent its angular distance east और west of the prime meridian plane. Sir prime meridian plane क्या है? सर प्राइम मेरिडियन ग्रीनविच रेखा पृथ्वी के केंद्र से जो बेसिकली यहां पे एक प्लेन बना रही है उससे एंगुलर डिस्टेंस बता रही है। वहां पे हम इक्वेटोरियल प्लेन से एंगुलर डिस्टेंस कोणीय दूरी ले रहे थे, यहां पे प्राइम मेरिडियन प्लेन से कोणीय दूरी ले रहे हैं। तो यहां पे कोणीय दूरी किससे दर्शाती है आपके पास में? प्रधान मध्याह्न रेखीय तल, प्राइम मेरिडियन प्लेन से एंगुलर डिस्टेंस। तो क्या आप लैटिट्यूड व लॉन्गिट्यूड दोनों की दिशाओं को अच्छे से समझ पाएंगे, समझा पाएंगे? भविष्य में सही अगर प्रश्न पूछा जाए आपसे तो क्या सही आंसर दे पाएंगे? यस सर, ठीक है। तो यह आशा आपसे मैं बांधते हुए चल रहा हूं। तो कुल कितने हुए आपके पास में कि सर एक तो हो गया प्राइम मेरिडियन, एक हो उसके एक सौ अस्सी जो हैं वेस्ट में और एक सौ अस्सी जो हैं इसके ईस्ट के अंदर, तो टोटल कितना हो गया one eighty plus one eighty three sixty plus ये प्राइम मेरिडियन जिसको हम जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन भी कहते हैं। तो टोटल स्टैंडर्ड कितने हो गए लॉन्गिट्यूड वन सिक्सटी वन। अच्छा, ये जो देशांतर रेखाएं हैं ना तीन सौ साठ ही होती है, क्योंकि जो ये वन एटी डिग्री ईस्ट और ये वन एटी डिग्री वेस्ट, मतलब ये वाली रेखा और ये वाली रेखा क्या दोनों एक ही होगी?
क्या ये वाली रेखा, क्योंकि पृथ्वी तो गोल है, सोचो ये मैप मैंने खोल रखा, अगर मैं इस मैप को यूं फोल्ड कर लूं, ग्लोब के चारों तरफ चिपका दूं, तो क्या ये रेखा पिछली रेखा के सेम आएगी? क्या ये रेखा 180 डिग्री ईस्ट और 180 डिग्री वेस्ट दोनों सेम ही रेखाएं हैं? यस सर, यस सर, इनको याद रख सकते हैं हम लोग। तो आपके पास में 161 टोटल होते हैं, पर अगर हम लोगों को रेखाएं देखनी है तो 160 ही होती है, क्योंकि 180 डिग्री देशांतर तो कितने हैं, इतने, पर इसमें से रेखाएं अगर काउंट करूंगा तो 360 ही है। अर्धवृत्त, ये सारे के सारे पूरे वृत्त नहीं है, they are semi circle, they are semi circle. Semi circle क्या कि सर पृथ्वी के सेंटर से लाइक दिस, पृथ्वी के सेंटर से लाइक दिस, ठीक है ना, सेमी सर्कल से। अच्छा, इन सबकी दूरी समान होगी आपके पास में, लंबाई समान होगी क्या? इनकी लंबाई समान होगी? यस। लंबाई क्यों समान होगी सर आपके पास में? पृथ्वी के नॉर्थ पोल से साउथ पोल मैं कैसे भी घूम के चला जाऊं, दूरी तो बराबर ही होगी ना। यस और नो? यस और नो? मैं को यहां से यहां जाना है, चाहे यहां से मैं घूम के जा रहा हूं, दूरी तो बराबर ही होगी। यस। अब इनके बीच में क्या होता है कि सर डिस्टेंस जो होता है इक्वेटर के ऊपर ज्यादा है और पोल के ऊपर कम है। बस यह पॉइंटर्स आपको याद रखते हुए चलना है, यह पॉइंटर्स याद रखते हुए चलना है दोस्तों। तो टोटल देशांतर रेखाएं 360 होती है, क्योंकि 180 डिग्री ईस्ट और वेस्ट, पूर्वी और पश्चिम देशांतर रेखाएं समान होती हैं। और यहां पे सारे सेमी सर्कल्स होते हैं, they all form the semi circle. सभी देशांतर रेखाओं की लंबाई समान होती है। The highest distance between the longitudinal is found in the equator, क्योंकि इक्वेटर के आसपास में आप देखेंगे इनके बीच की दूरी देखो क्या ज्यादा है, क्या इनके बीच की दूरी ज्यादा है? हाँ या ना? हम्म, इक्वेटर के आसपास में ज्यादा है, और पोल्स पे तो ये सारी रेखाएं मिल रही है, मतलब पोल्स के आसपास में कम है। तो इक्वेटर के आसपास में हाईएस्ट डिस्टेंस होता, और हाईएस्ट डिस्टेंस मतलब कितना होगा? लगभग 111। वही बताया था कि सर 1 डिग्री का डिस्टेंस इज इक्वल टू 111 किलोमीटर का डिस्टेंस। अच्छा, इसी के ऊपर क्या मैं थोड़े से आपके नॉलेज को टेस्ट कर लूं? Can I test your knowledge? Yes sir. क्या नॉलेज को टेस्ट कर लूं मैं आपके? जल्दी से कमेंट करके बता दो। हाँ, I can test your knowledge now. So अब मेरे को आप लोग बताने वाले हैं, आपको पता है कि सर <clears throat> यहां पे जीरो डिग्री, सॉरी इसको करते हैं जीरो डिग्री, ये है टेन डिग्री, ये है ट्वेंटी डिग्री, ठीक है ना, ये टेन डिग्री, ये ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ, ठीक है ना। अब हम लोग लेते हैं कि सर ये है आपके पास में, इसको वेस्टर्न हेमिस्फीयर ले लेते हैं। वेस्टर्न हेमिस्फीयर के अंदर बेसिकली हम लोग इसको ले लेते हैं कि सर ये है चालीस डिग्री, ये है पचास डिग्री, ये है साठ डिग्री और ये है सत्तर डिग्री, है ना। ये सारे क्या हैं? डिग्री वेस्ट, डिग्री वेस्ट, और ये क्या है? डिग्री नॉर्थ, और ये क्या है? डिग्री साउथ। अब आपको ये चीज मेरे को बतानी है दोस्तों, you are suppose to tell me कि अगर यहां पे बिपिन यहां पे खड़ा है, है ना, और उसका बीपीएससी का इंटरव्यू सेंटर यहां पे है, तो बिपिन को कितने डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा?
बहुत ज्यादा हो गया सर, पहले मेरे को 111, 111 और फिर वापस इस तरीके से आना होगा, तो एक डिस्टेंस तो ये हो जाता है सर आपके पास में, ठीक है ना, एक डिस्टेंस सर ये हो जाता है, ठीक है, ये दोनों ही हम कैलकुलेट कर पाएँगे। अगर मैं कहूँ आपके पास में Ritvika is standing at the equator and she is having her centre over here on the same equator, तो वो अपने एग्जाम सेंटर पे ट्रेवल करने के लिए कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगी सर? 111 प्लस 111, राइट और रॉन्ग? राइट और रॉन्ग? याद रखना यहाँ पे एक डिग्री नहीं है, 10 डिग्री है, तो इसको भी ऑब्जर्व कर लेना, ये गलत हो जाएगा। यह 1110 और 1110 इस तरीके से आपको ट्रेवल ऐड करना होगा, ट्रेवल ऐड करना होगा, क्योंकि यहाँ पे मैं खाली एक डिग्री दो डिग्री नहीं दे रहा हूँ, यहाँ पे डिग्रीज 10 में आ रही है। याद रखना एक डिग्री के बीच में, 1 डिग्री और 2 डिग्री के बीच का डिस्टेंस जो है वह 111 है। तो यह एक पॉइंटर था जो हर बच्चे को नहीं समझ में आता, इसीलिए बेसिकली मैंने दिया, क्योंकि कई बार ऐसे भी प्रश्न पूछे गए हैं, ऐसे भी प्रश्न पूछे जा चुके हैं आपके पास में कि सर आप जो है आपके पास में <clears throat> अ, अ, थर्टी, फिफ्टीन डिग्री नॉर्थ से लेते हुए अगर आपको 17 डिग्री नॉर्थ जाना है तो आपको कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा? 222 किलोमीटर, 222 किलोमीटर, ठीक है। Is this clear? Give me a thumbs up कि सर ये पॉइंटर क्लियर होते जा रहे हैं, ये पॉइंटर्स हमारे क्लियर होते जा रहे हैं। तो लॉन्गिट्यूड्स क्या है? यह टाइम को कैलकुलेट करने के लिए है, लैटिट्यूड जो है वह डिस्टेंस को कैलकुलेट करने के लिए। अच्छा, मैं लॉन्गिट्यूड्स को जो बेसिकली जो है वह डिस्टेंस कैलकुलेशन में क्यों नहीं यूज कर रहा हूँ? क्योंकि सर इनके बीच का जो दूरी है इक्वेटर पे 111 है, पोल्स पे तो जीरो है। तो क्या मैं लॉन्गिट्यूड को एग्जैक्टली टाइम स्पेस, अ, जो डिस्टेंस के लिए यूज कर सकता हूँ? क्या मैं लॉन्गिट्यूड को डिस्टेंस के लिए कैलकुलेट कर सकता हूँ हमेशा? नहीं सर, क्योंकि जैसे जैसे मैं पोल की तरफ चला जाऊँगा डिस्टेंस कम होता जा रहा है। तो लॉन्गिट्यूड जो है वो डिस्टेंस के लिए कम, वह समय के लिए, टाइम के लिए ज्यादा उपयोगी होते हैं, टाइम के लिए ज्यादा उपयोगी सिद्ध होते हैं आपके पास में। जैसे कि हमने कहा था कि सर आपके पास में ये है 0 डिग्री प्राइम मेरिडियन, ये है 180 डिग्री जो है, अ, अ, वेस्ट और ये है 180 डिग्री ईस्ट, ठीक है ना। और ये दोनों रेखाएँ एक ही हैं। जब मैं पृथ्वी को पीछे की तरफ इनको खोलूँगा, मैप के चारों तरफ में लगाऊँगा, अर्थ के ग्लोब के चारों तरफ, तो ये दोनों रेखाएँ एक ही होगी। इसको मैंने कहा 0 डिग्री प्राइम और ये 180 डिग्री ईस्ट और वेस्ट दोनों को मैं क्या कहता हूँ आपके पास में, इंटरनेशनल डेट लाइन। तो कैसे टाइम कैलकुलेट होता है? हमने कहा सर टाइम कैलकुलेशन के लिए एक रेखा खींचनी जरूरी थी जो पृथ्वी को जो है आपके पास में ईस्टर्न हेमिस्फीयर और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में दो बार में ब्रेक कर सके। समझ में आ गया सर। ये लाइन हमने खींची जो कि यूके के ग्रीनविच शहर से होते हुए निकलती है, इसको ग्रीनविच लाइन भी कहा हमने। और वह समय जो इस रेखा पे मान्य होगा, वह समय जो इस ग्रीनविच रेखा पे होगा, इसको हमने ग्रीनविच मीन टाइम बोला, उसको हमने ग्रीनविच मीन टाइम बोला आपके पास में। क्या बोला? G M T. Yes, it will be solve, don't worry, अभी सॉल्व हो जाएगा आपका वो डाउट भी सॉल्व हो जाएगा।
है ना, लॉन्गिट्यूडनल गैप का डिस्टेंस क्या होगा सर? देखिए लैटिट्यूड का गैप है एक डिग्री 111 किलोमीटर, नॉर्थ पोल से इक्वेटर तक सेम गैप रहेगा। पर आपके पास में अगर मैं यहाँ पे लैटिट्यूड की जगह लॉन्गिट्यूड की बात करूँ, इक्वेटर पे तो वह सेम रहेगा 111, पर क्योंकि पोल्स तक आते आते सारे लॉन्गिट्यूड मिल जाते हैं, अतएव वह सेम नहीं रह पाएगा, वो धीरे धीरे कम हो जाएगा। कितना कम हो जाएगा कि सर पोल्स पे तो वो जीरो डिग्री हो जाता है, पोल्स पे तो वो जीरो किलोमीटर, मतलब सारे के सारे पॉइंट्स वहीं से निकल रहे हैं, उनके बीच की दूरी है ही नहीं पोल्स पे तो। हम्म, तो जो जो समय इस जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन पे है उसको जीएमटी बोल दिया, ग्रीनविच मीन टाइम बोल दिया सर हमने। अच्छा, यह रेखा जो है ग्रीनविच रेखा जो है कौन कौन से शहरों से होते हुए निकलती है? सबसे पहले तो सबसे पहले तो यूके से होते निकलती है, फिर है France, Spain, Algeria, Mali, Burkina Faso, Togo, Ghana, है ना, ये प्राइम मेरिडियन। और यहाँ पे एंटार्क्टिका से एक क्वीन मॉड लैंड से होते हुए निकलती है। कौन सा एरिया है बोलो? क्वीन मॉड लैंड। कौन सा है मेरे साथ में बोलो, याद नहीं होगा तुम्हें नहीं तो बोलो Queen Maud Land, Queen Maud Land, Queen Maud Land, Queen Maud Land. प्रश्न पूछा गया, ग्रीनविच रेखा अंटार्कटिका के किस क्षेत्र से निकलती है? अब यहाँ पे किसी के कंट्री का एरिया नहीं है ये, यह एरिया आपने देखा होगा अनहैबिटेबल है, पहला पॉइंट। यहाँ खाली रिसर्च स्टेशन चल रहे हैं, यहाँ खाली एक्सप्लोरेशन चल रहा है, पर यहाँ पे नामांकन तो हो चुका है। इस क्षेत्र का नाम दिया है हमने Queen Maud Land Antarctica. Again colonial powers, अपनी रानी के नाम पे नाम रख दिया, क्या नाम रख दिया? क्वीन मॉड लैंड, क्यूएमएल, ठीक है ना, Queen Maud Land, Queen Maud Land. तो कहां कहां से निकलती है प्राइम मेरिडियन? फ्रांस, देखो यूके से निकलती है, यूके के बाद में फ्रांस और स्पेन से निकलती है, फिर आपके पास में एंटर हो जाती है अफ्रीका के अंदर, अफ्रीका के नॉर्थ में आ गया अल्जीरिया, क्या है? अल्जीरिया। फिर क्या हो गया आपके पास में? माली। फिर क्या हो गया आपके पास में? बुर्किना फासो, और फिर है टोगो, फिर क्या है? टोगो। फिर साउथ में सीधे सीधे चली गई Queen Maud Land, Queen Maud Land, वहाँ पे पहुँच गई। तो क्या मैं ऐसा कुछ लिख सकता हूँ? ये तीन तो याद रहेंगे ना आपको कि सर एक है यूके, एक है फ्रांस और एक है आ, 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 जो है आपके पास में स्पेन। क्या है? स्पेन। क्या ये तीनों चीजें तो याद रहेगी? हाँ, क्या ये तीन चीजें याद रहेगी? अच्छा एक और चीज, फिर यहाँ से ये क्या है, कहाँ एंटर हो चुकी है? यहाँ से यह एंटर हो चुकी है किसमें? अफ्रीका में। अफ्रीका में आप लोग याद रख लो, जैसे अल्जीरिया, टोगो, माली, एटीएम, और फिर एक और कंट्री बाकी रह गई आपके पास में, बुर्किना फासो, है ना, बुर्किना फासो। तो जनरली ये बंदा होता क्या है? चलता फिरता एटीएम ही होता है। ये बंदा है क्या? चलता फिरता एटीएम ही है। तो सात फरवरी से लेकर चौदह फरवरी तक इसका भरपूर प्रयोग किया जाता है बेचारे का। फिर पंद्रह फरवरी को इसको निष्कासित कर दिया जाता है एक महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा, है ना, कि पापा नहीं मान रहे। <laughs> चलो यह पॉइंट भी आपका क्लियर हुआ, यह पॉइंट भी आपका क्लियर हुआ। Sir then we can not calculate the distance at the latitude. यार देख, लैटिट्यूड पे तो कर ही रहे हैं ना किटी, लैटिट्यूड पे कर रहे हैं भाई। यहाँ पे लैटिट्यूड्स अक्षांश रेखाओं का हमने बताया कि एक डिग्री लैटिट्यूड 111 किलोमीटर है, दस दस डिग्री हो गया तो 1110 किलोमीटर हो गया, है ना। चलो समझ में आ रहा है? हाँ, तो ATM BF, Algeria, Togo, Mali, Burkina Faso, ये है आपके पास में वह अफ्रीकन कंट्रीज जिनसे ग्रीनविच मीन टाइम वाली लाइन या फिर जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन निकलती हैं। पहला पॉइंट आपके पास में। नंबर टू पॉइंट आपके पास में जो मैं बताने की कोशिश करूंगा कि इसके बाद में भी एक और चीज रह जाएगी आपके पास में, वो क्या है? एटीएम के बाद में आपके पास में बुर्किना फासो। क्या है? Algeria, Mali, Burkina Faso, Ghana, Togo and Antarctica. Antarctica का कौन सा एरिया है? एंटार्क्टिका का कौन सा एरिया है भैया? एंटार्क्टिका का क्षेत्र है क्वीन मॉड लैंड। मेरे साथ साथ बोलो, क्योंकि यहां पे एक तरह का तकिया कलाम है। ये तकिया कलाम क्यों है? क्योंकि सर ये प्रश्न आपके तीन बार पिछले कई सालों के अंदर, मैंने पिछले पंद्रह साल बीस साल के पेपर्स देखे ये क्लास बनाने से पहले, तो जब मैंने प्रश्न पत्र पूछे, इस प्रश्न से पता नहीं ये प्रश्न से है या फिर क्वीन से है, जो हमारा प्रश्न पत्र सेट कर रहा है उसको एक अजीब सा इससे क्या है सनक है कि sir Queen Maud Land, Queen Maud Land, मतलब ये शब्द दसों बार दे दिया उसने स्टेटमेंट में, ऑप्शंस में, तो आपको पता होना चाहिए क्वीन मॉड लैंड कहाँ है, उससे क्या निकल रही है। सही, ठीक है ना, इसको भी याद रख लो, इसको भी याद रख लो, क्वीन मॉड लैंड, ठीक है। देखो जब मैं आपको कोई डेटा दे रहा हूं ना, वह डेटा आपका एकदम साइंटिफिक या फिजिकल या मैथमेटिकल कैलकुलेशन के लिए नहीं है। जब मैं आपको कह रहा हूं 111 किलोमीटर, यह कई जगह पॉइंट टू फोर है, यह कई जगह पॉइंट थ्री थ्री है, यह कई जगह आपके पास में पॉइंट वन फोर भी है, पर मैं आपको क्या कह रहा हूं, 111 याद रख, बात खत्म ना यार। तुम्हें ब्यूरोक्रेट बनना है, सतही ज्ञान होना है, पर बहुत सारा सब्जेक्ट का ज्ञान होना है, उसकी रिसर्च पे नहीं जाना है, पहला पॉइंट। इसीलिए हम 24 घंटे का दिन रात कहते हैं, इसीलिए हम 365 दिन का साल कहते हैं। हमको भी पता है कि इसमें कुछ आवर्स आगे पीछे हैं, कुछ मिनट्स आगे पीछे हैं, but hold your horses. Exam की डिमांड्स उतना ज्ञान, उससे ज्यादा ज्ञान हम कम लेंगे जब हम एसडीएम बन गए, जब कलेक्टर बन गए, है ना। फिर हम लोग क्या करने की कोशिश करेंगे, अब हमको सरकार देगी स्टडी लीव, तब जाएंगे ऑक्सफोर्ड सरकारी पैसे पे, और वहां पे रिसर्च कर डालेंगे कि सर लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड में क्या फर्क होता है, कहां कितना कैलकुलेट होता है, सारी जिज्ञासाएं शांत करेंगे। पर अभी के लिए ये याद करो, अभी के लिए ये याद करो, अभी के लिए ये याद करो, बात खत्म। अपनी जिज्ञासाओं को उतना ही रखो जितना तुम्हारे लक्ष्य की पूर्ति में काम आए। लक्ष्य की पूर्ति से बियॉन्ड चले गए तो फिर तो क्या करोगे तुम, पीएचडी। अपनी इस तैयारी को बेसिकली क्या बना दोगे, पंचवर्षीय योजना, फाइव ईयर प्लान बना दोगे। और फाइव ईयर प्लान तो तुम्हें पता ही है फिर, हम्म कहने ही क्या, कहने ही क्या सर हमारे पास। चलो सर पॉइंट्स क्लियर हो गया। अब हम टाइम कैलकुलेशन पे आ जाते हैं कि सर ये जो ग्रीनविच मीन टाइम, मतलब ये जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन पे जो टाइम होगा उसको हमने मान लिया GMT time, Greenwich mean time. अब फिर हम कहते हैं कि अर्थ कहां से कहां रोटेट हो रही है, कि सर हमारी पृथ्वी अपने एक्सिस के चारों तरफ जो है रोटेट कर रही है पश्चिम से पूर्व की तरफ। क्या ये पॉइंट सही है? यस सर। कि सर पूर्वी भाग सूर्य के सामने पहले जाता है। चलो सर, तो अर्थ का रोटेशन 360 डिग्री होता है 24 घंटे में। क्या 24 घंटे में लगातार, क्या 24 घंटे में लगातार आपके पास में क्या है, पृथ्वी एक चक्कर पूरा करती है? हम्म, बिल्कुल, इसको हम लोगों ने याद रख दिया। और पृथ्वी जब एक चक्कर पूरा करती है तो एक चक्कर लगभग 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 कितने टाइम में? 24 घंटे में। और कितने डिग्री घूम गई? 360 डिग्री घूम गई। तो सिंपल छठी सातवीं में हमने पढ़ा है, है ना, कितना घूमी के सर 360 डिग्री घूमी। कितने टाइम में घूमी सर? 24 घंटे में घूमी। तो बता एक घंटे में कितनी घूमी? पता एक घंटे में कितनी घूमी सर? 360 बटे चौबीस, सर 15 डिग्री घूमी। क्या तुम्हें पता है पिछले एक घंटे में तुम पृथ्वी पे बैठे हो, पृथ्वी 15 डिग्री घूम चुकी है। और 2 बजे की क्लास अभी 4 बज चुके हैं, तो, तो पृथ्वी कितने 30 डिग्री घूम चुकी है। कितने डिग्री? 30 डिग्री घूम चुकी है। तो हम एक घंटे में पृथ्वी कितना रोटेट कर रही है? 15 आवर रोटेट कर रही है, 15 आवर रोटेट कर रही है। अच्छा यह बताओ कि सर एक घंटे में मिनट कितने होते हैं? मैंने कहा सर 60 मिनट होते हैं। तो सर यहां पे हर मिनट में कितने डिग्री रोटेट हो रहा है? सर डिवाइड कर दो 60 से 15 को, 60 मिनट में 15 डिग्री है, एक घंटे में 15 डिग्री है। तो सर यहां पे लगभग एक डिग्री रोटेट करने के लिए 4 मिनट लग रहा है, 4 मिनट का समय लग रहा है। एक हनुमान चालीसा के पार्ट में 4 मिनट का समय लगता है, है? और उस 4 मिनट के अंदर क्या है, पृथ्वी एक डिग्री, एक डिग्री, एक डिग्री, एक डिग्री घूम जाती है। याद रखेंगे इसको। So why there is a difference between in Andhra Pradesh and, बताएंगे रमन, होल्ड योर हॉर्सेस बेटा। बिल्कुल, ये अभी तक इतना सा समझो कि सर यहां पे ग्रीनविच मेरिडियन पे जो टाइम है जीएमटी बोला है हमने, पृथ्वी 24 घंटे में एक चक्र पूरा करती है, 360 डिग्री पूरी घूम जाती है। जब 360 डिग्री का एक चक्र पूरा करती है, अतएव मैं यह कह सकता हूं कि सर एक घंटे में 15 डिग्री घूमती है, तो मैं कह सकता हूं कि 60 मिनट में 15 डिग्री घूमती है। मैं यह कह सकता हूं एक डिग्री घूमने के लिए 4 मिनट का समय लगता है। कितना समय लगता है? अगर आपको यह स्लाइड्स क्लियर है तो अब आपको कोई भी टाइम रिलेटेड डाउट होगा, सीधा कहां है, इस स्लाइड को याद कर लेना। सर ने कहा था एक घंटे में 15 डिग्री दुनिया घूम जाती है, पर तुम अपनी जगह पे बने हो, तुम अभी भी कायम हो, तुम अभी भी पढ़ाई पे पढ़ाई कर रहे हो। तो यहां पे हर कंट्री का क्या होगा, आपके पास में एक स्टैंडर्ड टाइम जोन होगा कि सर जब अर्थ जो है आपके पास में वेस्ट से ईस्ट की तरफ, वेस्ट से ईस्ट की तरफ रोटेट कर रही है, तो आपके पास में ये जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन जो है इसके ईस्टर्न भाग पे पहले क्या होगा, सूर्य की किरण आएगी, सनलाइट पहले इधर ही आएगी, यस और नो, है ना, फिर वेस्टर्न पार्ट पे आएगी, फिर ग्रीनविच लाइन पे और फिर वेस्टर्न पार्ट पे आएगी। यस और नो, यस और नो। तो हर कंट्री, जैसे सपोज मैं कहता हूं कि मेरा भारत क्या है, ईस्टर्न हेमिस्फीयर में समवेयर हियर, हमारा भारत यहां पे कहीं लोकेटेड है। तो भारत भी बेसिकली क्या करेगा, फिर आपका गुजरात और अरुणाचल प्रदेश के बीच में कई रेखाएं हैं जो भारत से होते हुए निकल रही है, कई रेखाएं भारत से होते हुए निकल रही है। और जब कई रेखाएं भारत से होते हुए निकल रही है आपके पास में, तो हम किसको माने? हम ये कह रहे हैं कि सर कई कंट्रीज जो टाइम जोन यहां से निकल रहा है, जैसे यहां से ग्रीनविच रेखा से जो टाइम जोन निकल रहा है उसको हमने कह दिया कि सर ब्रिटेन में वो टाइम जोन होगा। तो सर भारत से भी कई सारी रेखाएं निकल रही हैं ऐसी, भारत से भी कई जो है आपके पास में देशांतर लॉन्गिट्यूड लाइन निकल रही है। हम कौन सी लॉन्गिट्यूड लाइन को हमारा टाइमलाइन माने, टाइम जोन माने? तो हमने कहा कि सर ना ही आपके पास में जहां गुजरात वाला एरिया है और ना ही आपके पास में जो अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया है, हमने कहा बीच से लाइन खींचो, बीच से लाइन खींचो, लगभग साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट, कितनी? 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट। अच्छा, जब मैं कह रहा हूं 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट, तब क्या मतलब है आपके पास में? इसका मतलब यह हुआ भैया कि इसका मतलब यह हुआ कि सर ये जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन है, है ना। यहां पे जो समय होगा हमारा ईस्ट के अंदर है, कितना होगा? 82, 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट के ऊपर। इंडिया का क्या है आपके पास में? प्राइम मेरिडियन जो है इंडिया का जो है बेसिकली इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, इसको हम कहते हैं आईएसटी। क्या है ये? आईएसटी, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, भारतीय मानक समय, ये यहां से निकलेगा। तो सर यह क्यों नहीं माना गुजरात वाला और यह क्यों नहीं माना? क्योंकि सर अर्थ जैसे आपके पास में <clears throat> यहां से यहां तक की जो दूरी है, देशांतरीय दूरी, लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस है, वो लगभग 30 किलोमीटर है, सॉरी 30 डिग्री है। और 30 डिग्री का क्या मतलब हो गया? लगभग 2 घंटे का डिस्टेंस है। कितने डिस्टेंस है? सो, कितना हो गया? 2 आवर का है, 30 डिग्री के आसपास में, है ना। और नॉर्थ से साउथ भी बेसिकली जो है 30 डिग्री के आसपास में, 29 डिग्री के आसपास में। तो सर आपके पास में हमने कहा कि सर ये थोड़ा 2 घंटे का डिस्टेंस है, मतलब यहां पे अगर कोई आदमी 4 बजे बैठा हुआ है, है ना, तो यहां पे 2 बजे होंगे, 2 घंटे पीछे होगा, है? अगर यहां पे जो है बेसिकली दोपहर के 2 बज रहे होंगे तो यहां पे कितने बजे होंगे? दोपहर के 12 बजे होंगे, 2 घंटे पीछे होगा। तो हमारे को बोला कि ना ही तो हमको आगे का समय चाहिए ना ही पीछे का चाहिए, भारत में एक ही समय चाहिए, एक ही समय चाहिए। तो हर कंट्री अपना एक स्टैंडर्ड मेरिडियन चुन लेती है, अपना एक बेसिकली मानक समय चुन लेती है कि सर इस मेरिडियन पे जो समय होगा वही मेरा समय है। तो हमने साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट को चुना, 82 एंड हाफ ईस्ट को चुना, ठीक है सर। पर 82 एंड हाफ किससे? कि सर इस 0 डिग्री प्राइम मेरिडियन से 82 हाफ डिग्री इधर, 10 20 30 40 50 60 70 80 82 साढ़े बयासी ईस्ट पूर्व के अंदर, ठीक है। तो सपोज यहां पे जो समय है उससे हम कितना दूर है, तो फिर हमने कहा सर साढ़े बयासी डिग्री। हम कह रहे हैं सर यहां पे लगभग 15 डिग्री के लिए हमको क्या चाहिए, 1 घंटा का डिस्टेंस डिफरेंस चाहिए सर। तो हमारे पास में कितना हो गया, 82। तो आपके पास में लगभग कितना डिस्टेंस हो गया, ये कितना डिस्टेंस हो गया? ग्रीनविच समय से अंतर्राष्ट्रीय समय का घोषित किया गया, इसको जीएमटी बोला गया है आपके पास में। तो अनदर कंट्री जो है खुद का टाइम कैलकुलेट कर सकती हैं, जो भी वो स्टैंडर्ड मेरिडियन रखेगी। जो हमारा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है 82 एंड हाफ है, वह भी या तो 15 या 7.5 के भाज्य होना चाहिए, क्योंकि 15 का भाज्य होगा मतलब एक आवर का डिफरेंस, 7.5 का भाज्य होगा मतलब वो डिवाइडेबल होगा, मतलब हाफ आवर का डिफरेंस होगा। तो अगर मैं आपके पास में 75 को मानूं तो मतलब 5 घंटा, फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव, और 82 एंड हाफ और 75 में डिफरेंस कितना, 7.5 का, तो एक और आधा घंटा, तो 5 घंटा और 30 मिनट का डिफरेंस होगा, 5 घंटा और 30 मिनट का डिफरेंस होगा। यहां पे कितना, 5 आवर एंड 30 मिनट्स। ये अहेड होगा या बिहाइंड होगा? अहेड होगा। क्या होगा? क्योंकि सूर्य पहले यहां पे पूर्व में आ रहा है, फिर इस ग्रीनविच रेखा पश्चिम पे आ रहा है। तो सपोज अगर मैं यहां पे कहता हूं कि यहां पे शाम के 5 बजे, कितने बचे हैं ग्रीनविच रेखा पे, जीएमटी पे शाम के 5 बजे, लंदन में शाम के 5 बजे, तो हमारा टाइम क्या होगा, उससे, उससे आगे होगा। तो हमारे यहां पे क्या होंगे, शाम के 10 बजे होंगे, यहां पे क्या बजे होंगे, 10 पीएम होगा उस वक्त। अगर मैं कहूं आपके पास में यहां पे दोपहर के 12 बजे है, तो हमारा समय उससे 5 घंटे आगे होगा, तो हमारे पास में क्या होगा, 5 पीएम होगा उस वक्त। समझ में आई बात, पॉइंट समझ में आया, सभी को समझ में आया? क्यों हमने बेसिकली गुजरात और अरुणाचल प्रदेश को नहीं चुना, क्यों हमने एक ही रेखा को चुना? क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि सर अगर मैं कहूं आपको कि सर बीपीएससी का एग्जाम जो है वो कब होने वाला है, कि सर सुबह 10 बजे होगा, एग्जाम सेंटर्स के ऊपर होगा, ठीक है सर समझ में आ गया सर मैं दे दूंगा। पर एक बच्चा जो है बेसिकली अरुणाचल वाला है, एक बच्चा जो है वो यहां वाला है, वो कहेगा सर मैं मेरे मानक समय को मानूं क्या या उसके मानक समय को मानूं? सारे कंफ्यूजन को दूर करते हुए हमने यह मानक समय मान लिया है ना, 82 एंड हाफ। ये तय कौन करती है? सरकार तय करती है। आज गवर्नमेंट चाहे 82 एंड हाफ की जगह 75 को मान ले, आज सरकार चाहे 82 एंड हाफ की जगह जो है वह किसी और को भी मान सकती है, है ना, वह 90 डिग्री को भी मान सकती है कि सर चला जाओ 90 डिग्री तक चले जाओ, हम वो मानक समय मानेंगे, राइट। सो यह समझ में आ गया। चलो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप सो गए थे उठ जाइए। <laughs> चलिए, है ना, तो आप ये कैलकुलेशन कर पा रहे हैं तो समझ पा रहे हैं। तो सपोज अगर मैं ग्रीनविच मेरिडियन टाइम से इतना दूर हूं, कितना 60 डिग्री वेस्ट पे खड़ा हूं, 60 डिग्री वेस्ट पे खड़ा हूं यहां पे, तो मैं अगर ग्रीनविच मेरिडियन टाइम पे 5 बजे हैं तो मेरे पास में क्या समय हुआ होगा, यहां शाम के 5 बजे हैं, तो डिफरेंस कितना हुआ, 0 से 60, 60 मतलब हो गया 4 घंटे का डिफरेंस। पर 4 घंटे आगे या पीछे, कि सर अब ग्रीनविच मेरिडियन टाइम क्या है यहां पे आगे होगा, मैं पीछे चल रहा हूं, यस और नो। अगर यहां पे शाम के 5 बजे हैं तो मैं पीछे चल रहा हूं, मतलब मेरे यहां पे अभी दोपहर की 1 बजी है, 1 पीएम हुआ है। समझ में आई?
बस यही टाइम कैलकुलेशन है। ये तो हो गई टाइम कैलकुलेशन। तो सर समय कैसे जो है ग्रीनविच मेरिडियन टाइम से हम कैलकुलेट करेंगे, 15 डिग्री एक घंटा, साढ़े सात डिग्री आधा घंटा, है ना, और एक डिग्री चार मिनट। इसको हिसाब से कैलकुलेट कर लो, है ना, इसको उस हिसाब से कैलकुलेट करते जाएँगे हम लोग, ठीक है ना। चलो, सो यह सारी चीजें हम लोग को समझ में आ चुकी है। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो है 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट से होता है, राइट। कुछ देशों में एक से ज्यादा कालखंड होते हैं, कई कंट्रीज हैं जो आपको देखने को मिलेगी बच्चा लोग, उसमें एक से ज्यादा जो है आपको क्या देखने को मिलेंगे, कालखंड यहां पे देखने को मिलेंगे। सर एक से ज्यादा कालखंड क्यों देखने को मिलेंगे हमको, ये चीज बताओ सबसे पहले तो। Why do we see more than one? कि सर कुछ कंट्रीज ऐसी भी होगी, कुछ कंट्रीज ऐसी भी होगी जिनका बेसिकली क्या है, लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस बहुत ही, हाँ अब ये देखो हमारा भारत कहां पे है, ये रहा लगभग हमारा भारत, है ना। इस भारत को देखने की कोशिश करो कि सर भारत का विस्तार कितना है, बहुत ही कम एरिया में फैला हुआ है। पर रशिया को देखो, रशिया को देखो, रशिया को देखने की कोशिश करो कितना ज्यादा एरिया में फैला हुआ है, रशिया कितने ज्यादा एरिया में फैला हुआ है, भारत कितने छोटे एरिया में फैला हुआ है। तो इंडिया को तो कोई समस्या नहीं थी, इतने से इतने एरिया के बीच में 82 एंड हाफ ले लिया, पर रशिया को, रशिया बोले यहां से यहां तक का डिफरेंस बहुत ज्यादा है भैया, क्या मेरे यहां पे सात, इस दूरी से इस कॉर्नर से इस कॉर्नर में 8 घंटे का डिस्टेंस है, 8 घंटे का डिस्टेंस है। बोले मैं क्या करूं, मैं तो मारा जाऊंगा अगर एक टाइम ले लिया तो, है आपके बीच का टाइम ले लिया, 1 घंटे इधर का वो कॉम्प्रोमाइज कर दिया, 1 घंटे उधर गुजरात वाले ने कॉम्प्रोमाइज कर दिया, अरुणाचल वाले ने कॉम्प्रोमाइज कर दिया, बीच का समय ले लेना, ना तेरी ना मेरी, बीच की। पर मैं कौन सा बीच का लूं, है मैं तो पूरा फैला हुआ हूं, है ना, पूर्व से पश्चिम, मतलब आपके पास में जिनका क्या है, आपके पास में देशांतरीय विस्तार ज्यादा हो कि सर ज्यादा से ज्यादा देशांतर लॉन्गिट्यूड लाइंस उनसे होते हुए गुजर रही हैं, तो उनके ज्यादा बेसिकली टाइम जोन्स होने वाले हैं, है ना। तो रशिया के ज्यादा टाइम जोन्स होने वाले हैं। ऐसे ही फ्रांस एक ऐसा देश है, फ्रांस एक ऐसा देश, अब आप कहेंगे सर इतनी छोटी सी कंट्री है फ्रांस, तो इतनी छोटी सी कंट्री है, आप कह रहे हो इतनी छोटी सी कंट्री के अंदर भी ये रहा फ्रांस आपका, ये रहा फ्रांस, इस छोटी सी कंट्री के अंदर भी आप ये कहने की कोशिश कर रहे हो कि सर इसके पास में सबसे ज्यादा 12 जो है बेसिकली जो है इसके पास में वो टाइम जोन्स है। इतनी छोटी सी कंट्री में, भारत इतना बड़ा सा देश, पर एक टाइम जोन 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट, इसके पास में इतना ज्यादा क्यों है sir? Why does this happen? Sir इसका रीजन ये है क्योंकि फ्रांस भी कभी कॉलोनियल पावर हुआ करता था, कभी कॉलोनियल पावर हुआ करता था। तो फ्रांस खाली यहीं पे नहीं है, कुछ आइलैंड यहां भी है, कुछ आइलैंड यहां भी है, कुछ आइलैंड यहां भी है। समझने की कोशिश कर रहे हो, जो मेनलैंड टेरिटरी यूरोप से बाहर भी है, तो इसको फ्रेंच टेरिटरीज के अंदर भी बेसिकली क्या टाइम मानना पड़ता है। हमारे भारत की तरह नहीं है कि हमारा खाली अपनी कॉलोनी में मोहल्ले में एक ही घर है। ये फ्रांस वाले है, बोले ऐसा कोई मोहल्ला नहीं, ऐसा कोई भी बेसिकली क्या नहीं, अपार्टमेंट नहीं जिधर अपना फ्लैट ना हो। बोले उपनिवेशिक ताकत है ना, अमेरिका का भी है गुआम आइलैंड वगैरह, हम्म, जैसे आपके पास में यूके का भी है, जैसे आपके पास में डेनमार्क वगैरह का भी है, वैसे ही फ्रांस का भी है। अतएव बारह यहाँ पे क्या देखने को मिल रहे हैं हमको, ट्वेल्व के करीब देखने को। तो कुछ देखो कि एक से अधिक कालखंड होते हैं, कालखंड होते हैं। समझ में आया और मजा आया? क्या सीखने को मिला, नई जानकारी? अगर हाँ तो जल्दी से एक बार जो है कमेंट करके दर्शा दीजिए। हम्म, हम्म, हम्म। Right, highest number of the time zones France के पास में देखने को मिलेंगे। चलिए सर, तो ये तो हो गया किस तरीके से मैं टाइम कैलकुलेट करूँगा। अब क्या टाइम के साथ साथ मैं डेट को भी कैलकुलेट कर लूँ? क्या बारह घंटे, बारह घंटे, चौबीस घंटे, चौबीस घंटे, एक दिन, चौबीस घंटे कंप्लीट होते क्या मैं डेट भी चेंज करता हूँ? यस, चौबीस घंटे के अंदर डेट भी तो परिवर्तित होती है हमारी। मैंने कहा एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट और एक सौ अस्सी डिग्री वेस्ट दोनों ही एक ही सेम लाइन है, जिसको मैं आ, क्या बोलता हूँ, इंटरनेशनल डेट लाइन कहता हूँ। क्या कहता हूँ? इंटरनेशनल डेट लाइन कहता हूँ आपके पास में। क्या वह पॉइंट हमको क्लियर हुआ था? हम्म, अच्छा, इस इंटरनेशनल डेट लाइन के आसपास में क्या होगा आपके पास में कि सर यहाँ से लेकर के यहाँ तक आया मैं, है ना, नब्बे एक सौ अस्सी डिग्री के आसपास में पहुँचा, तो सर मैंने कहा बारह घंटे, फिर एक सौ अस्सी डिग्री के आसपास में पहुँचा, बोले सर बारह घंटे। पर सर सोचो इस यहाँ से यहाँ तक के बीच में तो चौबीस घंटे का डिफरेंस हो गया, क्या अब डेट चेंज होगी? तो यहाँ पे एक रेखा ऐसी भी होगी, एक रेखा एग्जैक्टली ये लाइन नहीं है, ये सीधी लाइन नहीं है, होनी तो सीधी चाहिए, but it is not straight line. तो अब यहाँ पे क्या होगा भैया, उसको देखने की कोशिश करना कि सर इस पॉइंट के ऊपर एक तरफ तो बेसिकली जो है ग्यारह मार्च है, उस तरफ क्या है बारह मार्च है, नया दिन उग रहा है पश्चिम में, नया सूरज उग रहा है पश्चिम में, यहाँ सुबह का सवेरा हो रहा है, और यहाँ पे बेसिकली क्या है अभी नौ मार्च, अभी पिछला दिन चल रहा है वहाँ की, तो बारह लगभग आपके पास में चौबीस घंटे का डिफरेंस है या नहीं है, चौबीस घंटे का डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट कह दूँ बच्चा या एक सौ अस्सी डिग्री वेस्ट कह दूँ, दोनों ही एक ही बात है। तो बहुत ही सिंपली बात कह रहा हूँ हिमांशु, आपको गंगाधरी शक्तिमान था, किसी को बता मत देना है। एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट और वेस्ट एक ही लेख रेखा होती है, पीछे की तरफ वापस उस मैप को फोल्ड करोगे तो ये दोनों लाइंस एक ही है, और जब ये दोनों लाइंस एक ही होती है मेरे भाई, तब बेसिकली हम लोग इसको क्या कहते हैं, एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट को ही हम लोग जैसे एक प्राइम मेरिडियन माना है जीरो डिग्री को, उसके ठीक विपरीत एक सौ अस्सी को बेसिकली हम इंटरनेशनल डेट लाइन कह देंगे। क्या बोलेंगे? इंटरनेशनल डेट लाइन कह देंगे, I D L, अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा। अच्छा, ये आप रेखा बोल रहे हो, पर रेखा नाम की हर लड़की और रेखा नाम की हर ज्यामिति जो है सीधी होनी चाहिए, पर यह रेखा तो है काफी तिरछी है, टेढ़ी मेढ़ी है, और कहीं जो है इसके घुसंड भी बाहर निकला हुआ है। क्यों है भैया? <laughs> Why this happen भैया? इसलिए ताकि हस्बैंड वाइफ में लड़ाई ना हो, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में लड़ाई ना हो, देशों के बीच में लड़ाई ना हो, इसलिए। अब बोलोगे सर इसका लड़ाई से क्या लेना देना, रेखा सीधी हो गई तो लड़ाई हो जाएगी? हाँ लड़ाई हो जाएगी भैया। कैसे हो जाएगी सर बताओ तो? बताते हैं भैया, सुनो। अगर यह लाइन में इसने सीधी खींच ली तो इस लाइन पे बेसिकली कई कंट्रीज निकलेगी। इस लाइन के एक तरफ एक देश एक दिनांक होगी, एक तरफ दूसरी दिनांक होगी, एक तरफ एक दिनांक होगी पूर्व के अंदर और एक दूसरी दिनांक होगी आपके पास में। तो क्या होगा सर आपके पास में? सर यहां पे यह होगा कि अगर मैंने सपोज यहां पे एक देश बनाया है ना, यहां पे एक देश बनाया और उस देश के ऊपर मैंने यह बोल दिया कि भैया यहां पे दीनदयाल के घर पे हैं बेसिकली 19 तारीख और इसके यहां पे है 20 तारीख। मर गए सर, दीनदयाल का पड़ोसी 20 तारीख में जी रहा है, दीनदयाल 19 तारीख में जी रहा है, है ना। तो यहां पे क्या हो जाएगा फिर? लड़ाई होगी। कैसे लड़ाइयां हो सकती है? Anniversary, first anniversary, first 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 anniversary, है ना, फर्स्ट एनिवर्सरी की वापस फर्स्ट एनिवर्सरी। तो ऐसी कई कई लड़ाइयां जो है, छोटे मोटे युद्ध, छोटे मोटे परमाणु बम वाली घटनाएं हो सकती है घरों के अंदर, है ना। आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। कंफ्यूजन क्रिएट होगा, और जब कंफ्यूजन क्रिएट होगा, इससे बचने के लिए हमने ये रेखा कभी भी एक लैंड से, एक स्थल से नहीं निकाली। तो सर ये रेखा हमने कहां से निकाली फिर? सर ये लाइंस हमने हमेशा निकालने की कोशिश की है वाटर से। कहां से? यहां पे कोई छोटा मोटा आइलैंड आ गया ना, तो हमने उस आइलैंड्स को क्रॉस करते हुए, कोई छोटा मोटा आइलैंड आ गया उसको क्रॉस करते हुए, कोई छोटा मोटा आइलैंड आ गया उस आइलैंड को क्रॉस करते हुए चारों तरफ से ये रेखा निकाली है। फिर उत्तरी ध्रुव से उस रेखा को जिगजैग करते हुए दक्षिणी ध्रुव पे मिला दिया। फिर मैंने ये कहा हाँ अब इस रेखा को क्रॉस किए तो दिनांक चेंज हो जाएगी, अंतरराष्ट्रीय सहमति से यह बात हो चुकी है, है ना। हाँ क्यों पानी से निकालना जरूरी था, इंटरनेशनल वाटर से निकालना जरूरी था, आप लोग ये समझ पाए, ताकि कंफ्यूजन कम से कम हो। एक ही स्थल के ऊपर, एक ही लैंड पे, एक ही कंट्री पे ऐसा नहीं हो कि सर राजस्थान एक दिनांक में जी रहा है और गुजरात एक दिनांक में जी रहा है, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए, है ना, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। तो अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा समझ में आई भैया हमको? हाँ, अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा समझ में आई? हाँ, 180 डिग्री ईस्ट और वेस्ट दोनों एक ही है, पर ये रेखा रेखा नहीं है। लाइन भले ही बोल रहा हूं पर ये लाइन नहीं है, ये लाइन क्या है? जिगजैग है, रैंडम है। क्यों निकाल दी तुमने जिगजैग और रैंडम? है क्या वो आलस में था, नींद आ रही थी उसको बनाने वाले को? नहीं भैया, नींद नहीं आ रही थी, जानबूझ के ये काम किया गया, अंतरराष्ट्रीय सहमति से ये काम किया गया, है ना। यूएस प्रेसिडेंट का इनिशिएटिव था। किसका इनिशिएटिव था ये? अमेरिका के राष्ट्रपति ने कहा था कि भैया यहां पे ये चीज होनी चाहिए, और यह भी करवाई गई। आपके पास ताकतें ही करवाती है, बड़ी ताकतें। तो एक काल्पनिक रेखा है, 180 डिग्री पूर्व और पश्चिमी देशांतर लगभग समानांतर होती हैं, लगभग समानांतर बोली मतलब कहीं थोड़ा बहुत रैंडम चेंज भी आएगा इसके अंदर। So imaginary line which is almost parallel to 180 east and west longitude. यहां पे ईस्ट ऑफ द लाइन, क्या सर ये जो लाइन है इस डेट लाइन के ईस्ट में, मतलब वेस्टर्न हेमिस्फीयर के अंदर बेसिकली क्या होगा आपके पास में, इसके ईस्ट में तो क्या होगा वेस्टर्न हेमिस्फीयर, और इसके वेस्ट में जो होगा वो क्या होगा, ईस्टर्न हेमिस्फीयर होगा। ये भी थोड़ा सा टेक्निकल चीज है, इसको भी समझना चाहिए। तो इसके पूर्व से पश्चिम की ओर जाने पर एक तिथि बढ़ जाती है। अब पढ़ो कि सर ये जो इंटरनेशनल डेट लाइन है इसमें बेसिकली क्या है, पूर्व से पश्चिम जाने पर बेसिकली क्या हो जाए आपके पास में एक तिथि बढ़ जाती है। On crossing the date from east to west the date increases by one. इसको समझ लेते हैं। तो तीन स्थानों को बचाने के लिए इस, इस रेखा को यहां पे घुमाया गया है। तो एक बार यहां पे, एक बार यहां पे यह प्रश्न पूछ लिया जाता है, एक बार यहां पे यह प्रश्न पूछ लिया जाता है कि इस इंटरनेशनल डेट लाइन को किन तीन बिंदुओं पे बेसिकली घुमाया गया है। On which three points international date line has been shifted. तो यहां पे अवॉइड करने के लिए डिविएशंस साइबेरिया के रीजन में एक बार घुमाया, एक बार अलूशियन आइलैंड्स के आसपास घुमाया और एक बार पैसिफिक ओशियन में इस लाइन को हमने घुमाया। एक बार आप देख सकते हैं साइबेरिया के रीजन के अंदर घुमाया, एक बार अलूशियन आइलैंड में घुमाया, एक बार पैसिफिक रीजन में हमने घुमाया। मात्र तीन बार इन रेखाओं को हमने घुमाया, अदरवाइज हमने नहीं घुमाया, राइट। तो जो हमारा यह देखो, अब ये याद करो कि सर वेस्टर्न हेमिस्फीयर यहां क्यों लिखा है, ये तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर होना चाहिए, याद रखना। पर ईस्टर्न हेमिस्फीयर में यहां पे क्या है, पीछे, पीछे वाला भाग देखो, प्राइम मेरिडियन, प्राइम मेरिडियन उधर है तो वेस्ट इधर है, ईस्ट इधर है, तो उस तरीके से देखो तुम पीछे खड़े हो प्राइम मेरिडियन के पीछे वाले पोर्शन में, तुम क्या देख रहे हो, इंटरनेशनल डेट लाइन को देख रहे हो, तो ये वेस्टर्न हेमिस्फीयर इधर है, वेस्टर्न हेमिस्फीयर इधर है, और अर्थ किधर से किधर रोटेट कर रही है आपके पास में, वेस्ट से ईस्ट की तरफ रोटेट कर रही है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ रोटेट कर रही है। अतएव मैंने क्या कहा आपके पास में, अब इस बिंदु पे आ जाओ, अब इस बिंदु पे आ जाओ आप लोग। अब क्या कहा मैंने आपके पास में, पूर्व से पश्चिम की ओर जाने पे, है ना, पूर्व से पश्चिम की ओर जाने पे, पूर्व से पश्चिम की ओर जाने पे एक तिथि रेखा बढ़ जाती है आपके पास में, पूर्व से पश्चिम की तरफ जाने पे। दैट्स इट, बेसिक सी चीजें। आई होप ये पॉइंट्स आपको समझ आ चुके हैं। क्या ये पॉइंट समझ में आए हैं? Let us take a basic break, एक बहुत ही बेसिक ब्रेक लेते हैं दोस्तों। आइए इस पॉइंट्स को समझने की भी कोशिश करते हैं। राइट, <clears throat> अब कॉन्टिनेंट्स कैसे बने, ओशन कैसे बने, पृथ्वी क्या है, पृथ्वी पे क्या है, बेसिक चीजें, longitude, latitude, size, rotation, revolution, हमने बेसिक सारी चीजें जानी। अब हम थोड़ा सा बेसिक से ऊपर उठने की कोशिश करते हैं, हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि जो हमको बाहर से अर्थ दिखती है वैसी अर्थ कैसे हुई तैयार, कैसे महाद्वीप बने, कैसे जो है आपके पास में महासागर बने, ओशियन और कॉन्टिनेंट्स कैसे बने, वो जैसे दिखते हैं वैसे कैसे बने, क्या जैसे है वैसे हमेशा से थे या अभी बने, किस तरीके से ये सारी चीजें हैं वह हम समझने की कोशिश करने वाले हैं दोस्तों। राइट, बिल्कुल बिल्कुल, आप लोगों का यही जोश जो है, यही जोश जो है वो बरकरार रहे क्लास के अंत तक, बस मेरी यही कामना है आप लोगों से। आपकी तरफ से जो जोश दिखेगा यहां से सौ गुना ज्यादा एफर्ट्स दिखेगा आपको। तो अपना एक्साइटमेंट फॉर द लर्निंग, अपनी क्यूरियोसिटी बनाए रखिए, अपनी क्यूरियोसिटी जो है दोस्तों बनाए रखिएगा। चलिए आइए शुरू करते हैं कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। थ्योरीज में पहला लेसन है आपके पास में महाद्वीपीय विस्थापन स्थान, है ना, सिद्धांत जो है।
तो यहाँ पे कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी दी किसने थी? वर्ष 1912 में अल्फ्रेड वेगनर नाम के एक वैज्ञानिक थे, है ना, और उन वैज्ञानिक ने बेसिकली बताया था कॉन्टिनेंट जो है, महाद्वीप जो है, पहले एक ही भाग थे आपके पास में, जिसको हमने पेंजिया बोला, जो बेसिकली आपके पास में सुपर कॉन्टिनेंट था। उसके चारों तरफ पूरी दुनिया का पानी इकट्ठा हो गया, पूरा महासागर के सारे के सारे पानी जो है उसमें समाहित हो जाते, जिसको हमने पेन थलासा नाम दिया था। पेन मतलब ऑल, जिया मतलब लैंड, पेन मतलब ऑल, थलासा मतलब वाटर, तो पेंजिया मतलब all the land super continent, and Panthalassa मतलब the all water super ocean. तो आपके पास फिर बताया जाता है कि यही पेंजिया और पेंथलासा धीरे धीरे इनमें ब्रेक, एक फीसर, एक जो है रिफ्ट क्रिएट होती है। उत्तर वाला भाग और नीचे वाला भाग दोनों ब्रेक अवे हो जाते हैं। नदर्न पोर्शन को हमने नाम दिया था आपके पास में लॉरेंशिया, सदर्न पार्ट को नाम दिया गोंडवाना। भारत का आज की तारीख में जो सदर्न पेनिनसुला है वह पेनिनसुलर इंडिया वाला पार्ट जो है गोंडवाना लैंडमास से ही ओरिजिन रखता है, यह भी हमें पता होना चाहिए। फिर उन्होंने कुछ चीजें बेसिक बताई कि सर कॉन्टिनेंट ऐसे नहीं है, यह ड्रिफ्ट अपार्ट हुए हैं वगैरह वगैरह, काफी सारी चीजें बोली। पर इन्होंने ये बोला कि सर ये तो बेसिकली क्या थे, आर्म चेयर ज्योग्राफर थे। आर्म चेयर ज्योग्राफर कौन होते हैं श्रीमान? आर्म चेयर ज्योग्राफर वह ज्योग्राफर्स होते हैं आमतौर पे जो ज्योग्राफर्स खाली ऑब्जर्व करके जो है अपनी अपनी हाँ रोजी रोटी चलाते हैं, है ना। ये चीज वहाँ देखी, ये चीज वहाँ देखी, ये चीज वहाँ देखी, तीनों चीजों को जोड़ करके कुछ नया सिद्धांत, कुछ नई परिकल्पना दे देंगे। तो उन्होंने भी एक थ्योरी दे दी कि सर कहीं देखा है आपने, एक बार ये मैप देख रहे थे, ये भी आप ही की तरह ज्योग्राफी की तैयारी कर रहे थे, शायद बीपीएससी की ही या UPPSC की ही, और तैयारी करते वक्त इन लोगों ने क्या कर दिया, एक मैप देख रहे थे, मैप देखते देखते वैगनर साहब क्या बोले, यार ये देखो, कहीं तुमने देखा कि यह साउथ अमेरिका जो है अफ्रीका के साथ में एकदम जिग्सॉ फिट बिठाता है, है? फिर ये चले गए आपके पास में अफ्रीका के आसपास में कुछ क्षेत्रों में देखा कि सर यहाँ पे गोल्ड मिलता है, यहाँ पे भी कुछ चट्टानों में गोल्ड मिलता है, यहाँ पे जो जैसी रॉक्स है वैसी रॉक्स यहाँ भी है, यहाँ पे जैसे फॉसिल जीवाश्म है वैसे जीवाश्म यहाँ भी मिल रहे हैं। बोले हाँ, कभी ना कभी कालांतर में ये दोनों ही सेम रहे होंगे। एक तरीके का जिग्सॉ फिट इन्होंने जो है आपके पास में एग्जाम्पल दिया, जिग्सॉ फिट एग्जाम्पल दिया। यस <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल, यह सारे पॉइंटर्स आप लोगों को याद रखते हैं। तो सबसे पहले तो इन्होंने जिग्सॉ फिट का एक एग्जांपल दिया, किस तरीके से एक कॉन्टिनेंट दूसरे कॉन्टिनेंट से जुड़ा हुआ सा प्रतीत होता है। इन्होंने बताया कि पहले सारे कॉन्टिनेंट्स एक थे, पेंजिया लैंड मास था, पूरा पानी साथ में था जिसको पेंथलासा बोला, महासागर जो आपके साथ में थे, है ना। फिर यहाँ पे जो है यह पेंजिया ब्रेक अवे हो जाता है, इसमें एक फिजर बन जाती है और यहाँ पे बीच में टीथियस सागर जो पानी भर जाता है तो टीथियस सागर यहाँ पे डेवलप हो जाता है। नदर्न पार्ट अंगारा लैंड या लॉरेंसिया, सदर्न पार्ट को गोंडवाना लैंड का नाम दिया गया था आपके पास में। यह सारी की सारी घटनाएँ, पेंजिया कब बना गया सर? कार्बोनिफेरियस पीरियड में। गोंडवाना कब बना था? जुरासिक पीरियड के अंदर। तो लगभग 250 मिलियन साल पहले यह घटना हुई और 200 मिलियन साल पहले यह घटना घटित होती है। तो यहाँ पे ये सारी चीज बता रखी है। पेंजिया का फॉर्मेशन कैसे हुआ, कैसे जो है आपके पास में नॉर्थ यूरोप है, नॉर्थ अमेरिका है, अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया है, <clears throat> साउथ अमेरिका है, ये सारे जुड़े हुए थे 225 मिलियन साल पहले। धीरे धीरे बीच में टीथियस सागर डेवलप होता है और यही टीथियस सागर जो है दोस्तों वह बेसिकली क्या करता है, लॉरेंशिया को और गोंडवाना को अलग अलग करता है। ये देखो भारत भी गोंडवाना का ही लैंड पार्ट था, पर 150 मिलियन साल पहले मतलब जुरासिक साल के बाद में, जुरासिक के बाद में 100 मिलियन अगो के आसपास में कॉन्टिनेंट स्टार्ट ड्रिफ्टिंग अपार्ट। हमारी इंडियन प्लेट भी जो है नॉर्थ की तरफ मूवमेंट करती है और यूरेशियन प्लेट से टकराती है, यूरेशियन प्लेट से टकराती है और यहां पे बेसिकली क्या बना देती है, यहां पे इंडिया अपना अलग से बेसिकली जो है एक प्लेट प्लेट बाउंड्री बना देती है। बिल्कुल शाबाश। तो करने वाला कौन था बंदा, कहने वाला कौन था, अल्फ्रेड वेगनर। क्या प्रतिपादित किया, पेंजिया, पैंथलासा, है ना। फिर क्या बोला आपके पास में, लॉरेंशिया, गोंडवाना। फिर बोला मेरी बात नहीं मान रहे, ये सब एक ही थे, अभी ये अलग अलग हुए, ये सब एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं, है ना। देखो मैप में जाकर के देखो। फिर इनके कहने पे मैंने क्या चालू किया था उसी दिन, जिस दिन ये बंदा आया मेरे पास, मेरे को भी विश्वास नहीं हुआ। मैंने कहा भैया ऐसे कैसे हो सकता है, तो बोले विश्वास नहीं हो रहा जे जे सर, तो आप मैप खोल के बता दो बच्चों को। मैंने कहा चलो ठीक है, थोड़ा सा टूल्स ओपन कर लेंगे, इंटरेक्टिव मैप ओपन कर लेंगे, बच्चों को मैप भी दिखा देंगे लगे हाथों। तो आपने जब मैंने मैप खोल के देखा तो मैप खोल के देखते ही मेरे को एक चीज महसूस हो गई कि कुछ भी हो अल्फ्रेड भैया झूठ नहीं बोलते। ये देखो एकदम यहां से जो शेप है वो शेप एकदम यहां पे भी आ रहा है, पॉइंट है। और बोले जो रॉक साउथ अमेरिका के आसपास ब्राजील में मिल रही है वही घाना के आसपास भी मिल रही है, पॉइंट है। बोले कि जो जीव जंतु यहां पे ब्राजील के आसपास मिल रहे हैं वही जीव जंतु जो है घाना और यहां पे गल्फ ऑफ गिनिया के आसपास मिल रहे हैं, बोले पॉइंट है। अतएव फिर मैंने लास्ट में जाते हुए बोला ठीक है मैं क्लास में बच्चों को बोल दूंगा कि यहाँ पे जिग्सो फिट थ्योरी अल्फ्रेड भैया ने दे दी थी। उसके बाद में मैप बंद करके हम बढ़ गए थे आगे, है ना। अल्फ्रेड भैया ने बोला था जाते जाते साल रटवा देना बच्चों को, क्योंकि कई बार बीपीएससी वालों ने तो पूछा ही है, और अब जो है योगी जी के शासनकाल में प्रश्न पत्र बन रहा है और इनको जर्मनी फ्रांस में ज्यादा रुचि है क्योंकि ये बंदा जर्मन था। तो बोले पूछ सकते हैं कि हमने ये कांड कब किया, 1912 में, है ना। तो 1990, 1912 के अंदर 1912 में जर्मन मौसम वैज्ञानिक अल्फ्रेड वेगनर ने यहां पे सिद्धांत का प्रतिपादन किया। This theory was proposed by, by Alfred Wegener in the 1912। He was a climatologist, a German climatologist, right. यह चीज याद रखने योग्य है, I hope आप याद रख पाएंगे। और <clears throat> इन्होंने स्टडी किया था और उन्होंने प्रूव किया था कि सर जो कॉन्टिनेंट्स हैं वो सारे एक लैंडमास बनाते थे, जिसको इन्होंने परिकल्पना की, बैठे बैठे गप मारी कुल मिला के, और कुछ नहीं था। आपके पास में इससे भी बेटर गप है तो आप भी, पर दूसरे वैज्ञानिक उस गप से आनंदित होने चाहिए, वाह भैया क्या फेंका है, वाह वाह पेंजिया पैंथलासा, यह भी गप थी। पर क्योंकि अन्य वैज्ञानिकों को इस गप में कहीं ना कहीं तर्क दिखा, कोई खारिज नहीं कर पाया, तो बात तो सही है।
तो तर्क दिए वो सही है, पर उस गप का वो साइंटिफिक प्रूफ नहीं कर पाया। बोले सर है, पर क्यों है प्रूफ नहीं कर पाया? तो यहाँ पे उसने पेंजिया के बारे में बताया, बोला चारों तरफ पानी था, पेंथलासा के बारे में बताया, बोला इसका धीरे धीरे विघटन हो गया। फिर एक काल्पनिक इसने सागर भी बना दिया बीच में, काल्पनिक सागर बनाया, और उस काल्पनिक सागर को क्या नाम दिया? काल्पनिक सागर को टीथियस सागर। तो हम कहते हैं ना टीथियस सेडिमेंट्स के अपलिफ्टमेंट के कारण हिमालयन बना है, हैं? तो वो टीथियस सागर किसने बनाया? हमारे अल्फ्रेड भैया ने बनाया है। अपनी कॉपी के अंदर बैठे बैठे लाइन खींच डाल दो, ये टीथियस सागर, ये गोंडवाना, ये लॉरेंशिया, बैठे बैठे क्या करना है ना। तो बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम, शुरू करो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी लेके अल्फ्रेड भैया का नाम है। तो इस तरीके से ये काम करना शुरू कर दिया इन्होंने। पेंजिया के चारों ओर एक विशाल महासागर बनाया पैंथलासा। कालांतर में बोला कि पेंजिया को तोड़ भी दिया। बोले एक दिन बैठे बैठे क्या करें, ये गोला अच्छा नहीं लग रहा, बोले तोड़ डालो भैया, बीच में टीथियस पानी घुसेड़ दो। तो इन्होंने बीच में पेंजिया को दो भागों में विभाजित कर दिया, है ना। ऊपर वाला भाग अंगारा लॉरेंशिया, नीचे वाला भाग गोंडवाना लैंड, और इन दोनों के बीच में डाल दिया टीथियस सागर। क्या डाल दिया? टीथियस सागर को इसके बीच में डाल दिया। तो मेजर कॉन्टिनेंट जो है आपके पास में नदर्न हेमिस्फीयर के, वो सारे अंगारा लैंड से बने हैं, जबकि आप दक्षिणी गोलार्ध के प्रमुख महाद्वीप देखेंगे गोंडवाना लैंड से बना है। अगर मैं आपसे पूछ लूं, अगर मैं आपसे पूछ लूं कि भारत का प्रायद्वीपीय पठार या पेनिनसुलर इंडिया किससे बना है, तो आप मुझे जवाब देंगे गुरु यह गोंडवाना लैंडमास से बना है, यह इसी पेंजिया के सदन भाग गोंडवाना लैंडमास से बना है। यह प्रश्न कई बार पूछा गया। आपकी भावनाओं से, आपकी आत्मा से गुदगुदी करते हुए वापस अगर यहां पे कमीशन ये पूछता है तो आप सही जवाब देने की चेष्टा करेंगे। उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, परंतु प्रायद्वीपीय भारत गोंडवाना लैंड से बना हुआ है, तो इसको याद रख लेंगे। भारत नदर्न हेमिस्फीयर में, क्या पता है भारत हमारा इक्वेटर के ऊपर है कि नहीं है? भारत हमारा इक्वेटर के ऊपर है, याद करने की कोशिश करो। हम कहते हैं ट्रॉपिकल कंट्रीज के अंदर आता है भारत, इक्वेटर के नॉर्थ के अंदर है भारत, है ना। हमने कहा कि सर इक्वेटर के साउथ में, मतलब सदर्न हेमिस्फीयर के सारे कॉन्टिनेंट जो हैं, है ना, वो बेसिकली किसके बने हैं? गोंडवाना लैंड मास से बने हैं। और भारत तो इक्वेटर के ऊपर है, फिर भी भारत गोंडवाना लैंड मास से, मतलब ये कहीं न कहीं भारत पहले यहां पे था, फिर ये धीरे धीरे नॉर्थवर्ड मूवमेंट करता है, नॉर्थवर्ड मूवमेंट करता है। इसी चीज को अल्फ्रेड भैया ने कहा, देखो देखो देखो, यह कॉन्टिनेंट चला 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 यूरेशिया की तरफ, क्या बोल दिया? यह कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत, है ना। तो गप मारो तो भी क्या होनी चाहिए तुम्हारी गप? वैज्ञानिक होनी चाहिए, है ना। तो तुम क्या हो जाओगे, ऐसे किताबों में 112 साल बाद में भी पढ़ाए जाओगे। इन भैया ने फेंक मारी थी 1912 में, और आज हम 2023 में भी पढ़ रहे हैं और पढ़ा रहे हैं, और अगले शायद 100 साल और पढ़ेंगे, पढ़ाएंगे। <laughs> समझ रहे हो? हाँ समझ रहे हो? तो ऐसी फ्लाइट ऑफ थॉट तुम्हारी भी लंबी होनी चाहिए। तुम बात करते हो, तुम्हें पता है वो क्या कर रहा था, तेरे को पता नहीं वो कैसा लड़का है, तेरे को पता नहीं वो कैसी लड़की है, अरे छोड़ ना यार, लंबी सोच, अगले 100 साल बाद भी तेरी गप पढ़ाई जाए और पढ़ी जाए। थ्योरीज है क्या, इससे बेहतर किसी ने गप मार दी, वो उसकी थ्योरी को काट के उसकी थ्योरी पढ़ेंगे फिर हम।
समझ में आई बात है आपको? सो, भारत का उत्तरी भाग जो है, है ना, नदर्न पार्ट ऑफ इंडिया जो है वह नया है, बाकी जो सदर्न भाग है, जो सदर्न भाग है वह तो क्या है, गोंडवाना लैंडमास से बना हुआ है, गोंडवाना लैंडमास से बना हुआ है। तो वैगनर महाद्वीपीय विस्थापन के कारणों का वैज्ञानिक रूप नहीं समझा पाया। उसको बोला ऐसे क्यों? बोले कि, अ, सर कॉपी गलबूर गया, सर पेट दर्द हो रहा है, सर मम्मी ने बुलाया है, सर आज आओ रिसेस की छुट्टी दे दो, है ना। दूसरे दिन स्कूल ही नहीं आया पढ़ने के लिए मेरे पास। तो उसने कोई वैज्ञानिक रूप से इसका सत्यापन नहीं किया, समझाया नहीं, बस वो आया टू टू जा फोर, फोर कैसे हुआ बोले पता नहीं, पता नहीं भैया। तो उसने गप तो सही मार दी, मैं भी बेसिकली उसको पीठ थपथपाया, पर लास्ट में पूछा आप मेरे को बता तूने जो बोला उसके पीछे वैज्ञानिक रीजन क्या? बोले नहीं नहीं। फिर इतना डिप्रेशन में आ गया कि वह अमेरिका छोड़ के चला गया ग्रीनलैंड रिसर्च करने के। बोले वहां तो जे जे सर वापस पूछेंगे या मेरे को बता इसके साइंटिफिक रीजन क्या है। अब हमको पता नहीं, हमने पेल दिया, गप मार दी वहां पे। तो, तो बोले यार बचो जे जे सर से, वापस यहाँ पे क्या क्लास लगा देंगे वो। तो बोले क्या करेंगे, ग्रीनलैंड चलते, वहां भी रिसर्च करते थोड़ा बहुत। ये आदमी करता क्या, आर्म चेयर ज्योग्राफर है, बैठा बैठा चारों तरफ ध्यान रखेगा और फिर कुछ चार पांच नई चीजों को और जुड़ेगा। अब ग्रीनलैंड गया, पहाड़ों के अंदर बर्फ के अंदर पांव फिसल गया, बर्फ का टुकड़ा ऊपर गिर गया, खल्लास। इसलिए कहता हूं टीचर्स से मत भागो, लाइव क्लास से मत भागो, पता नहीं तुम कहीं जाओगे पांव फिसल जाएगा, कोई हिमखंड तुम पे गिर जाएगा, लाइव क्लास में अंत तक बने रहो। <laughs> ठीक है। तो अल्फ्रेड वेगनर भैया की मौत, अंतिम मौत ग्रीनलैंड में हुई। बहुत ही आदर्श जीवन, बहुत ही वैज्ञानिक तरीके से यह समझाने की कोशिश तो नहीं कर पाए, पर फिर भी आज हम पढ़ते हैं continental drift theory. Continental drift theory को आज भी हम पढ़ने पढ़ाने की कोशिश करते हैं। Wegener could not scientifically prove the reason behind the shifting of the continent. बोले कॉन्टिनेंट क्यों मूव किया बता नहीं पाए, बता नहीं पाए। तो चले गए कहां, ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड में अणमण कुछ नहीं, बर्फ मिली, निकल लिए। और लास्ट में इनकी एक डायरी हुआ करती थी एक्सप्लोरेशन के टाइम में, 1940s के अंदर, 1940 के अंदर उनकी ये डायरी निकाली गई। उनकी एक डायरी किसी अमेरिकन एक्सप्लोरेशन वाले ने निकाली। बोले भाई साहब ये जो जमा हुआ है ये कौन है, हमारे वेगनर भैया है, ये अल्फ्रेड भैया है। बोले क्या बात करो, हाँ सर अल्फ्रेड भैया है। बोले उठाई, बोले सारा जर्मन में लिखा हुआ, A for apple B for boy. तो बोले क्या करेंगे कि जाओ जर्मनी और वापस ट्रांसलेट कराओ इसको इंग्लिश में। इंग्लिश में ट्रांसलेट कराया, लोगों ने हिल गए। लोग बोले भाई इसने 1912 में क्या बोल रखा था, पर इसने जहां तक लिखा ना चार पेज, चार पेज में खाली रीजन रीजन बताए, पर साइंटिफिक प्रूफ कहीं नहीं बताया, साइंटिफिक प्रूफ कहीं नहीं बताया। तो 1940 में, मतलब इस बंदे ने 1912 के अंदर थ्योरी दे डाली, उसके पास रिसर्च पेपर्स है, पर इसको साइंटिफिक एक्लिमेशन कब मिलता है, मरण उपरांत 1940 के दशक में।
द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात, सेकंड वर्ल्ड वॉर के आसपास में। <clears throat> समझने की कोशिश करो, है ना। तो हो सकता है आज जो तुम तैयारी कर रहे हो उसके लिए तुमको शाबाशी आज ना मिले, तुम्हारे इस गोले को छोड़ने के बाद में कोई कहेगा पता है तुमको हमारे दद्दा जो है ना ज्योग्राफी की टेस्ट सीरीज में पूरे 90 में से 100 नंबर लाए थे, है ना, आपको भारत रत्न भी दिया जा सकता है। <laughs> तो अपने कर्म पे विश्वास करो जैसे अल्फ्रेड वेगनर ने किया था, है ना। हो सकता है तुम भी कुछ अच्छा नाम कमा जाओ फ्यूचर में साइंटिफिक कम्युनिटी के अंतर्गत। चलो <clears throat> ये सारी चीजें बेसिक हैं, इन बेसिक चीजों को हम लोगों को याद रखना चाहिए। इन्होंने लास्ट में जाते हुए ये सारी चीजें बताई थी कि sir origin of the earth लगभग जो है 4.6 अरब वर्ष पहले की है, आज हम वर्तमान में बात करते हैं उससे हम कितना दूर बैठे हुए हैं आपके पास में, ठीक है ना। लास्ट में इन्होंने कहा था कि सर कब ये टर्शरी पीरियड जो था जब हमारे पास में हिमालयन फॉर्मेशन हुआ, क्वाटरनरी में जो है आपके पास में प्लेन्स का फॉर्मेशन हुआ आपके पास में, ये है वो कार्बोनिफेरियस पीरियड, कार्बोनिफेरियस पीरियड जिसको हम लोग बेसिकली जो है फेनेरोजोइक इरॉन या दृश्यजीवी एरा के रूप में जानते हैं। बेसिक जानकारी है हिस्टोरिक जियोलॉजिकल टाइम स्केल, जिसको हम बृहद तौर पर अगली कक्षाओं के अंदर भी पढ़ेंगे, आपके एग्जाम के लिए जरूरी नहीं है, पर मैंने नोट्स में इंक्लूड किया क्योंकि कई लोगों को होगा कि सर ये जुरासिक एरा कब था, ये कार्बोनिफेरियस एरा कब था, पढ़ ले भैया, है ना। एग्जाम के लिए जरूरी उतना डिस्कस किया जा रहा है, उतना डिस्कस किया जा रहा है। चलो अब <clears throat> यह जो है पूरा अंतरराष्ट्रीय कम्युनिटी की आत्मा के साथ में गुदगुदी करके निकल लिए कौन, अल्फ्रेड वेगनर भैया। और उसके बाद में कई और वैज्ञानिक आते हैं, कई और वैज्ञानिकों में से एक और आदमी था हैरी हैस। कौन था? हैरी हैस, जिसने बेसिकली बताया था कि सर किस तरीके से जो है आपके पास में ओशियंस के अंदर प्लेन्स का निर्माण होता है, ओशन की जो सतह होती है वो किस तरीके से बनती है, सी फ्लोर स्प्रेड थ्योरी इस भैया ने दी थी। यह बंदा अपने युवा अवस्था में था जब इसने रिसर्च आर्टिकल पढ़ा अल्फ्रेड वेगनर का, पर इसने एक चीज देखी कि अल्फ्रेड वेगनर का सब काम ठीक है, दो पहिए आगे के हैं, दो पहिए पीछे के हैं, दो सीट आगे की हैं, दो पीछ, दो सीट पीछे की, सिर्फ इंजन नहीं है गाड़ी में। तो इन्होंने क्या किया, इंजन डाला, उस इंजन में तेल डाला पार्कर ने, उसमें स्टीयरिंग व्हील डाला मैकेंजिन में, और उसने जीपीएस वगैरह और म्यूजिक सिस्टम वगैरह लगाया मॉर्गन ने। मतलब इन सब साइंटिस्ट ने मिलके जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी में कमी थी उन सभी कमियों को धीरे-धीरे पूरा किया। इन्होंने खुद की नई थ्योरी दे डाली, इन्होंने खुद की नई थ्योरी दे डाली। उस थ्योरी को बेसिकली क्या नाम दिया, उस थ्योरी को इन्होंने नाम दिया आपके पास में प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत, है ना। यह वही हैरी हैस हैं जिन्होंने आपके पास में सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी दी थी, इन्होंने ही महासागरीय नितल विस्तार का सिद्धांत भी प्रतिपादित किया था दोस्तों, ठीक है ना। <clears throat> तो थ्योरी कब प्रपोज की गई थी? 1960 के दशक के अंदर प्रपोज की गई थी। मेजर प्रपाउंडर कौन था आपके पास में? हैरी हैस। और ये वही हैरी हैस है जिन्होंने सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरीज भी दी थी आपके पास में, है ना। ये वही हैरी हैस है। तो क्या अकेले आदमी ने दी थी? नहीं सर, अकेला आदमी नहीं था, इन्होंने भी बेसिकली अलग-अलग रिसर्चर्स का साथ लिया था।
कि कुछ लोगों ने कुछ सिद्धांत दिए, कुछ लोगों ने कुछ सिद्धांत दिए। और यहाँ पे आपके पास में सहायक कौन थे? पार्कर, मैकेंजी, मॉर्गन। मेरे साथ बोलो, मेरे साथ बोलो, Parker, Mackenzie, Morgan, Parker, Mackenzie, Morgan, Parker, Mackenzie, Morgan, है ना। यह तीन जो थे आपके पास में सहायक प्रपाउंडर्स थे, और मेजर जो प्रपाउंडर था, जो मुख्य आदमी था इस थ्योरी के पीछे, वो था हैरी हेस। हैरी हेस, इस पॉइंट को भी याद रख सकते हैं हम लोग। और साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन जो है इस थ्योरी का, वो पार्कर, मैकेंजी और मॉर्गन ने भी दिया था। धीरे धीरे हैरी हेस ने बताया, फिर कुछ मैकेंजी ने बताया, मॉर्गन ने बताया। आगे आगे जाते जाते ये थ्योरी इतनी स्ट्रांग हो गई कि आज की तारीख में कॉन्टिनेंट ओशन कैसे बने वो हमको किससे पता चलता है? इसी थ्योरी से पता चलता है, इसी थ्योरी से पता चलता है। ये क्या कहते हैं कि सर हमारा जो पृथ्वी का पूरा लिथोस्फेयर है ना, वो लिथोस्फेयर आपके पास में छोटी छोटी बड़ी बड़ी प्लेट से बना हुआ है, अलग अलग छोटी छोटी प्लेट है, पूरा स्थल मंडल जो है छोटी छोटी प्लेट्स में टूटा हुआ है। कहीं जो छोटा छोटा क्या है आपके पास में स्थल मंडल जो है पूरा छोटी छोटी प्लेट्स के ऊपर है। कभी फुटबॉल देखिए, कभी फुटबॉल देखिए, फुटबॉल के ऊपर पैचेस होते हैं कि नहीं होते ऐसे? हाँ, याद करने की कोशिश करो, ऐसे पैचेस होते हैं, ऐसे पैचेस होते हैं कि नहीं होते हैं? अरे हाँ, फुटबॉल के ऊपर पूरे, हाँ, कि मैं भी अल्फ्रेड वेगनर की तरह गप मार रहा हूं, हाँ <laughs> सर पैचेस होते हैं। तो स्थल मंडल पे बेसिकली क्या है, पूरा प्लेट से बना हुआ है, चाहे ओशन हो चाहे कॉन्टिनेंट्स हो, वो इन्हीं कॉन्टिनेंटल या ओशनिक प्लेट्स के ऊपर ही स्थित होते हैं आपके पास में। और जब ये प्लेट्स टकराती है तो अर्थक्वेक आता है, जब ये प्लेट्स के बीच में थोड़ी बहुत जगह होती है, नीचे का मैग्मा ऊपर आता है, वॉल्केनो होता है। और अगर ये दोनों प्लेट्स टकराए, कंप्रेशन ज्यादा हो, तो यहाँ पे फोल्ड माउंटेन हिमालय जैसे भी, मतलब जो भी आपकी भू आकृतिक परिघटनाएँ, जियोमॉर्फोलॉजिकल इवेंट्स हैं, इन्हीं प्लेट के टकराने और दूर जाने के कारण होता है, कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस के कारण होता है। Are we clear on this? Are we clear on this? है ना? क्या ये पॉइंटर भी हमको अच्छे से समझ में आ गया है? यस, शाबाश। तो इस सिद्धांत के अंदर प्लेटों के निर्माण का विकास तथा विस्थापन के कारण भूकंप, ज्वालामुखी जैसी भूवैज्ञानिक भू आकृतिक परिघटनाओं का वैज्ञानिक रूप से समझाया जा सकता है। साइंटिफिकली एक्सप्लेन किया कि क्यों आता है भूकंप, क्यों आते हैं आपके पास में वोल्केनोस, है ना, और किस तरीके से स्थल आकृतियां, जैसे मैदान कैसे बने, जैसे आपके पास में माउंटेन्स कैसे बनी, जैसे ट्रेंचेस कैसे बनी, इन सारी चीजों को यहाँ पे विस्तार से सिखाया समझाया जाता है। स्थल मंडल विभिन्न भागों में बटा है तथा स्थल मंडल के भागों को ही प्लेट भी कहा जाता है। स्थल मंडल के भागों को ही क्या कहा जाता है, यहाँ पे प्लेट्स कहा जाता है। मतलब यही स्थल मंडल जो है अलग अलग छोटी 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 प्लेट्स में टूटा हुआ है आपके पास में, और इनको ही बेसिकली मेजर माइनर प्लेट्स में डिवाइडेड है। तो विश्व में जो है सात जो है आपके पास में मेजर प्लेट हैं, बड़ी प्लेट्स हैं पूरे अर्थ के ऊपर, और बीस जो है छोटी छोटी प्लेट्स हैं, माइनर प्लेट्स हैं। तो क्या हम इनका नाम लिख सकते हैं? क्या हम हाँ नाम लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो अभी हमने कहा कि सर अर्थ के सेंटर से अगर मैं ऐसा एप्पल ऑफ द पाई, जैसे एक तरीके का छोटा सा केक का पीस होता है, वैसे यहाँ पे अर्थ के सेंटर से लेकर के लिथोस्फीयर तक अगर मैं यूँ ब्रेक करूँ तो क्या मेरे को यहाँ पे इंटरनल स्ट्रक्चर में क्या मिलेगा आपके पास में? यहाँ से जहाँ आप बैठे हो सतह से लेकर के अर्थ का सेंटर कितना है, लगभग तीन हजार छह हजार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर, मतलब हम कहते हैं इसको ऑलमोस्ट छह हजार चार सौ किलोमीटर लमसम, है ना सर। इतना ये अंदर है, चार मंडलों में टूटा हुआ है आपके पास में। सबसे ऊपर लिथोस्फीयर, और ये लिथोस्फीयर जो है छोटी छोटी प्लेट्स में बटा होता है, प्लेट्स में बटा होता है, किसमें? छोटी छोटी प्लेट्स में, है ना। आपके पास में ये प्लेट्स या तो मेजर होगी, या तो मेजर होगी या माइनर होगी, ठीक है ना, छोटी या बड़ी प्लेट होगी। उसके नीचे आता है स्थल मंडल, दुर्बल मंडल। अच्छा, इस स्थल मंडल और दुर्बल मंडल में क्या हो रहा होगा आपके पास में? पूरा लावा है। इसमें क्या है आपके पास में? पूरा प्लास्टिक, एक तरीके से जो है, प्लास्टिक का नेचर क्या होता है, एक तरीके से धीरे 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 पिघलता है, धीरे धीरे वो सॉफ्ट होता है। अब इसके ऊपर बेसिकली कोई चीज फ्लोट हो सकती है, तैर सकती है। तो जो ये लिथोस्फेरिक प्लेट्स हैं वो इस एस्थेनोस्फीयर पे, इस दुर्बल मंडल के ऊपर, इस प्लास्टिक प्रॉपर्टी के कारण इसके ऊपर फ्लोट होती रहती है, इसके ऊपर फ्लोट होती रहती है, है ना। और इसी के अंदर convection cycles, conveyor convection cycle चलते हैं, रेडिएशन हीट वगैरह वो होती है। फिर नीचे आ जाता है मीजोस्फीयर, मध्य मंडल। फिर नीचे आ जाता है तापमंडल, यहाँ पे तापमान सबसे ज्यादा होता है, हीट सबसे ज्यादा होती है भैया आपके पास में। यस और नो, राइट। तो अर्थ के ऊपर बेसिकली क्या है, अगर मैं देखने की कोशिश करूँ अर्थ के ऊपर मेजोरिटी पार्ट में बेसिकली आप देखने की कोशिश करेंगे जहाँ पे हमें कॉन्टिनेंट है, जहाँ पे पानी है वहाँ पे नीचे क्या होगा आपके पास में, या तो कॉन्टिनेंट हो सकता है सर, नदी बह रही है, झील है उसके ऊपर, या फिर ओशियन भी हो सकता है, ओशियन भी हो सकता है, पर ओशियन के नीचे भी सरफेस तो है ना, वो पानी किसी ना किसी तो सतह पे है ना। तो या तो कॉन्टिनेंटल प्लेट होगी या ओशनिक प्लेट होगी, या तो कॉन्टिनेंटल प्लेट होगी या ओशनिक प्लेट होगी। और इसके नीचे क्या है, ये पूरा एस्थेनोस्फीयर है, ये मैग्मा है। और इस दुर्बल मंडल के एस्थेनोस्फीयर पे, मैग्मा पे ये प्लेट्स क्या हैं, फ्लोट होती रहती हैं, एक दूसरे की तरफ आएगी, या तो टकराएगी या एक दूसरे से दूर जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे प्लेट्स कैसी होगी, दो तरह की हो सकती हैं, दो तरह की हो सकती हैं। कौन कौन सी होगी आपके पास में, यहाँ पे या तो महाद्वीपीय प्लेट्स होगी, महासागरीय कॉन्टिनेंटल प्लेट है या ओशनिक प्लेट है, राइट। आपके पास में कॉन्टिनेंटल प्लेट जो है वो ग्रेनाइट से बनी है। क्या हमने आग्नेय चट्टानों के बारे में बेसिक जानकारी लेनी है? अभी हम बहुत ही जल्दी पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ेंगे कि सर रॉक्स कितने टाइप की होती है, और रॉक्स के अंदर बेसिकली अगला चैप्टर वही है, थ्योरीज के आगे क्या आएगा बच्चा, थ्योरीज के आगे रॉक्स आएगा। तो वहाँ पे हम पढ़ेंगे कि सर लावा के ठंडे होने के कारण ग्रेनाइट बनता है, लावा के ठंडे होने के कारण ही बसाल्ट भी बनता है। पर याद रखना बसाल्ट भारी चट्टान है, बसाल्ट भारी चट्टान है। बसाल्ट जो है महासागरों के नीचे, ये महासागरों के नीचे, ओशियंस के नीचे जो है पूरा क्या है, ये बसाल्ट से बना हुआ है, ठीक है ना। जबकि ये कॉन्टिनेंट जो है ना हल्की चट्टानों से बनते हैं, जिनको ग्रेनाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रेनाइट का नाम दिया जाता है। याद रखेंगे। तो कॉन्टिनेंट किससे बने? ग्रेनाइट से। कॉन्टिनेंट किससे बने? ग्रेनाइट से। ओशन किससे बने? बसाल्ट से। याद रख लेंगे इसको। अच्छा, ये ग्रेनाइट हल्का होता है, मतलब continental plates are lighter, lighter. अच्छा, ये जो है बसाल्ट भारी होता है, मतलब ये जो ओशनिक प्लेट्स है वो क्या होगी? हैवी। बसाल्ट जो है वो क्या है? हैवी, तो ओशनिक प्लेट्स क्या है? हैवी होगी। अच्छा, क्या एक पॉइंट और मैं यहां पे सिखा सकता हूं आपको, एक पॉइंट और मैं सिखा सकता हूं। आप ये चीज देखने की कोशिश करिएगा, पानी में एक कंकड़ फेंकिए, क्या होगा उस कंकड़ के साथ में? क्या होगा उस कंकड़ के साथ में? कंकड़ भारी है, डूब जाएगा। अच्छा, पानी में एक तेल की बूंद डालिए, क्या होगा उस तेल की बूंद के साथ में? हल्की है, ऊपर तैरेगी, राइट और रॉन्ग? तो हमें यह चीज पता है कि जब भी भारी और हल्की चीजों के बीच में टकराव होगा तो भारी चीज नीचे डूब जाएगी। तो जब भी दो plates, oceanic plate continental plate में टकराव होगा, तब क्या होगा? भारी चीज ओशनिक प्लेट नीचे चली जाएगी, बसाल्ट से बनी हुई ओशनिक प्लेट नीचे डूब जाएगी। पॉइंट क्लियर है? कंकड़ भारी नीचे डूब गया, तेल हल्का ऊपर तैर गया, है ना? तो हल्की कौन? कॉन्टिनेंट की, कॉन्टिनेंट की ग्रेनाइट से बनी हुई प्लेट। तो continental granitic lighter plate will float and heavier oceanic basaltic plate will subside, will subside. समझ में आया? हम्म, बिल्कुल sir. <clears throat> Sir basalt heavier than the granite, इसलिए oceanic plates are heavier than the continental plate. Yes, you are right, you are right, you all are right. Very happy to see you all answering the, answering the concepts, ठीक है ना? तो वह जो भारी होगा वह नीचे की तरफ मूव कर जाएगा, इस मैग्मा में जाएगा और वह भी पिघल जाएगा, वह भी पिघल जाएगा। अब उसके आगे क्या होगा जानिए अगली स्लाइड्स पे। तो यहां पे एस्थेनोस्फीयर लगभग कितनी गहराई पे है पृथ्वी के अंदर? वो लगभग बेसिकली अगर हम देखने की कोशिश करेंगे बच्चा तो 100 किलोमीटर से 200 किलोमीटर के बीच में पूरा लावा लावा मैग्मा मैग्मा ही भरा हुआ है, पूरा एस्थेनोस्फीयर है, पूरा दुर्बल मंडल है। क्या है? एस्थेनोस्फीयर है, पूरा दुर्बल मंडल है। यहां पे क्या होगा? रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो है वो डिके हो रहे होते हैं, रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो होते हैं वो डिके होते हैं। अच्छा, ये मेरे को बताने की कोशिश करो, जब भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट डिके होते हैं, रेडियो एक्टिविटी के कारण क्या हीट लूज होती है? क्या हीट लूज होती है? Yes sir. अच्छा, जब वो हीट लूज होती है, जब वो उष्मा को, एनर्जी को, हीट को रिलीज करते हैं, क्या आसपास का जो टेम्परेचर इस एस्थेनोस्फीयर में होगा, क्या वह तापमान बढ़ेगा? अच्छा, तापमान बढ़ने से क्या होगा? तापमान बढ़ने से आसपास की जो चट्टानें होगी, जो रॉक्स होगी, वो पिघलेगी। तो इस एस्थेनोस्फीयर में भी पृथ्वी में है तो क्या रॉक्स ही तो है, है तो क्या मिनरल्स ही तो है, क्या वह यहां पे इस रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के कारण, इसके डीके के कारण, रेडियोधर्मी पदार्थों के विघटन के कारण लगातार एनर्जी में, तापमान में पिघलते रहेंगे, पिघलते रहेंगे। यस सर, है ना? तो एस्थेनोस्फीयर में मैग्मा है क्योंकि तापमान ज्यादा है। तापमान क्यों ज्यादा है? कि वहाँ रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स का डिके हो रहा होता है, है ना। जो भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है वो एनर्जी रिलीज करते हैं, अतएव वहाँ पे तापमान ज्यादा है, अतएव वहाँ पे मैग्मा है, अतएव वहाँ पे बेसिकली क्या है, दुर्बल मंडल है। एस्थेनोस्फीयर किस गहराई पे मिलेगा? 100 किलोमीटर नीचे से लेके 200 किलोमीटर की डेप्थ के बीच में। एस्थेनोस्फीयर को क्या कहेंगे? दुर्बल मंडल कहेंगे, है ना। कई विद्यार्थी आंसर लेखन में एस्थेनोस्फीयर को लिखते हैं दुर्बलता मंडल, वीकनेस जोन। अरे भैया समझो, इतना ना खेलो एग्जामिनर की भावनाओं से, है ना। तो इसको क्या लिखोगे आप लोग? You are just going to write it as दुर्बल मंडल। दुर्बलता नहीं है ये, है पृथ्वी की दुर्बलता लिखोगे अब तुम, इतने बड़े नहीं हो गए। चलो सर, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। अब ये देखने की कोशिश करो कि सर यहाँ पे 100 किलोमीटर से 200 किलोमीटर के बीच में क्या ये पूरा एस्थेनोस्फीयर है। अब यहाँ पे क्या बताया कि सर पूरा पृथ्वी का जो कॉन्टिनेंट का क्रस्ट है या ओशन का क्रस्ट है वो क्या प्लेट्स में टूटा हुआ। ये प्लेट्स या तो एक दूसरे की तरफ आती हैं, कन्वर्जेंस होता है, अभिसरण होता है, या एक दूसरे से दूर जाएगी, दूर जाएगी, डाइवर्ज होगा, अपसरण होगा। अच्छा, दो ही तो मूवमेंट हो सकती है, तीसरी भी हो सकती है, ट्रांसवर्स, उसके बारे में भी जानेंगे, पर वृहद तौर पे समझने के लिए ये चीज जानो। तो सोचो ये प्लेट ए है, ये प्लेट बी है, यहाँ पे क्या होगा अगर मैं ये चीज आपको कह दूँ कि सर प्लेट ए जो है वह भारी है, प्लेट बी जो है वह हल्की है, तो क्या होगा? कौन सी प्लेट डूबेगी यहाँ पे? अनीश, कीर्ति, अंशु, सत्या, जल्दी से कमेंट करके बताओ। Plate A is heavy and plate B is lighter, तो यहाँ पे जब ये दोनों प्लेटें टकराएगी तो कौन सी प्लेट नीचे जाएगी? हैवियर प्लेट विल सबसाइड बेटा, है ना। तो plate A will subside, plate A will subside. अच्छा, जैसे ही प्लेट ए का सब्सिडेंस होता है, वो डूबती है, तो कहाँ तक जाएगी? एस्थेनोस्फीयर में। एस्थेनोस्फीयर में 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर नीचे जाने के बाद में क्या होगा? उन चट्टानों का, उस प्लेट का क्या होगा? वो भी पिघलेगी। रेडियो एक्टिव क्या चल रहा है उसके अंदर? रेडियो एक्टिव डीके चल रहा है, तापमान है वहाँ पे बहुत ही हाई, अतएव इस एस्थेनोस्फीयर में आकर के वह भी बेसिकली सबडक्शन होकर के डूब के लिक्विड मैग्मा में कन्वर्ट हो जाएगी। जब ये लिक्विड मैग्मा में कन्वर्ट हो जाएगी, वह नीचे नीचे वापस जो है ऊपर की तरफ उठेगी। मैग्मा गर्म हुआ, गर्म हुआ, गर्म हुआ, वापस मैग्मा ऊपर की तरफ उठता है, मैग्मा वापस मैग्मा ऊपर की तरफ उठता है। क्या ये एक कन्वेयर बेल्ट की तरफ मूवमेंट नहीं लिख रहा है आपको? क्या ये कन्वेयर बेल्ट की तरफ मूवमेंट नहीं लग रहा है? हाँ? अच्छा, ये दोनों एक दूसरे से दूर क्यों जा रही है? क्योंकि इधर का जो कन्वेक्शन साइकिल बन रहा है उसमें संवहन धारा, थर्मल कन्वेक्शन सर्कल बन रहा है, वो इस तरफ बन रहा है, मतलब वो प्लेट को इस तरफ धकेल रहा है और यह प्लेट को इस तरफ धकेल रहा है, मतलब यहाँ वाला जो है वह इस तरफ धकेल, मतलब इस प्लेट को इस तरफ धकेल रहा है यह करंट, और यह जो करंट है, यह जो आपके पास में थर्मल कन्वेक्शन है, वो बेसिकली क्या कर रहा है, इस तरफ धकेल रहा है। इसी कारण ये दोनों प्लेट टकरा रही है, भारी प्लेट नीचे चली जा रही है। यस और नो, समझ पा रहे हैं? तो क्या कन्वेयर बेल्ट कभी देखे एयरपोर्ट पे? क्या कभी कन्वेयर बेल्ट देखे तुमने? हाँ, क्या कहाँ पे देखे तुमने? रेलवे स्टेशन पे देखे होंगे जनरली, रेलवे स्टेशन पे देखे, एयर और मॉल्स पे भी देखे होंगे। हाँ? जो एक्सेलरेटर होता है ऊपर की तरफ जाता है, वो क्या है एक तरह का कन्वेयर बेल्ट है, तुम जाके खड़े हो जाते हो, आराम से ऊपर की तरफ, है, वापस खड़े हो जाते वापस नीचे की तरफ। तो यह है क्या, कन्वेयर बेल्ट ही है। क्या है, कन्वेयर बेल्ट ही तो है। तो ये प्लेट भी क्या है, इसी एस्थेनोस्फीयर के ऊपर खड़ी है। तो यह सर्कल, ये जो आपके पास में उष्मीय संवहन धारा है, मतलब इसका मैग्मा भी तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लो करेगा ना, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लो करेगा। तो ये जो उष्मीय संवहन धारा है, थर्मल कंडक्शन तो करंट जो है, यह बेसिकली क्या करेगा, यह इस प्लेट को इस डायरेक्शन में लेकर आएगा। ये प्लेट तो ऊपर ही बैठी है, ये इधर ले आया। इस प्लेट को, प्लेट ए को बेसिकली क्या करेगा, ये धारा इस तरफ लेके आएगी आपके पास में कन्वेक्शन बेल्ट। मतलब हम तो इसी कॉन्टिनेंटल, कॉन्टिनेंटल या कॉन्टिनेंटल ओशनिक प्लेट पे हैं, पर एस्थेनोस्फीयर नीचे में है, बेसिकली क्या है, कन्वेयर बेल्ट की तरह ये संवहन धाराएं चल रही हैं और ये संवहन धारा एक दूसरे को, एक दूसरे की तरफ, एक दूसरे से दूर लेके जा रही है। तो जो काम अल्फ्रेड भैया नहीं कर पाए वो किसने कर दिया, हैरी हैस भैया ने कर दिया, मैकेंजी भैया ने कर दिया। समझ में आई, समझ में आई? बिल्कुल। तो ये सारी चीजें समझ में आ गई। तो यहां पे यह प्लेट को इधर लेके जा रही है। अच्छा, इधर भी देखने की कोशिश करो, ये दो प्लेट है, अगर यहां पे डायरेक्शन इस तरफ चलेगा करंट तो ये इसको इधर ले जाएगी, ये इसको इधर ले जाएगी। तो पता चला दो कॉन्टिनेंट दूर कैसे हुए, दो कॉन्टिनेंट नजदीक कैसे आ गए, प्लेट्स दूर कैसे होती है, डाइवर्जिंग बाउंड्री, प्लेट्स नजदीक कैसे आती हैं, converging boundary. Are you able to understand this? अगर हां तो कमेंट करके बता दो राइट नाउ राइट हियर। अगर हां तो कमेंट करके बता दो राइट नाउ राइट हियर कि yes we are able to understand sir. चलो शाबाश। तो थर्मल कंडक्शन करंट के कारण जो मैग्मा में एस्थेनोस्फीयर में चलता है 100 किलोमीटर से 200 किलोमीटर की, अ, डेप्थ के ऊपर, वहां पे ये परिघटनाएं चल रही होती हैं। और उस कन्वेक्शन करंट की दिशा रेडियो एक्टिविटी की रेट के ऊपर डिपेंड करता है कि ये प्लेट एक दूसरे की तरफ जाएगी या नहीं जाएगी, दूसरी तरफ जाएगी। ठीक है, चलो सर पॉइंट क्लियर। तो दुर्बलता मंडल में रेडियोधर्मिता के विघटन के कारण उष्मा मुक्त होती है। इस उष्मा के कारण इस क्षेत्र में चट्टानें पिघलकर मैग्मा का निर्माण करती है। Asthenosphere heat is release due to decay of radioactive element. Because of the heat of the rocks in this, uh, uh, region they melt to form the magma. Concept is clear है ना? तो वही हॉट मैग्मा जो है ऊपर की तरफ उठता है, which is thermal conductive current. वही जो मैग्मा बना है वही चट्टानें ऊपर की तरफ भी उठेगी और वही कहीं ना कहीं जो है कंडक्टिव करंट्स बनाती हैं आपके पास में। करंट मतलब एक धारा, एक दिशा के अंदर मूवमेंट होना किसी भी चीज का। तो plates move because of this current, और इन्हीं धाराओं के कारण, इन्हीं धाराओं के कारण प्लेट्स जो है एक पर्टिकुलर दिशा में, एक डायरेक्शन में मूव होती हैं। Because of the movement of the plate यहां पे कई जियोमॉर्फोलॉजिकल फिनोमेना होते हैं, कई भू आकृतिक परिघटनाएं होती हैं। जैसे दो प्लेट टकराने से क्या होगा, बीच का सामान जो है, बीच का सेडिमेंट जो है वो ऊपर की तरफ फोल्ड माउंटेन बन जाएगी। दो प्लेट दूसरे जाने, एक दूसरे की हटने के कारण क्या होगा, रिफ्ट वैली क्रिएट हो जाएगी। अच्छा, दो प्लेट्स एक दूसरे से स्लाइड पास्ट हो रही है, आसपास से निकल रही है, तो क्या होगा, फ्रिक्शन, भूकंपीय घटनाएं होगी आपके पास में, याद रहेगा। हम्म, तो यह सारी की सारी चीजें हमको याद रखनी है, ये सारी की सारी चीजें याद रखनी है बच्चा।
चलो सर, तो plate boundaries are important in tectonic views. तो आपके पास में यहाँ पे जब भी आप देखेंगे ना, विवर्तनिकी की दृष्टि से देखेंगे तो प्लेट के किनारे बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। प्लेट बाउंड्रीज को समझना जरूरी है कि सर कौन सी प्लेट है, ओशनिक प्लेट है और ओशनिक प्लेट है क्या, या कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल है या, या फिर कॉन्टिनेंटल ओशनिक प्लेट है। पहली बात तो ये। फिर यह प्लेट एक दूसरे से तरफ मूवमेंट कर रही है, एक दूसरे के ऑपोजिट में मूवमेंट कर रही है, या एक दूसरे के समानांतर मूवमेंट कर रही है, है ना। तो यहाँ पे प्लेट बाउंड्रीज जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। जिसने प्लेट बाउंड्री समझ ली, आहा मजा आ गया, क्या आ गया, मजा ही आ गया, उसका दिन ही बन गया। फिर क्या आ गया, उसका दिन बन गया फिर आपके पास में। तो मेजर टेक्टोनिक प्लेट्स पढ़ो भैया। मेजर प्लेट्स कौन कौन सी हैं <clears throat> आपके पास में? पहली है नॉर्थ अमेरिकन प्लेट, फिर है साउथ अमेरिकन प्लेट, फिर है एंटार्क्टिका प्लेट, फिर है African plate, Eurasian plate, Australian plate और फिलीपाइंस प्लेट, है ना। यहाँ पे आपके पास में जो पैसिफिक प्लेट है आपकी, सॉरी फिलीपाइंस नहीं, पैसिफिक प्लेट जो है, यह सात मेजर प्लेट्स हैं। तो आपके पास में मेजर प्लेट्स लिख सकते हैं, उत्तरी अमेरिकन, दक्षिणी American, Eurasian, Indo Australian, Antarctic, Pacific, African etcetera, है ना। लघु प्लेट्स कई सारी हैं, उसमें से कुछ का मैंने नाम आपको बताया है यहाँ पे, कुछ नाम आपको यहाँ पे बताया है, जैसे Juan de Fuca, Cocos, Caribbean, Nazca, Somali, Arabian etcetera. तो आपका जो एटलस है वहाँ पे ये प्लेट्स का फोटोज दे रखा होगा, please kindly watch. Burma plate, Sunda plate, Philippines plate. Atlas को खोलो, स्कूल एटलस और, अ, ऑक्सफोर्ड की हो चाहे कोई भी हो, वहाँ पे आपको ये सारी चीजें जानने में सहायता मिलेगी। ये सारी चीजें जानने में दोस्तों सहायता मिलेगी। तो गति के अनुसार प्लेट किनारे तीन प्रकार के होते हैं, या तो एक दूसरे की तरफ, सात फरवरी से चौदह फरवरी की बात है, फिर चौदह फरवरी से बाकी का साल, वही साल, सेम ईयर, डाइवर्जिंग बाउंड्रीज, एक दूसरे से नजदीकियाँ बहुत ज्यादा हो गई, अब दूरियाँ बटाना, क्योंकि एग्जाम टाइम है ना, मई जून जुलाई, तो डाइवर्जिंग बाउंड्रीज। फिर क्या हो गया, फिर पता चल गया कि सर बातचीत नहीं करनी है, तो फिर क्या है, ट्रांसवर्स बाउंड्री। क्या है, एक दूसरे से नजदीक ऐसे निकले जैसे जानता ही नहीं हो, पर पता नहीं है पूरा आधार नंबर याद है एक दूसरे का, है। तो यहाँ पे प्लेट्स भी ऐसी कुछ, आप नहीं, आप जिस पृथ्वी पर रह रहे हो पृथ्वी भी ऐसी है कुछ, converging boundary, converging plate boundaries, अभिसारी प्लेट किनारे बनेंगे, डाइवर्जिंग बाउंड्री एक दूसरे से दूर जा रही है प्लेट्स, ये इधर वो उधर, ठीक है ना। तीसरी है कंजर्वेटिव, कंजर्वेटिव प्लेट बाउंड्री, संरक्षित प्लेट किनारे, मतलब ना ही तेरा नुकसान ना ही मेरा नुकसान, पास से निकल जाते हैं दोनों, देख, ठीक है, समझ ले। तो यहाँ पे एक इधर चली तो एक इधर चली, या फिर एक नॉर्थ चली एक साउथ चली, हो सकता है दोनों समानांतर चले पर एक दूसरे से बोलेंगे नहीं, एक क्लास में पढ़ रहे हैं पर we are not friends anymore.
समझने की कोशिश कर रहे हो कवि क्या कहने की कोशिश कर रहा है? तो यहाँ पे पृथ्वी में भी तुम्हारे वाले लक्षण या तुम में भी पृथ्वी वाले लक्षण है। कौन बोल रहा है? हैरी हैस भैया बोल रहे हैं, हम नहीं बोल रहे, हम तो खाली कन्वे कर रहे हैं, है ना? हम तो कुछ बोलते ही नहीं है, हम तो खाली कन्वे कर रहे हैं चीजों को। <laughs> ठीक है ना? चलो सर, ट्रांसफर बाउंड्री से फॉल्ट कैसे बना? अभी तो हम फॉल्ट पे आने वाले हैं, अभी तो हम फॉल्ट पे आने वाले हैं, है ना? फॉल्ट पे आएँगे तब हम चीजों को जानेंगे। चलो पहली प्लेट बाउंड्री पढ़ो, जब दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं। माह फरवरी, दिनांक सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह से लेकर के चौदह, है ना? तो प्लेट कन्वर्जेंस हो रहा है यहाँ पे, है ना? मजाक की बात अलग है, थोड़ा सा आपका मूड लाइटर रखने के लिए मैं थोड़ा बता रहा हूं, बाकी मैं बोरियत में भी क्लास ले सकता हूं आपको हो तो, बहुत सड़ी हुई क्लास लेके भी दिखाऊं अभी आपको। <laughs> चलो यहाँ पे अभी सारी प्लेट किनारे क्या होते हैं सर, जब दो कॉन्टिनेंटल प्लेट या ओशनिक प्लेट एक दूसरे की तरफ आए तब क्या होगा आपके पास में कि सर एक प्लेट दूसरी प्लेट जब दोनों नजदीक आएगी तो एक प्लेट जो बेसिकली सपोज ये ओशनिक प्लेट है और ये कॉन्टिनेंटल प्लेट है, तो ओशनिक प्लेट किसकी बनी है सर? बसाल्ट की बनी है। बसाल्ट क्या होता है सर? हैवी होता है, भार ज्यादा होता है। जो भारी है वो हल्की प्लेट से नीचे जाएगी कि नहीं जाएगी, वो डूबेगी कि नहीं डूबेगी? और जब वह डूबेगी, जब वह डूबेगी तब क्या होगा आपके पास में, वह नीचे जाएगी। याद करो सौ से दो सौ किलोमीटर के अंदर एस्थेनोस्फीयर के अंदर जाके मैग्मा के साथ में जाकर के तापमान बढ़ गया, चट्टाने पिघल जाएगी, वापस क्या बनाएगी? याद करो थर्मल कंडक्शन करंट, याद करो थर्मल कन्वेक्शन करंट बनाएगी आपके पास में। चलो सर यह सारी चीजें हमको पता है आपके पास में। तो यहां पे मैग्मा, मैग्मा में कन्वर्ट हो जाती है। यही जो ओशनिक प्लेट है, यही टेक्टोनिक प्लेट जो बसाल्ट की बनी हुई है, वह बेसिकली क्या करने लग जाएगी, जो हैवी है सबसाइड होगी, डूबने लग जाएगी, है ना। सौ से दो सौ किलोमीटर की डेप्थ पे चली जाएगी, एस्थेनोस्फीयर में मैग्मा में कन्वर्ट हो जाएगी, जहां सबडक्शन हो रहा है। इस सबडक्शन जोन को बेनिऑफ जोन का नाम दे दूँगा मैं, है ना। राइट राइट। अलग सर आपका वीडियो देख के मजे ले रहे होंगे। यार देखो मजे तो लेने ही होते हैं जिंदगी में, हमेशा याद रखो कोई काम करो आनंद से करो। जिंदगी में जिस दिन तुम्हारी लाइफ से आनंद निकल जाएगा ना, चाहे वो पढ़ाने में हो, चाहे वो पढ़ने में हो, चाहे वो कमाने में हो, चाहे वो खर्च करने में हो, तो तुम्हारी जिंदगी शून्य है, है ना। जिंदगी क्या है? ये, ये this is life, this is life, this is going right now, a moment per second. पकड़ो इसको, जियो इसको, है ना। प्रोफेशनली, पर्सनली, चाहे स्टूडेंट लाइफ हो उसमें भी जीना उसी का नाम है। चलो ठीक है, तो सर ये यहाँ पे डूब गई, तो यहाँ पे जब जिस जोन में यहाँ सब्सिडेंस चल रहा है उसको हम लोग बेनिऑफ जोन कहते हैं। कौन सा जोन कहते हैं दोस्तों? बेनिऑफ जोन कहते हैं। अच्छा मेरे को बताओ, जब भी फरवरी का यह दूसरा हफ्ता आता है, क्या यह विनाशकारी हफ्ता होता है? सर कईयों का करियर विनाश होता है। अतएव यहां पे भी जब भी कन्वर्जिंग प्लेट बाउंड्री आती है तो क्या होगा? विनाशकारी प्लेट बाउंड्री कहा जाता है, डिस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री। क्यों? क्योंकि यह प्लेट भारी थी, यह प्लेट नीचे गई, इस प्लेट का जितनी भी चट्टाने रॉक्स थी वो नीचे एस्थेनोस्फीयर में जाकर के मेल्टेड, विनाश, डिस्ट्रक्टेड। तो यहां पे क्या यह प्लेट बाउंड्री पे heavier plate, oceanic plate is getting destroyed? Yes, hence this plate boundary is destructive plate boundary, this plate boundary is destructive plate boundary. इसको हम लोग डिस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री बोल रहे हैं। अच्छा, ये चीजें क्लियर है? हाँ? अच्छा, जब मेरे को बताओ, अब यहां पे सारी घटनाएं होगी पृथ्वी के ऊपर, जो जो घटनाओं में विनाश हो सकता है सर, प्लेट बाउंड्री है ना, एक तो सर हमारा प्लेट खत्म हो रहा है यहां पे, दूसरा सर जब भी दो प्लेट टकराएगी उनके अंदर कहीं ना कहीं भूकंप पैदा होगा, भूकंप पैदा होगा, अर्थक्वेक आएगा सर। क्या आएगा? अर्थक्वेक आएगा सर। अच्छा, जब भी आपके पास में यहां पे यह वाला प्लेट नीचे जाकर के क्या बनाया, एस्थेनोस्फीयर के अंदर जाके क्या बनाया, मैग्मा बनाया, पिघल गई। अच्छा, पिघल के कहीं तो इस कॉन्टिनेंटल प्लेट के बीच में से कमजोर रास्ता देखेगी, कमजोर रास्ता देखेगी, और कमजोर रास्ता कोई फीजर वगैरह देखते हुए कहां चली जाएगी ये? ऊपर, और इस रास्ते के थ्रू ये मैग्मा ऊपर, और ऊपर निकलते ही धाम धड़ाम डिशुम वॉल्केनो, राइट। यही होता है, जिसका डिस्ट्रक्शन होता है वो स्टॉक करता है, इंस्टाग्राम पे हो चाहे फेसबुक पे हो, पता चले इसका दोस्त कौन है, ये रहता कहां है, ये रहती कहां है, अभी बदला ले लेंगे इससे, है ना। नहीं लेने का होता है, है ना। पर अभी सोचो यहां पे कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट्स के बीच में भी बदला जारी है, ए, कहीं भूकंप आ रहे हैं तो कहीं ज्वालामुखी आ रहे हैं, है ना। इसीलिए हमेशा फरवरी के महीने में रिवीजन का महीना होता है, इसीलिए सेल्फ स्टडी पे, मॉक टेस्ट पे और इन तरह के मैराथन क्लासेस पे ज्यादा ध्यान देना चाहिए, ना कि दूसरी गतिविधियों पे। नहीं तो तुम्हारे जीवन में भूकंप आएगा, तुम्हारा बेनिऑफ जोन क्रिएट होगा, तुम्हारा भी वोल्केनो फूटेगा, कौन कौन कहां कहां फूटेगा पता नहीं चलेगा, करियर का बेड़ा गर्क हो जाएगा। चलो सर <laughs> चलो ये याद रखेंगे आपके पास में। डेस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री कौन सी है? Converging plate boundaries will be destructive plate boundaries. ठीक है सर, एग्जांपल क्या हम देख सकते हैं कि सर कॉन्टिनेंटल प्लेट्स ग्रेनाइट की बनी है, ग्रेनाइटिक प्लेट होगी आपके पास में, बीच में क्या है आपके पास में, ओशन किसके बने होते हैं, बसाल्ट के बने होते हैं। ओशनिक प्लेट थोड़ी छोटी होगी, कॉन्टिनेंटल प्लेट की लेंथ बड़ी होगी, क्योंकि ओशनिक प्लेट्स के ऊपर महासागरीय पानी भी तो भरा होता है, यस और नो। अच्छा, क्या हमने बताया कि बसाल्टिक प्लेट भारी होती है, वही टूटती है और वही नीचे की तरफ जाती है, यस और नो, यस और नो। अच्छा, जब भी यहां पे ग्रेनाइटिक प्लेट्स टकराती हैं तो उनके बीच में क्या होगा, कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंट। कॉन्टिनेंट किससे बने हैं, कॉन्टिनेंट प्लेट्स हमेशा किससे बनी है, ग्रेनाइट से। जब भी दो ग्रेनाइटिक प्लेट्स टकराएगी जब भी दो ग्रेनाइटिक प्लेट्स टकराएगी, एक जैसी है, एक जैसी है आपके पास में, है ना, जब भी वो टकराई तो क्या होगी, उसके बीच के अंदर कंप्रेशन पैदा होगा कि ना ही तो मैं डूबूँगी ना ही तुम डूबोगे, ना ही मैं डूबूँगी ना ही तुम डूबेंगे। तो बीच में जो सामान है उसको अपलिफ्ट, बीच में जो सेडिमेंट्स हैं उसको ऊपर की तरफ वलय बना देंगे। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है ना, आज सुबह बेसिकली सक्षम 2.0 बैच में मैंने यही न्यूज़पेपर पढ़ के सुनाया था, याद है तुम लोगों को, है? हाँ, इसी के साथ में अभी लोग थोड़ा सा हम लोग क्या खेलते हैं, हिमालय हिमालय खेलते हैं। चलो अब बेसिकली यह क्या है आपके पास में, इंडियन प्लेट, कॉन्टिनेंटल प्लेट, यह क्या है, यूरेशियन प्लेट, मेरा हाथ यूरेशियन प्लेट, कॉन्टिनेंटल प्लेट, दोनों ग्रेनाइट से बने हैं, है ना, और दोनों ही क्या है, दोनों में से कोई भारी नहीं, दोनों सेम है आपके पास में। इसके बीच के अंदर बेसिकली क्या लग रहा है, फोर्स, कंप्रेशन एक दूसरे की तरफ, कन्वर्जिंग बाउंड्री, और यहां पे फिर क्या होगा, एक तरीके का फोल्ड क्रिएट हो जाएगा। इसके बीच में जो भी सेडिमेंट टीथीएस सी का था ना, वो ऊपर की तरफ वलित हो जाएगा, इस तरह का फोल्ड बना देगा। तो जब भी आपके पास में कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट्स, ग्रेनाइट की बनी हुई प्लेट्स एक दूसरे को कंप्रेस करेगी, कन्वर्ज करेगी, तो बीच में फोल्ड माउंटेन बना देगी। बच्चा क्या बना देगी, फोल्ड माउंटेन्स का निर्माण बना देगी, वलित पर्वत बना देगी। इसी वलित पर्वत का एग्जाम्पल हिमालय, इसी वलित पर्वत का एग्जाम्पल हिमालय है आपके पास में, याद रहेगा ये, विल यू रिमेंबर दैट। अच्छा, अब हम क्या करेंगे इस बार, इस ओशनिक प्लेट को इस कॉन्टिनेंटल प्लेट से टकराए, है ना, इस ओशनिक प्लेट को इस कॉन्टिनेंटल प्लेट से टकराए। कॉन्टिनेंटल प्लेट ग्रेनाइट से बनी, ओशनिक बसाल्ट से बनी, ग्रेनाइट हल्का, बेसाल्ट भारी, तो ऑब्वियसली जो भारी चीज है वो सबसाइड होगी, वो नीचे की तरफ जाएगी। अच्छा मेरे को ये चीज बताओ, एक चीज तो यहीं रह गई और दूसरी चीज जो है वह डूब करके यहां पे चली गई, टूट करके नीचे सबसाइड की तरफ हो गई, बेनियॉफ जोन में चली गई। तो क्या यहां पे एक तरह की गर्त तैयार हो गई, क्या यहां पे एक तरह की ट्रेंच तैयार हो गई, क्या ये एक तरह की ट्रेंच खाई दिखेगी तुमको यहां पे? एक चीज नीचे की तरफ जा रही है, लगातार नीचे की तरफ डूब रही है, ट्रेंच तैयार होगी। तो जब भी यहां पे कोई भी प्लेट ब्रेक करके टूटेगी तो वहां पे गर्त, वहां पे ट्रेंचेस बनेगी, जहां पे भी जोन ऑफ सब्सिडेंस होगा, बेनियॉफ जोन होगा। याद रखेंगे, This point has to be remembered by all of you equally. All these plate boundaries, two plate moves at each other. Converging plate boundaries में दोनों प्लेट्स एक दूसरे की तरफ आएगी, पर कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल हुई तो क्या बनाएगी, फोल्ड माउंटेन, और कॉन्टिनेंटल ओशिनिक हुई तो ओशिनिक प्लेट डूब करके क्या बनाएगी, ट्रेंच। बस इतना सा याद, बस इतना सा याद रखना है। तो due to convergence of this plate, one of the plate subducts under the other plates and the region where the plate subduct is called the Benioff zone. तो आपके एग्जाम में एक वर्ष पूछा जाता है मोनिका, क्या पूछा जाता है? पूछा जाता है कि on which plate boundary I will find the Benioff zone. तो बेनियॉफ जोन कहां बनता है? जहां प्लेट धंसती है, जहां बेसिकली प्लेट धंसती है उस क्षेत्र को। बताया ना सर, एक प्लेट जो है जब आपके पास में कॉन्टिनेंटल और ओशनिक प्लेट्स टकराएगी, कन्वर्ज होगी, तो ओशनिक प्लेट बसाल्टिक प्लेट नीचे धंस जाएगी। इस जोन को हमने क्या कहा था फिर? बेनियॉफ जोन, बेनियॉफ जोन नाम दिया था। हम्म, याद रखेंगे ये पॉइंटर्स, प्लीज याद रखते हुए चलिएगा। अच्छा, जो सबडक्टेड पार्ट होगा वो नीचे जाकर एटमॉस्फेयर में गर्म हो जाएगा, पिघल जाएगा आपके पास में, और यहाँ पे जो प्लेट्स होगी वह डिस्ट्रॉय हो जाएगी। मतलब ये समझने की कोशिश करो, जो लावा से ग्रेनाइट से, जो लावा से बसाल्ट से जो प्लेट बनी थी, वो प्लेट क्या हो गई अब, वही बसाल्टिक प्लेट, वही बसाल्टिक लावा से बनी हुई बेसाल्टिक चट्टान नीचे जाकर के पिघल गई वापस लावा में, है? उसका कालक्रम खत्म हुआ, आत्मा का वापस परमात्मा में <laughs> विलय हुआ, तो वह उसका डिस्ट्रक्शन हो गया आपके पास में, उसका डिस्ट्रक्शन हो गया, it is destroyed. And that is why जो कन्वर्जिंग प्लेट बाउंड्रीज हैं, अभिसारित प्लेट किनारे होते हैं, उनको डिस्ट्रक्टिव विनाशकारी प्लेट किनारे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हम्म, इसीलिए फरवरी का महीना खतरनाक होता है, फरवरी में सबसे ज्यादा डिस्ट्रक्शन होते हैं आपके पास में। मजाक कर रहा हूं, लिख मत ले लेना है कि साला कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी में लिख डाले, प्लेट टेक्टोनिक्स में लिख डाले, जैसे सर ने बोला फरवरी के महीने में ये प्लेट टकराती है ना। हाँ, समझो कभी क्या कहने की कोशिश कर रहा है, है ना। इन चीजों से तुमको अप्रत्यक्ष तरीके से समझाया जा रहा है कि बेटा समझो, हर कन्वर्जेंस अच्छी नहीं होती, टीचर की स्टूडेंट्स की एकेडमिक कन्वर्जेंस ठीक है, है ना। अब तुम स्टूडेंट स्टूडेंट कहीं ना कहीं बेसिकली फिर क्या करते हो, कन्वर्जेंस वो खराब है, है ना, वो खराब है, है ना। तो यहां पे ऐसी चीजें नहीं हो। चलिए, ये इन प्लेट बाउंड्रीज पे क्या होगा, हाई इंटेंसिटी अर्थक्वेक आएंगे, आते ही है। मेरा फोन कैसे काट दिया है, और आज तो एलिफेंट डे है, सॉरी आज तो टेडी डे है, है ना, आज डैडी डे है, आज ब्रदर डे है। तो यहां पे अर्थक्वेक आते ही जाते, आते ही जाते, खत्म ही नहीं होते भैया, है ना। और एक्सप्लोसिव वोल्केनो फटते हैं, भयंकर फटते हैं, भयंकर फटते हैं, है ना। दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस मैसेज, तुम रिप्लाई करो उससे पहले दो और आ गए, तुम एक लेटर टाइप करो उधर से दो मैसेज आते हैं, और वो पढ़ने पढ़ते स्क्रॉल करते करते चार और आ गए, तुम बोले भैया क्या करें, अब व्हाट्सएप अनइंस्टॉल मार दे। तो खतरनाक कन्वर्जेंस होती है and the formation of the folded mountain takes place, है ना। फिर और कुछ नहीं हो गए तो बोले पर्दा है पर्दा, क्या है, कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल, ना तू झुकेगी ना हम झुकेंगे, बीच के टीथीएस सी के सेडिमेंट्स को अपलिफ्ट कर देंगे, Himalayan mountain range fold mountains भी बन जाती हैं। हम्म, चलो सर पॉइंट क्लियर हुआ, ये पॉइंट क्लियर हुआ हमारे पास में, सारे पॉइंटर्स धीरे धीरे क्लियर होते जा रहे हैं। अगला पॉइंट हम लोग कर रहे हैं आपके पास में प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत आपके पास में। अब प्लेटों की प्रकृति के आधार पर यहां पे जो है तीन प्रकार के होते हैं, हमने कहा कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल है, फिर है कॉन्टिनेंटल ओशनिक है और ओशनिक ओशनिक है। अब यहां पे कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंटल प्लेट में हमने कहा कि सब जो दो प्लेट होगी, भारी वाली प्लेट थोड़ा नीचे चली जाएगी, दोनों टकराएगी, अर्थक्वेक आएगी, फोल्ड माउंटेन बनेगा आपके पास में। यूरेशियन और इंडियन प्लेट टकरा करके हिमालयन माउंटेन बना रही है, इसका एग्जांपल लिख सकते हैं। अब आपके पास में अफ्रीकन प्लेट भी तो यूरोप, यूरेशियन प्लेट से टकरा रही है, वो भी कॉन्टिनेंट, वो भी कॉन्टिनेंट, पर आपने क्या देखा आपके पास में दोनों प्लेट्स के बीच में भूमध्य सागरीय मेडिटेरेनियन सी के अंदर कई सारी माउंटेन्स, कई सारे वोल्केनोज देखने को मिल रहे हैं। ऐसा क्यों?
मेरे भारत को टकराया तुमने यूरेशिया के साथ में, तब क्यों नहीं दिया वोल्केनो है? और सर जब अब आप इस अफ्रीका को टकरा रहे हो इस यूरेशिया के बीच में, तब आप बहुत सारे वोल्केनो भी दे रहे हो। बोले ऐसा क्यों सर? याद रखना यहां पे क्या है आपके पास में कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट है, ठीक है ना, पर यहां पे क्या है कॉन्टिनेंट और कॉन्टिनेंट के बीच में मेडिटेरेनियन सागर है, भूमध्य सागर है। और ये भूमध्य सागर, जैसे सपोज यह प्लेट अफ्रीकन प्लेट नीचे सबसाइड हो रही है, यह सबसाइड होते होते यूरेशियन प्लेट के नीचे जा रही है, बेनियोफ जोन में पिघल जा रही है, पर यहां पे जो भूमध्य सागर का पानी है क्या वो भी धीरे धीरे मेडिटेरेनियन सी का पानी भी नीचे जा रहा है। ये पानी नीचे जाकर के एथमॉस्फेयर में क्या भाप बना रहा है? भाप क्या करती है, जहां पे कोई चीज नहीं घुस जाती वहां पे भाप गैस घुस सकती है छोटे छोटे किनारों के अंदर, और प्रेशर के साथ में कहीं भी जिस प्लेट के आसपास में, इस कॉन्टिनेंटल प्लेट पे कहीं भी उसको लगा कि सर ये जगह ये जगह धीरे धीरे बाहर निकल सकती है, पहले भाप बाहर निकलती है। भाप को फॉलो कौन करता है? भाप ने अपना रास्ता निकाला, भाप को फॉलो करेगा ये मैग्मा, ये मैग्मा, यही पिघली हुई चट्टान है, इसके पीछे पीछे हम्म तू चल मैं आई, पहले कौन निकला? वाटर वेपर, फिर कौन आया? मैग्मा। और पहले जब भी आपके पास में गैसेस का रिसाव होता है, वाटर वेपर का रिसाव होता है कोई जगह पे, ऐसा नहीं कि वहां पे जाकर के तुम जो है आपके पास में हॉट कॉफी, कुल्हड़ कॉफी, कुल्हड़ चाय बनाना चालू कर दो, है ना, पता चले वॉल्केनो, है ना। हाँ, तो यहां पे आपके पास में वॉल्केनोज नजर आएंगे आपके पास में। तो यहां पे फिर ज्वालामुखी इरप्शन देखने को मिलेंगे। अफ्रीकन यूरेशियन कॉन्टिनेंट्स के आसपास में ये घटना देखने को मिलती है। मेडिटेरेनियन सी का जो वाटर बॉडी बीच में है वो पानी नीचे जाता है, वाटर वेपर बनाता है, वही जो है बेसिकली यहां से वापस बाहर निकलता है वाटर वेपर, उसके पीछे मैग्मा। और भूमध्य सागर मेडिटेरेनियन सी को उठा के देखो, भूमध्य सागर मेडिटेरेनियन सी को उठा के देखो, तुमको बहुत सारे वॉल्केनिक आइलैंड दिखेंगे वहां पे। क्या दिखेंगे? क्या दिखेंगे अमन? हाँ, वॉल्केनिक आइलैंड दिखेंगे। तो पानी जहां जहां वोल्केनो वहां वहां, क्योंकि वोल्केनो को रास्ता कौन बताएगा? Who is the torch bearer for the volcano? Water vapours, water vapours. तो पानी नहीं वहां पे, वाटर वेपर्स कैसे पहुंचेगा? नहीं पहुंच पाएगा ना, समझ रहे हो? तो कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट के बीच में जहां पे भी थोड़ा बहुत भी पानी है और अगर वो नीचे तक रिस रहा है प्लेट बाउंड्री से, तो एसिनोस्फीयर, बेनियोफ जोन, वाटर क्या है, वाटर वेपर ऊपर गया मैग्मा के साथ में। यूरेशियन अफ्रीकन प्लेट में ऐसा होता है। एल्प्स की पहाड़ियां तो बनती हैं, ये फोल्ड माउंटेन तो बनी रही है, कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट के टकराने से फोल्ड माउंटेन तो बनी रही है, पर इनके अलावा ज्वालामुखी चोटियां भी है। जैसे देखो mount Stromboli, mount Vesuvius, mount Etna कहाँ है? सारे के सारे आपको देखेंगे यूरोप और अफ्रीका के बीच में, मेडिटेरेनियन सागर में देखो जाकर के, है ना, वहां पे मिलेंगे। Water gets heated and change into the water vapour, कहीं ना कहीं कमजोर स्थान देख के, फिजर देख के बाहर निकलता है, and that's what happens, that's what happens. ज्वालामुखी, ज्वालामुखी, ठीक है ना, समझ में आया? हम्म, समझ में आया कि नहीं आया आपके पास में? हाँ चलो, तो ज्वालामुखी चोटियां भी पाई जाएगी और फोल्ड माउंटेन्स भी पाई जाती है। तो कई बार ये प्रश्न पूछा गया, why there is a fold mountains at the same time there are volcanoes. तो वोल्केनोज क्यों है वहां पता चला अब, because there is a water body, there is a there is a Mediterranean Sea, है ना। उस भूमध्य सागर का पानी नीचे गया और उसी ने इसको गाइड किया और उसके कारण वोल्केनो इरप्शन मैग्मा को भी एक डायरेक्शन बाहर की तरफ मिलती है। तो इन प्लेट किनारों पर महाद्वीपीय प्लेटों का अभिसरण कन्वर्जेंस होती है, इनमें से एक प्लेट नीचे की ओर धंस जाती है आपके पास में और इस किनारों पर उच्च तीव्रता के भूकंप आ जाते हैं वो और फोल्ड माउंटेन्स बन जाती हैं, वलित पर्वत यहां पे बन जाएंगे, दोनों तरफ से कंप्रेशन लग रहा है, बीच का मटेरियल ऊपर की तरफ अपलिफ्ट हो गया है। और ज्वालामुखी का उद्भव तभी होता है जब उनके बीच में जल स्थित होता है। क्या स्थित होता है? जल स्थित होता है। तो अगर कहीं भी जल नहीं है तो क्या यहां पे ज्वालामुखी होगा? नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, ठीक है ना। अच्छा, इसको थोड़ा सा और बेहतर वे में समझा दो सर हमें, है ना। क्या हम आप बोल रहे हो वैसा काम थोड़ी ना करते हैं हम तो सर टांग पे टांग रख के बैठे हुए, हम ईयरफोन लगा करके घूम रहे हैं, कोई चाय पी रहा है, कोई शाम को मंदिर में टहल रहा है, पर कोई बात नहीं, जे जे सर तो स्टूडियो में है तो समझा ही देंगे तुम्हें, है ना, समझाए बिना भेजेंगे नहीं घर पे वापस। ये देखो, ये देखो, <clears throat> ये अफ्रीका, ये यूरोप, ये इसके बीच में काफी सारे एरिया में क्या पानी है, हम्म, परंतु ये हमारा भारत है ना, यहां पे बेसिकली जो है हिमालय, जो बेसिकली क्या है यूरेशियन और इंडियन प्लेट की बाउंड्री बना रहा है। क्या इसके बीच में कहीं भी पानी दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, राइट। अगर पानी होता तो वो भी नीचे की तरफ जाता और नीचे जाकर के नीचे के मैग्मा को ऊपर का रास्ता बताता, पर नहीं पानी नहीं नीचे गया, पर ना ही मैग्मा बनाया, ठीक है ना। पर यहां पे देखने की कोशिश करो, यहां पे आ, आ, <clears throat> ये और इसको थोड़ा सा जूम कर देते हैं और इस मैप को कर देते हैं सैटेलाइट मैप, है ना। इसको देखने की कोशिश करो, यह मेडिटेरेनियन सी है ना, Malta, Ionian Sea, etcetera etcetera. यहां पे ये सारी की सारी चीजें आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से दिख पा रही है। और यहां पे काफी सारा क्या है आपको माउंटेन्स दिखने वाली है, माउंटेन्स दिखने वाली है, राइट। ये जितने भी आपके पास में आइलैंड्स हैं ये सारे वॉल्केनिक आइलैंड्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। जैसे माल्टा के पास में है, ग्रीस के आसपास में है, Aegean Sea, Ionian Sea, Mediterranean Sea के अंतर्गत। अब मुद्दे की बात करते हैं आप, है ना। तो अफ्रीका तथा यूरेशियन प्लेट के अभिसरण पे ज्वालामुखी उद्भव होते हैं, ज्वालामुखी का निर्माण होता है आपके पास में। ये एक एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं। अब सर कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट प्लेट किस तरीके से टकराती हैं वो सारी चीजें हम लोग समझ गए। सर आ, सिर्फ जब दो लोगों के बीच में कोई तीसरा आ जाता है तो ही लड़ाई होती है। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, है ना। Give this guy a medal.
<laughs> चलो पढ़ाई पे ध्यान दे ले भाई, है ना। <clears throat> तो कॉन्टिनेंट की और oceanic plate, obviously continent plate जो है हल्की है, ओशनिक प्लेट भारी है। अब क्या होगा, ओशनिक प्लेट जो है वो नीचे की तरफ सबसाइड करेगी, ओके। तो अगर ओशनिक प्लेट जिसके ऊपर पानी है और कॉन्टिनेंटल प्लेट दोनों टकराएगी तो कॉन्टिनेंटल प्लेट तो हल्की है, ओशनिक प्लेट भारी है, बसाल्ट की है, तो नीचे कौन जाएगा अमन? यहां पे ओशनिक प्लेट नीचे की तरफ सबसाइड कर गई। जब ओशनिक प्लेट नीचे की तरफ सबसाइड कर चुकी है, क्या उसके साथ पानी भी जाएगा? क्योंकि यहां तो ओशन के ऊपर है ही पानी। तो जहां जहां पे भी ओशन और कॉन्टिनेंटल प्लेट है वहां वहां पे क्या होगा, दोनों प्लेट के टकराने के कारण फोल्ड माउंटेन बन सकती है, बनती है गुरु। क्या यहां पे पानी नीचे जाने के कारण जलवाष्प, जलवाष्प बाहर निकलेगी कमजोर रास्ते से, कॉन्टिनेंट से, और साथ में मैग्मा निकलेगा? क्या यहां पे जो है वॉल्केनोस भी पैदा होंगे? होंगे सर। अच्छा, जहां पे यह धस रहा है, सबसाइड हो रहा है ओशनिक प्लेट, क्या वो वहां पे ट्रेंच भी बनाएगा? बनाएगा सर। तो इसी कारण यहां पे ओशियन और कॉन्टिनेंटल जो भी प्लेट्स के बीच में कन्वर्जेंस होती है, बहुत ही ज्यादा यहां पे भू आकृतिक घटनाएं देखने को मिलती है। वहां पे आपको अर्थक्वेक देखने को मिलेंगे, दोनों चीजें टकराई। वहां पे आपको वोल्केनो देखने को मिलेंगे, पानी नीचे गया इसलिए। वहां पे कंप्रेशन के कारण फोल्ड माउंटेन देखने को मिलेगी, वहां पे सबडक्शन के कारण ट्रेंच देखने को मिलेगी। हाँ, तो ये तो बेसिकली बहुत ही मजेदार जगह है, इंटरेस्टिंग जगह है, है या नहीं आपके पास में सर? बहुत ही मजेदार जगह है। एग्जाम्पल आपके पास में नाज़का, ये क्या है? नाज़का। ये क्या है? एक तरह की ओशनिक प्लेट, और ये क्या है? South American plate. इन दोनों के टकराने के कारण क्या होता है, यहां पे नाज़का प्लेट इससे टकरा रही है और यहां पे अमेरिकन प्लेट इससे टकरा रही है, तो इसके चारों तरफ फोल्ड माउंटेन कौन सी बनी? Andes mountain. कौन सी फोल्ड माउंटेन है? एंडीज माउंटेन बनती है। All these plate boundaries, oceanic plates converges, continent और ओशन अगर कन्वर्ज करते हैं, इस तरह की कन्वर्जेंस से हाई इंटेंसिटी अर्थक्वेक आएंगे, वॉल्केनिक इरप्शन होंगे, फोल्ड माउंटेन्स बनेगी, और जहां पे ओशनिक प्लेट सबसाइड कर रही है वहां ट्रेंच भी बनने वाली है, है ना। तो वलित पर्वत आप देख लो अमेरिका में रॉकी, है ना, आप देख लो अमेरि-, उत्तरी अमेरिका और प्रशांत प्लेट जहां पे आ, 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 टकरा रही हैं, उसके आसपास में कई माउंट हैं। आप देखो उत्तरी अमेरिका में हुड, रेनर और Shasta, Hood, Mount Hood, Mount Rainier, Mount Shasta, ये सारी क्या है? ज्वालामुखी चोटियां हैं। कैसे बनी सर ज्वालामुखी चोटियां? सर ये वही तरीके से बनी आपके पास में कि सर यहां पे जब प्रशांत महासागर की plate, oceanic plate, basaltic plate नीचे गई, नीचे जाकर के पानी नीचे गया, पानी नीचे जाकर के यहां पे एक जलवाष्प के रूप में बाहर निकला कहीं से, वहीं से धीरे धीरे मैग्मा निकलने लगा। तो वहीं पे नॉर्थ अमेरिका में कौन सी प्लेट्स बन गई आपके पास में, कौन सी माउंटेन बन गई है? कुछ वॉल्केनिक माउंटेन भी है, ज्वालामुखी चोटियां, है ना, नाम माउंट हुड, माउंट रेनियर और माउंट शास्ता, है ना। आपका होमवर्क है, इनको प्लीज लोकेट कीजिए ऑन the map. दक्षिण अमेरिका में और साउथ अमेरिका की प्लेट के बीच में कन्वर्जेंस, ये ओशनिक प्लेट, ये कॉन्टिनेंटल प्लेट, फोल्ड माउंटेन बनी कौन सी? एंडीज, और कुछ वॉल्केनिक माउंटेन्स भी बनी, जैसे कि आपके पास में क्या है, एकेंकागुआ और कैटापॉक्सी एंड चिम्बराजो, है ना। आपका होमवर्क है कि आप इन माउंट्स को बेसिकली एक <clears throat> map के ऊपर लोकेट करके मार्क करने वाले हैं।
लोकेट करके मार्क करने वाले हैं। I hope this point will be quite clear to all of you. This point is quite clear to all of you. अब हम बात कर रहे हैं ओशनिक ओशनिक प्लेट बाउंड्रीज की, महासागरीय महासागरीय प्लेट किनारों की। अब यहां पे क्या होगा, देखो इस बार दोनों ही ओशनिक प्लेट बाउंड्रीज है, पर क्या कभी दो ओशन समान हो सकते हैं? पैसिफिक ओशन सबसे बड़ा, इंडियन ओशन उससे भी छोटा, हाँ, आर्कटिक ओशन बहुत छोटा, एंटार्क्टिक ओशन थोड़ा उससे भी बड़ा। तो जब भी दो प्लेट्स टकराती हैं, चाहे ओशनिक ओशनिक हो, दोनों ही बसाल्ट की है, दोनों ही भारी प्लेट्स हैं, पर क्या ये दोनों प्लेट्स समान द्रव्यमान, समान मास की हो सकती हैं, समान भार की हो सकती है? नहीं सर, एक प्लेट तो होगी जो ज्यादा भारी हो, एक प्लेट होगी, जैसे दो आम पकड़ लीजिए, हाँ, दो एप्पल्स ले लो, दो बनानास ले लो, कभी भी सेम वेट नहीं होगा, भले ग्राम्स में ही डिफरेंस हो, पर डिफरेंस तो होगा सर आपके पास में। अतएव क्या होगा कि सर जो भारी प्लेट होगी इस प्लेट से वह प्लेट नीचे की तरफ मूव करेगी। Obviously goes without saying, heavier plate will subside, और वह नीचे जाकर के क्या करेगी, अगेन वो क्या बना रही है, जो भी प्लेट सबसाइड हो रही है वो ट्रेंच बनाएगी, और ट्रेंच में क्या भर जाएगा, पानी भर जाएगा, और पानी भरने के कारण क्या होगा, नीचे मैग्मा के साथ में टच आने के कारण वाटर वेपर मैग्मा को गाइड करेगी और वोल्केनोज बनेंगे। तो ओशनिक प्लेट के ऊपर भी वोल्केनो बनेंगे। पर धीरे-धीरे ओशन में वोल्केनो तो आने लग गया है यहां पे, पर अभी तक समुद्र से बाहर नहीं आया। पर जब आपके पास में वोल्केनिक इरप्शन, लावा, मैग्मा इतना निकल जाए कि वह समुद्र के जल स्तर से भी ऊपर उठ जाए, तब वहां पे क्या होगा, आइलैंड आर्क बनना शुरू हो जाएगा, द्वीपीय चाप बनना शुरू हो जाएगा। तो यहां पे वोल्केनोज बनेंगे और सीरीज ऑफ द वोल्केनोज बनेंगे। जहां भी ओशन ओशन प्लेट्स टकरा रही है वहां पे ये चीज जाकर के देखो, ओशनिक ओशनिक प्लेट जाके टकरा रही है वहां जाके देखो, एक सीरीज ऑफ द वोल्केनोज आपको यहां पे देखने को मिलेंगे, ट्रेंचेस देखने को मिलेगी आपके पास में। जैसे फिलीपाइंस, फिलीपाइंस सी है और पैसिफिक ओशन की प्लेट है, ये दोनों ओशन ओशन प्लेट है, महासागरीय महासागरीय प्लेट है। इस किनारे पे जब कन्वर्जेंस होगी, अभिसरण होगा, तो यहां पे एक भारी प्लेट नीचे डूबेगी, प्रशांत प्लेट नीचे डूबेगी और बेसिकली क्या बनाएगी, सबसे डीपेस्ट ट्रेंच, सबसे गहरी खाई जो है मरियाना खाई, मरियाना ट्रेंच, मरियाना गर्त का निर्माण करती है, जो विश्व की डीपेस्ट ट्रेंच है। चैलेंजर डीप भी इसी के पास में, विश्व की सबसे गहरी गर्त। तो चैलेंजर डीप तो एक लोकेशन का नाम है, it's a name of a location, और इस ट्रेंच का नाम है, क्या नाम होगा, मरियाना ट्रेंच, मरियाना ट्रेंच। तो ऐसी ओशनिक और ओशियनिक प्लेट के आसपास में बेसिकली क्या बनेगा बच्चा लोग, यहां पे प्लेट बाउंड्रीज जहां पे ओशनिक प्लेट्स कन्वर्ज कर रही हैं वहां पे क्या होगा, यहां पे हाई इंटेंसिटी अर्थक्वेक आएंगे, वोल्केनोज आएंगे, वोल्केनिक पूरे एक छोटा मोटा नहीं, पूरा वोल्केनो की आर्क बनेगी, एक बड़ा वोल्केनो, उससे छोटा, फिर छोटा, फिर छोटा, फिर छोटा, पूरा एकदम महा एक तरीके से जो है आइलैंड की आर्क दिखेगी, द्वीपीय चाप जिसको कहते हैं, आइलैंड आर्क दिखने की कोशिश कर सकते हैं। हाई इंटेंसिटी वोल्केनोज भी आएंगे यहां पे, एक्सप्लोसिव वोल्केनोज देखे जाएंगे, डीप ट्रेंचेस देखने को मिलेगी, लावा बाहर दिखने को मिलेगा, है ना। आपके पास में एक्टिव, यहां पे क्या दिखेगी, एक्टिव वोल्केनोज, एक्टिव वोल्केनोज है ना, लावा निकलता हुआ आप देख सकते हैं आपके पास में, ठीक है ना। फिर है सर डाइवर्जिंग प्लेट बाउंड्री। कैसी प्लेट बाउंड्री है भैया आपके पास में? Diverging plate boundary. <clears throat> Give me a second. Yes, all of you, the points are clear. Harsh, Prajal, Satya, Din, हाँ, ये सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए। अब डाइवर्जिंग में क्या करेंगे सर, प्लेट्स एक दूसरे की तरफ नहीं आ रही है, प्लेट्स एक दूसरे से <clears throat> विपरीत, विपरीत ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रही है। जैसे ये कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट प्लेट एक दूसरे से, ये इस तरफ ईस्ट तरफ, तो ये वेस्ट की तरफ जा रही है। हम्म, यहां पे क्या होगा, नीचे क्या है, नीचे क्या है, क्रस्ट के नीचे क्या है, मैग्मा है, एस्थेनोस्फीयर है। क्या इस मैग्मा को ऊपर आने का रास्ता मिलेगा? यस, इसको ऊपर आने का रास्ता मिलेगा सर आपके पास में। तो यहां पे क्या कहीं ना कहीं लो इंटेंसिटी वोल्केनिक एक्टिविटीज होगी? यस सर, है ना। तो धीरे धीरे जो है जब भी आपके पास में कॉन्टिनेंट और कॉन्टिनेंटल प्लेट के बीच में रिफ्ट होगी, डाइवर्जेंस होगा, तो धीरे धीरे यहां पे लावा ऊपर आके जमना शुरू कर देगा। लावा जो है ऑल टुगेदर यहां पे नया क्रस्ट का निर्माण कर देगा। एक रिफ्ट, एक खाई, एक गैप क्रिएट हो गया, एक रिफ्ट क्रिएट हो गई है। तो यहां लावा के जमने से नया क्रस्ट बन चुका है और रिफ्ट वैली जो है बीच में खाई देखने को मिल रही है। क्या यहां पे हल्का लो इंटेंसिटी भूकंप भी देखने को मिलेगा? यस, पर यहां पे ज्वालामुखी बहुत ही कम, बहुत ही रेयर देखने को मिलेगा। जो भी आएगा लो इंटेंसिटी होगा, थोड़ा लावा निकाला और एक नया क्रस्ट बना के वह निकल लेगा, नया क्रस्ट बना के tata bye bye good night, है ना, समथिंग लाइक दैट। तो यार रिफ्ट वैली कब बनती है? रिफ्ट वैली कब बनती है? जब दो प्लेट्स एक दूसरे से ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करना शुरू करें, जब दो प्लेट्स एक दूसरे से ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करना शुरू करेगी तभी तो रिफ्ट वैली बनेगी। <coughs> यस सर, नया क्रस्ट यहां पे बन रहा है, तो याद करने की कोशिश करना। जब भी कन्वर्जिंग बाउंड्री हो रही थी, याद करो फरवरी का महीना, डिस्ट्रक्शन ही डिस्ट्रक्शन सर, हम्म, बहुत वोल्केनोज, बहुत ही भूकंप और खतरनाक वाले आ रहे थे सर, हाँ? और सर प्लेट का डिस्ट्रक्शन और हो रहा था। अब यहां पे low intensity lava volcano, low intensity के भूकंप आ रहे हैं। जिंदगी में चुनौती है पर इतनी बड़ी चुनौती नहीं है भैया, है? पर यहां पे नई प्लेट का, नए क्रस्ट का सृजन भी हो रहा है। तो जब भी यहां पे रिफ्ट बनी, किसी से दूरी हुई, कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंटल प्लेट में डाइवर्जेंस हुई, तो यहां पे कुछ चीज का निर्माण हुआ, यहां पे कुछ चीज का निर्माण हुआ, है ना। तो इसको हम क्रिएटिव प्लेट बाउंड्रीज कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रिएटिव प्लेट बाउंड्रीज कहते हैं। और जब ये क्रिएटिव प्लेट बाउंड्री एक नया क्रस्ट यहां पे बना रही है, तो मैं इसको क्या कहूंगा?
Diverging plate boundaries are creative plate boundaries. कि सर जैसे ही डाइवर्जेंस, मैग्मा बाहर आया, मैग्मा ने जो नया क्रस्ट बनाया, नई सतह का, नई चट्टानों का निर्माण किया, यहां पे कुछ नया सृजन हुआ है सर। आइए इसके बारे में पढ़ते हैं। जैसे अफ्रीका को उठाइए, अफ्रीका को उठाइए त्रिपाठी जी, और अफ्रीका के बीच में देखिए ऐसा कुछ ना कुछ आपको जो है जगह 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 पे बेसिकली रिफ्ट देखने को मिलेगी। अब वो रिफ्ट आपको नहीं दिखेगी क्योंकि उसी रिफ्ट में पानी भर गया है। क्या भर गया है, है ना? आप देखेंगे Great African Rift Valley, Great African Rift Valley. तो ये ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली में है क्या कि सर जो अफ्रीकन प्लेट है ना, अब ये प्लेट में क्या हो रही है, पार्ले जी बिस्किट की तरह दो भाग हो गए, एक भाग हो गया नूबियन प्लेट और एक भाग हो गया सोमाली प्लेट। यह प्लेट, सोमाली प्लेट जो है अलग हो रही है इस नूबियन प्लेट से। कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंटल प्लेट एक दूसरे से दूर जा रही है, बीच में रिफ्ट क्रिएट हो रही है, नीचे से लावा आ रहा है, नीचे का क्रस्ट बन रहा है और उस क्रस्ट के ऊपर पानी इकट्ठा हो जा रहा है। धीरे धीरे एक नया महासागर जन्म ले रहा है इसके बीच में, दो नए कॉन्टिनेंट एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। तो पूर्वी अफ्रीका भ्रंश घाटी, ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट वैली, यहां पे आप देख सकते हैं। यहां पे जो है, अ, अ, माउंट किलिमंजारो दिखेगी आपको। वो माउंट किलिमंजारो क्या है? वोल्केनिक एक्टिविटी से बनी हुई है। है सर? अब थक रहे हैं धीरे धीरे, वेट एंड वॉच। <laughs> अभी तो रात के दस बजने बाकी है भैया, वेट करो। <clears throat> ठीक है, तो यहां पे रिज भी बन जाएगी। अब यही बात अगर मैं कहूं कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंटल प्लेट की जगह ओशनिक ओशनिक प्लेट में हो तो क्या सर ओशियन के बीच में एक प्लेट दूसरी प्लेट से दूर जा रही हो तो नीचे का लावा, नीचे तो लावा है सर, पूरा मैग्मा है, क्या नीचे का लावा बाहर आएगा? हाँ आएगा। ऊपर पानी है, क्या लावा में सॉलिडिफाई हो जाएगा? हाँ हो जाएगा सर। तो इसके कारण क्या होगा कि सर लावा आएगा, हर बार एक नई लेयर बनाएगा, हर बार एक नई लेयर बनाएगा, धीरे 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 बेसिकली वो क्या बनाएगा, एक ऐसी रिज बना देगा, एक ऐसी रिज बना देगा, ऐसी V shape V shape V shape पूरे समुद्र के बीच में, जहां जहां ओशनिक ओशनिक समुद्रिक प्लेट्स एक दूसरे से दूर जा रही हैं, नीचे से लावा आया, रिजेस का निर्माण करते हुए गया, रिजेस का निर्माण करते हुए गया। एग्जाम्पल है अटलांटिक आंध्र महासागर में मिड ओशनिक रिज बनती है, मध्य अटलांटिक कटक जिसको कहा जाता है, दुनिया की लार्जेस्ट रिज है ये, लगभग चौदह हजार किलोमीटर लंबाई में फैली हुई है। आप प्लीज मैप से समझिए इस चीज को, please watch it on map. <coughs> Where did it go? Mm-hmm. Tools, yeah, tools, interactive map, and now you will see that here, here you see that.
हम्म, क्या देखा ये आपने? ये क्या है आपके पास में? मिड अटलांटिक, ये अटलांटिक ओशन है एस शेप का, हम्म, अटलांटिक ओशन है। इसके बीच में बेसिकली क्या हो रहा है, अब यहाँ पे देखेंगे ना आप, थोड़ा सा इसको ऊपर जाकर के देखो तो इसके बीच में आपको एक रिज नजर आएगी। ये देखो, ये रिज नजर आएगी। ये रिज देखो यहाँ से चालू हुई है, यहाँ से चालू हुई है। क्या एक क्रैक दिख रहा है? सबसे पहले ये देखो क्रैक दिख रहा है, बहुत ही माइन्यूट से क्रैक दिख रहा है, क्रैक दिख रहा है ये, हाँ? इस क्रैक में एक और चीज को ऑब्जर्व करो, इस क्रैक में एक और चीज को ऑब्जर्व करो। क्या यहाँ पे एक आपको रिज टाइप स्ट्रक्चर दिख रही है? कि सर ये इस तरह की रिज टाइप की स्ट्रक्चर दिख रही है। तो यहाँ पे ये रिज कितनी चल रही है? यहाँ पे तो हमने कहा था सर एंडीज, एंडीज महाद्वीपों के ऊपर सबसे बड़ी जो है पर्वत श्रृंखला है ना, जबकि यह बेसिकली क्या है, यहाँ से शुरू हो रही है, यहाँ से शुरू हुई, यहाँ से शुरू हुई, और यह रिजेस बेसिकली कहाँ तक चलती गई आपके पास में? ये देखो यहाँ पे तो और भी ज्यादा प्रबल दिख रही है आपके पास में, यहाँ तो और भी ज्यादा प्रबल दिख रही है। हाँ ये देखो, ये रिज दिखी आपको, रिज कुछ इस तरीके की होती है, रिज कुछ इस तरीके की होती है। चलिए सर, <clears throat> चलो सर, है ना, तो रिज समझ में आई। यहाँ पे क्या हो रहा है, एक, एक प्लेट बाउंड्री इधर जा रही है, एक प्लेट ओशनिक और एक प्लेट इधर जा रही है, ठीक है ना। अतः बीच का लावा बाहर आ रहा है और धीरे धीरे रिज बना रहा है। तो ये रिजेस भी क्या है, these ridges are nothing but the वही वॉल्केनिक इरप्शन के द्वारा, वॉल्केनिक माउंटेन्स है, पर ये समुद्र के नीचे है, समुद्र के नीचे है। तो ये इस तरह की रिजेस जो है वो वी शेप की पूरे समुद्र में फैली हुई है पूरी। यह क्या है, they are nothing but the oceanic ridges, they are nothing but the oceanic ridges. Can you see that, can you see that? Entire region, entire region में मिड ओशनिक रिजेस हैं ये, ठीक है ना। तो ओशनिक ओशनिक प्लेट में डाइवर्जेंस अपसरण के कारण यहाँ पे रिजेस कटक बनेगी आपके पास में, मैग्ना, मैग्मा बाहर आएगा। So this plate boundaries, two plates move into the opposite direction, है ना। यहाँ पे मध्यम तीव्रता के भूकंप आ सकते हैं, कम विस्फोटक ज्वालामुखी का उद्भव होगा और यहाँ पे लावा जमने से क्रस्ट का निर्माण होगा। ऑब्वियसली दो प्लेट्स एक दूसरे से दूर गई, बीच में से लावा आया और नया क्रस्ट बनाया, रिजेस बनाई। रिजेस क्या एक नया क्रस्ट ही तो है, लावा बाहर आकर के कुछ नई चीज बना रहा है। These plate बाउंड्रीज यहाँ पे आपके पास में <clears throat> मीडियम इंटेंसिटी अर्थक्वेक भी आएँगे, लेस एक्सप्लोसिव वोल्केनो भी आएँगे आपके पास में। लावा जो आएगा आपके पास में वो डिपॉजिट होगा, नया क्रस्ट बनाएगा। तो ऑब्वियसली ये कैसी, कैसी बाउंड्री हो गई, कंस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री। कैसी प्लेट बाउंड्री है, कंस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री होगी। अतः इन प्लेट किनारों को रचनात्मक, रचनात्मक प्लेट किनारे, कंस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्रीज कहा जाता है। तो सोचो जब दो चीजें एक दूसरे की तरफ आ रही हैं तो डेस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री, जब दो चीजें एक दूसरे से परे जा रही हैं तो बीच में से लावा आ रहा है, क्रस्ट बना रहा है, तो रचनात्मक प्लेट बाउंड्री, कोई चीज का सृजन हो रहा है। सर जब ये बाहर निकल के पूरा ब्लॉक कर देंगे फिर शिप वगैरह नहीं जा पाएगी अगले millions and the billions of the year बाद में।
अगले कई बिलियंस और मिलियंस ऑफ द ईयर के बाद में ये चीज भी हो सकती है, पर अभी हम इनको सिर्फ एक ओशनिक रिज के समान समझ रहे हैं, ओशनिक कट के रूप में समझ रहे हैं। Sir can you tell about Mount Denali? Is it Mount Denali? नहीं है। माउंट डेनाली क्या है बच्चा? Mount Denali is nothing but, nothing but आपका, uh, जो ये नॉर्थ अमेरिका है, जो ये नॉर्थ अमेरिका है, Mount Denali somewhere over here, Alaska and this region है ना। माउंट देनाली यहां पे नॉर्थ अमेरिका का सबसे हाईएस्ट माउंटेन है, माउंट देनाली, इसको याद रखो, ठीक है ना। बट यह क्या नहीं है आपके पास में, this is not a mid oceanic ridge. Mid oceanic ridge तो सर ओशन में पाई जाएगी, ओशन में पाई जाएगी। क्या यहां पे भी होगी कहीं ना कहीं? हम्म, ये देखो आपके पास में, यहां भी आपको देखने को मिलेगी, यहां भी आपको देखने को, देखो ये मिड ओशनिक रिज देखने को मिल रही है, क्या ये रिजेस देखने को मिल रही है? हाँ, क्या इंडियन ओशन में भी देखने को मिलेगी हमें? ये देखो इंडियन ओशन में भी कुछ रिजेस दिख रही हैं। These are nothing but the ridges. चलो, pointers are clear, moving forward. तो महाद्वीपीय किनारों की भ्रंश घाटियों का निर्माण कहां होगा? जहां डाइवर्जेंस होगी वहां रिफ्ट वैलीज बनेगी आपके पास में, और ओशनिक रीजन के अंदर जो है यहां पे, अ, रिफ्ट वैली नहीं बन के क्या बन जाएगा? कटक बन जाएगी, रिजेस बन जाएगी, ठीक है ना। तो रिफ्ट वैली कहां? कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट दूर गए, लावा बाहर आया, रिफ्ट वैली बन गई। अफ्रीका का एग्जाम्पल दिया गुरु हमने। हम्म, ओशनिक ओशनिक प्लेट दूर हुई तो क्या बना हमारा? ओशनिक ओशनिक प्लेट के दूर होने के कारण क्या, क्या बना हमारा? ओशनिक ओशनिक प्लेट दूर होने के कारण क्या बना हमारा? लावा ऊपर से आया, मिड ओशनिक रिजेस बनाया, है ना, यहां पे कटक बनती है वो। चलो यह दोनों पॉइंटर्स क्लियर हो गए सर हमारे, ये दोनों पॉइंटर्स क्लियर हो गए। अच्छा, फिर संरक्षित प्लेट बाउंड्रीज क्या होता है? व्हाट आर संरक्षित प्लेट बाउंड्रीज? सर संरक्षित प्लेट बाउंड्रीज में क्या होगा, आप उसको थोड़ा सा समझो कि सर अब प्लेट ना ही तो एक दूसरे की तरफ जा रही है, plates are not moving towards neither moving away from each other, ना ही तो एक दूसरे की तरफ जा रही है ना ही एक दूसरे से परे जा रही है। तो क्या हो रहा है? Plates are moving slide passing each other, एक दूसरे से समानांतर गति कर रही है। क्या गति कर रही है? समानांतर गति कर रही है, है ना। अच्छा, समानांतर गति के कारण क्या होगा आपके पास में? घर्षण होगा, फ्रिक्शन होगा, और जब भी फ्रिक्शन होगा तो हो सकता है उनमें फॉल्ट लाइन क्रिएट हो। क्या क्रिएट हो? फॉल्ट लाइन क्रिएट हो सकती है। अमेरिका के आ, आ, कैलिफोर्निया के पास में देखेंगे सैन एंड्रियस फॉल्ट, क्या देखेंगे? तो यहां पे आपके पास में ट्रांसफॉर्म फॉल्ट जो है देखे जा सकते हैं, और रूपांतर जिसको कहते हैं हम लोग, क्या कहते हैं? ट्रांसफॉर्म फॉल्ट, ट्रांसफॉर्म फॉल्ट, रूपांतर भ्रंश, एक तरह की दरार पैदा हो सकती है दो प्लेट्स के बीच में। सो इन प्लेट बाउंड्रीज के अंदर पैरेलल मूवमेंट होती है, दोनों प्लेट समानांतर गति कर रही हैं, और इन मूवमेंट्स के कारण लो इंटेंसिटी अर्थक्वेक भी आ सकते हैं, हल्के से भूकंप आ सकते हैं कम तीव्रता के इन क्षेत्रों के अंदर, राइट।
और these plate boundaries generally volcanic eruption does not take place, क्योंकि वोल्केनो तो कहां आएगा, वोल्केनो कहां आएगा, पानी होना चाहिए, है ना। यहां पे तो कोई नीचे डूब ही नहीं रहा है, कोई बेनिऑफ जोन ही नहीं है, कोई भी आपके पास में वाटर वेपर नहीं है, ना ही वाटर वेपर बाहर आ रही है। समझ में आई आपके पास में? तो इन प्लेटों के अंदर बेसिकली क्या हो रहा है आपके पास में, इन प्लेटों की गति के कारण इन क्षेत्रों में रूपांतर भ्रंश घाटियां, रिफ्ट क्रिएट होगी, पर पैरेलल रिफ्ट क्रिएट होगी। कैसी? पैरेलल रिफ्ट क्रिएट हो जाएगी because of the movement of this San Andreas fault. San Andreas fault California, इसको भी लोकेट करोगे in the map. San Andreas movie भी बनी थी इसके ऊपर, किस तरीके से दो प्लेट्स के पैरेलल मूवमेंट के कारण एक भ्रंश घाटी का निर्माण होता है आपके पास में, ठीक है। तो कैसा ये बेसिकली पूरा आपने थ्योरीज पढ़ लिया है। कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी क्या है आपके पास में, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी क्या है, इसकी पूरी तमाम मैक्सिमम पॉसिबल कंसेप्चुअल फैक्चुअल जानकारी हमने ली है। कैसा लगा आपको जल्दी से मेरे को एक बार कमेंट में लिख के बताओ। फिर इसके आगे हम अपना नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं। We are starting the new chapter, chapter number 4 rocks. Chapter number 4 rocks. Yes, all good so far so good. जल्दी से सभी लोग कमेंट करके बताएंगे मुझे what is your understanding on the topic. अभी तक हम 4 घंटे पढ़ चुके हैं दोस्तों, 4 आवर्स टिल नाउ, और हमारी मेहनत में कोई भी रत्ती मात्र भी जो है बेसिकली हम आगे पीछे नहीं हुए हैं, है ना। पृथ्वी अपनी जगह से जो है 60 डिग्री जो है रोटेट कर चुकी है, पर आप और हम इसी जगह पे बैठे हुए हैं अभी भी, और अगले 60 डिग्री की जर्नी तक भी हम यहीं बैठे रहेंगे और अपने लक्ष्य की प्राप्ति करके ही जगह से उठने वाले हैं, ठीक है। मजा आ रहा है? जल्दी से एक बार सभी लोग इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ क्यों नहीं शेयर कर देते? जल्दी से एक बार इसको शेयर करिए, अपने सभी दोस्तों को इन्वाइट कीजिए, और फिर हम आगे की जर्नी में आपको अगले 4 घंटे भी अभी जैसे फील नहीं हुए नहीं होंगे। हाइड्रेट करें अपने आप को, कुछ खाएं, पर लिखते जरूर रहें और दिमाग को भी अटेंटिव बनाएं। चलिए सर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं इसी क्लास के साथ में सर। सो दोस्तों हमारा अगला टॉपिक है रॉक्स, चट्टाने। देखिए अभी तक जो हमने बेसिकली वृहद जानकारी ली है और हमारे एग्जाम्स के दृष्टिकोण से भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी सिद्ध होने वाली है दोस्तों। अच्छा, अब हम जिस विषय पे बात करने वाले हैं इसके ऊपर कई गत वर्ष के प्रश्न देखे जा सकते हैं आपके पास में। Plenty of the questions can be asked. तो चट्टाने है क्या? सबसे पहले रॉक्स। रॉक्स जो है वो बेसिकली अलग-अलग तरह के खनिज मिनरल्स के मिक्सचर से बनी होती है आपके पास में। You must be knowing about that. और ये जितने भी खनिज होते हैं वो अलग-अलग एलिमेंट से मिलकर बने होते हैं। तो कई सारे एलिमेंट जो हमारे अर्थ के क्रस्ट के ऊपर मिलते हैं, है ना, जो हमारी जो बाह्य सतह है, क्रस्ट जिसको कह सकते हैं आपके पास में, भूपर्पटी, इसके अंदर काफी मिल सकते हैं। और फिर हमारे अर्थ के इंटीरियर तक भी काफी सारे जो है एलिमेंट्स मिलेंगे, और वही जो आपके पास में एलिमेंट्स रहेंगे वह मिल मिल करके बेसिकली क्या बनाएंगे आपके पास में, They will be making the minerals. और कई तरह के मिनरल्स जो हैं वह मिलके बेसिकली क्या बनाएंगे आपके पास में, रॉक्स का फॉर्मेशन करने वाले हैं, रॉक्स का फॉर्मेशन करने वाले हैं। आइए इनकी बेसिक जानकारी लेते हैं, कौन-कौन से मिनरल्स, कौन-कौन से एलिमेंट्स यहाँ पे मुख्यतः, अ, प्रेजेंट रहने वाले हैं दोस्तों। तो हमारा जो अर्थ का क्रस्ट है, भूपर्पटी है, उसमें मुख्यतः ये सारे एलिमेंट्स अवेलेबल रहते हैं, oxygen, silica, aluminium, ferrous, calcium, sodium, potassium व मैग्नीशियम। यह हम अर्थ के क्रस्ट की बात कर रहे हैं। जबकि अगर मैं पूरी पृथ्वी के अंदर अगर मैं बात करूं कि एंटायर अर्थ के अंदर कौन-कौन से यहाँ पे जो है एलिमेंट्स, आ, आ, उपस्थित होने वाले हैं, इसमें फिर फेरस और ऑक्सीजन जो है वो वरीयता में आने वाले हैं, है ना। आपने जाना होगा बेसिकली कि हम अर्थ को जब भी बेसिकली अलग-अलग, जैसे आपके पास में मेंटल और फिर कोर के अंदर, जैसे क्रस्ट है, ये मेंटल है, ये कोर है, इसमें हम विभेदित करते हैं तो हम कहते हैं सर यह बेसिकली किसका बना है, सियाल, सीमा एंड ये है नीफे, निकल एंड फेरस, राइट। सी, सियाल मतलब सिलिका एल्यूमिनियम, यहां सियाल मतलब सीमा मतलब सिलिका मैग्नीशियम एंड यहां पे नीफे मतलब nickel and ferrous iron, right. तो यहां पे भू, अ, अ, गर्भ के अंतर्गत बेसिकली यहां पे मुख्य ferrous, oxygen, silica, magnesium, nickel, sulphur, calcium और एल्यूमिनियम जो है वह प्रेजेंट रहने वाले हैं दोस्तों। तो सबसे पहली परिभाषा लिख सकते हैं कि चट्टाने जो हैं वह खनिजों से, मिनरल से मिलकर बनी होती हैं, मिनरल जो होते हैं वो एलिमेंट से बने होते हैं और पृथ्वी की भूपर्पटी में मुख्य आठ तत्व अधिक पाए जाते हैं। मतलब ये मैं नहीं कह रहा कि ये मात्र ये आठ तत्व पाए जाते हैं, यह आठ मुख्य तत्व पाए जा रहे हैं आपके पास में, ठीक है ना। प्लीज इनको लिख लीजिए एक बार, oxygen, silica, aluminium, ferrous, calcium, sodium, potassium, magnesium. और यहां पे ओवरऑल अगर अर्थ का पूछ लिया जाए तो आप फेरस और ऑक्सीजन को यहां पे जरूर वरीयता देने वाले हैं। I hope यह पॉइंट आपका अभी तक क्लियर हो चुका है। तो छह मेजर मिनरल्स है आपके पास में रॉक्स के अंदर। <clears throat> इसको बेसिकली आप F A Q P M O short form में लिख सकते हैं, F A Q P M O के रूप में भी इसको लिख सकते हैं। Feldspar, amphibole, quartz, pyroxene, mica and olivine. अब कुछ स्टूडेंट्स रहेंगे कि सर इसको हमें हिंदी में लिखवा दीजिए। देखो बच्चा, जो चीज आपको इंग्लिश में दी गई है उसको विज्ञान में इंग्लिश में ही याद करें तो ज्यादा अच्छा है। मैं ऑक्सीजन को जो है हिंदी में भी ऑक्सीजन ही लिखूंगा, उसके लिए हिंदी में कोई अलग से ट्रांसलेशन नहीं है। तो जहां यथाकथित हो पाएगा वो आपको हिंदी में मिल जाएगा, बाकी आपको लिखना होगा। तो मुख्यतः पाए जाने वाले जो हैं कौन कौन से जो हैं आपके पास में मिनरल्स रहने वाले। देखो एलिमेंट्स जहां पूछा जाए तो आपके पास में आठ मुख्य एलिमेंट्स है वो लिखने वाले हैं आप, है ना। इसको आप इन किन प्रकार याद करें। और जब आपके मिनरल्स पूछा जाए, मतलब इस फेल्सपार में कई सारे मिनरल्स होंगे, है ना, आपके पास में कई सारे एलिमेंट्स होंगे, एम्फीबोल में कई होंगे, है ना, क्वार्ट्ज में, पायरोक्सिन में, माइका में, ओलिवाइन में। हम आगे जाते हुए जब चट्टाने, अब चैप्टर आगे बढ़ेगा तो आपको यह भी जानकारी होगी कि सर यह सारी चीजें मुख्यतः कहां कहां पाई जाती है और इनका क्या प्रमुख योग होने वाला है, ठीक है।
तो यहाँ पे जो है पायरोक्सिन, माइका, ओलिवाइन, क्वार्ट्ज, एम्फीबोल और फेल्सपार, यह मुख्य मिनरल्स है। अच्छा, यहाँ पे निर्माण के आधार पर अगर मैं देखूँ, चट्टानें जो होती हैं एलिमेंट से बने हुए मिनरल्स और मिनरल से बनी हुई होती है चट्टानें। ये चट्टानों के कई प्रकार हो सकते हैं। आइए इनको जानते हैं कि क्या वह आग्नेय चट्टान है या वह अवसादी है या रूपांतरित कायांतरित चट्टान है। इग्नियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक, इन तीन चट्टानों के वृहद रूप के बारे में बेसिक जानकारी लेते हैं। यहाँ पे इग्निस जो शब्द है, पहला आग्नेय चट्टान इग्नियस रॉक्स में जो इग्निस शब्द है वह लैटिन भाषा से आया है। इसका मतलब होता है आग, द फायर, द फायर। यह प्राइमरी रॉक होती है, मतलब पृथ्वी में सबसे पहले जो रॉक्स बनी होगी, जितनी भी रॉक्स बनी होगी उसमें सबसे पहली टाइप ऑफ रॉक्स क्या है, आग्नेय चट्टान है, जो कहीं न कहीं ज्वालामुखी के मैग्मा के बाहर आने से, लावा के ठंडे होने से बनी हुई है। ऑब्वियसली यह जो है बेसिकली थोड़ी हार्ड होने वाली है और ऑब्वियसली यहां पे कोई फॉसिल नहीं पाया जाएगा। अगर मैं कहूं फॉसिल क्या होता है, जीवाश्म क्या होता है, कि सर एक जो है कहीं ना कहीं पेड़ पौधे का कोई हिस्सा, कोई न कोई जीव जंतु का पूरा शरीर या उसका कोई हिस्सा जो होता है उसका कोई बॉन्ड हो सकती है, वह कहीं ना कहीं यहाँ पे रॉक्स के बीच में मिले हमको, उनके जीवाश्म, उनके फॉसिल्स हमको मिले। पर क्या आपके पास में आसपास की रॉक का टेम्परेचर जब लावा निकला तो ऑब्वियसली वो जो है hundreds of the degree Celsius के आसपास में, उस उबलते हुए लावा में आपको नहीं लगता कि वह भी जल के भस्म हो जाएगा, वह जीव, वह वनस्पति, वह पेड़ पौधा? यस, हेंस हमें कोई रिमेन्स, कोई फॉसिल, कोई जीवाश्म इग्नियस रॉक्स में नहीं मिलने वाले हैं। ऑब्वियसली हार्ड रॉक्स है और क्योंकि यहाँ पे जो है यह लिक्विड से सॉलिडिफाई होती है तब बनी है, तो यहाँ पे कोई भी लेयर बाय लेयर फॉर्मेशन नहीं हुआ है। परत यहाँ पे लेयर्स यहाँ पे नहीं पाएगी, क्योंकि याद करो परत कहाँ पे पाई जाएगी, परत वहाँ पाई जाएगी जहाँ पे हम लोग बात करेंगे अवसादी चट्टान सेडिमेंटेशन की, अगली जो सेकंड टाइप ऑफ रॉक है। तो यहाँ पे कोई फॉसिल्स नहीं, कोई परत भी नहीं होने वाली है। एंटायरली इग्निस का मतलब ही हॉट मैग्मा से बनी हुई रॉक्स है और यहाँ पे धात्विक खनिज अधिक पाए जाएँगे, क्योंकि मैग्मा कहाँ से निकल के आया है, मैग्मा सर पृथ्वी के अंदर से निकल के आया, एस्थेनोस्फीयर के अंदर से निकल के आया। तो जब वो एस्थेनोस्फीयर के अंदर से निकल के आया तो कहीं ना कहीं उसमें ferrous, nickel, aluminium etcetera etcetera present होगा। जी सर बिल्कुल प्रेजेंट होगा। हेंस हम ये कह सकते हैं कि इसमें धात्विक खनिज मेटालिक मिनरल्स प्रेजेंट होने वाले हैं sir. That's it. And definitely यहां पे कोई भी पोर, कोई रंध्र भी नहीं पाए जाएँगे। मतलब आपके पास में अगर यहां पे कोई भी एक इग्नियस रॉक्स है तो इसमें कोई भी तरह के रंध्र नहीं होंगे कि सर यहां से कोई चीज जो है मैं पानी वगैरह है वो आर पार जा सके। No sir, there will be no pores over here, कोई भी तरह का पोर नहीं होगा, तो हेंस यहां पे पोरोसिटी भी नहीं होगी। प्लस इसके अंदर जो एलिमेंट्स हैं, इसके अंदर जो मिनरल्स हैं, वह हाई टेम्परेचर से धीरे-धीरे जैसे ही कोल्ड टेम्परेचर में सरफेस के ऊपर हवा में, सरफेस के ऊपर पानी के टच में आएँगे तो वो धीरे-धीरे क्या होने हैं, एक प्रॉपर क्रिस्टल शेप लेना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे इग्नियस रॉक्स में क्या देखने को मिलेगा हमें, क्रिस्टल स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेगी। क्या आपके घर में ऐसा कहीं ना कहीं आपके पास में ग्रेनाइट, लगा हुआ होगा। यस, तो आप देखेंगे कि जितनी भी इग्नियस रॉक्स होती हैं, घर में मार्बल्स वगैरह लगा होगा स्पेसिफिकली किचन में, तो आप वहां पे देखेंगे तो एक शाइनी शाइनी पार्टिकल्स दिखेंगे आपके पास में, कुछ ऐसे, कुछ ब्लैक, कुछ ग्रे, कुछ व्हाइट, है ना, तो अलग अलग कलर के यह दिखने वाले। तो यह है क्या सर? ये है सारे एलिमेंट्स, ये है सारे मिनरल्स जो धीरे धीरे कूल डाउन हुए और कूल डाउन होते टाइम, सॉलिडिफाई होते टाइम धीरे धीरे इन्होंने क्या ले लिया, एक पर्टिकुलर शेप ले लिया, एक क्रिस्टल स्ट्रक्चर ले लिया है। तो क्या यहां पे क्रिस्टल्स पाए जाएंगे? यस। और ऑब्वियसली क्योंकि यह लेयर बाय लेयर, परत दर परत नहीं बनी है, अतएव इसके अणुओं के बीच में जगह बिल्कुल नहीं होगी, इसके मॉलिक्यूल्स के बीच में जगह बिल्कुल नहीं होगी, पोरोसिटी, रंध्र बिल्कुल भी नहीं होने वाले हैं। और यहां पे जो है आपके पास में लैटिन वर्ड इग्निस को आप लोग याद रख सकते हैं, जिसका मतलब फायर होने वाला है, और यह हॉट मैग्मा के कूल डाउन होने से बनी प्राइमरी रॉक्स प्राथमिक चट्टानों में से एक होती है। हार्ड होगी ऑब्वियसली, ये आसानी से जो है they do not get easily eroded, इसका अपरदन आसानी से नहीं हो सकता। नॉर्मल मिट्टी के ऊपर से पानी निकालो, वहां पे आप देख सकते हैं इरोजन देखने को मिलेगा, बट क्या यहां पे इरोजन होगा, अपरदन होगा? नहीं सर, बहुत मुश्किल होगा, होगा बट बहुत ही ज्यादा जो है पानी, हवा या और कोई अपरदन के कारक लगने के कारण, राइट। और यहां पे जीवाश्म परत और रंध्र नहीं पाए जाएंगे, उसका ठीक उल्टा क्रिस्टल स्ट्रक्चर्स यहां पे पाई जाएगी, यहां पे धात्विक खनिज जो है वह पाए जाएंगे। आई होप प्राइमरी रॉक्स आपका यहां तक क्लियर हुआ है। आग्नेय चट्टान, अब हमने कहा कि सर पृथ्वी के अंदर से मैग्मा बाहर आया है और वह मैग्मा जो है बाहर आकर के कहीं न कहीं यहाँ पे सॉलिडिफाई हुआ है, उसके कारण जो है यहाँ पे बेसिकली क्या बनी है आपके पास में, ये इस तरह की चट्टान बनी है जिसको हमने इग्नियस रॉक्स कहा, ठीक है सर। पर क्या यह लावा पृथ्वी के अंदर भी कहीं बेसिकली सॉलिडिफाई हो सकता है? यस सर, पृथ्वी के अंदर भी कहीं न कहीं यह सॉलिडिफाई हो सकता है। तो यहां पे निर्माण की स्थिति के आधार पर इनको बेसिकली इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव रॉक्स कहा जा सकता है। इंट्रूसिव मतलब पृथ्वी के, पृथ्वी के अंदर ही कहीं न कहीं जो लावा है, मैग्मा है, वो सॉलिडिफाई हो गया। एक्सट्रूसिव मतलब लावा पृथ्वी के बाहर आया और बाहर आने के बाद में वो बेसिकली हवा और पानी के संपर्क में आने से सॉलिडिफाई हुआ। तो इस तरीके से बेसिकली पृथ्वी के अंदर है तो इंट्रूसिव, बाहर है तो एक्सट्रूसिव, है ना। तो यहां पे अंतर्वेदी और बहिर्वेदी चट्टानों के रूप में जान सकते हैं। रासायनिक संरचना में इसमें हम देखेंगे क्या इसमें सिलिका ज्यादा है या कम है, किस तरीके के इसके अंदर मिनरल्स पाए जा रहे हैं, तो उसके आधार पे या तो ये अम्लीय होगी या क्षारीय होगी, एसिडिक या बेसिक। तो आग्नेय चट्टानों के कहां पाई जा रही है, धरती के ऊपर या धरती के नीचे, इंट्रूसिव एक्सट्रूसिव, है ना। इनका बेसिकली सिलिका कितना है, इनके अंदर पाए जाने वाले एलिमेंट्स की प्रकृति क्या है, उसके आधार पे एसिडिक और बेसिक भी टाइप यहां पे होने वाले हैं। ऑब्वियसली जो अंतर्वेदी होगी, जो पृथ्वी के प्लूटोनिक सरफेस के अंदर कहीं न कहीं जो है सॉलिडिफाई हो चुका है लावा, उसकी अगर मैं बात करूं तो वह मैग्मा के मैग्मा के यहाँ पे जो है आपके पास में <clears throat> सॉलिडिफाई होने से बनी है। यहाँ क्रिस्टल्स पाए जाएँगे और क्रिस्टल्स बड़े होने वाले हैं आपके पास में, क्योंकि यहाँ पे पानी के और हवा के सरफेस के संपर्क में नहीं आया तो यह बहुत धीरे धीरे कूल डाउन होता है, बहुत धीरे धीरे ठंडा होता है। अगर सरफेस पे पहुँच गया, जैसे कि ये बहिर्वेदी एक्सट्रूसिव चट्टान है, तो यहाँ पे जब लावा सॉलिडिफाई होगा, पानी के और हवा के संपर्क में आने से बहुत जल्दी सॉलिडिफाई होगा, तो जो बीच में एलिमेंट है उनको एलिमेंट्स को, उन मिनरल्स को सॉलिडिफाई होने में, रिस्ट्रक्चर होने में बहुत ही कम समय मिलता है, तो छोटे-छोटे क्रिस्टल्स बनेंगे। यहाँ बहुत ज्यादा समय मिलेगा, धीरे-धीरे ठंडा होगा तो बड़े-बड़े क्रिस्टल्स बनेंगे। I hope इन पॉइंट्स को आप याद रखे हुए हैं। अब यह जो पृथ्वी के अंदर पाई जाने वाली चट्टानें हैं ना, उसमें भी बेसिकली एक है कि सर ये पृथ्वी के केंद्र से कितनी दूरी पे बन रही है, ये ठीक भूपर्पटी के नीचे बन रही है या फिर बहुत बेसिकली जो है, अ, अ, नीचे बन रही है। तो अगर ये यहाँ पे हाइपोबेसल का क्या मतलब हो गया कि सर जैसे ही भूपर्पटी को थोड़ा बहुत खोदा, वहाँ पे मेरे को ये रॉक मिल गई, इस तरह की इंट्रूसिव रॉक मिल गई, बड़े बड़े क्रिस्टल्स, हाइपोबेसल अधिवितलीय चट्टान भी इसको कह सकते हैं। और एक होती है आपके पास में पातालीय चट्टान, सर प्लूटोनिक रॉक्स इनको कहते हैं कि सर बहुत गहरा जाना पड़ेगा, जैसे ग्रेनाइट, गैब्रो और पेरिडोलाइट एटसेट्रा एटसेट्रा। तो इस तरीके से कि सर अंदर तो है पर अंदर भी कम, कम गहराई पे और अधिक गहराई पे, कम गहराई पे जो है अधिवितलीय और ज्यादा गहराई पे जो है पातालीय। और यहाँ पे plutonic rocks and hypabyssal rocks. I guess ये पॉइंट्स आपको समझ में आ रहे हैं और आप पसंद भी कर पा रहे हैं इनको। अब मैं ज्वालामुखी चट्टानों की अगर मैं बात करूँ, वल्केनिक रॉक्स की अगर मैं दोस्तों बात करूँ, तो यहाँ पे वल्केनिक रॉक्स में ऑब्वियसली वही है कि सर वल्केनो फटा, वो बहा, बाहर जाकर के जो है उसने यहाँ पे धीरे धीरे सॉलिडिफाई होकर के चट्टानों का निर्माण कर दिया। ओके सर, तो यह वल्केनिज्म एसिडिक, जैसे आपके पास में बसाल्ट है ना, एंडेसाइट, रायोलाइट, यह इस तरह के एग्जाम्पल्स जो है आप साथ-साथ में लिख पाएँगे। I hope आप इन एग्जाम्पल्स को साथ-साथ में लिखते हुए चल रहे हैं। तो इंट्रूसिव रॉक्स आप समझ में आ गया है आपको, मैग्मा के जमने से बनती है आपके पास में, और internal part of the magma cool down होता है धीरे-धीरे, अतएव क्रिस्टल्स बनते हैं बड़े-बड़े, क्योंकि आराम से ठंडा हो रहा है, क्रिस्टल्स धीरे-धीरे अरेंज हो रहे हैं और बड़े होते जा रहे हैं, राइट। अच्छा, इसके ठीक विपरीत आपके पास में इन चट्टानों के भी दो प्रकार बताए गए, सब डिवीजन है आपके पास में। पातालीय जो ज्यादा गहराई पे चट्टानें मिल रही हैं आपके पास में, ठीक है ना, जैसे ग्रेनाइट है, गैब्रो है और पेरिडोलाइट है। और हाइपोबेसल मतलब आपके पास में कि सर इनका निर्माण जो है आपके पास में ऊपर उठते हुए मैग्मा के द्वारा कम गहराई पे हो चुका है। एग्जाम्पल हम कहते हैं डोलेराइट। जो डोलेराइट है पृथ्वी को थोड़ा सा ही खोदते हैं, वहीं पे मिल जाएगा हमको कहीं ना कहीं मैग्मा हमारा। सो अधिवतलीय चट्टाने, यहाँ पे इनको जो हम लोग जो है एक्सट्रूसिव रॉक के रूप में भी जानते हैं। These rocks are formed on the surface of the earth by, by Deposition of lava surface के ऊपर लावा डिपोजिशन से बना एक्सट्रूसिव के सर पृथ्वी के बाहर पहुँच गया लावा, लावा फटा और यहाँ पे धीरे धीरे जो है वह सॉलिडिफाई होता है। ओके सर, इतना समझ में आया हमको। यह बेसिकली क्या कहला रही है, वोल्केनिक रॉक्स कहला रही है। और यहाँ पे यह जो भी लावा है वो कूल डाउन बहुत ही जल्दी हो गया क्योंकि वो पृथ्वी के ऊपर पाए जाने वाले हवा के संपर्क में है, पानी के संपर्क में है, अतएव उसके क्रिस्टल्स को, उसके एलिमेंट्स को सेटल डाउन होने में, स्ट्रक्चर बनाने में ज्यादा समय नहीं मिलता है, अतएव बहुत ही छोटे छोटे क्रिस्टल्स बन पाते हैं। यहाँ पे क्रिस्टल्स जो हैं वो बनेंगे बहुत ही स्मॉल होंगे, छोटे होंगे। Example basalt, andesite, rhyolite, basalt, andesite, rhyolite. तो इंट्रूसिव, एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स आपने समझी। अब हम बेसिकली ये समझेंगे कि इनकी केमिकल कंपोजिशन, इनकी रासायनिक प्रॉपर्टीज कैसी है। रासायनिक प्रॉपर्टीज के आधार पर अगर हम देखेंगे तो ये अम्लीय व क्षारीय <clears throat> दो प्रकार से मैं इनको जो है विभेदित कर सकता हूं। पहला वह बेसिकली इग्नियस रॉक्स जिसमें सिलिका की मात्रा ज्यादा पाई जाती है, लगभग 80-85%, है ना, एसिडिक। जबकि इसके ठीक विपरीत अगर सिलिका की मात्रा कम पाई जाती है 40-50% के आसपास में, तो वह होगी अब बेसिक क्षारीय जो है चट्टान, इग्नियस चट्टान, उसको मैं कहने वाला हूं आपके पास में। चलिए, तो यहां पे फिर कहा कि सर फेल्सपार है, क्वार्ट्ज हैं, इसके एग्जाम्पल है। इनके अंदर देखो फेल्सपार का यहां पे आ गया फेल्स, एफ ई एल एस, और क्वार्ट्ज का यहां पे आपके पास में जो है ऐसे, क्वार्ट्ज को साथ में लेंगे तो इनको बेसिकली फेल्सिक, फेल्सिक रॉक्स भी कहा जा रहा है, है ना। यहां पे जो मैग्नीशियम और फेरस सबसे ज्यादा पाया जाएगा, इसमें क्या पाया जाएगा, मैग्नीशियम फेरस सबसे ज्यादा पाया जाएगा। तो मैग्नीशियम और फेरस, तो इसको मैफिक रॉक कहा जाता है। तो मैफिक रॉक कौन सी है, सिलिका इसमें कम है, जबकि फेल्सिक रॉक कौन सी है, अम्लीय रॉक, जिसके अंदर बेसिकली सिलिका की मात्रा ज्यादा है। ऑब्वियसली अब जब सिलिका ज्यादा है तो यह हल्की होगी, है ना, इनका घनत्व जो है वह कम होगा आपके पास में। अब यहां पे सिलिका कम है, अन्य मिनरल ज्यादा मात्रा में पाए जाने वाले हैं, और वो भी मैग्नीशियम और फेरस जैसे भारी धातु, भारी धातु हैं, भारी एलिमेंट्स हैं, तो यहां पे यह रॉक्स भी हैवी होगी, भारी हैं तो इनका घनत्व, इनकी डेंसिटी भी ज्यादा होगी। तो आप आई होप विभेद कर पा रहे हैं। और यहां पे रखना कि ये हल्के कलर की होगी, ये इसका कलर क्या होगा, लाइट होगा, व्हाइट होगा, पिंक होगा, येलोइश होगा, थोड़ा सा टिंज हल्के कलर में होगा। जबकि इसके ठीक विपरीत आप देख पा रहे हैं यहां पे, अ, मैफिक है, फेरस वगैरह पाया जा रहा है। जब चट्टानों में फेरस पाया जाएगा, कलर होगा क्या, डार्क कलर होने वाला है आपके पास में। इरोजन बड़ी ही आसानी से हो जाएगा। बसाल्ट तरह की यहां पे चट्टानें बनेगी। कैसी चट्टानें बनेगी आपके पास में, बसाल्ट। तो बसाल्ट क्या है, एक तरह की बेसिक इग्नियस रॉक्स है। और इसके ठीक विपरीत आप ग्रेनाइट, घर में हम ग्रेनाइट लगाते हैं कि नहीं लगाते, तो जो ग्रेनाइट होता है वो क्या है आपके पास में, एसिडिक इग्नियस रॉक्स है। एक में क्या है, यहां पे ग्रेनाइट में सिलिका ज्यादा है, इनको फेल्सिक रॉक कहते हैं। हल्की होगी और घनत्व कम होगा, लाइट कलर की होगी आपके पास में। ठीक विपरीत बसाल्ट गहरे कलर की होगी, आसानी से इरोड होगी, डेंसिटी ज्यादा, भारी होगी, ये मैफिक रॉक कहते हैं, मैग्नीशियम फेरस पाया जाएगा और सिलिका बहुत ही कम, 40-50% के आसपास में। तो I hope यहां पे आप विभेद कर पा रहे हैं what is the रीजन देते रहे। तो अम्लीय व एसिडिक जो रॉक्स है आपके पास में, उनको हमें बता चुका हूं, आपके पास में पूरी जानकारी है आपको कि सर सिलिका ज्यादा पाई जा रही है, यहाँ पे फेल्सपर क्वार्ट्स पाए जाते हैं, फेल्सिक रॉक इसको नाम दिया जाता है, फेल्सिक चट्टाने भी क्या हुआ, अम्लीय एसिडिक इग्नियस रॉक्स होगी सर आपके पास में। यहाँ पे आ, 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 वेट और डेंसिटी दोनों ही कम होते हैं, रंग यहाँ पे इनका हल्का होता है, यह चट्टानें कठोर होती है, आसानी से अपरदन नहीं किया जा सकता इनका। ग्रेनाइट रायोलाइट इसका एग्जाम्पल है। उसका ठीक विपरीत क्षारीय चट्टानें होने वाली हैं। क्षारीय चट्टानों में क्या है सर, सिलिका बहुत ही कम, 40-50% तक पाई जाने वाली है, मैग्नीशियम फेरस ज्यादा होगा। मैफिक रॉक इनका मैं नाम देने वाला हूं, मैफिक रॉक किनको कहेंगे, बेसिक रॉक्स को, क्षारीय चट्टानों को। और यहाँ पे ये हैवी होगी, हाई डेंसिटी, और यहाँ पे डार्क कलर होगा इनका, आसानी से इनका अपरदन हो पाएगा। बसाल्ट और गैब्रो, क्या है, बसाल्ट और गैब्रो जो है इनका एग्जाम्पल है, basalt and gabbro. I hope ये साथ साथ में आप लिखते हुए चल रहे हैं, फ्लो पॉइंट्स आपके, फ्लो चार्ट्स आपके बन रहे हैं। और जो भी बच्चे रिवीजन कर रहे हैं, जिन्होंने मुझसे पहले आ, आ, कहीं ना कहीं सक्षम में पढ़ रखा है, मैं कमेंट्स देखता जा रहा हूं आपके, जो जो मैंने यहाँ पे देखे हैं आपके मुख्य मुख्य डाउट्स मिल जाएंगे। हाँ, पीडीएफ भी मिल जाएगी आपको, you will be getting the PDF also. PDF कहाँ मिलेगी? टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगी। हमारा खुद का UPPSC और बीपीपीएससी के लिए टेलीग्राम ग्रुप है, वहां पे आपको pw का ही एक ऑफिशियल चैनल है, वहीं पे मिल जाएगी। लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हुआ है, राइट राइट। अच्छा, वहां पे जो है आपको ये सारी की सारी जानकारी उसी पे मिल जाएगी। फिर सेकंड टाइप ऑफ रॉक्स कौन सी आती है आपकी? Sedimentary rock. Second type of rocks क्या है? Sedimentary rocks. आइए इन सेडिमेंट्री रॉक्स के भी हम लोग बेसिक जानकारी ले लेते हैं। क्या है अवसादी चट्टाने? यहाँ पे सेडिमेंटम जो शब्द है, सेडिमेंटम जो शब्द है इसका मतलब होता है अवसाद। अवसाद का मतलब होता है लेयर्स। क्या होता है? Layer by layer, layer by layer, परत दर परत जो बनी है। अब यहां पे जो है धीरे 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 एक लेयर बनी, फिर दूसरी लेयर बनी, फिर तीसरी लेयर बनी। तो क्या इनके बीच में कहीं न कहीं कोई पोरोसिटी है? क्या कोई पोरोसिटी है क्या सर इसके बीच में से कोई पानी है वो नीचे की तरफ जा सकता है कि? यस सर, इसमें पोर्स पाए जाएंगे। अच्छा, अगर इसके बीच में कहीं ना कहीं कोई जीवाश्म, गलती से यहां पे कोई जीव मर गया, उसकी हड्डियां यहां पाई जा सकती हैं, गलती से कोई पेड़ पौधा टूट गया, हजारों लाखों साल तक इस लेयर में पड़ा रहा, तो वहां पे उसका कोयला पाया जाएगा, उसका जीवाश्म पाया जाएगा। यस और नो? यस और नो? तो सर यहां पे जीवाश्म भी पाए जाएंगे। यहां पे क्या पाए जाएंगे दोस्तों? जीवाश्म फॉसिल्स भी पाए जाएंगे। यहाँ पे पोर्स पाए जाएंगे, यहाँ पे लेयर बाय लेयर्स होगी। और पृथ्वी के पूरे क्रस्ट की अगर मैं बात करूं, क्रस्ट का मतलब हो गया बाह्य सतह, बाह्य सतह। तो जो भूपर्पटी है, पूरी भूपर्पटी का जितना भी आपके पास में एरिया है, उस एरिया के अंदर लगभग 75% एरिया में यह अवसादी चट्टानें पाई जाती है, यह अवसादी चट्टानें पाई जाती है। क्या आप इस पॉइंट्स पे क्लियर हैं? Are you all agreeing to me on this point? Ji sir, यह पॉइंट भी हमारा क्लियर हो गया। सर यह प्रोसेस अवसादी चट्टान कैसे बनती है? जनरली हमने कहा कि सारी की सारी रॉक्स क्या है? Primary rocks, primary rocks, igneous rocks, शुरुआती सारी की सारी जो है इग्नियस रॉक्स है, आग्नेय चट्टान। उन आग्नेय चट्टानों पे धीरे धीरे होती है वेदरिंग की प्रोसेस। हवाएं चल रही हैं हमारे प्लेनेट पे, हमारे ग्रह पे, पानी बह रहा है नदियों के रूप में, ग्लेशियर्स के रूप में, लगातार लगातार। अच्छा, यही चीज लगातार क्या कर रही है आपके पास में, इस रॉक्स का अपक्षय करती है, लेयर बाय लेयर इसको तोड़ती जाती है, इसके अणुओं को एक जगह से दूसरी जगह हवा लेके जाती है, पानी नदी लेके जाती है आपके पास में, ग्लेशियर्स लेके जाते हैं और धीरे धीरे कहीं डिपॉजिट कर देते हैं। तो यहाँ पे अपक्षय, अपरदन व निक्षेपण होता है। मतलब वेदरिंग किया, यहां से पहले तोड़ा, फिर यहां पे जो है इरोड किया, यहां से चीजों को दूसरी जगह पे हटाया और डिपॉजिट किया, हटा के कहीं और जगह तीसरी जगह पे उसको डिपॉजिट किया, उसको जो है यहां पे निक्षेपित किया। तो सेडिमेंट्री रॉक्स बनने के लिए कौन सी प्रोसेस जरूरी है सर? अपक्षय, अपरदन, निक्षेपण। I guess आप लिख पा रहे हैं सर। कहीं से वेदर होगा, कहीं से मटेरियल इरोड होगा और कहीं जाके वो मटेरियल डिपॉजिट होगा। लेयर दर लेयर ये काम होगा। यहां पे वो काम कैसे हो रहा है दोस्तों? लेयर लेयर बाय लेयर यहां पे हो रहा है। अतएव बेसिकली हम क्या कहेंगे सर, एक लेयर बनी हजारों सालों में, फिर दूसरी लेयर बनी हजारों लाखों सालों में, फिर तीसरी लेयर इस पे और बनी हजारों लाखों सालों में। फिर होता क्या गया कि सर यहां पे नई भू आकृतियां बनती गई, नई चट्टानें यहां पे बनती जाती है। अच्छा, इन लेयर्स पे भी फिर क्या होगा आपके पास में, ऊपर वाली लेयर्स और बनती जाएगी, उन ऊपर वाली लेयर्स का नीचे वाली लेयर्स के ऊपर क्या लगेगा, प्रेशर लगेगा, प्रेशर दाब लगेगा, नीचे से भी बेसिकली दाब, ऊपर से दाब, और लगातार जो है भूमि का तापमान भी इसको सहन करना पड़ रहा है। हायर टेम्परेचर और हायर प्रेशर के कारण क्या यहां बीच की चीजें कंप्रेस हो जाएगी, संघनित हो जाएगी, संघनन होगा, यस होगा। और इसी प्रेशर और कंप्रेशन के कारण जो ये लूज यहां पे सैंड है, सिल्ट है, डिपोजिशन किया गया है, निक्षेपित किया गया मटेरियल है, जो लेयर्स में है, वो धीरे धीरे चट्टान का फॉर्मेशन ले लेता है। इससे बनी है हमारी अवसादी चट्टानें। क्या आप लोग समझ पाए इस पूरी चीज को, है ना? कि सर मैंने क्या किया, पहले कहीं पे चट्टान थी, आग्नेय चट्टान, उसको मैंने डिन्यूट कर रहा हूं, उसको मैं तोड़ रहा हूं, उसको मैं धीरे धीरे क्या कर रहा हूं, अपक्षय किया, उसका मटेरियल धीरे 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 dust by dust, granule by granule धीरे धीरे हटाया, उसको वहां से इरोड करके कहीं दूसरी जगह लाया, एक लेयर बनी, फिर अगले और हजारों लाखों सालों में दूसरी लेयर, फिर तीसरी लेयर, ऊपर वाली लेयर का प्रेशर, नीचे वाली लेयर का प्रेशर, लगातार ताप और दाब, कई लाखों वर्षों के अंदर यह क्या बन गया आपके पास में, यह बन चुका है अवसादी चट्टान। तो इग्नियस रॉक्स तो कैसे बनी, ऐसे कैसे बनी, जैसे लावा फट के बाहर आया, दूसरे दिन, तीसरे दिन, दसवें दिन लावा सूखा और बन गई इग्नियस रॉक्स। जबकि सेडिमेंट्री रॉक्स को हवा, पानी, ग्लेशियर्स कितने समय में बेसिकली धीरे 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 यह लेयर्स बना पाते हैं, है ना। इसके बीच में कई हजारों साल लग जाते हैं। फिर हमको कई बार मिलते हैं ना डायनासोर्स, जो आज से लाखों वर्ष पहले पृथ्वी पर रहा करते थे। फिर हम इसी, इसी अवसादी चट्टानों में, सेडिमेंट्री रॉक्स में हम इस डायनासोर्स के जीवाश्मों को देखते हैं, क्योंकि ये लेयर बनी, डायनासोर यहां पे कभी आया होगा, मर गया होगा, फिर उसी के ऊपर जो है दूसरी लेयर बनी, उसका कंकाल अभी भी इसके भीतर पाया जाता है। फिर जब भी हम इसको खोदेंगे, जब भी हम इसको बेसिकली डिग करेंगे आर्कियोलॉजी वाले, तो बेसिकली कहेंगे देखो यहाँ से एक कंकाल मिला है, यहाँ से एक रथ का पहिया मिला है, यहाँ से टेराकोटा मिला है। तो ये सारी चीजें हमें कहाँ पॉसिबल है? ये सारी चीजें अवसादी चट्टान में पॉसिबल है, ये सारी चीजें सेडिमेंट्री रॉक्स में पॉसिबल है। तो ये पूरी process denudation, weathering, erosion, deposition और कंप्रेशन, इन सारी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? लिथिफिकेशन, सिली भवन प्रक्रिया के किस तरीके से सेडिमेंट्री अवसादी चट्टानें बनने वाली है। यह पॉइंट भी हमारा क्लियर हो चुका है। तो यहाँ पे लैटिन भाषा में इनका मतलब होता है सेडिमेंटम, है ना, और यहाँ पे सेडिमेंटम का मतलब होता है व्यवस्थित हो जाना, to settle down in a particular layer, है ना, लेयर बाय लेयर यहाँ पे सेडिमेंट्स सेटल हो जाना। ठीक है sir. These rocks are formed through the lithification, सीली भवन प्रक्रिया से इनका निर्माण होता है। इन चट्टानों का पहले अपक्षय होता है, खंड अपरदन होकर के गतिविधियों के द्वारा दूसरे स्थान तक पहुँच जाते हैं। दूसरे स्थान पहुँचने के बाद में जो यहाँ पे वेदर्ड अवे मटेरियल है वो फ्रेगमेंटेड होने के बाद में धीरे धीरे जो है वो वन प्लेस से अनदर प्लेस पे जाता है। यहाँ पे इरोजनल एक्टिविटीज होती हैं, अवसादी चट्टानों के बेसिकली क्या है, खंड निक्षेपित होकर धीरे धीरे संग्रहित होते हैं कि सर जो यहाँ पे निक्षेपित चट्टानें थी वो धीरे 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 क्या हुआ, उनका ऊपर कंप्रेशन फोर्स लगा, उनके ऊपर ऊपर वाली लेयर्स का और नीचे वाली लेयर्स का कंप्रेशन फोर्स लगा, तो हायर प्रेशर और हायर टेम्परेचर में क्या बन गई हमारे पास में यहाँ पे, यह लेयर्स जो है वह चट्टान का रूप ले लेती हैं। चट्टानें आसानी से यह अपरदित हो जाती है क्योंकि है तो end of the day layer ही। यहाँ पे अगर पानी बहेगा कल की तारीख में तो क्या ये अपरदन हो जाएगा? यस, ये भी इरोड हो सकती है। ये पूरे पृथ्वी का जो क्रस्ट है, जो लिथोस्फीयर है जहाँ पे हम बैठे हैं, उसके 75% एरिया में क्या मिलती है? अवसादी चट्टान, सेडिमेंट्री रॉक्स मिलती हैं सर हमारे पास में। परंतु क्रस्ट के निर्माण में इनका योगदान मात्र 5% ही होता है, यह याद रखना, क्योंकि क्रस्ट जो है वह भी बेसिकली बहुत ही गहरा है ना। यह चीज देखो, क्रस्ट भी तो बेसिकली कहीं ना कहीं बहुत ही गहरा है। हम देखेंगे कि सर 5 किलोमीटर 10 किलोमीटर के करीब, कहीं कहीं 20 किलोमीटर के करीब भी बेसिकली क्या है, क्रस्ट है। इतना गहराई तक है पृथ्वी का जो भूपर्पटी है। परंतु अगर मैं कहूँ पूरा अर्थ का बाहर वाला एरिया, तो सर बाहर वाले एरिया में तो 75% एरिया में यह फैला हुआ है, ठीक है ना। परंतु अगर मैं पूरा का पूरा अर्थ का क्रस्ट मापूं तो अर्थ के क्रस्ट के अंदर, भूपर्पटी के अंदर मात्र 5% इसका योगदान होता है, क्योंकि यह है तो सरफेस पे ही, किस पे बनी हुई है, है तो यह अंततः सरफेस पे ही बनी हुई है। तो सेडिमेंट्री रॉक्स कैसे बनी है और यहाँ पे सोर्स ऑफ फॉर्मेशन क्या है उसके आधार पर अलग-अलग, एक है मैकेनिकली, एक है ऑर्गेनिकली, एक है केमिकली। कि सर यांत्रिक रूप से बनी, कि सर प्रेशर से बनी क्या, ऑर्गेनिकली क्या ये जैविक रूप से बनी क्या, या केमिकली रासायनिक रूप से बनी है क्या। निर्माण के आधार पर अगर यहाँ पे जो वेदरिंग, इरोजन, डिपोजिशन करने वाला जल है तो एक्वियस रॉक्स होगी, अगर हवा से बेसिकली अपरदन निक्षेपण हुआ है तो एओलियन होगी, अगर ग्लेशियर से हुआ है, हिमनद से हुआ है तो ग्लेशियल रॉक्स होने वाली है। तो किसने जो प्रोसेस कंडक्ट की, पानी ने, हवा ने, ग्लेशियर ने, उसके आधार पे हो सकता है, या मैकेनिकली यांत्रिक रूप से, जैविक रूप से, रासायनिक रूप से बनी, उस आधार पे भी यह हो सकता है। मैकेनिकली फॉर्म्ड रॉक्स भी यहाँ पे आप लोग दोस्तों देखने की कोशिश कर पाएंगे। You will be able to see mechanically formed rocks. यहां पे क्या है, इसी रॉक से, पेरेंट रॉक से धीरे धीरे अपरदन प्रोसेस शुरू होती है, लेयर्स बनना शुरू होती हैं, हजारों लाखों साल में कंप्रेशन बनता है। सो वही सारी चट्टानों के ऊपर बेसिकली क्या है आपके पास में, कंप्रेशन के कारण ये चीजें बढ़ना शुरू होती है। तो इनको जो है हम लोग क्या कहते हैं, क्लैस्टिक रॉक्स कहते हैं। जैसे बालू पत्थर देखा होगा, जैसे आपने जो है शेल देखा होगा, क्ले है ना, जिसको हम लोग मृत्तिका, मृतिका भी कहते हैं आपके पास में, चीका एंड मृत्तिका। तो यह उन्हीं का ही एक एग्जाम्पल है कि सर यह mechanically formed, mechanically formed sedimentary rocks हैं आपके पास में। फिर है ब्रेशिया। ब्रेशिया में बेसिकली क्या होगा कि सर इस बार जो खंड है वो बेसिकली क्या है, एंगुलर शेप के अंदर है। यहां पे क्या है आपके पास में, प्रॉपर एक एंगुलर शेप के अंदर है, कोणीय खंड हो सकते हैं। फिर कैग्लोमरेट हो सकते हैं। कैग्लोमरेट क्या होता है आपके पास में, पिंड। कभी मिट्टी के ढेले बनाए हैं बचपन में, पिंड भी हो सकता है। सर यांत्रिक मतलब यांत्रिक कैसे, कंप्रेशन कैसे हुआ, किस तरीके से स्ट्रक्चर बन रही है कि अब सर ये पिंड पिंड पहले बने और फिर ये सब लोग एक दूसरे से जुड़ गए, उस तरीके की स्ट्रक्चर हो तो सर पिंड शिला से भी बेसिकली काफी सारे जो है आपके पास में, कई बार आपने राउंड पेबल्स देखे होंगे नदियों के किनारों पे, नदियों के किनारों पे आपने गोल शिलाएं देखी होगी, वो इसी तरीके से बनी हुई रॉक्स है। ये rocks deposition of the fragments के थ्रू होती है, जो मैकेनिकल प्रोसेस से बनी होती है, यांत्रिक बल यहाँ पे लगा होता है इनके ऊपर, और इनको क्लास्टिक रॉक्स भी कहा जाता है। Sandstone, shale, breccia, conglomerate etcetera etcetera इनके एग्जाम्पल है, ठीक है ना। I hope आप समझ पा रहे हैं जितना भी <clears throat> आपको कन्वे किया जा रहा है। दूसरा है ऑर्गेनिकली, जैविक तरीके से बनी हुई। अगेन यहां पे जैविक मतलब दो तरह के जीव हो सकते हैं, या तो वनस्पति हो सकते हैं या जीव जंतु हो सकते हैं। अच्छा, यहां पे जो जैव पदार्थ ऑर्गेनिक मटेरियल है, या तो पेड़ पौधे होंगे या फिर जीव जंतु होंगे, ठीक है सर। अच्छा, पेड़ पौधों के अंदर तो बेसिकली बहुत ही ज्यादा मात्रा में कार्बन पाया जाता है, तो इस बार जो चट्टाने बनेंगी उसमें फिर लास्ट में क्या बचेगा, कार्बन बचेगा। तो ये कार्बोनेसियस रॉक्स होगी, कार्बन युक्त चट्टाने होगी। एग्जाम्पल क्या, कोयला है। कई सारे पेड़ पौधे लाखों वर्ष पहले, करोड़ों वर्ष पहले जो बेसिकली यहां पे सेडिमेंट्री रॉक्स के साथ में नीचे नीचे लेयर के अंदर दब गए। हायर प्रेशर के कारण धीरे धीरे क्या हुआ, उनका बाकी का बायोमटेरियल तो चला गया पर कार्बन बच गया। अब जो कार्बन बच चुका है वो कार्बन प्रेशर और टेम्परेचर के कारण जो है कोयला बना चुका है। और लाखों वर्ष में यही कोयला टेम्परेचर और प्रेशर के कारण दूसरा रूप ले लेगा, वही फिर जो है आपके पास में तीसरा रूप भी ले सकता है, फिर वो कायांतरण होगा। परंतु एटलीस्ट इस तरीके से भी जो है कुछ चट्टानें पाई जाती है। तो जो आज आप कोयला यूज करते हैं वह भी क्या है, एक organically, organically formed sedimentary rocks हैं, वह जैविक रूप से निर्मित अवसादी चट्टान है, यह आपको याद रखना है। अच्छा, इसी के ठीक विपरीत कई जीव जंतु भी होते हैं। जीव जंतु भी जैसे सपोज दे आर डेड, है ना, कोई जीव जंतु था वह मर चुका है, एक लेयर के ऊपर उसकी डेड बॉडी, धीरे धीरे ऑर्गेनिक मटेरियल खत्म, उसका स्केलेटन बचा। क्या बचा? स्केलेटन, उसकी हड्डियां बची। जब कंकाल बचता है, उस कंकाल की हड्डियों में ज्यादा से ज्यादा कैल्शियम सोर्स पाया जाता है। अच्छा, वह कैल्शियम सोर्स हजारों लाखों साल उस लेयर में प्रेशर और टेम्परेचर में रहने के बाद में बेसिकली क्या होगा, धीरे धीरे रॉक में कन्वर्ट हो जाएगा। और वहां पे फिर है कैल्शियस रॉक्स मिलेगी आपके पास में। कैसी कैल्केरियस रॉक्स मिलेगी, चूना युक्त चट्टानें मिलेगी। तो जो ये चूना वगैरह आप लोग यूज करते हो ना, यह कहीं ना कहीं खोद के निकाला जाता है। और आपको जानकर के आश्चर्य होगा कि ये जो चूना युक्त चट्टाने हैं, ये और कुछ नहीं, उन्हीं जीव जंतुओं के रिमेन्स हैं, उन्हीं के कंकाल के रिमेन्स से ये चूना बना हुआ है। और जैसे लाइमस्टोन आप यूज करते हो या डोलोमाइट वगैरह यूज करते हो, यह सभी उन्हीं उन्हीं जीव जंतुओं के कैल्शियम कार्बोनेट के रिमेन्स से ही बनी हुई चट्टानें। पॉइंट्स क्लियर हैं? सभी को समझ में आ रहा है? I am able to see the comments over here. Yes, very good. समझ में आ रहा है? एक बार कमेंट करके बताओ मेरे को हाँ सर समझ में आ रहा है। देखिए आपकी एनर्जी बनी रहनी चाहिए, मेरी एनर्जी डाउन नहीं हो रही तो आपकी क्यों डाउन हो रही है, right? It should not happen with you all. So इन चट्टानों में जैव पदार्थों की मात्रा अधिक होगी। दो तरह के यहाँ पे चट्टानें हो सकती हैं, कार्बोनेसियस रॉक्स होती है, कार्बन युक्त हो सकती है, पेड़ पौधों के अवशेष से बनेगी आपके पास में। एग्जाम्पल के लिए मैं कोयला कह सकता हूं, कार्बन मिलेगा इन तरह की रॉक्स के अंदर, है ना। दूसरी है carbon calcareous rocks. Calcareous rocks में चूना युक्त चट्टानों में बेसिकली क्या होगा, जीव जंतुओं के अवशेष अधिक पाए जाएंगे आपके पास में, high amount of the animal remains रहने वाला है, कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा अधिक पाई जाएगी आपके पास में, चूना पत्थर, डोलोमाइट एग्जाम्पल। क्या यह पॉइंट क्लियर हुआ? यह तो हो गया आपके पास में कि वह किस तरीके से बनी। अब तीसरा तरीका है आपके पास में केमिकली फॉर्म्ड। केमिकली, मैकेनिकली हो गया, ऑर्गेनिकली हो गया, अब केमिकली आ गया। तो केमिकली फॉर्म में बेसिकली हम लोग देख ले कि रासायनिक रूप से किस तरीके से बनी। शुरुआत में बेसिकली क्या होता है आपके पास में कि सर ये चट्टान थी, अब क्या हुआ, इस चट्टान के ऊपर ये नदी बहती गई, ये नदी बहती गई, ये नदी धीरे धीरे इस चट्टान को इरोड करती गई, इरोड करके इसी के मटेरियल को इरोजन, वेदरिंग, डिपोजिशन, याद करो अपक्षय और निक्षेपण के द्वारा यहां डिपॉजिट किया। यहां पे जल राशि के तल में bed of the bed of the water bodies के अंदर बेसिकली इसको धीरे धीरे डिपॉजिट कर दिया। अब क्या होता है, कालांतर के अंदर धीरे धीरे यह चीजें क्या हो जाती है, इवेपोरेट हो जाती है। ये ऊपर का पानी जो है ना, ये ऊपर का पानी जो है ना, यह नदी खत्म, यह पानी धीरे धीरे सूख गया, इवेपोरेट हो गया, है ना। अब इसके बाद में क्या होगा, पर यह धीरे धीरे क्या बचा हुआ आपके पास में, यहां अभी भी लेयर्स हैं, सेडिमेंट्स हैं, और वह सेडिमेंट्स लेयर्स हजारों लाखों सालों में कंप्रेशर और प्रेशर में आकर के बेसिकली क्या बना देंगे, चट्टाने बना देंगे। तो इस जल के वाष्पीकृत होने के बाद में इस तरह की जो चट्टाने बन जाएगी इनको वाष्पीकृत चट्टाने कहते हैं। क्या कहते हैं, वाष्पीकरण हो गया जल का, तो पीछे जो चट्टाने बन गई इनको कहा हमने वाष्पीकृत चट्टाने। क्या बोला नाम हमने, वाष्पीकृत चट्टाने इनका नाम दिया भैया हमने। सो जब पहले से स्थित चट्टानों के ऊपर से जल बहकर जाता है तो जल में घुलनशील तत्व घुल जाते हैं और साथ चले जाते हैं। यह पदार्थ किसी जलराशि के तल में जमा हो जाते हैं और जिससे ये धीरे धीरे चट्टानों का निर्माण होने लगता है। और जब यहां पे जो है आपके पास में।
जब चट्टानों का जल वाष्पीकृत हो जाता है तो, तो ये चट्टानें हमको दिखने लगती हैं, वाष्पीकृत चट्टानें भी इनको कहा जाता है। इवेपोराइट्स, तो इवेपोराइट्स क्या हुए? Evaporites are nothing but sedimentary rocks, ये भी सेडिमेंट्री रॉक्स है। चूना पत्थर नाम सुना है? हम्म, डोलोमाइट, हेलाइट, हेलाइट वही है सेंधा नमक, कई लोग खाते हैं ना सेंधा नमक, है ना, कई लोग फास्ट के अंदर उपवास होता है उन लोग का, तो वो लोग सेंधा नमक का कंजम्पशन सबसे ज्यादा करते हैं आपके पास में। फिर है सर जिप्सम, फिर है सर आपके पास में चर्ट, एटसेट्रा एटसेट्रा। यह भी दोस्तों आप लोग याद रख सकते हैं, यह भी आप लोग याद रख सकते हैं। तो types on the basis of the source of formation, इसको भी आप लोग याद रख लो कि सर यह जो सेडिमेंट्री रॉक्स, क्या सेडिमेंटेशन करने वाला, डिन्यूडेशन करने वाला एजेंट जल था, तो यहाँ पे अलग-अलग, जैसे इसको एक्वस रॉक्स कहते हैं कि सर वेदरिंग, इरोजन, डिपोजिशन, अपक्षय, अपरदन, निक्षेपण करने वाला पानी था, कोई भी नदी थी, कोई भी आपके पास में रेगुलेट था, उसके थ्रू हुआ है, तो यहाँ पे इनको रेवराइन रॉक्स कहेंगे अगर नदी ने किया है तो, झील से हुआ है तो इसको लैक्यूस्ट्राइन रॉक्स कहेंगे, अगर समुद्र से हुआ तो इनको मेरीन रॉक्स का नाम दिया जाएगा, सर समुद्र ने ये तीनों के वेदरिंग, इरोजन, डिपोजिशन किया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इस गतिविधियाँ अगर जल ने की तो उसके आधार पर इनको जल निर्मित चट्टान कहते हैं। They are formed by the weathering, erosion, deposition of the aqueous rocks. तो एक्वस रॉक्स कौन सी हुई यहाँ पे आपको पता होना चाहिए। एक्वस रॉक्स अगर एग्जांपल में आ जाए तो आप बता पाएँगे। नदीकृत, झीलकृत, समुद्रकृत, riverine, lacustrine and marine rocks, यह तीन प्रकार की होती है। Limestone, dolomite, chert, halite, gypsum इसके एग्जाम्पल है। इन चट्टानों का निर्माण वायु की अपक्षय, अपरदन, निक्षेपण की गति द्वारा होता है। These rocks are formed by the weathering, erosion, deposition activities of the wind. अच्छा, इस बार अगर विंड अगर कोई तरह का आपके पास में अपरदन करे तो उनको एओलियन रॉक्स कहेंगे। क्या कहेंगे? एओलियन रॉक्स कहेंगे। हवा द्वारा, वायु द्वारा निर्मित चट्टाने, aeolian, A E O L I A N rocks. यहां पे अपरदन, अपक्षय, निक्षेपण तीनों काम कौन कर रहा है? हवा कर रही है। एग्जाम्पल है लॉयस। लॉयस जो है वो चट्टान इस तरह की चट्टान होती है जिसमें हवा के द्वारा ही मैटर को इरोड और डिपॉजिट और अपक्षय किया जा रहा है। अगर यही काम ग्लेशियर करें तो इनको ग्लेशियल रॉक्स कहेंगे कि सर ये जो ग्लेशियर है, ये जो हिमनद है आपके पास में, ग्लेशियर है, इसके नीचे भी तो कुछ ना कुछ चट्टानें हैं, इन चट्टानों को धीरे धीरे वो इरोड कर रहा है, वो इरोडेड मटेरियल कहीं धीरे धीरे सेडिमेंट हो रहा है, सेटल हो रहा है, लेयर्स बन रही है, कंप्रेशन के कारण धीरे धीरे वो क्या है, चट्टानें बन रही है। उन चट्टानों को, उन डिपॉजिट्स को हम लोग मोरेन डिपॉजिट्स के नाम से भी जानेंगे। किस नाम से जानेंगे? हिमोड अथवा मोरेन डिपॉजिट्स के नाम से भी जानने वाले। These rocks are formed by weathering and the erosion deposition activities of the glacier. अतएव इन्हें हिमोड मोरेन्स का भी नाम दिया गया है दोस्तों। सो, <clears throat> यहाँ पे बेसिकली चीजें थी वो हमने पढ़ा कि सर इग्नियस रॉक्स क्या हैं, मेटामॉर्फिक रॉक्स क्या हैं, आग्नेय व अवसादी चट्टानें क्या हैं, अब हम पढ़ेंगे कायांतरित क्या है। क्या सर आपके पास में ज्यादा टेम्परेचर और ज्यादा प्रेशर पे इग्नियस रॉक्स के क्रिस्टल्स में चेंज होगा? ज्यादा टेम्परेचर और ज्यादा प्रेशर में ये आपके पास में आ, कहीं ना कहीं जो है सेडिमेंट्री रॉक्स, ये जो सेडिमेंट्री रॉक्स है आपके पास में जो लेयर बाय लेयर करके बनी है, इसके भी क्रिस्टल्स में चेंज होगा? यस। तो यहाँ पे स्वरूप का परिवर्तन होगा, फॉर्म में चेंज होगा, मेटामॉर्फोसिस होगा, कायांतरण रूपांतरण होता है। सर दाब के कारण या ताप के कारण लगातार जो ओल्ड रॉक्स के क्रिस्टल्स होते हैं वह क्रिस्टल्स रीअरेंज हो जाते हैं। पहले देखो कैसे क्रिस्टल्स की स्ट्रक्चर अलग थी, अब देखो पूरे ट्रायंगुलर ऊपर आ गए, सर्कुलर नीचे आ गए। यह कैसे हुआ आपके पास में कि सर क्रिस्टल्स ने अपने आप को रीऑर्गेनाइज कर दिया, उन्होंने अपना पुनर्संगठन कर दिया। तो यहां पे उच्च दाब में क्रिस्टल्स का पुनर्संगठन हो जाना अथवा उच्च दाब में क्रिस्टल्स का चेंज हो जाना, क्रिस्टल्स जो है पूरे पिघल गए वापस तापमान बढ़ने के कारण, और इस बार क्रिस्टल जो है कुछ और निखर के आते हैं और बदल के आते हैं। क्रिस्टल्स का पहले जो शेप था उससे नई रॉक्स के अंदर क्रिस्टल्स का शेप अलग होगा, मतलब रिक्रिस्टलाइजेशन हुआ, वह क्रिस्टल्स हटे, पिघले, रॉक वापस जो है कहीं ना कहीं रिक्रिस्टलाइज करती है, है ना। तो आपके पास में कभी भी मेटामॉर्फिक रॉक कैसे बनी, आपके पास में कायांतरित चट्टान कैसे बनी कि सर या तो क्रिस्टल्स रीऑर्गेनाइज हो गए या रिक्रिस्टलाइज हो गए, इन दो प्रोसेस के द्वारा मेटामॉर्फिक चट्टान बनती है। यह पॉइंट भी आपका क्लियर हो गया। These rocks are formed by when existing rocks change their form. क्यों होगा? तापमान के कारण होगा या दाब के कारण होगा आपके पास में। तो मेटामॉर्फिक्स में मिनरल्स जो होते हैं वो रीऑर्गेनाइज होंगे और रिक्रिस्टलाइज होने वाले। अच्छा, इसमें दो तरह की चट्टानें हो सकती हैं, पत्रित व अपत्रित चट्टानें। या तो फॉलिएटेड रॉक होगी या नॉन फॉलिएटेड रॉक होगी। अच्छा, फॉलिएटेड नॉन फॉलिएटेड रॉक्स का क्या मतलब है भैया? फॉलिएटेड रॉक से मेरा क्या मतलब है, नॉन फॉलिएटेड रॉक से क्या मतलब है? आइए इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं यहां पे, है ना। अब देखेंगे फॉलिएटेड मतलब पत्रित चट्टान। पत्रित चट्टान का क्या मतलब हुआ कि सर यहां पे कहीं न कहीं आ, आ, जैसे ये चट्टान है शुरुआत में, जैसे मैं कहता हूं कोई अवसादी चट्टान ले लो, सेडिमेंट्री रॉक ले लो, जैसे हमने शेल रॉक का एग्जांपल लिया। अब इसमें उच्च ताप और उच्च दाब के कारण जैसे जैसे इसके ऊपर प्रेशर पड़ता गया, जैसे जैसे इस पर टेम्परेचर पड़ता गया, इसके क्रिस्टल्स रीऑर्गेनाइज हो रहे हैं और इसके क्रिस्टल जो है रिक्रिस्टलाइज हो रहे हैं। तो धीरे धीरे क्या हो रहा है इसके अंदर, यह इसका कायांतरण हो रहा है, मेटामॉर्फोसिस हो रहा है। मतलब इसी अवसादी चट्टान शेल का कायांतरण लगातार अलग अलग ताप व दाब परिस्थितियों में होता है। तो इसी शेल से स्लेट, फाइलाइट, सिस्ट और ग्नीस नाम की चट्टानें बनती है। कैसे बनी सर? शुरुआत में सपोज जो रैंडम क्रिस्टल्स थे वह धीरे धीरे अगर एक सीधी ऊर्ध्व रेखा के अंदर वर्टिकल लाइंस के अंदर अगर बेसिकली यहां पे आ जाए हॉरिजॉन्टल लाइंस में, तो उसको हमने कह दिया स्लेट।
अगर मैं इसका बेसिकली ऊर्ध्व क्रॉस सेक्शन देखूँगा तो मेरे को ऐसी ऐसी लाइन दिखेगी, सीधी सीधी समानांतर। अब ज्यादा ताप पड़ेगा, ज्यादा दाब पड़ा तो अब क्या होगा, धीरे धीरे, अब सोचो इस पे ज्यादा प्रेशर पड़ रहा है तो क्या होगा, धीरे धीरे ये चीजें उठना शुरू करेगी ऊपर की तरफ। तो ज्यादा दाब करने के कारण चीजें ऊपर की तरफ इस तरीके से बीच के क्रिस्टल्स ऊपर उठ जाते हैं। अब मैं इसका क्रॉस सेक्शन देखूँगा तो मेरे को एक वलय सा, एक वलय सा यहाँ पे प्रतीत होगा, एक वलय सा, पर पूर्ण वलय नहीं बना है। ज्यादा दाब पड़ेगा, इस बार शिस्ट बन जाएगा, यही फाइलाइट शिस्ट में कन्वर्ट हो गया। इस बार क्या हुआ कि सर जो बीच के क्रिस्टल्स जो थे ना, जो उठना शुरू हुए थे, अब बीच में से पूरा वर्टिकल उठ जाएँगे। अब मेरे को पूरा यहाँ पे एक बैंड, एक यहाँ पे इस तरीके का वलय, एक तरह का यहाँ पे सर्कल, हाफ सर्कल देखने को मिलेगा। मतलब क्या हुआ, एक जगह पे क्रिस्टल्स क्या है हॉरिजॉन्टल, एक जगह वर्टिकल, एक जगह ऊर्ध्व है, एक जगह पे यहाँ पे जो है ऊर्ध्व है और एक जगह पे क्षितिज पे है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकली अरेंज हो जाते हैं। क्यों हुआ? क्योंकि सर दाब ताप के कारण। अच्छा और हो गया तो ज्यादा तापमान बढ़ा दिया तो क्या, क्या होगा कि सर अब यही जो क्रिस्टल्स है ना, यह क्रिस्टल्स पिघलना शुरू, यह क्रिस्टल्स पिघलना शुरू, और जब क्रिस्टल्स पिघलेंगे, मिनरल्स पिघलेंगे, उसके अंदर के एलिमेंट्स पिघलेंगे, तो किस तरह के होते हैं, या तो एसिडिक या बेसिक। तो जो जो आपके पास में बेसिक हैं, बेसिक हैं वह धीरे धीरे बेसिकली क्या है आपके पास में, आ, आ, क्योंकि उसमें आ, आ, फेरस होता है तो डार्क कलर का बैंड बना देंगे, और जो एसिडिक है वो लाइट कलर का यहाँ पे बैंड बना देंगे। I hope you are able to understand this point, है ना। इस तरीके से आप लोग याद रख सकते हैं, यहाँ पे एसिडिक और बेसिक और यहाँ पे अलग-अलग तरह के बैंड्स बन जाएंगे। ये बैंडेड रॉक्स चट्टानें यहाँ पे देखने को मिलेगी। ये तरह की फॉलिटेड चट्टान होगी। देखो ये है फॉलिटेड चट्टान, ये है फॉलिटेड चट्टान, यहाँ पे प्रॉपर आप जो है पत्रित पत्रित यहाँ पे लेयर्स आप देख पा रहे हैं कायांतरण के कारण, जबकि ये क्या है नॉन फॉलिएटेड, मतलब इसमें अभी तक ना ही तो तापमान बढ़ा है ना ही कोई भी दूसरा और चीज हुआ है, पर मेटामॉर्फोसिस हुई है, रिक्रिस्टलाइज हो गया है। तो क्रिस्टलाइजेशन, रिक्रिस्टलाइजेशन और रीऑर्गेनाइजेशन के बावजूद यहाँ पे दो तरह की जो मेटामॉर्फिक रॉक हो सकती हैं, फोलिएटेड, नॉन फोलिएटेड। फोलिएशन कैसे हो रहा है मैंने आपको समझाया, कैसे इसका बैंड डेवलपमेंट हो रहा है, कैसे इसका बैंड डेवलपमेंट हो रहा है। कायांतरण की चट्टानें समझ में आया आपको? जब कायांतरण के दौरान चट्टानों के खनिज समूह पृथक हो जाते हैं तब वे बैंडेड चट्टानें बनाने शुरू कर देते हैं, है ना। अच्छा, अपत्रित चट्टानें क्या होगी सर? यहां पे नॉन फॉलिएटेड रॉक्स में बेसिकली जब कायांतरण होगा, ताप और दाब बढ़ेगा, तब खनिज रेखांकित रूप में व्यवस्थित नहीं होते, बैंड नहीं बनाते, वह अपत्रित बन जाते हैं। कुछ ऐसे, कुछ ऐसे, कुछ ऐसे, कुछ ऐसे, कुछ ऐसे, मतलब उसका कोई पर्टिकुलर बैंड नहीं है, देर आर नो बैंड, पत्रित नहीं है, वो अपत्रित चट्टाने बन जाएगी आपके पास में, है ना। सो मेटामॉर्फिस में यहाँ पे कोई अरेंजमेंट नहीं होगा, लीनियर मैनर में कोई बैंड नहीं बनेगा, नॉन फॉलिएटेड रॉक अपत्रित चट्टाने बन जाएगी। I hope this point is quite clear. जैसे मार्बल, क्वार्ट्जाइट और सर्पेंटाइन, इनको देखोगे ना तो मार्बल कभी भी आपने उठा करके देखा है, संगमरमर जो कहते हैं, इसके अंदर के जो क्रिस्टल्स देखना आप, इधर चला मैं, उधर चला मैं, जाने कहां मैं किधर चला, कुछ भी पता नहीं होता, नहीं होता आपके पास में। ये क्या है? एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है? नॉन फॉलिटेड रॉक्स का, क्वार्ट्जाइट और सर्पेंटाइन भी इसी का। अच्छा, क्या इग्निय चट्टान मेटामॉर्फिक रॉक्स में कन्वर्ट हो सकती है। हमने कहा सर इग्नियस में ग्रेनाइट और बसाल्ट दो आते हैं, हमने पढ़ा था ना अम्लीय क्षारीय। तो यहाँ पे ग्रेनाइट और बसाल्ट के अंतर्गत क्या इस पे ज्यादा ताप और दाब दिया तो ये क्या बन जाएगा? ग्नीस बन जाएगा। इसी बसाल्ट पे ज्यादा ताप दिया तो ये क्या बन जाएगा? एम्फीबोलाइट बन जाएगा। ये क्या बन जाएगा? एम्फीबोलाइट बन जाएगा। तो यह सारी चीजें पता होनी चाहिए किस तरीके से एक रॉक दूसरी रॉक में परिवर्तित हो सकती है। इसी तरह क्या सेडिमेंट्री रॉक्स पे भी ज्यादा ताप लगाया और सारी चट्टान पे ज्यादा ताप और दाब लगाया तो क्या वह भी अपना स्वरूप परिवर्तित करेगी? यस सर। यह जैसे कि सेडिमेंटेशन से लाइमस्टोन और कोल बनाए, लाइमस्टोन पे ज्यादा प्रेशर डाला मार्बल बन गया टेम्परेचर के कारण, कोल पे डाला तो ज्यादा टेम्परेचर प्रेशर के साथ में लाखों वर्ष में ग्रेफाइट बन जाता है। इसी ग्रेफाइट को और किया मैंने लाखों सालों के लिए तो यहां पे वो क्या बन जाएगा? डायमंड बन जाएगा। याद करो हीरा, डायमंड, राइट। आई होप ये पॉइंटर्स आप लोग समझ पा रहे हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। शेल जो है स्लेट में, सैंडस्टोन जो है क्वार्ट्जोइट में, मतलब ये भी क्या है आपके एक तरह के अवसादी चट्टान हैं जो कायांतरित चट्टानों में परिवर्तित हो रही हैं। ग्रेफाइट डायमंड के अंदर, स्लेट फाइलाइट में, फाइलाइट सिस्ट के अंदर, अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा। तो यहाँ पे चट्टानों का क्या होता रहता है? कायांतरण। आग्नेय चट्टान जो है वह धीरे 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 शिलीभवन, lithification, weathering, erosion, deposition, compression के कारण सेडिमेंट्री रॉक। यही sedimentary rock temperature, pressure, metamorphosis, कायांतरण के कारण मेटामॉर्फिक रॉक। यही मेटामॉर्फिक रॉक धीरे धीरे ज्यादा ताप के कारण पिघलने के कारण लावा के साथ मिलकर वापस इग्नियस रॉक। इस पूरा यहां पे इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? रॉक साइकिल का नाम देते हैं। और रॉक साइकिल बहुत ही महत्वपूर्ण प्रक्रिया है जिसके बारे में आपको बेसिक जानकारी होनी चाहिए। चलिए आइए बढ़ते हैं अगले चैप्टर की ओर। जल्दी से इसको एक बार रिवाइज कर लीजिए जो पॉइंटर्स आपने लिखे हैं। राइट, तो अभी हमने बेसिकली बेसिक जानकारी जो है वो एक बार ले ली है और इस बेसिक जानकारी के अंदर हमने बेसिकली चीजें समझने की कोशिश की कि किस तरीके से रॉक्स जो है वो फॉर्म होती है, कितने प्रकार की, अ, रॉक्स हो सकती हैं। अब मैं एक छोटा सा वीडियो आपके सामने प्ले कर रहा हूं। I am just playing a very small video in front of you और इस वीडियो में बेसिकली हम लोग जानकारी लेंगे कि रॉक साइकिल जो है वो आगे कैसे चलने वाली है। Thank you Shruti for acknowledging, thank you, thank you all. यह एक और चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है, ठीक है। ज्योग्राफी के लिए बेस्ट बुक्स बताएं, जो आज की पीडीएफ है वो पढ़ लेना और at the same time previous year paper 5 साल के लगा लेना। I guess अगला जो प्रीलिम्स है इसी के आसपास में इर्द गिर्द में प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है ना कुमार जी। तो यहाँ पे बेसिकली हमने जाना कि रॉक्स किस तरीके से बनती हैं, रॉक्स के पश्चात हमने ये चीज जानने की कोशिश की कि जो रॉक्स है वो किस तरीके से अलग-अलग टाइप्स की होती हैं, अलग-अलग टाइप की रॉक्स जो है वह मिलके इकट्ठी होकर किस तरीके से जो है आपके पास में कायांतरण करती हैं, रूपांतरण करती हैं। इग्नियस जो है वह सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक रॉक में जा सकती हैं, वापस मेटामॉर्फिक भी जो है वह दोनों तरह की रॉक्स बना सकती हैं। तो रॉक साइकिल सेल चक्रों को हमने जानने की कोशिश की। नंबर 1 पॉइंट, नंबर टू पॉइंट, सर क्या आप पेड बैच में और भी पढ़ाते हैं? डेफिनेटली सक्षम 2.2 अभी चल रहा है, आप उसमें बिल्कुल वेलकम है। उसमें इससे भी जो है कहीं ना कहीं आपको अंडरस्टैंडिंग में सुधारने में और भी जो है अच्छा प्रयास आप कर पाएंगे और मोर देन वेलकम। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। अब हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर है उसको हम लोग यहाँ पे पढ़ने की कोशिश करते हैं, चैप्टर नंबर फाइव। चैप्टर नंबर फाइव को बेसिकली हम यहाँ पे सीखते हैं और समझते हैं। All right, all right, all right. हम्म, अब ठीक है, अब ठीक है, अब तो कोई ब्लर नहीं हो रहा। <laughs> चलो ठीक है सर, रिकॉर्डेड है सर, ब्लर है, पता नहीं क्या क्या आक्षेप लगाए जा रहे हो बच्चा लोग। हाँ, साढ़े चार घंटे हो गए हैं और एनर्जी में कोई कमी नहीं है। अब तुमको अटेंशन देना चाहिए, यहाँ पे अटेंशन से पढ़ाई कर लो एक बार, कुछ भी ब्लर नहीं हो रहा अभी। हम्म, वीडियो क्वालिटी शानदार है, है ना, फोर, फोर के पे आपको वीडियो दिख रहा है अभी। चलो <laughs> हेडिंग डालो chapter number five. Chapter number five वायुमंडल, एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर में बेसिकली दोस्तों हम लोग क्या पढ़ने की कोशिश करने वाले हैं? एटमॉस्फेयर में बेसिकली क्या चीज होती है? पृथ्वी के चारों तरफ इसकी ग्रेविटी के कारण धूल, वाष्पकण और कई गैसेस चारों तरफ जो है वो एक तरह का कवर कर लेती हैं। तो क्या-क्या आपके एटमॉस्फेयर के कंपोनेंट होंगे? इसमें गैसेस होगी, इसमें जलवाष्प होगी और इसमें धूल, डस्ट के पार्टिकल्स हो सकते हैं, डस्ट के पार्टिकल्स हो सकते हैं दोस्तों। सो क्या होता है atmosphere? Layer of the air surrounding the earth. तो वह पृथ्वी के चारों ओर पाई जाने वाली वायु की परत को ही वायुमंडल कहा जाता है। और इस परत में क्या होगा? गैस, जलवाष्प, धूल कण, है ना, गैसेस होंगी, जलवाष्प होगी और धूल के कण होने वाले हैं। अच्छा, क्यों होने वाले हैं? क्यों बेसिकली जो है यह पृथ्वी के चारों तरफ है? क्योंकि सर पृथ्वी की तरफ लगने वाला यहां पे क्या है? ग्रेविटेशनल फोर्स है। ग्रेविटेशनल फोर्स है, पृथ्वी गुरुत्वाकर्षण बल लगाती है और गुरुत्वाकर्षण बल जो है आपके पास में वही इन गैसेस, डस्ट और वाटर वेपर को एक एनवेलप के अंदर बेसिकली लगातार मेंटेन किया होता है। जो मेजर कंपोनेंट है एटमॉस्फेयर के वो कौन-कौन से हैं सर? मेजर कंपोनेंट्स में गैसेस, वाटर वेपर और डस्ट पार्टिकल है, यही चीजें देखने को मिलती हैं। इसके अलावा तो और कुछ चीज हमको नहीं देखने को मिलेगी। हाँ देखिए, हमारे <laughs> टेक्निकल टीम से भी कमेंट आ रहा है कि डस्ट के कारण धुंधला दिखाई दे रहा है, तो यह भी पॉसिबल है, है ना। पर डस्ट और, अ, कहीं ना कहीं वाटर वेपर के कारण प्रकीर्णन जरूर हो सकता है, धुंधला जरूर दिखाई दे सकता है। चलो, है ना, तो कुछ लोग नोएडा और एमपी में बैठ करके भी एंजॉय कर रहे हैं क्लास को, सैल्यूट्स टू देम। चलिए आगे बढ़ते हैं। वायुमंडल के घटकों को जानने के पश्चात पहला घटक गैसेस को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों। अब यहां पे जब मैं बेसिकली कह रहा हूं योगिता, नाइट्रोजन सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है 78, तत्पश्चात प्राणवायु ऑक्सीजन होगी आपके पास में 21% और आर्गन जो गैस है वो 0.3%, लास्ट में जो है कहीं ना कहीं CO2 जिसको हम ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं, यह भी पाई जाएगी 0.33% के आसपास में, है ना, 0.33 परसेंटेज के आसपास में यहां पे देखने को मिलेगी। यहां पे इसको ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। ग्रीन हाउस गैस क्यों? क्योंकि वह यहां पे सोलार रेडिएशंस को और टेरेस्ट्रियल रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करती हैं। वह यहां पे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होते हुए अगर वो कोई गैस यहां पे क्या कर देगी, हीट को एब्जॉर्ब करेगी, क्या वो एटमॉस्फेयर का तापमान बढ़ाएगी? यस। क्या हमारी पृथ्वी रात में ज्यादा ठंडी नहीं हो जाती और दिन में भी उसका तापमान कहीं ना कहीं मेंटेन रहता है हैबिटेबल जोन में, गोल्डीलॉक जोन में होने के कारण हम ये देख पा रहे हैं कि सर यहां पे कहीं ना कहीं ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट या हरित गृह प्रभाव देखने को मिलता है। हरित गृह प्रभाव मुख्यतः हरित गृह गैसेस के कारण देखने को मिलता है। यही हरित गृह गैसेस प्राकृतिक तरीके से पाई जा सकती हैं, पर अगर यहां पे मानव जनित कारण जैसे कि फॉसिल फ्यूल्स के एमिशंस के कारण, डीजल पेट्रोल की कारें चला रहे हो, क्या उसके कारण भी कुछ एमिशंस हो सकते हैं? हो सकते हैं सर। और उस एमिशन के कारण भी क्या हो सकता है आपके पास में, you might have the higher temperature, you might see the higher temperature, तो ग्रीन हाउस गैसेस का हो सकता है। तो प्राकृतिक रूप से होना चाहिए, हाँ सर, यह हमारे पृथ्वी को कहीं ना कहीं तापमान को मेंटेन रखता है, हैबिटेबल जोन में रखता है। पर क्या यहां पे इसकी अधिकता के कारण, मानव जनित कारणों की अधिकता के कारण, इन गैसेस की मात्रा वायुमंडल में, एटमॉस्फेयर में इन गैसेस की कंसंट्रेशन बढ़ जाने के कारण क्या हो सकता है, हरित गृह प्रभाव भी बढ़ सकता है, तापमान जो है क्लाइमेट का वह बढ़ सकता है, और जलवायु परिवर्तन के प्रमुख घटकों और प्रमुख खतरों में से, डेंजर्स में से यह एक है ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट के कारण एटमॉस्फेरिक और प्लेनेटरी टेम्परेचर का बढ़ जाना, प्लेनेटरी टेम्परेचर का बढ़ जाना। तो वहां पे ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को रोकने के लिए एक कहीं ना कहीं एक प्रोटोकॉल है हमारे पास में। 1977, 1977 में सभी लोग इकट्ठे होते हैं जापान के एक एरिया में, और उस एरिया का नाम क्या है, जापान के उस एरिया का नाम था क्योटो। क्योटो एक जापान में शहर का नाम है। उस शहर में इकट्ठे होते हैं जापान के अंदर, और यहां पे सभी लोग कहते हैं कि हम ग्रीन हाउस गैसेस को, जैसे कि ये CO2 एटसेट्रा, इन गैसेस को कम करेंगे, इनके उत्सर्जन में कम हो, यह कोशिश की जाएगी। धीरे धीरे यहां पे लगभग तीन दशक तक, लगभग आपके पास में 32 इयर्स तक इस प्रोटोकॉल पे चर्चा की जाती है। वह वर्ष 2005 में यह प्रोटोकॉल प्रभावी होता है। यहां पे क्या बात की गई थी कि सर फेज वन में 2005 से 2012 सात वर्ष और 2012 से 2020 में इसकी फेज टू चलती है। यहां पे क्या बात की गई कि सर हम CO2 जैसी मीथेन जैसी ग्रीन हाउस गैसेस को, हरित गृह प्रभाव जनित करने वाली गैसेस को कम करने वाले हैं, पॉइंट नंबर वन, ठीक है ना। तो कुछ यहाँ पे कहीं ना कहीं कमिटमेंट्स दिए गए कंट्रीज के द्वारा, एमिशंस कम करेंगे, स्टैंडर्ड्स रखेंगे व्हीकल्स का, है ना, etcetera etcetera, clean energy maintain करेंगे। पर क्योटो प्रोटोकॉल जो है, हमने देखा कि उसमें कई कमियां थी, फंडिंग की कमी आ रही थी, रिसर्च की कमी आ रही थी, कई गरीब देश है उन पे भी जो है अतिरिक्त भार बन रहा था। तो यहां पे एक मध्यम मार्ग स्टैब्लिश करने के लिए हम आ जाते हैं पेरिस एग्रीमेंट पे। पेरिस एग्रीमेंट वर्ष 2015 पे निगोशिएशन होना शुरू होता है और जब इस क्योटो प्रोटोकॉल का फेज टू कंप्लीट होता है वर्ष 2020 में, 2020 के पश्चात 2021 से इस पेरिस समझौते, पेरिस एग्रीमेंट को लागू किया गया। मुख्यतः इस पे इंटरनेशनल स्तर पे बेसिकली कहीं ना कहीं सहयोग की भावना के अंतर्गत यह बात की गई कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वह कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी और फंड्स दोनों प्रोवाइड करने वाले हैं ताकि क्लीनर और ग्रीनर एनर्जी की तरफ, क्लीन और ग्रीन एनर्जी की तरफ हम मूव कर पाएं और डेवलपिंग और लेस डेवलप्ड कंट्रीज जो हैं वह कार्बन एमिशंस कम कर पाए। यह कहीं ना कहीं तटस्थ बात की गई पेरिस एग्रीमेंट में। पर क्या होता है, जब बात की गई थी तब ओबामा था और जब यह एग्रीमेंट फोर्स में आना था तब यहां पे कौन थे, ओबामा की जगह आ चुके थे आपके पास में डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप जैसे ही प्रशासन में अमेरिका के राष्ट्रपति बनते हैं वह इस एग्रीमेंट से बाहर आ जाते हैं। तो फंड देने वाला ही नहीं, जब फंड ही देने वाला नहीं तो क्या होगा, आमदनी अठन्नी ते खर्चा रुपया, आमदनी अठन्नी ते खर्चा रुपया। तो क्या यह पेरिस एग्रीमेंट कभी भी काम में आया नहीं आया? शुरुआत में तो यह क्योटो प्रोटोकॉल के ऊपर जहां पे हम लोग खाली गैस का स्तर कम करने की बात कर रहे हैं उसी में बत्तीस साल लगा दिए। Phase one, phase two, phase two इसका ऑलमोस्ट फेलियर रहा। तत्पश्चात पेरिस एग्रीमेंट, वहां पे जो बात की गई उस बात के ऊपर कुछ नहीं, जहां पानी बताया वहां कीचड़ भी नहीं मिला। आज भी भारत इसके लिए संघर्षरत है, है ना। और रिसेंटली आप देखे होंगे कि COP conference of the parties चल रही है, लगातार चल रही है और उसके ऊपर नए मुद्दे आ रहे हैं। यह एक कहीं ना कहीं बाईपासिंग टॉपिक था जो हमारे सीओ2 से रिलेटेड था, क्योंकि मैं पढ़ा रहा था आपको एटमॉस्फेयर जहां पे 0.033% CO2 भी मिलती है। पासिंग रेफरेंस, यह ग्रीन हरित जन हरित गैस प्रभाव कॉज करने वाली, ग्रीन हाउस इफेक्ट कॉज करने वाली गैस है, इसके कारण तापमान वृद्धि हो सकती है। प्राकृतिक ग्रीन हाउस गैस भी होता है पर मानव जनित कारणों से भी होता है। उन मानव जनित कारणों को, एंथ्रोपोजेनिक रीजंस को, इंडस्ट्रियल रीजंस को, एमिशंस रीजंस को कम करने की कोशिश की जा रही है और इसके लिए क्योटो प्रोटोकॉल वर्ष 2005 से प्रभावी हुआ और सेकंड फेज 2020 को खत्म होता है, तब से इसको रिप्लेस किया है पेरिस एग्रीमेंट ने। तो पेरिस जलवायु समझौता आप सभी लोग ध्यान में रखने की कोशिश करने वाले हैं, ठीक है ना। इसके पश्चात एक और चीज जो हमारे एटमॉस्फेयर में कहीं धरती की सतह से लगभग 25 किलोमीटर की ऊंचाई के ऊपर बेसिकली एक और लेयर पाई जाती है जिसमें ओजोन मतलब ओ थ्री मॉलिक्यूल्स देखने को मिलेंगे। यह सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों अल्ट्रावायलेट रेस को एब्जॉर्ब करता है और रिफ्लेक्ट बैक करता है और पृथ्वी को और पृथ्वी पे रहने वाले लोगों को लोअर एटमॉस्फेयर में अल्ट्रावायलेट रेस को नहीं पहुंचने देता है, पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेता है।
अतएव इसको कहीं ना कहीं protective layer of the earth भी कहा जाता है। तो CO2 के संदर्भ में हमने जो प्रोटोकॉल्स पढ़े थे, वैसे ही हमने यहां पे एक और जानकारी लेने की कोशिश करने वाले हैं दोस्तों। और सर क्या यह क्लास डेली होती है? मेरे दोस्तों यह क्लास वन शॉट है। UPPSC के प्रीलिम्स के पहले जो थ्योरी है वह आपको पढ़ाई जा रही है। अगली बार जब मैं आपके समक्ष आऊंगा तब एमसीक्यूज लेके आऊंगा प्रीवियस ईयर के, और उससे अगली बार जब मैं आपके समक्ष आऊंगा मतलब सात दस दिन के गैप से, तब वापस मैं आपके सामने जो है मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस लेके आऊंगा इन्हीं टॉपिक्स पे। I hope आप सभी लोग इसी तरह जो है क्लास को अपना स्नेह और इस चैनल को अपना स्नेह देते रहेंगे। और यह चैनल की तरफ से एक कहीं ना कहीं जो है कमिटमेंट आपके लिए, अ, अ, गुड इंटेंशन के साथ में है कि हम श्रेष्ठ कंटेंट कम से कम पॉइंट में और कम से कम जो है स-, समय के दौरान आपको देने की कोशिश करेंगे। बस आप कंसिस्टेंट रहिएगा। जिंदगी में अगर आप कंसिस्टेंट हो तो सब कुछ पाया जा सकता है। और रणछोड़ दास बाबा तो कह चुके हैं ज्ञान चारों तरफ चारों दिशाओं में है, जहां से मिले बटोर लो, फ्री में मिले बटोर लो, यूट्यूब से मिले बटोर लो, जे जे सर से बटोर लो, दीपक सर से भी बटोर लो, पर उसको रिवाइज करो, उसको प्रैक्टिस करो, क्योंकि ज्ञान का होना मात्र सब कुछ नहीं, ज्ञान का प्रयोग भी करना आना चाहिए। It's not about having the knowledge, rather it is about using the knowledge. तो नॉलेज को यूज करने के लिए कलम को प्रैक्टिस पे लेके आ जाओ भैया। सर यह भी हम लोग याद रख सकते हैं। So in the upper atmosphere we are having the ozone layer and what happened? लगभग हम लोग यहां पे बात कर रहे हैं 1970s, 1960s की, और 1970s और 60s के अंतर्गत हमने ये देखने की कोशिश की कि पश्चिमी देश जो हैं वो कहीं ना कहीं चिंतित हो जाते हैं। They are getting terrified because इस अपर एटमॉस्फेयर में एंटार्क्टिका के आसपास में, एंटार्क्टिका के आसपास में एक होल पाया जाता है, एक होल पाया जाता है, and through which ozone layer को बाईपास करते हुए अल्ट्रावायलेट रेज अर्थ तक पहुंच रही थी। और यह होल जो है धीरे-धीरे बड़ा होता जा रहा था and the people were worried about it, है ना। जनता जो है इसके लिए परेशान थी, प्रशासन इसके लिए प्रश-, परेशान था। तो फिर हमने क्या करने की कोशिश की, हमने कहा कि सर ये होल क्यों रहा है, रिसर्च करो। फिर हम कहते हैं कि सर अपर एटमॉस्फेयर में क्लोरीन के फ्री रेडिकल्स अवेलेबल होते हैं। ये क्लोरीन के फ्री रेडिकल्स क्या करते हैं कि दो ओजोन के मॉलिक्यूल्स को ब्रेक कर देते हैं तीन ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स के अंदर। तो ऑक्सीजन तो बेसिकली अल्ट्रावायलेट रेज पराबैंगनी किरणों को नहीं रोक पाती है। अतएव क्या होता है कि यहां पे धीरे-धीरे जो हम कहते हैं ना होल, ये कोई खड्डा नहीं है, यहां पे बेसिकली क्या है कि जो लेयर यहां पे बेसिकली मोटी थी वो थोड़ी सी पतली हो जाती है क्लोरीन मॉलिक्यूल्स फ्री रेडिकल्स के कारण। तो बोला ये सर फ्री रेडिकल ये क्लोरीन भेरा भेजा किसने? अमेरिका ने, रशिया ने, चाइना ने, इंडिया ने? बोला नहीं सर, ये आम मात्र आदमी ने भेजा है, नॉर्मल ह्यूमन बींग्स ने भेजा है अपनी एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटी से। कैसे सर? घर को कलर करते हो, उसके अंदर कहीं ना कहीं केमिकल्स होते हैं, उसमें कहीं ना कहीं क्या मिलते हैं आपके पास में, you are having the chlorofluorocarbon. क्या होता है? क्लोरो फ्लोरो Carbons. और ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसीज होते हैं हमारी एसीज में, हमारे रेफ्रिजरेटर्स में, हमारे कूलेंट्स में, हमारे कहीं ना कहीं लुब्रिकेंट्स में, हमारे पेंट्स में मिलते हैं सर। तो बोले उस वक्त तो 1960s, 1780s के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन अपनी पीक पे था वेस्टर्न कंट्रीज में। बोले सर इसके बिना तो कोई काम ही नहीं चल सकता हमारे यहाँ पे, यहाँ तो ये चीज होनी ही है, चा-, चाइना विरोध कर रहा, अमेरिका विरोध कर रहा। तो बोला फिर भी सर कम तो करो, कि ओके कम करेंगे। तो जहाँ हम 100% यूज कर रहे थे वहाँ पे हम लोगों ने इसको यूज करना शुरू किया 20% 25%, ठीक है सर कम किया। पर इसको कम करने के पश्चात भी हम देख रहे हैं कि सर यह होल जो है और बड़ा होता जा रहा है। अभी तक इसकी जो कहीं ना कहीं रिपेयरिंग होनी थी वो रिपेयरिंग उतनी नहीं हो पाई। फिर रिसर्च की गई, we start, हाँ we started researching on that as well. Then when we started researching on that, what happens is हमने प्राप्त किया सर ये सीएफसी के अलावा एचएफसीज नाम का एक और मॉलिक्यूल होता है, इसको कहते हैं हाइड्रो, हाइड्रोफ्लोरो कार्बन्स, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। तो मतलब खाली क्लोरीन ही नहीं, यहाँ पे फ्लोरीन के भी मॉलिक्यूल्स होते हैं जो रेस्पॉन्सिबल है इस ओजोन को ऑक्सीजन में ब्रेक करने के लिए। तो बोला कि any molecule that is having any substance, any chemical that is having HFCs, ban it, reduce it, regulate it. तो कंट्रीज ने कानून बनाए और उसके ऊपर बेसिकली रूल रेगुलेशन बनाए कि सीएफसीज एसएफसीज को धीरे-धीरे फेज आउट करना है। शुरुआत में सीएफसीज पे कानून बनाए, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल एक शहर का नाम है कनाडा के अंतर्गत, और धीरे-धीरे पता चला कि सर सीएफसीज ही कल्प्रिट नहीं है, there is also a villain called HFC, hydrochloro, hydrofluorocarbon है, यह भी इसके ऊपर, यह भी इसके ऊपर कहीं ना कहीं जो है इल इफेक्ट्स दिखा रहा है Harshita, there are negative effects on that. बोले इसको भी बैन करो, इसको भी बैन करो। तो हमने अपनी लिस्ट को अपडेट कर दी और यहाँ पे जो अपडेशन आया उसको बोल दिया केगाली एग्रीमेंट। तो अगर आपके पास में केगाली एग्रीमेंट पूछा जाएगा तो you will be able to tell it कि सर हमने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में यहाँ पे एचएफसीज को ऐड किया कि we need to phase it out, we need to reduce its usage, we need to regulate it at the government level, at the industrial level, right. I hope this point is clear, ठीक है ना। या सभी लोग फेलो टीचर्स के लिए हमेशा रेस्पेक्ट बनाए रखेंगे। आपका ओपिनियन हमेशा व्यक्तिगत होता है और फ्यूचर ब्यूरोक्रेट कभी भी अपना ओपिनियन पब्लिकली नहीं देते हैं। You are not having the fundamental rights, you must be knowing about it, right. तो आपको कभी भी किसी दूसरे टीचर के बारे में इस चैट में आके कमेंट नहीं करना है। एवरी टीचर is unique, मैं हमेशा कहता हूँ, और हर टीचर अपने आप में श्रेष्ठ है, इसी कारण कहीं ना कहीं वो आपके सामने इस प्लेटफॉर्म पे है, right. Thank you, thank you, thank you. चलो welcome Swati, how are you, welcome. तो साउथ से भी हमारे पास में स्टूडेंट है and that is commendable. Let's welcome our brothers and sisters from every parts and nooks and corners of our country. Uh, rather, I'll say even the beyond the borders, even the frontiers as well. Right. Moving forward, moving forward, तो आपको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पता है, केगाली एग्रीमेंट पता है, and that's why you're getting smarter and smarter class by class, right? So गैसेस कौन कौन सी? Nitrogen 78, oxygen 21, argon 9 and then 0.033 carbon dioxide sir and ma'am. Ozone जो है अपर लेयर में 25 किलोमीटर की हाइट्स पे पाया जाता है and then we are finding it out कि यह सोलार रेडिएशन अल्ट्रावायलेट रेज को स्टॉप करता है। Then we went ahead, banned CFCs. Then we went ahead and banned HFCs as well. I hope this point is quite clear to all of you. Right, right. बिल्कुल खाना बनाते हुए देखो, कोई काम करते हुए देखो, पर पढ़ते रहो। कहते हैं ना कि जो भी हो जीवन में, पर आंख के सामने हो मधुशाला। तो अपना लक्ष्य, अपना टारगेट हमेशा आंखों के सामने बनाए रखो दोस्तों। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट नेचुरल भी होता है, वो हमारे पृथ्वी के एटमॉस्फेयर को क्या रखता है, हीटेड रखता है। But you always maintain that sometime artificially what we do, intentionally, unintentionally, for the industrial usage and some personal usage, we emit some exhausts through burning the fossil fuels from the car, from the trucks, from the buses, from the jets, and we are increasing again and again the methane, CO2 and the other, other greenhouse effect causing gases, and they are increasing the atmospheric temperature. To control it, we are currently having the Paris Climate Agreement, and you all must be quite clear and versatile in expressing that in Hindi and English as uh, well, right? तो सोलार रेडिएशन होती है वो अर्थ के ऊपर आती है, कुछ रेडिएशन वापस यहाँ पे एमिट हो जाती हैं और कुछ जो है एटमॉस्फेयर में एब्जॉर्ब कर दी जाती है। And you must be knowing that atmosphere में इस रेडिएशन को, टेरेस्ट्रियल रेडिएशन को सूर्य से आई विकिरणें पृथ्वी एब्जॉर्ब करती है, पृथ्वी वापस कुछ विकिरणों को यहां पे उत्सर्जित करती है, इनको टेरेस्ट्रियल रेडिएशन कहते हैं, पार्थिव विकिरणें कहते हैं। And these terrestrial radiations are getting trapped by greenhouse gases, not only the greenhouse gases but also the water vapors. Yes, the water vapor is also one of the very important element to maintain the atmospheric heat, atmospheric temperature, to maintain the greenhouse effect as well, greenhouse effect as well. आप ये भी बता सकते हैं कि नहीं, I don't know why Varun sir का क्लास नहीं हो रहा है, but let's put a dot to that, let's put a dot to that, let us all focus on the learning, let us all focus on learning, everyone. Yeah, need not worry about it. So हरित गृह गैसें कम करने के लिए कौन-कौन से समझौते हुए हैं आपके पास में? Kyoto protocol, when it was effective, year 2005, right? पहला चरण 5 से 12, दूसरा चरण 12 से 20, ठीक है ना। तत्पश्चात क्या हुआ आपके पास में? पेरिस एग्रीमेंट 2016 में अप्रूवल आया और यहां 2021 से लागू हुआ। अब ओजोन जो है सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती हैं। This absorbs the harmful UV rays coming from the sun. और आप देख सकते हैं अल्ट्रावायलेट रेज जो है वह ओजोन लेयर, ओजोन लेयर कहां है? यहां पे स्ट्रेटोस्फीयर में, ट्रोपोस्फीयर के ऊपर होता है स्ट्रेटोस्फीयर। यहां पे यूवीसी और यूवीबी को पार्शियली एब्जॉर्ब कर जाती है आपके पास में। यूवीए पृथ्वी तक पहुंचती है, it is not that that harmful, but UVA और यूवीबी को रोकना बहुत जरूरी है। It is highly necessary to stop it, and the ozone layer is the one protective layer which stops it. What if it reaches to the earth? अगर ये पृथ्वी तक पहुंचती है, there will be the skin cancers, है ना। प्लांट्स के ऊपर there will be the mutations, in the humans there will be mutations, there there will be mutations, जहां पे हम लोग कहीं ना कहीं डीएनए लेवल पे चेंजेस देखने की कोशिश करेंगे, डिजीज लेवल पे चेंजेस देखने की कोशिश करेंगे। चलो sir, I hope this point is quite clear to all of you. चलो, सो फॉलोइंग आपके पास में जो इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हुए हैं जहां पे हम ओजोन डिप्लीशन को रोकेंगे। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल सीएफसी को कम करने के लिए बात करता है, 1987 में यह इफेक्ट में आया था। बाद में होता है किगाली एग्रीमेंट, ये कब आया आपके पास में? यह 2019 में आता है सर, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन गैस को कम करने के लिए। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में यहाँ पे अमेंडमेंट करता है और यहाँ पे सीएफसी के साथ एचएफसी गैस को भी जोड़ा जाता है, है ना। एचएफसी जो, जो है वो ओजोन को नुकसान नहीं करती, परंतु कहीं ना कहीं ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाती है, ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाती है, और इसके कारण हमको ये बेसिक ज्ञान होना चाहिए, है ना। सो यहाँ पे वाटर वेपर है ना, जिसको हम लोग कहते हैं कि सर ऊपर जाके कहीं ना कहीं ये क्लाउड फॉर्मेशन करती हैं, यह कहीं ना कहीं क्लाउड फॉर्मेशन करती हैं, है ना, वाटर कंडेंस होकर के। These water vapours are also causing the green house effect, means they are also absorbing the terrestrial radiation. पार्थिव विकिरणों को यह भी बेसिकली क्या करती हैं, एब्जॉर्ब करती है। अच्छा, मेजोरिटी ऑफ द क्लाउड्स कहां मिलते हैं हमको? ट्रोपोस्फीयर में मिलते हैं, हमको क्षोभ मंडल में मिलते हैं। Lower atmosphere having the majority of the clouds, right? So lower layers are having the majority of the water vapor. Vapors condenses and form the cloud, and more condensation results into the rain. और बादल बनने से ही वर्षा होती है। याद रखना है, जब भी बादल होंगे हीट एब्जॉर्ब करेंगे, जब भी वाटर वेपर होगी हीट एब्जॉर्ब करेगी, and it will cause greenhouse effect, it will cause greenhouse impact, right? I hope this points are clear to all of you. चलिए, So the most of the water vapor is found in the lowermost layer of the atmosphere. The water vapors has the greenhouse effects as well, and the clouds are formed by the condensation of the water vapor. आपको ये सारी चीजें बहुत ही बेसिक है, and I hope you know about it. I hope you know about it. Right, right, right. So you are having both Hindi and English over here. You will be getting the PDFs as well. So the focus, sole point here is to understand. To developing the understanding is the sole purpose. यहाँ पे समझ को विकसित करना ही हमारा मूल लक्ष्य होना चाहिए दोस्तों, ठीक है ना। और जब भी यहाँ पे कंडेंसेशन होगा क्लाउड्स के अंदर, when the clouds के अंदर rain drops are getting condensed, they will be forming the precipitation, they will be causing the Rains, they will be causing the rains as well. So evaporation, water vapor forming the clouds, clouds more condensation forming the forming the rain precipitation. Water cycle it is. <clears throat> Acha, we have done with the gases, we have done with the water vapor, right? Gas और जलवाष्प दो चीज हम समझ चुके हैं। अब हम बात कर रहे हैं the third element of our atmosphere, the dust. The dust. Let us understand this point. Sir, dust particles कहां होते हैं? ऑब्वियसली जैसे जैसे एटमॉस्फेयर में ऊपर जाता हूं आसमान खुला और साफ दिखाई देता है, बट निचली लेयर के ऊपर लोअर एटमॉस्फेयर में I will be finding the more and more amount of the dust. Where you and I are walking, we are playing the football, we are playing the cricket, we are driving the cars, we are doing the agriculture, we are doing the tillage, we are doing the building activities, construction activities. There we'll find the more and more number of the dust. What is the importance of the dust in our atmosphere? They are causing the scattering. Scattering of the what? The sunlight, right? The sunlight. They are striking the sunlight on the dust molecule and they are scattering. सूर्य की किरणें जो हैं इन्हीं धूल के कणों पे गिरती हैं और उस प्रकाश को प्रकीर्णन कर देती हैं। अपार्ट फ्रॉम इट, यही डस्ट मॉलिक्यूल्स जो होते हैं, around that dust molecules the other water vapour molecule will condense. तो वाटर वेपर कोई हवा में ऐसी झूलती झूलती कहीं कंडेंस नहीं हो जाती है। वाटर वेपर बनने के लिए क्या चाहिए होगा कि जो एच टू ओ गैस के रूप में है उसको कोई डस्ट का मॉलिक्यूल चाहिए होगा। That H two O molecule in the water vapour, वो उस डस्ट के मॉलिक्यूल के चारों तरफ कंडेंस होती है। तो जो भी बारिश होती है ना, वो कहीं ना कहीं आपके पास में धूल का कण लिए होती है, वो डस्ट पार्टिकल के चारों तरफ होती है, जिसको हम हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस कहते हैं, आर्द्रताग्राही केंद्र कहते हैं, आर्द्रताग्राही केंद्र भी कहते हैं। I hope this is, uh, clear, है ना। तो यहां पे धूल के कण से क्या क्या होगा? स्कैटरिंग होगी, कंडेंसेशन होगा, कंडेंसेशन हुआ, water vapour turning into the water droplet, और यहां पे वर्षा भी हो सकती है। Cloud formation and the rain is just due to the dust. अगर ये डस्ट ना होती, there will be no clouds, there will be no condensation, there will be no rain at all, है ना। तो क्या डस्ट होना जरूरी है? क्या धूल होना जरूरी है? यस, धूल होना जरूरी है श्रीमान। तो the most of the dust particles were found in the lowermost layer, they are scattering the solar radiation, और उसके कारण जो है हमको आकाश का रंग नजर आता है। Suppose different types of the colors you are able to see in the sky, morning red, orange, yellow, blue, sometimes different black. Why you are able to see? Just because of the scattering of the sunlight due to this dust particles, है ना। क्या ये पॉइंटर्स क्लियर होते जा रहे हैं हमारे? I want to hear back from all of you guys. Let's, uh, hear it from you in the form of comments. Let's hear it from you in form of comments, everyone. <coughs> Yes. Yeah. आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
तो यहाँ पे ये सारी चीजें। तो यहाँ पे जब मैं सनसेट के ऊपर होता हूँ तो एटमॉस्फेयर में क्या होता है, आपके पास में ज्यादा से ज्यादा स्कैटरिंग होती है, क्योंकि सूरज क्या होता है, sun at the sunrise it is at the at the horizon, at the horizon, sun again at sunset it is at the horizon. सूर्य क्षितिज पे होता है, तो जब क्षितिज पे होता है तो ज्यादा से ज्यादा बेसिकली क्या सनलाइट को एटमॉस्फेयर क्रॉस करना होगा, and there will be more and more, there will be more and more scattering, और इस स्कैटरिंग के कारण क्या होगा, रेडिश कलर दिखाई देगा। दोपहर के टाइम क्या होगा, sun is overhead, sun is overhead, तो इसको कम डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ रहा है, sun is overhead, it is having less distance to travel. अतएव क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे कम एटमॉस्फेयर में कम धूल के कण, कम यहाँ पे स्कैटरिंग होगी, तो आकाश नीला दिखाई देता है, आकाश सफेद दिखाई देता है। तो सुबह का आकाश लाल ऑरेंज कलर का, शाम का आकाश जो है, दोपहर का आकाश जो है बेसिकली हमको सफेद या नीले कलर का दिखाई देता है, just because of the scattering of the particle, scattering of the particles. So the process of the condensation takes place around the dust particles. अगर dust particles नहीं हो तो कोई वाटर वेपर उसके चारों तरफ कंडेंसी नहीं होगी, ना ही वाटर ड्रॉपलेट बनेगी, ना ही रेन होगी और ना ही क्लाउड होगा। तो ये सारी चीजें नहीं होगी अगर यह डस्ट पार्टिकल नहीं होगा। अब पता चला तुमको धूल के कण कितने जरूरी है हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर, है ना, बहुत जरूरी है। अतः धूल के कणों के द्वारा उनको आर्द्रता ग्राही केंद्र कहते हैं, क्योंकि इसी धूल के कण ने आर्द्रता को, मॉइस्चर को कहीं न कहीं कंडेंसेशन के लिए एक सरफेस दी। ऊपर कौन सा सरफेस है? आपकी गाड़ी पे कभी न कभी आपने देखा होगा ओस की बूंदें जम जाती है, घरों की दीवार पे कहीं आपके चप्पल जूते बाहर पड़े रहते हैं ना सर्दियों में, तो वहाँ ओस की बूंदें जम जाती है उसके ऊपर। पर कभी आपने ये चीज देखी कि सर एटमॉस्फेयर में कैसे जम रही होगी? एटमॉस्फेयर में भी तो कोई सरफेस चाहिए होगी, कोई मॉलिक्यूल चाहिए होगा जिस पे कंडेंसेशन हो। तो संघनन के लिए एक सरफेस अवेलेबल होना जरूरी है, उसी पे तो बेसिकली वाटर मॉलिक्यूल जुड़ेगा। राइट और रॉन्ग? राइट और wrong? Yes, this point has to be understood by all of you, है ना। तो कंडेंसेशन एक एरोसोल एक डस्ट पार्टिकल के चारों तरफ होगा, जैसे जैसे कंडेंसेशन होगा वाटर मॉलिक्यूल्स बड़ा होता जाएगा, ड्रॉपलेट बड़ी होगी, लार्जर इनफ, ग्रेविटी के अंदर रेन की फॉर्मेट में गिर जाएगा। ये कण बादल का निर्माण करते हैं और वर्षा के लिए आवश्यक होते हैं। If there will be no dust particle, no hygroscopic, no hygroscopic nucleus, there will be no rain at all. Sir इंद्रधनुष का निर्माण प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है, बिल्कुल Ashok, yes you are right. Sir NCERT का नेक्स्ट वीडियो बनाए। <laughs> यार टाइम बहुत ही कम मिल रहा है अभी, है ना, बहुत ही कम टाइम मिल रहा है आ, क्लास के अंदर, बेसिकली टाइम निकाला जाएगा। अब मैं सोच रहा हूं संडे को क्यों ना एक लाइव सेशन ले ले तुम्हारे एनसीईआरटी का, है संडे को एक लाइव सेशन ले लेते हैं। छठी और सातवीं की पॉलिटी हो चुकी है, आठवीं की पॉलिटी हमको करवानी है, क्यों ना हम इसका एक नोट्स की फॉर्मेट में, इसी नोट्स की फॉर्मेट में एक लाइव सेशन ले ले, क्या बोलते हो सभी लोग, क्या बोलती जनता, पॉलिटी का ले लें एक बार, हम्म चलो सर ये भी हो जाएगा, नेक्स्ट वीडियो एनसीईआरटी का आ जाएगा आपको, तथास्तु। <laughs> अब आते हैं जो मुद्दे की बात हम कर रहे थे। हम किस मुद्दे की बात कर रहे थे कि सर पृथ्वी के चारों तरफ जो है यहाँ पे एटमॉस्फेरिक लेयर होती है, वायुमंडल होता है, ठीक है सर, यहाँ पे ग्रेविटी के कारण होता है, गैस डस्ट पार्टिकल और वाटर वेपर होती है, ठीक है सर। आइए इन लेयर्स को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे नीचे ट्रोपोस्फेयर, फिर स्ट्रेटो, फिर मीजो और फिर थर्मोस्फेयर। हम यहाँ पे क्षोभ, समताप, मध्य और तापमंडल की बात करेंगे। तापमंडल वापस जो है एक्सोस्फेयर, आयनोस्फेयर, मतलब आयन मंडल और बहिर्मंडल में टूट जाएगा। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं हम देखने की कोशिश करेंगे आपके पास में कि जैसे जैसे सबसे नीचे वाली लेयर ट्रोपोस्फेयर जो है वो 10 किलोमीटर की हाइट यहाँ पे क्षोभ सीमा के आसपास में है, है ना, हाँ क्षोभ सीमा को भी आप लोग जान सकते हैं आपके पास में, ठीक है। फिर आपके पास में लेयर ऑफ द एटमॉस्फेयर, सबसे नीचे है ट्रोपोस्फेयर, फिर है स्ट्रेटो, फिर है मीजो, फिर है थर्मो, फिर है एक्सो। हाइट आपको याद रखनी है 12, 50, 90, 800 एंड 3000 किलोमीटर्स अराउंड, 3000 किलोमीटर्स अराउंड। <clears throat> पहले एनसीईआरटी कहां पढ़ाई है? पहले हमने जो एनसीईआरटी कराई है वो कराई है पीएससी वाला चैनल। अब क्योंकि पहले बीपीएससी और UPPSC एक ही था, है ना, तो हमारा पीएससी वाला चैनल था। अब हमने क्या कर दिया, यूपी के लिए अलग चैनल है, बिहार के लिए अलग चैनल है। तो उसी चैनल पे एनसीईआरटी सीरीज चल रही है हमारी, इसी चैनल पे, उसी चैनल पे बिहार की, आ, बिहार के चैनल पे एनसीईआरटी सीरीज चल रही है। आज भी मैडम की एक एनसीईआरटी आई है दिव्या मैम की, उसको भी आप देख सकते हैं। ज्योग्राफी मैडम ने वहां पे सातवीं क्लास की, आठवीं क्लास की कंप्लीट कराई है, गो एंड वॉच इट, है ना। And then we will move ahead, है ना। तो हम भी धीरे धीरे पॉलिटी के अंदर भी आगे बढ़ते चलेंगे। You just search PSC वाला, बीपीएससी वाला, you will have it, okay भाई। चलो, पर इस क्लास के पश्चात, अभी बीच में नहीं, अभी बीच में कुछ भी नहीं करने का है भैया, अभी बीच में कुछ भी नहीं छेड़ने का है क्लास का फ्लो। तो ट्रोपोस्फेयर जो है ना, वह अर्थ की सरफेस से वो इक्वेटर के आसपास तो होता है 18 किलोमीटर की हाइट तक, 18 किलोमीटर की हाइट तक, और पोल्स पे होता है 8 किलोमीटर की हाइट तक। मतलब यहां 18 है और यहां मात्र 8 है। तो इक्वेटर पर आते आते यह ज्यादा हाइट तक है, और यहां पे पोल्स तक आते आते वापस 8 किलोमीटर की हाइट पे, मतलब इक्वेटर पे बहुत ज्यादा है और पोल्स पे कम ऊंचाई पे है, है ना। और इसकी जो अपर मोस्ट लेयर होगी इसको हम ट्रोपोपॉज कहेंगे, है ना, क्षोभ मंडल, क्षोभ सीमा। अच्छा, इक्वेटर पे ज्यादा है क्योंकि इक्वेटर पे हीट ज्यादा है, गर्मी ज्यादा है, और टेम्परेचर ज्यादा होने के कारण क्या होगा, यहां लो प्रेशर क्रिएट होगा, और लो प्रेशर में हवाएं क्या करती हैं, ऊपर की तरफ उठती हैं। तो यहां संवहन पवनों के कारण, वायु के संवहन के कारण, कन्वेक्शन ऑफ द एयर के कारण अपर जो लिमिट है ट्रोपोपॉज की वो 18 किलोमीटर तक हो जाती है। अपर लिमिट कहां हो जाती है अमन भाई? 18 किलोमीटर तक हो जाती है। जबकि यहां पे क्या होगा, हाई प्रेशर होगा, पोल्स के ऊपर क्या है, हाई प्रेशर है, और पोल्स पे है कोई कन्वेक्शन नहीं है। पोल्स पे तो हवाएं क्या है, दे आर पाइलिंग डाउन, है ना। नॉर्थ पोल पे, साउथ पोल पे तो हवाओं का अवतलन हो रहा होता है।
टेम्परेचर कम होता है, अतएव यहाँ पे कम कन्वेक्शन के कारण कम हाइट तक होगा आपका ट्रोपोस्फेयर। तो यहाँ पे ट्रोपोपॉज जो अपर मोस्ट लिमिट होगी, जिसको हम क्षोभ सीमा भी कहेंगे, वो 8 किलोमीटर तक की होगी। अब आपके एग्जाम में पूछा गया कहीं 18 कहीं 8, मेरे को बताओ औसत दूरी क्या, तो आप इसको कुछ बुक्स में लिखा हुआ है 13 किलोमीटर, और बीपीएससी ने भी इसी को सत्य माना है, इसी को सही माना है। तो आप क्या स्टेटमेंट देने वाले हैं कि सर ट्रोपोस्फेयर की इक्वेटर पे हाइट है 18 किलोमीटर तक, ध्रुवों पे हाइट है 8 किलोमीटर तक। Equator just because of the lower pressure, convection of the air, hence there will be the higher height of the tropopause. At the same time, the at the poles, यहाँ पे airs are descending and hence there will be the lower the height of the troposphere. Points are clear, Rashmi? These are the very important points. This should be clear. और average height height क्या होगी? The average height will be the 13 kilometer, accepted by the commission himself, right? अच्छा, <clears throat> यह याद रख सकते हैं। अच्छा, one more point, that is the lapse rate. That is the lapse rate, सामान्य तापमान पतन। पतन मतलब lapse means to reduce. Temperature is being reduced with the increasing height. जैसे जैसे मैं ऊंचाई में ऊपर जा रहा हूं, I am going 1 kilometre higher in the atmosphere, 1 kilometre, there will be 6.5 degree Celsius lower the temperature. तो 1 किलोमीटर की ऊंचाई पे जाने पे 6.5 डिग्री सेल्सियस तापमान में कमी आ जाएगी। 6.5 डिग्री सेल्सियस तापमान में कमी देखने को मिलेगी, है ना। इसको मैं क्या कह सकता हूं कि सर 165 मीटर की ऊंचाई पे 1 डिग्री सेल्सियस तापमान कम हो जाएगा, 165 मीटर पे 1 डिग्री कम हो जाएगा। इसको लैप्स रेट कहा जाता है, लैप्स रेट कहा जाता है। क्यों? बिकॉज गर्म कौन है? Earth. The heat is there on the earth, right? So the earth is also radiating the heat, radiating the heat, and this heat is given to this air, है ना। तो the lower atmosphere will be, will be warmer. The more I go in the altitude, the more I go at the height, the less heat will be there. So the temperature is higher in the lower atmosphere. As I go at the higher and higher altitude, what will happen? The temperature will be reduced, right? As I go into the lower atmosphere, the temperature will be increased. I hope this point is quite clear to you. I hope this point is clear. Uh, uh, sir, इसका टेलीग्राम आईडी क्या है? टेलीग्राम आईडी, uh, I guess आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम्म, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, need not worry about it. तो लैप्स रेट आप याद रख सकते हैं, और ये डेटा आपको कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि कितनी ऊंचाई पे कितना तापमान घटेगा। 1 किलोमीटर पे 6.5, इसको मैं कह सकता हूं कि 165 मीटर पे 1 डिग्री कम होगा आपके पास में। तो ट्रोपोस्फेयर में देखो तापमान जो है वो बेसिकली गिरता है, गिरता है, और यहां 10 12 15 किलोमीटर के हाइट तक जाते जाते तापमान इवन माइनस तक आ जाता है। You see that even in the minus the temperature reduces. So इक्वेटोरियल रीजन में ट्रोपोस्फेयर का हाइट 16 से 18 किलोमीटर के आसपास में, ध्रुवीय क्षेत्रों में हाइट 8 किलोमीटर के आसपास में है। और आपको यह जानने की कोशिश करनी है अब दोस्तों कि विषुवत रेखीय क्षेत्र में वायु का संवहन कन्वेक्शन होता है, इसलिए क्षोभमंडल की ऊंचाई अधिक है, और ध्रुवीय क्षेत्रों में अवतलन होता है, piling down of the air, descending air है, अतएव यहां पे क्या है, हाइट कम होती है। और यहां पे वेदर फिनोमिना ट्रोपोस्फेयर में होंगे, जितनी भी वाटर वेपर, जितना भी कंडेंसेशन, जितना भी क्लाउड फॉर्मेशन, जितनी भी विंड्स बहनी है, जितना भी यहां पे बारिश होनी है, जितना भी तूफान आना है, जितना भी कोरियोलिस फोर्स लगना है, सब कहां होगा अमन, सबका सब अशोक भैया हमारे इसी ट्रोपोस्फेयर, इसी क्षोभमंडल में होने वाला है। Are we clear on that? Are we clear on that? Yeah. So सौर विकिरणों का सर्वाधिक प्रकीर्णन इसी परत में होता है। The most of the scattering of the solar radiation takes place in this air only, because the more and more number of the dust is here, the more and more number of the water vapor is there, right? Hence most of the weather phenomena will occur in this layer only, that is the troposphere, the very first layer, the very lower sphere. In this layer, within increasing height, temperature will decrease. ऊंचाई के साथ-साथ तापमान गिरेगा और एक निश्चित दर पे गिरेगा, इसे तापमान द, पतन दर कहते हैं, नॉर्मल टेम्परेचर लैप्स रेट के नाम से जाना जाता है, राइट। तो you can write at the height of 1 kilometer temperature will be reduced by the 6.5 degree Celsius. At the height of 165 meter temperature will be reduced 1 degree Celsius. तो यहां पे इसको लैप्स रेट बताया गया है। We are calling it as the left, या राइट। नीड नॉट वरी, सभी लोग कहीं न कहीं बिजी हो सकते हैं। मैं क्या कहता हूं, इसी तरीके से जब फॉर्म भरे जाते हैं ना, ऋत्विका, श्रुति, जब विकास फॉर्म भरे जाते हैं हमारे एग्जाम में लाखों की संख्या होती है, कुछ लोग प्री क्लियर कर पाते हैं, हाँ, कुछ लोग ही परीक्षा देने जाते हैं, फिर प्री, प्री बहुत ही कम लोग क्लियर कर पाते हैं, फिर मेंस बहुत ही कम लोग क्लियर कर पाते हैं, फिर इंटरव्यू और भी कम, और कुछ चंद जिनके अंदर इच्छा नहीं इच्छा शक्ति भी है, जिनमें विल पावर नहीं, विल, आ, विल नहीं विल पावर भी है, है ना, वही लोग जो हैं लास्ट में अपनी आइडेंटिटी बनाते हैं, पहचान बनाते हैं, है ना, कहीं ना कहीं कट ऑफ क्लियर कर जाते हैं। अदरवाइज होता वही है, सबके अंदर कहीं ना कहीं क्या एंथू है, पर उस एंथू के साथ कंसिस्टेंसी है क्या, उस एंथू के साथ कंसिस्टेंसी है क्या, वह बताने की कोशिश करो, है ना, यह बताने की कोशिश करो। तो वो एंथू तुम्हारे में मेंटेन होना है। एंथू के साथ साथ एंथू से भी बड़ी चीज क्या है पता है, कंसिस्टेंसी। इसीलिए कहा जाता है कि turtle, turtle and the rabbit, है ना, दो की रेट, कछुए की और खरगोश की race. The, the turtle walk slowly but consistently, but the rabbit will run run run, get tired and then relax. No, Don't be that rabbit, don't be the guy who lives in between, just be the consistent learner, right? Be mindful, be amendful in your methods, but never change your destiny, right? Always be very highly, highly, highly focused person on your goal. Hindi में इसको कहना चाहता हूं, तू तप करे, तू तप करे तो ऐसा कर परवान चढ़े तपस्या, तू तप करे तो ऐसा कर परवान चढ़े तपस्या, तेरी उपलब्धियों को देख मनुष्य तो क्या, देव भी करे ईर्ष्या, देव भी करे ईर्ष्या, देव भी करे ईर्ष्या। जब मैं देव की बात कर रहा हूं, I am not talking about the god Brahma Vishnu Mahesh, उनके अंदर कभी ईर्ष्या नहीं होती है। मैं गॉड्स की बात कर रहा हूं उन लोगों की जो कहीं ना कहीं आपके पास में डेमी गॉड्स बने बैठे हैं, इन समाज के अंदर उन ऊंचाइयों पे बने बैठे हैं, उन तक जाके उनको जवाब देना है, सिस्टम में घुस के सिस्टम को चेंज करना है। And that's where you will come in. That's where the student in you, the aspirant in you should be very highly focused and adamant toward his and her goal. And you should never refrain from challenging yourself, going to the limits, push yourself to the limit, है ना? जो भीतर गया वही तो तर गया। So go within, don't go outside, right? Let's move ahead, let's move ahead. यह सबसे शक्तिशाली जो आपका वेपन है, ये सब सबसे शक्तिशाली जो आपका वेपन है, इस वेपन को सबसे ज्यादा जो है बेस्ट वे में यूज कर पाएगा वही अंत में जो है जंग जीत के आएगा, है ना? Everyone in Mahabharata has the bow and the arrow, but very few could use it effectively, and they were the victorious Pandavas, right? They always, always be highly agile, always have the best of the hustle and take the best out of the hustle, right? Moving forward, the next layer, stratosphere. Stratosphere. And why stratosphere we are talking about, sir and ma'am? Because it is the more higher in the height. यहां पे क्या होगा? क्षोभ सीमा याद करने की कोशिश करो। At the equator 18 kilometer height, at the poles 8 kilometer the height. This is the, this is the limit of the tropopause, troposphere called the tropopause. क्षोभ सीमा। अपर, अपर देन दिस, इसके ऊपर जो है प्लेन्स चलेंगे हमारे स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल में। इसी के अंदर कहीं ना कहीं 25 किलोमीटर की हाइट के ऊपर क्या मिलेगा? ओजोन लेयर। ओजोन लेयर जिसके बारे में हमने अभी थोड़ी देर पहले बात करने की कोशिश की थी। 20 किलोमीटर से 40 किलोमीटर की एवरेज हाइट के ऊपर, 20 से 40 की एवरेज हाइट के ऊपर। और इसकी अपर हाइट क्या होगी आपके पास में? The upper height will be to the 50 kilometres from the tropopause. क्षोभ सीमा से समताप सीमा लगभग आपके पास में 50 किलोमीटर की हाइट के ऊपर होती है, है ना? 50 किलोमीटर की हाइट्स के ऊपर दोस्तों देखने को मिलेगी आपके पास में। यहां क्या होगा? यहां पे जो कमर्शियल फ्लाइट, कभी आप जो है उड़न खटोले में बैठेंगे तो आप कहां ट्रेवल करेंगे? बादलों से ऊपर, बादलों से ऊपर, ट्रोपोस्फेयर से ऊपर। You will be going into the, you will be going into the stratosphere, समताप मंडल। अच्छा, यहां पे बेसिकली आप क्या करने की कोशिश करेंगे, यहां पे कोई भी आपकी पैराबोलिक फ्लाइट्स हैं वो सारी इसमें होगी, सुपरसोनिक फ्लाइट्स हैं वो यहां होगी आपके पास में। कहीं ना कहीं जो बलून्स आपने देखा, अभी चाइना ने भेजे थे, तो चाइना, चाइना ने कभी अमेरिका के ऊपर बलून्स भेजे थे, आप देखो अमेरिका ने उसको उड़ा दिया मिसाइल से, आया था ना। वो बलून किस हाइट पे अमेरिका के ऊपर घूम रहा था, लगभग स्ट्रेटोस्फीयर में। <clears throat> मतलब 18 से लेकर के 50 किलोमीटर की हाइट के ऊपर था वो। वो कहीं ना कहीं जासूसी कर रहा था उसकी। क्या कर रहा था? जासूसी कर रहा था। चलो भैया, ठीक है, इन पॉइंट्स को भी हम लोग याद रख सकते हैं। तो पहला, पहला लेयर पता चला ट्रोपो, उसके बाद में हम लोग बात कर रहे हैं स्ट्रेटो की, स्ट्रेटोस्फीयर की बात कर रहे हैं, है ना। स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर बेसिकली क्या-क्या होता है हमारे पास में। सो, इस लेयर के अंदर क्या होगा आपके पास में, ट्रोपोस्फीयर के ऊपर 50 किलोमीटर की हाइट तक स्ट्रेटोस्फीयर होगा और यहां मौसम परिघटनाएं ना के बराबर होगी। मींस कोई भी प्रकार का क्लाउड नहीं होगा, कोई भी अपवर्ड मतलब आपके पास में कन्वेक्शन ऑफ द एयर यहां नहीं होगा, क्योंकि वो सिर्फ ट्रोपोपॉज तक ही होता है। ट्रोपोपॉज के बाद में हवाएं जो होती है नॉर्थ और साउथ पोल की तरफ बट जाती हैं आपके पास में। It is kind of a ceiling, है ना। बहुत ही कम हवाएं, बहुत ही कम गैसेस इसके ऊपर तक जा पाती हैं 50 किलोमीटर के ऊपर, तो मतलब इसी के नीचे रहेगी आपके पास में। सो, इस परत का उपयोग विमान उड़ने के लिए करते हैं, मतलब कोई वेदर फिनोमेना नहीं, कोई एटमॉस्फेरिक फिनोमेना नहीं, कोई वेदर फिनोमेना नहीं, कोई एटमॉस्फेरिक फिनोमेना यहां नहीं होने वाला है। This is used for the flight of the airplanes and this layer between is, uh, uh, लगभग एवरेज हाइट is 20 to 40 kilometre. यहां पे बीच में क्या पाया जाएगा? Ozone. So between the 40 to the 20 kilometre क्या मिल रहा है हमको? ओजोन लेयर मिल रहा है, ठीक है ना। सर आपने इतना अच्छे से सब समझाया है कि ऐसे ही लर्न हो गया है, रटना नहीं पड़ा। And this one shot is cherry on the top for us. Thank you. I hope आप सभी लोगों को मेरे एफर्ट जो हैं कहीं ना कहीं, अगर मैं एक मार्क्स बढ़ा पाया ना तुम्हारे लिए, तो मेरा यह टी शर्ट पहनना, यह टी शर्ट पहनना कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा, सफल हो जाएगा। अगर एक मार्क बढ़ा पाया तो। और आशा करता हूं एक नहीं उससे तो ज्यादा ही बढ़ा पाऊंगा। आपको आपके लक्ष्य की तरफ हर सेकंड यह वीडियो लेके जाएगा। बस मंजिल जो है हमेशा अपनी आंखों के सामने रखना दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम स्ट्रेटोस्फीयर से एक और ओजोन लेयर की हम बात कर दी, 20 से 40 किलोमीटर की हाइट तक है। तो देखो यह लगभग 20 किलोमीटर की तो इसकी क्या है, ओजोन लेयर की खुद की बेसिकली मोटाई है। तो हम ओजोन होल कह रहे हैं, मतलब इसकी क्या, इसकी मोटाई कम हो जाना, इसकी मोटाई कम हो जाने को हम ओजोन होल कहते हैं। मतलब ओजोन होल ये नहीं है कि सर इसके अंदर मुक्का मार दिया किसी ने, खड्डा हो गया, it is not that thing, है ना। यह वह चीज नहीं है करमवीर। इसको हम लोग पॉइंटर्स में याद रख सकते हैं। तो हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन कहां पे होगा आपके पास में, एट the height of 25 kilometre. इसीलिए अगर मेरे को जनरलाइज करना हो ना, अगर मेरे को जनरलाइज करना हो, ओजोन लेयर कहां, 25 किलोमीटर पे, पर खाली ये एक लेयर है क्या, कोई पॉइंट है क्या, है कोई बिंदु है? No, it is having 20 kilometre to 40 kilometre का बेसिकली पूरा का पूरा लेयर है। So the range of the layer itself is 20 kilometre. So 20 kilometre के हाइट तक पूरा ozone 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 around the globe. That is why it is a protective layer. इसको प्रोटेक्टिव लेयर भी कहा जाता है बच्चों। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करता है और ऊंचाई के साथ तापमान भी बढ़ेगा। अच्छा सोचो, कोई चीज अगर हीट को एब्जॉर्ब कर रही है, सोलर रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर रही है, क्या तापमान बढ़ेगा?
क्या तापमान बढ़ेगा? तो अभी क्या पढ़ा हमने कि जैसे जैसे ट्रोपोस्फेयर में ऊपर बढ़ रहा था तो टेम्परेचर कम हो रहा था, पर स्ट्रेटोस्फेयर में, स्ट्रेटोस्फेयर में क्या होगा? ओजोन लेयर है। क्या है? ओजोन लेयर। ओजोन लेयर क्या करती है? सन की सनरेज को एब्जॉर्ब करती है, अर्थ तक नहीं आने देती, मतलब ये हीट को एब्जॉर्ब कर देगी, यूवी रेज को एब्जॉर्ब करेगी। क्या यहां पे ऊंचाई के साथ टेम्परेचर बढ़ेगा? यस, ऊंचाई के साथ टेम्परेचर बढ़ने वाला है। With the height temperature will increase. क्यों? Because ozone layer is there stratosphere के अंदर 25 किलोमीटर हाइट के ऊपर, and this is absorbing the solar radiation, ultraviolet radiation, पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर रही है, तापमान अवशोषित कर रही है। जहां तापमान अवशोषित कर रही है, क्या तापमान बढ़ेगा? जी हाँ, तापमान बढ़ेगा। तो ozone is, uh, uh, absorb harmful UV rays और इसके कारण टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। सो स्ट्रेटोस्फेयर और मीजोस्फेयर के बीच में यह लोकेटेड होती है। समताप मंडल और मध्य मंडल के बीच समताप सीमा होती है, स्ट्रेटोपॉज, स्ट्रेटोपॉज की हम लोग बात कर रहे हैं। तो ओजोन परत पृथ्वी की सुरक्षा करती है। देखो ओजोन हम कहते हैं सर अगर ये 25 किलोमीटर की हाइट के ऊपर है, अपर एटमॉस्फेयर में है, good sir, very good sir, very good sir, मजे की बात है योगिता जी, है ना, विकास जी, बहुत ही शानदार चीज है। पर जहां हम और आप बैठे हुए हैं, जहां हम और आप बैठे हुए हैं, अगर इस लेयर के ऊपर मैं ओजोन को ले आता हूं तो क्या होगा? यह पॉल्यूटेंट है, यह हमारे लिए पॉल्यूटेंट है, हम सांस नहीं ले पाएंगे, आसपास की चीजें खराब हो जाएगी हमारे, है ना। इस चीज को याद रख सकते हैं। It is good in the stratosphere, but यहां पे अगर जहां पे हम लोग बैठे हैं, अगर यहां पे हुआ तो यही ओजोन लेयर जो है वो क्या करेगा? लोअर एटमॉस्फेयर में, ट्रोपोस्फेयर में, ग्राउंड लेयर ओजोन जो है वह ग्रीन हाउस गैस है और स्मोक फॉर्मेशन करता है। यह हमारी हेल्थ को, हमारे प्लेनेट को, दोनों को तबाह कर देगा, दोनों को तबाह कर देगा। तो ओजोन लेयर के बारे में समझा। ओजोन पॉल्यूटेंट है नीचे जहां हम खड़े हैं, पर अगर ऊपर आ गया तो यह हमारा क्या है? मसीहा है, जस्ट लाइक द बाहुबली। हाँ चलो, गोइंग अहेड, <clears throat> मीजोस्फेयर, ट्रोपो हो गया, स्ट्रेटो हो गया, मीजोस्फेयर की बात करते हैं। अब हम मीजोस्फेयर की बात करते हैं। सर मीजोस्फेयर मध्य मंडल, यह सबसे कोल्डेस्ट लेयर है, यह सबसे ठंडी लेयर है, क्योंकि मैंने बताया ऊंचाई के साथ साथ क्या होगा, हीट एब्जॉर्ब कम होगा, पृथ्वी से जैसे जैसे ऊंचा जा रहा हूं तापमान कम होगा मेरे पास में, हम्म, तापमान कम होगा। सर नंबर कम रहे हैं बच्चों का, सर प्लीज कंप्लीट कराइएगा सर। आप निश्चिंत रहे, नंबर चाहे शून्य भी हो जाएगा, पर आपको यहां पे मैराथन जो है वो कंप्लीट मिलेगा। ठीक है, पढ़ाई करो अच्छे से, फोकस नॉट ऑन नंबर। इसलिए कहता हूं कभी भी रिजल्ट पे ज्यादा फोकस मत करो, प्रोसेस में इन्वॉल्व हो जाओगे। प्यार मंजिल से नहीं इस रास्ते से है मेरे यार, हैं प्यार मंजिल से नहीं इस रास्ते से होना चाहिए, आपको भी, हमको भी, है ना, हर विद्यार्थी, हर टीचर को। अगर आप अपनी प्रोसेस में इन्वॉल्व अच्छे से होंगे तभी तो श्रेष्ठ रिजल्ट निकाल पाएंगे, है ना।
चलो आगे बढ़ते हैं, राइट। सो 50 किलोमीटर पे क्या है, स्ट्रेटोपॉज है, समताप सीमा आ गई। अब इस 80 किलोमीटर तक बेसिकली ये 30 किलोमीटर का जो है रेंज है, यह बेसिकली क्या है, कोल्डेस्ट लेयर है हमारे एटमॉस्फेयर की, मध्य सीमा इसको कहा जा सकता है। यहाँ पे मीटियोर्स और उल्कापिंड जो है घर्षण होने के कारण जलने लग जाते हैं। मीटियोर्स जो बाहर से आ रहे हैं उल्कापिंड, they all will be vanished, वो धीरे धीरे जल के खत्म हो जाएंगे। देखो मीटियोर शॉवर मीजोस्फीयर में मध्य मंडल के अंदर सबसे कोल्डेस्ट है। बाहर तापमान जो है माइनस में 50 डिग्री, माइनस में 100 डिग्री है, पर मीटियोर घर्षण के कारण जल रहे हैं, क्योंकि ऑक्सीजन प्रेजेंट है, घर्षण के कारण यहाँ पे आग लग जाती है। जो इतना बड़ा पिंड होता है वो जलते जलते लास्ट में इतना सा बचता है पृथ्वी तक गिनते गिरते, है ना, इसको याद रख सकते हैं। सो एटमॉस्फेरिक लेयर का यहाँ पे डायग्राम दे दिया। This layer is found between 50 to 80 kilometre. In this layer temperature decreases with the increase in the height. जैसे जैसे बेसिकली मैं क्या कर रहा हूं आपके पास में ऊंचाई पे जा रहा हूं, वापस कम हो रहा है। तो ट्रोपोस्फीयर में कम हो रहा था, जैसे ही मैं बेसिकली ओजोन के पास आया तो वापस बढ़ रहा था, फिर वापस मैं मीजोस्फीयर में आया तो वापस ऊंचाई के साथ कम हो रहा है। लैप्स रेट याद रखो, लैप्स रेट याद रखो आप लोग। तो इस परत में 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान कितना कम हो जाता है, minus hundred degree Celsius, minus hundred degree Celsius की बात हो जाती, इतना कम तापमान होता है सर यहां पे, है ना। और इस परतों में प्रवेश करते ही उल्का घर्षण के कारण जल जाती हैं और मध्य मंडल में तापमंडल के बीच मध्य सीमा होती है, between the mesosphere and thermosphere, यहां पे मीजोपॉज पाया जाता है, है ना। और यहां पे ये वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कहलाती है आपके पास में। मीटियर्स जो है वो अलग-अलग कलर के जलते हुए नजर आते हैं, क्यों? क्योंकि यह मैग्नीशियम होगा तो ब्लू, कैल्शियम होगा तो ये एक तरीके का इंडिगो कलर, नाइट्रोजन ऑक्सीजन जल करके बेसिकली रेडिश कलर, सोडियम जो है आपके ऑरेंज और रेड कलर देखेगा। तो मीटियर कभी भी जलता है आसमान में मीजोस्फीयर में तो अलग-अलग कलर दिखाई देते हैं, अलग-अलग कलर्स दिखाई देते हैं हमको दोस्तों। चलिए, तो अब सबसे ऊंचे ऊपर वाली लेयर क्या है आपके पास में? अभी पढ़ाई में मजा आ रहा है, रुको रुको, अभी मजा आएगा। देखो अभी यहां पे हम लोग बात कर चुके हैं कि सर अर्थ के 80 किलोमीटर ऊपर कहीं न कहीं हमारे पास में कौन सा है, थर्मोस्फीयर आ गया। अच्छा, इस थर्मोस्फीयर में क्या हो रहा है गुरुजी कि सर यहां पे सूर्य से आने वाले चार्ज पार्टिकल्स मिलेंगे। सूर्य से कई चार्ज पार्टिकल्स आ रहे हैं, है ना, धनायन, ऋणायन, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स, एटसेट्रा एटसेट्रा। और यह हमारे भी जो हैं कहीं न कहीं थर्मोस्फीयर 80 किलोमीटर की ऊंचाई पे आकर के एक पूरा जो भी पार्टिकल्स हैं उनको भी चार्ज कर देते हैं। तो पूरे charge particles positive negative positive negative का एक आयनोस्फीयर बन जाता है, आयन मंडल बन जाता है। इसमें सारे चार्ज पार्टिकल आवेशित कण होते हैं, आवेशित कण होते हैं। अच्छा, यहां पे धीरे धीरे ऊपर जा रहा हूं तो वायु की सांद्रता, वायु की कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाती है आपके पास में, यह चीज याद रखना।
अच्छा, जब यहाँ पे पूरा का पूरा आयनोस्फीयर है तो मैं पृथ्वी में एक जगह से अगर रेडियो एक्टिव, यहाँ पे क्या है, radio waves, radio wave, radio तरंगों को छोड़ता हूँ तो वो इस आयन मंडल में टकरा के वापस कहीं कहीं जाती है। तो मतलब मैं यहाँ से सेंड कर रहा हूँ तो यहाँ पे रिसीव हो पा रही है रेडियो वेव्स। तो आप जब पुलिस को वॉकी टॉकी की बात करने देखते हैं, आप जब आर्मी वालों को वॉकी टॉकी की बात करने देखते हैं, तो वो एक बंदा बोल रहा होता है, दूसरे को सुनाई दे रहा होता है। रेडियो कम्युनिकेशन कैसे हो पाया? इन्हीं के कारण। आपने मोबाइल टावर्स देखा होगा, वो भी बेसिकली कहीं ना कहीं रेडियो वेव्स के ऊपर ही डिपेंड हो जाता है, वो भी कहीं ना कहीं इसी के ऊपर ही डिपेंड हो जाता है। Radio waves are reflected back, है ना। तो अर्थ के कर्वेचर के बावजूद भी, पृथ्वी के कहीं ना कहीं गोल होने के बावजूद भी, यहाँ पे यह आयन मंडल के कारण कम्युनिकेशन संभव हो पाता है हमारे पास में। तो आयनोस्फीयर चार्ज पार्टिकल सूर्य से आए हुए चार्ज पार्टिकल से बनता है। वह यहाँ पे क्या हो सकता है आपके पास में, यह एब्जॉर्ब करता है। क्या एब्जॉर्ब करता है? यहाँ पे परावर्तित करता है, रिफ्लेक्ट बैक करता है रेडियो वेव्स को। अच्छा, ट्रोपो स्ट्रेटो मीजो पढ़ लिया। थर्मोस्फीयर में क्या पढ़ा कि सर नीचे क्या होते हैं, चार्ज पार्टिकल। यह चार्ज पार्टिकल्स क्या करते हैं सर, अर्थ से आए हुए रेडियो वेव्स को वापस नीचे की तरफ ट्रांसमिट कर देते हैं। वेरी गुड सर। तो अर्थ के कर्वेचर होने के बावजूद भी यह रेडियो वेव जो है आयन मंडल से टकरा करके कहीं भी पहुँच सकते हैं। हमारा यहाँ से कोई टेलीकम्युनिकेशन जो है वो बहुत दूर बैठा हुआ आदमी सुन पाता है, just because of this radio waves being transmitted back, है ना। यह चीज भी हम लोगों को याद रखनी है। और यहाँ पे अगर हम देखें पृथ्वी के चारों तरफ क्या है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है जिसको जियोमैग्नेटिक फील्ड भी हम लोग कह सकते हैं, है ना। यह चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड जो है ना बेटा, यहाँ पे बेसिकली क्या हो रहा है, सूर्य से आने वाले चार्ज पार्टिकल इस मैग्नेटिक फील्ड के चारों तरफ आने के, पृथ्वी के अंदर जाने की कोशिश करते हैं, बट चारों तरफ का मैग्नेटिक फील्ड अंदर एंटर नहीं होने देता है। जब इसको वो अंदर नहीं एंटर होने देता है तो क्या होगा, तो क्या होगा आपके पास में कि सर यहाँ मैग्नेटिक फील्ड सबसे कम कहाँ है, कि सर यहाँ पे हम लोग देखने की कोशिश करेंगे, यहाँ पे मैग्नेटिक कस्प पाया जाता है। तो चार्ज पार्टिकल जो होते हैं वो यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ में और नाइट्रोजन के साथ में क्या करते हैं, कोलाइड करते हैं। <clears throat> सन के चार्ज पार्टिकल हमारे अपर एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन नाइट्रोजन के साथ में कोलाइड करते हैं, और यहाँ से जैसे ही यहाँ पे चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रॉन्स कोलाइड करेंगे, यहाँ पे फोटॉन्स निकलेंगे। फोटॉन मतलब क्या हो गया, फोटॉन मतलब लाइट, प्रकाश। यहाँ पे कलरफुल राइट रंगीन प्रकाश निकलेगा और यही रंगीन प्रकाश को हम ऑरोरा कहते हैं। क्या कहते हैं? यही रंगीन प्रकाश को हम लोग ऑरोरा का नाम देते हैं, जिनको हम नदर्न लाइट्स का भी नाम देते हैं, जिनको हम नदर्न लाइट का भी नाम देते हैं। I hope this points are quite clear. Aurora यहाँ पे नॉर्थ पोल और साउथ पोल्स के आसपास में दिखेगा, सन के चार्ज पार्टिकल और ऑक्सीजन नाइट्रोजन का रिजल्टेंट होता है, राइट।
चलिए तो यहां से बेसिकली आप लोग ये सारी चीजें देख पा रहे हैं। सूर्य से आने वाले चार्ज पार्टिकल हमारे मैग्नेटिक फील्ड के नॉर्थ पोल और साउथ पोल के आसपास मैग्नेटिक कस्प में आकर के नाइट्रोजन और ऑक्सीजन से रिएक्ट करेंगे, इलेक्ट्रॉन इनसे रिएक्ट करेगा और फोटॉन्स जो हैं रिजल्ट में आएगा। तो हमको कहीं ना कहीं यहां पे क्या दिखेगा, ऑरोरा दिखने की कोशिश करेगा। पार्टिकल जो है एटमॉस्फेयर में कहीं ना कहीं वीकेस्ट है पोल्स के आसपास में, तो वह यहां पे चार्ज प्रोटॉन्स जो है इलेक्ट्रॉन्स के साथ में जुड़ करके मैग्नेटिक फील्ड के अंदर इंटरेक्शन करेंगे और लाइट का जनरेशन करेंगे, प्रकाश का जनरेशन करने वाले हैं। तो हमको सारी की सारी लेयर समझ में आई, we are able to understand all the layer, सारी परतें समझ में आई, tropo, strato, meso, thermo and exo. अब हमको ये पता चल गया कि सोलार विंड से चार्ज पार्टिकल्स आए, मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू वो बेसिकली कहां पे आ गए, यहां पे नॉर्दर्न कस्प के आसपास में आ गए और नॉर्थ पोल साउथ पोल पे ऑरोरा बनाते हैं, ऑरोरा बनाते हैं, है ना। चलो सर, यह पॉइंट याद रख सकते हैं हम लोग। तो ऑरोरा कुछ इस तरीके से नजर आता है, ऑरोरा कुछ इस तरीके से नजर आता है। ये सारे फोटॉन्स क्यों हैं, ये सारे फोटॉन्स क्या है आपके पास में, इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन नाइट्रोजन से रिएक्ट करके एक्साइटेड फॉर्मेट में फोटॉन्स बना रहे हैं और जो हो बेसिकली प्रकाश के रूप में हमको दिखता होता है नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे, नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे, ठीक है। सो यह परत 80 किलोमीटर से 10,000 किलोमीटर की ऊंचाई पे पाई जाती है और यहां पे द एटमॉस्फेयर <coughs> टेम्परेचर जो है वो धीरे धीरे बढ़ता है। क्यों? क्योंकि चार्ज पार्टिकल्स और चार्ज पार्टिकल्स क्या करते हैं, तापमान बढ़ाएंगे, तापमान बढ़ाएंगे। This layer is divided into the two layer, है ना। 80 से 640 किलोमीटर तक आयनोस्फीयर है और यह सूर्य के प्रकाश के आवेशित पार्टिकल्स के कारण बनते हैं, है ना, पैकेट्स ऑफ द फोटॉन्स, है ना। एनर्जी होगी आपके पास में, यहाँ पे चार्ज पार्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे। And this layer reflect the radio waves, और यहां पे बेसिकली जो है रेडियो वेव कम्युनिकेशन के अंतर्गत यूज की जा सकती हैं। और इलेक्ट्रॉन्स जो है आपके पास सूर्य से आ रहे हैं वह कहीं ना कहीं गैसेस से अपर लेयर के अंदर कहीं ना कहीं पोलर रीजन में इंटरेक्ट करेंगे और पोलर लाइट्स ऑरोरा का निर्माण करने वाले हैं अबव द पोलर रीजन। और जो फोटोन कलरफुल होने वाले हैं और यह पोलर रीजन में क्या बनाएंगे, ऑरोरा। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में तो ऑरोरा बोरियोलिस और सदर्न मतलब साउथ पोल के आसपास में ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस ये लोग फॉर्म करेंगे, ठीक है ना। ऑरोरा बोरियोलिस उत्तरी ध्रुव पे, ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस दक्षिणी ध्रुव के ऊपर। This point has to be clear. इनको नॉर्दर्न लाइट्स भी कहते हैं। जब सिलेक्शन हो जाए तो कभी जाना, देखना, समझना, बहुत ही इसमें आपको भी मजा आने वाला। This points are quite clear to all of you, right. चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। एक्सोस्फीयर मतलब 600, 650 किलोमीटर से 10,000 किलोमीटर की ऊंचाई तक धीरे धीरे बेसिकली क्या होते हैं आपके पास में हवा की कॉन्सेंट्रेशन कब होगी और एटमॉस्फेयर जो है वो अंतरिक्ष के साथ में, वायुमंडल अंतरिक्ष के साथ में मर्ज हो जाएगा। और जब वायुमंडल अंतरिक्ष के साथ में मर्ज हो जाएगा तब क्या होगा भैया आपके पास में, when atmosphere will be merge with the स्पेस, दैट्स इट। एक्सो मतलब इसके बाहर बहिर्मंडल है कि सर इसके आसपास में स्पेस है, इसके ऊपर कुछ नहीं है। तो जनरली हमने देखा कि अर्थ की जो लेयर्स है वह किस फॉर्मेट में है हमारे पास में, और हमने उनसे क्या-क्या चीजें सीखने की कोशिश की, है ना। कहां पे वेदर फिनोमिना होगा, कहां ओजोन पाया जाएगा, कहां पे मीटियोर फिनोमिना होगा, कहां पे आयनोस्फीयर होगा, कहां पे थर्मोस्फीयर है, और लास्ट में एक्सोस्फीयर है। ठीक है, ये सारी जानकारी ली। तो कहीं ना कहीं हम लोगों ने देखा कि सर किस तरीके से हमारा वायुमंडल जो है वह लेयर्स के अंदर बटा हुआ है। तत्पश्चात हमने कुछ वीडियोस के द्वारा यह भी जानने की कोशिश की कैसे यहां पे ऑरोरा और नॉर्दर्न लाइट्स देखने को मिलती है। तत्पश्चात हमने यह भी जाना कि यहां पे इस एटमॉस्फेयर के अंदर लगातार वायु पवने विंड चलती रहती है। वायुमंडलीय दाब और वायुमंडलीय दाब के अलावा दाब पेटियां क्या होती है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर और प्रेशर बेल्ट्स को जानने की कोशिश करेंगे। बहुत ही पेशेंस के साथ मैं अगले 30-40 मिनट में आपके लूंगा, जो आपकी समझ को चार चांद लगा देगा। समझ को चार चांद लगाने का क्या मतलब है कि सोचो अगर मैं यहां 6 घंटे से पांव पे खड़ा होकर के आपके सामने न डगमगा रहा हूं, आपको भी न डगमगाना है। पूरा का पूरा अटेंशन जो है इकट्ठा कर लो, अपना विल विल पावर इकट्ठा कर लो, क्योंकि आज की क्लास में सबसे बेस्ट देना है आपको और मुझको। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, खुद के बेस्ट की तरफ बढ़ने की कोशिश करते हैं, the best of our selves. Atmospheric pressure की बात करते हैं दोस्तों, क्या एटमॉस्फेयर प्रेशर लगाने वाला है अमन भैया? बिल्कुल सर। क्या एक इकाई क्षेत्र के ऊपर जो हवा है, जो जलवाष्प है, जो डस्ट पार्टिकल्स है, क्या लगातार प्रेशर डालने वाले हैं? हाँ। कैसे डालने वाले हैं? सोचो, आप यहां पे बैठे हो, हाथ के ऊपर फूंक मारो, आपके फेफड़ों की जितनी कैपेसिटी है, थोड़ी सी हवा बाहर आई और आपको हाथ के ऊपर एक मूवमेंट दिखाई देने लगती है। थोड़ी सी यहां पे मूवमेंट आई और आपको हाथ के ऊपर थोड़ा दाब महसूस होता है। सोचो ऊपर तक, यहां से एटमॉस्फेयर कितना ऊंचा है, हमने कहा sir hundreds and hundreds of the kilometres ऊपर तक। यहां पे एक इकाई एरिया में, एक यूनिट एरिया में, यहां से लेकर के मैं troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere, exosphere, hundreds of the kilometre तक जितनी भी वाटर वेपर है, जितना भी गैसेस है, जितना भी डस्ट मॉलिक्यूल्स है, उनका कितना दाब होगा, उनका कितना प्रेशर होगा। सोचो तुम्हारे फेफड़ों में इतनी जान है कि हाथ महसूस कर पा रहा है, तो सोचो इस यूनिट एरिया पे कितना प्रेशर एग्जर्ट हो रहा होगा। हो रहा होगा सर, बात तो सही बोले आप, बात तो सही बोले सर। तो यहां पे air column, air column exerting the weight on the unit area is known as the atmospheric pressure. ठीक है ना। अच्छा, इस प्रेशर को, इस दाब को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं बच्चा? बैरोमीटर एक इंस्ट्रूमेंट होता है इससे। तो इसकी इकाई क्या होती है सर? हुकुम, इसकी इकाई होती है मिलीबार। स्मॉल एम और स्मॉल बी में इसको लिखा जाता है।
ओके, समझ में आ गए। अब हमको यह पता होना है कि जब भी यहां पे तापमान बढ़ेगा तो प्रेशर घटेगा, मतलब टेम्परेचर और प्रेशर में बेसिकली क्या है बच्चा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है। और इनवर्सली प्रोपोर्शनल, सर दोनों क्लासेस छोड़ने का बिल्कुल मन नहीं है। <laughs> पढ़ाई करो, अच्छे से पढ़ाई करो, है ना, द्वंद्व में मत जियो। जिंदगी के अंदर हमेशा मेंटल क्लैरिटी होना बहुत जरूरी है। You are going to become an bureaucrat, तो दिमाग में द्वंद्व नहीं होना चाहिए। Mind should be crystal clear, है ना, mind should be crystal clear. कोई मेंटल फॉग मत रखो, पढ़ो, अपनी प्राथमिकताओं को जानो, है ना, और उसके पश्चात आगे बढ़ो। चलिए सर, तो यहां पे मिलीबार्स के बारे में हमने पढ़ा। लोअर एटमॉस्फेयर में बेसिकली क्या होगा कि सर जैसे जैसे कहीं तापमान बढ़ा, जैसे जैसे हवा गर्म हुई, वैसे वैसे क्या होगी, गर्म हवा विरल होती है। कैसे होती है उसको समझते हैं। जैसे कोई चीज ठोस क्यों है, उसके अणु नजदीक नजदीक है। तापमान बढ़ाया, अणु दूर दूर हुए, लिक्विड हुए। तापमान और बढ़ाया और अणु और परमाणु दूर दूर हुए, गैसियस अवस्था में आ गया। मतलब क्या हुआ कि कोई भी चीज का तापमान बढ़ाया, उसके अणु दूर दूर जाते हैं, उसके अणु दूर गए, वो चीज हल्की हो गई, लाइटर होगी। जब कि कोई चीज हल्की होगी वो ऊपर की तरफ उठेगी, भारी चीज होगी, ठंडी चीज होगी, आयतन में जो है डेंसिटी में ज्यादा होगी, वो नीचे की तरफ आएगी। हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था कि सब भारी वस्तु नीचे आती है, हल्की वस्तु ऊपर की तरफ ही चली जाती है। वैसे ये गर्म हवाएं भी ऊपर की तरफ उठना शुरू हो जाती है। अच्छा, ऊपर उठ के कहां जाएगी? ट्रोपोस्फेयर। ट्रोपोस्फेयर याद रखो, हाईएस्ट 18 किलोमीटर इक्वेटर पे और हाईएस्ट, अ, अ, 8 किलोमीटर पोल्स के ऊपर। ट्रोपोस्फेयर पे जाकर के ये हवाएं जो है बेसिकली पोलवर्ड्स ध्रुवों की तरफ मुड़ जाएगी और कहीं ना कहीं जाकर के वापस पाइल डाउन होगी, क्योंकि एटमॉस्फेयर में ऊपर क्या हमने लैप्स रेट पढ़ा था योगिता, कीर्ति, अमन, निशांत, क्या हमने पढ़ा था कि तापमान यहां पे हमने पढ़ा था 1 किलोमीटर के ऊपर जाएंगे तो 6.5 डिग्री कम हो जाएगा गुरु। तो जो हवाएं यहां पे पृथ्वी के आसपास, सतह के आसपास गर्म हुई, 1 किलोमीटर ऊपर गई 6.5 डिग्री ठंडी, और गई और ठंडी, और ऊपर गई। सोचो स्ट्रेटोस्फेयर तो कितनी ऊंचाई तक है, ट्रोपोस्फेयर कितनी ऊंचाई तक है, 18 किलोमीटर, 18 इंटू 6 ऑलमोस्ट 100 डिग्री तापमान कम हो सकता है। मतलब अगर यहां पे कोई भी एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर था सपोज 30, 40, 50 डिग्री, तो उससे लगभग 100 डिग्री तक तापमान कम हो सकता है। कहां पे? ट्रोपोस्फेयर के अंदर ही ऊंचाई तक जाने पे। तो क्या हवाएं ठंडी होगी अंशु, अभय? हवाएं ठंडी होगी सर, लैप्स रेट पढ़ी है हमने अभी थोड़ी देर पहले। तो हर चीज उसी तरीके से पढ़ा रहा हूं, उसी क्रम में पढ़ा रहा हूं ताकि आपकी पूरी एक सीक्वेंस बनी रहे, ताकि आपकी पूरी एक सीक्वेंस दोस्तों यहां बनी रहे। तो यहां पे ऊपर जाते ठंडी होगी, ठंडी हवाएं क्या करेगी? ठंडी हवाएं भारी होती हैं, भारी हवाएं नीचे की तरफ आएगी, तो कोल्ड एयर, डेंस एयर का क्या होगा? अवतलन होगा, दे विल डिसेंड डाउन, है ना, तो उनको डिसेंड होना शुरू हो जाएगी रवि कुमार यहां पे। सो ठंडी हवाओं का, कोल्ड एयर का यहां अवतलन होगा, दे विल डिसेंड डाउन, ठीक है।
यह पॉइंट क्लियर हो गया। तो हमें पता चला कि सर गर्म एरिया में लो प्रेशर होगा और जहाँ जहाँ अब भारी हवा यहाँ पे आ रही है तो क्या यहाँ पे दाब ज्यादा आएगा, यहाँ प्रेशर ज्यादा आएगा, हायर प्रेशर होगा? यस। तो कोई भी जगह पे तापमान कम है हायर प्रेशर होगा, कोई भी जगह पे तापमान कम है, अ, ज्यादा है तो लोअर प्रेशर होगा। तो यहाँ पे गर्म होने के कारण लोअर प्रेशर है, यह ठंडा होने के कारण हायर प्रेशर है। हायर प्रेशर में हवाओं का अवतलन होगा, डिसेंट डाउन होगा। गर्म एरिया में गर्म हवाओं के कारण बेसिकली हवाओं का कन्वेक्शन होगा, हवाएँ ऊपर की तरफ उठने वाली हैं। यह पॉइंट क्लियर है, इतना सा हमको समझ में आ चुका है। I hope this point is quite clear to all of you guys, ठीक है ना। अब मैं ये कहने की कोशिश करूँ हवा किधर से किधर मूव होगी, हवा किधर से किधर मूव होगी, यह मैं कहने की कोशिश करूँ अगर आपको, तो सर हवा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव होगी, क्योंकि सर यहाँ अणुओं की सांद्रता, गैस की सांद्रता, जल वाष्प की, धूल कणों की सांद्रता ज्यादा है, ठंडी हवा नीचे पाइल डाउन हो रही है, और यहाँ की हवा क्या है, गर्म हो गई, हवा ऊपर उठ गई। जब हवा ऊपर उठ गई मोनिका जी, तब क्या होगा? तब सर जहाँ हवा ज्यादा है वहाँ से जहाँ हवा का वैक्यूम बना, गैप बना, उस तरफ हवा बहना शुरू हो जाएगी। यस यस। तो हायर प्रेशर में जहाँ हवा की सांद्रता, कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, वहाँ से हवाएँ लोअर प्रेशर की तरफ बहना शुरू करेगी, क्योंकि लोअर प्रेशर के ऊपर जस्ट हवाएँ गर्म होकर के ऊपर की तरफ चली गई। अभी यहाँ पे गैप है, वैक्यूम है, ब्लैंक है, द एयर आर मूविंग, है ना। तो यहाँ खाली स्थान को लेने के लिए कौन आएगा? हायर प्रेशर से हवाएँ भाग के दौड़ के स्पीड से आएगी इस लोअर प्रेशर की तरफ। तो विंड्स का, पवनों का, हवाओं का मूवमेंट हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ होता है। लो प्रेशर में हवाएँ गर्म होती हैं और ऊपर की तरफ उठती है। हायर प्रेशर में हवाएँ ऊपर के उच्च एटमॉस्फेयर के अंदर ठंड के कारण गर्म हो जाती है और वो नीचे की तरफ अवतलित होती है, डिसेंड डाउन होती है। क्या यह पॉइंट्स, क्या यह फैक्ट्स आपके दिमाग में बैठ चुके हैं? This would be the thumb rule. ये थंब रूल्स कहीं भूलने नहीं है। पूरा एटमॉस्फेयर बेल्ट वाला चैप्टर है, है ना, दाब प्रेशर बेल्ट वाला जो चैप्टर है वो पूरा इसी कंसेप्ट पे लागू हो रहा है। ऐसे ही हवाएँ ऊपर जाएगी, ट्रोपोस्फेयर से दोनों डायरेक्शन में बटेगी, ठंडी होकर के कहीं अवतलित होगी, हायर से लोअर की तरफ आएगी, लोअर से वापस ऊपर उठेगी, तो यह एक चक्र बनेगा। यहाँ पे कई साइकिल्स बनने वाले हैं और इन्हीं साइकिल्स को हम यहाँ पे पढ़ने की कोशिश करेंगे। अच्छा, मैंने कहा कि सर वायुदाब होता है, ठीक है, वायुदाब को यहाँ पे हमने कहा कि सर बैरोमीटर से हमने कैलकुलेट किया, मिलीबार में रिप्रेजेंट किया। अगर जहाँ मैं खड़ा हूँ वहाँ पे दाब है 1000 मीटर, 1000 मिलीबार। आप जहाँ खड़े हैं, जहाँ पे रवि कुमार जी खड़े हैं, है ना, <laughs> जहाँ पे रवि कुमार खड़ा है वहाँ पे दाब कितना है हमारे पास में, 950 मिलीबार, वहाँ पे दाब कम है। सापेक्षता में देखूँ, रिलेट करके देखूँ तो कम है। तो अब मेरे को बताओ हवाएँ किधर से किधर बहेगी, हवा किधर से किधर बहेगी दो, दोस्तों जल्दी से बता दो।
हवा किधर से किधर बहेगी? हवाएं बेसिकली यहां उच्च ताप है, उच्च दाब है आपके पास में, तो इस उच्च दाब से निम्न दाब के क्षेत्र की तरफ हवाएं बहना शुरू होगी, पवनें बहना शुरू होगी। यस और नो, यस और नो? चलो सर, राइट। तो दाब में अंतर अगर हम देखें, है ना, कहीं ज्यादा है कहीं कम है, तो यह प्रेशर ग्रेडियंट कहलाता है। Difference in the pressure is known as the pressure gradient. Hindi में दाब प्रवणता इसको कहने वाले हैं। तो जो पवनें हैं, जो विंड्स हैं, वह दाब लगने पर, यहां पे क्या है, विंड्स पर लगने वाले कौन-कौन से बल होते हैं? हाई प्रेशर से विंड्स लो प्रेशर की तरफ जाती हैं, हाई प्रेशर से विंड्स लो प्रेशर की तरफ जाती है सर आपके पास में। अब आपको यहां पे यह बताना है कि सर कौन-कौन से बल लगते हैं जब भी विंड जा रही है। तो क्या बताया आपके पास में, पहला बल तो प्रेशर ग्रेडियंट ही है कि सर कहीं पे दाब ज्यादा है कहीं कम है, हायर से लोअर प्रेशर की तरफ जा रही है, पहला बल तो यही है, ग्रेडियंट है, ढलान है, ज्यादा से कम की तरफ हवाएं जा रही है, पहला पॉइंट तो यह क्लियर हो गया। दूसरा क्या, हमने कोरियोलिस बल पढ़ा था, एनी फ्री फ्लाइंग ऑब्जेक्ट, स्वतंत्र रूप से गतिमान कोई भी चीज नदर्न हेमिस्फीयर में राइट, सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट में डिफ्लेक्ट हो जाएगी। क्या कोरियोलिस बल, फेरेल्स लॉ याद आया? क्लास की शुरुआत में पढ़ा हमने फेरेल्स लॉ, तो वो कोरियोलिस बल भी इस पे लगने वाला है दोस्तों। फिर घर्षण बल, जब हवा बहती है तो क्या हवा बिना घर्षण के बह सकती है? नहीं बह सकती सर। जब हवाएं बहती है ना तो वह घर्षण करती हैं। कहीं पहाड़ है, कहीं मैदान है, कहीं नदियां हैं, कहीं पठार है, कहीं शहर है, कहीं गांव है, कहीं वनस्पति है, कहीं जंगल है, कहीं पे घास के मैदान है, कहीं पे कई सारे अवरोध भी हैं। तो हवाएं फ्री फ्लोइंग तो हैं पर लगातार घर्षण करके बह रही है, और इन घर्षण के कारण हवाओं की स्पीड कम होती है। तो स्पीड को कहां पे ज्यादा होगी? जहां पे घर्षण, जहां अवरोध कम है, राइट, और जहां घर्षण ज्यादा है स्पीड कम हो जाएगी। अच्छा, दिशा कौन तय करेगा आपके पास में? दिशा कौन तय करेगा आपके पास में? कोरियोलिस फोर्स। के सर वो राइट में बैंड होगी, के सर वो लेफ्ट में बैंड होगी, वो ईस्टर्ली होगी या वो वेस्टर्ली होगी? यस और नो? पूर्वा पवन और पछुआ पवन है, और यहां पे उनकी स्पीड क्या होगी? स्पीड कम है या ज्यादा है, वो प्रेशर ग्रेडियंट। क्या सर अगर यहीं पे 1000 से 950 के बीच में प्रेशर ग्रेडियंट डिफरेंस कितना? सर मात्र 50 मिलीबार। अगर मैं यहां पे कर दूं 550 मिलीबार तो क्या प्रेशर ग्रेडियंट ज्यादा आ गया? क्या अचानक यहां पे तापमान कम है, हवाएं ऊपर की तरफ उठ रही हैं, यहां पे खाली स्थान, यह हाई प्रेशर एरिया से पवनें बहुत तेज गति से जाएगी अब, है ना। तो पहले जो 50 मिलीबार का डिफरेंस था, अब 450 मिलीबार का डिफरेंस है, प्रेशर ग्रेडियंट ज्यादा है। क्या पवनों की स्पीड ज्यादा होगी? यस। तो दाब प्रवणता से विंड की स्पीड तय होती है। Pressure difference, pressure gradient determines the speed, Coriolis force determines the direction and friction force, घर्षण बल, वह हवाओं के स्पीड कम होने या ज्यादा होने पे कहीं ना कहीं लगाम लगाता है। Are we clear on this?
क्या वायु दाब क्या होता है, कैसे काम करता है और पवनों के ऊपर कौन-कौन से बल काम करते हैं, यह पता चला अपन को। क्रिस्टल क्लियर है? हम्म, सारी की सारी चीजें हमको क्लियर होते हुए चली है भैया आपके पास में। <clears throat> तो आप ये पॉइंटर्स लिख सकते हैं कि pressures exerted by air due to the weight is calculated as the atmospheric pressure. इसको क्या कहा जाता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहा जाता है दोस्तों। और बैरोमीटर से इसको मापा जाता है। This is measured with the barometer. How it is measured? This is measured with the barometer guys, ठीक है ना। अच्छा, यहां पे जो यूनिट है वह है मिलीबार। मिलीबार को हमेशा स्मॉल एम बी में लिखना होगा, यह याद रखना। और यहां पे जैसे जैसे आपके पास में it is increasing height, concentration of the wind decreases, तो ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ वायु की सांद्रता कम होती है। अभी हमने पढ़ा था कि सर लोअर एटमॉस्फेयर में ही क्या है आपके पास में अर्थ के चारों तरफ सबसे ज्यादा गैसेस, डस्ट, वाटर वेपर है, है ना। तो सबसे ज्यादा जो विंड्स हैं, वायु है, वह यहीं बहेगी ट्रोपोस्फेयर में। अगर मैं कहूंगा कि सर मेरे को स्ट्रेटोस्फेयर में विंड बहा दो, सर मेरे को ऊपर थर्मोस्फेयर में विंड बहा दो, सांद्रता ही कम है, कॉन्सेंट्रेशन ही कम है, तो ज्यादा से ज्यादा ग्रेविटी के कारण पूरा एटमॉस्फेयर तो बंधा हुआ ही ग्रेविटी के कारण ही है ना, it is because of the gravity. और इसी कारण सबसे भारी, सबसे ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन वाले पार्टिकल्स तो यही होंगे, तो विंड्स भी सबसे ज्यादा हमको यही महसूस होगी। मैं जैसे ही ट्रोपोस्फेयर छोड़ करके, क्षोभ मंडल छोड़ के समताप स्ट्रेटोस्फेयर में जाऊंगा, विंड्स कम, यहां से छोड़ के मीजो मध्य मंडल में जाऊंगा, और भी विंड्स की मेरे को एकदम महसूस ही नहीं होगी वहां पे। यस और no? How many of you agree with me on that? All agree? All agree? All concur? All have the eyes in the <laughs> हाँ चलो सब लोग इसमें अग्री हैं। तो हम आगे बढ़ते हैं और लिखते हैं कि ऊंचाई के साथ वायुमंडलीय दाब कम होता है, मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहां पे जो सतह पे जहां हम बैठे हैं, आप बैठे हैं, यहां सबसे ज्यादा है। ऊंचाई के साथ साथ तापमान भी घटता है, वो ऊंचाई के साथ साथ प्रेशर भी घटता है, ऊंचाई के साथ साथ प्रेशर भी घटता है। तो वायुमंडलीय दाब कम होगा ऊंचाई के साथ साथ, तो गर्म वायु हल्की होकर ऊपर उठती है, जिसके कारण इसकी सतह पर निम्न दाब परिस्थितियां होती है कि गर्म वायु ऊपर की तरफ उठेगी तो यहां लो प्रेशर कंडीशन फॉर्म हो जाएगी सर। और कोल्ड एयर जो होती है वह गर्म हो, वो, वो भारी होती है। क्यों भारी होती है? ठंडी हवाएं भारी होती हैं, अतएव अच्छा भारी होने के कारण वह नीचे की तरफ डिसेंड डाउन होना शुरू हो जाती है सरफेस की तरफ, और इसके कारण यहां पे हाई प्रेशर कंडीशन फॉर्म होती है। तो कहीं से हवाएं उठ के निकल ली तो लो प्रेशर, कहीं हवाएं पहुंच गई तो high pressure. Are we clear? Are we clear? शाबाश, very good, very good Anjali. तो किन्हीं दो स्थानों के बीच में यहां पे दाब का जो अंतर होगा उसको दाब प्रवणता कहेंगे। जैसे कहीं पे आपके पास में 1000 मिलीबार है, <clears throat> कहीं पे आपके पास में 500 मिलीबार है, तो हाई से लो प्रेशर की तरफ विंड जाएगी आपके पास में। दाब प्रवणता प्रेशर ग्रेडियंट्स के कारण पवनों में गति होती है। तो पवनें क्यों गति करती है? प्रेशर डिफरेंस के कारण। कई बार आपने देखा होगा कि सर प्रेशर, हवाएं बहुत तेज चलती है तो हवाएं किधर जा रही होती है? लो प्रेशर एरिया की तरफ जा रही होती है। कहीं तापमान ज्यादा है तो ठंडे तापमान वाले क्षेत्र हाई प्रेशर से विंड्स इकट्ठी होकर के लो प्रेशर की तरफ जा रही होती है। Rani Kumari, Monika, Anshu, Ishnavi, Anjali, Yogita, Kavita, all of you.
पॉइंट क्लियर है? चलो सर। सो यहां पे प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स या फिर दाब प्रवणता वह क्या है? स्पीड को कंट्रोल करता है। जितना ज्यादा डिफरेंस प्रेशर में उतनी ज्यादा स्पीड, जितना ज्यादा दाब प्रवणता उतनी ज्यादा पवनों का वेग। तो पवनों पर कोरियोलिस बल भी लगाता है जो कहीं न कहीं नदर्न हेमिस्फीयर में राइट, सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट की तरफ डिफ्लेक्ट करता है। घर्षण बल भी लगता है। घर्षण बल क्या करता है? स्पीड कम करता है। घर्षण बल क्या करता है? स्पीड कम करता है। सर आप इतना अच्छा पढ़ाते हैं कि हम भूल गए कि कल हमारा एग्जाम है। <laughs> थैंक यू मोहम्मद भाई, I take it as a compliment. अच्छा, अब आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा, क्या आप काम की अधिकता से मरते हैं? आपके सामने एक एग्जाम्पल है ये क्लास। आप काम की अधिकता से नहीं मरते हैं, आप सिर्फ काम की अस्त व्यस्तता से मरते हैं। You are random in your approach and that is why you die. So never be random in your approach and you will always be coming with the flying colours, है ना? तो हमेशा प्लान करके चलो, एनर्जी को, एफिशिएंसी को, रिसोर्सेज को राइट डायरेक्शन में राइट चैनलाइज करते हुए चलो, डेफिनेटली आप अपने लक्ष्य तक पहुंचोगे, है ना? तो आप जब फ्लक्स में पहुंच जाओगे ना, आप इतना एंजॉय करोगे, आप दर्द को, आप भूख को, आप प्यास को, आप संसाधनहीनता को, आप समय की कमी को, आप बाकी सब चीजों को छूट जाओगे और सिर्फ अपने लक्ष्य प्राप्ति आपके सामने होगी, है ना? हाँ, और वो तभी होती है जब इंटरेस्ट जगता है आदमी का पढ़ाई में, है ना? बिल्कुल सर। चलिए आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। यहां पे सूर्य का प्रकाश जो है जहां पे ज्यादा जाएगा, तो सपोज ये इक्वेटोरियल रीजन में सबसे ज्यादा है, तो क्या यहां पे लो प्रेशर सिचुएशन होगी? यस सर, लो प्रेशर सिचुएशंस यहां पे होगी। और पोलार एरिया में जो है तिरछी किरणें पहुंचती हैं, तो जब यहां पे तिरछी स्लांटिंग सनरेज पहुंच रही है और यहां पे सीधी सनरेज पहुंच रही है, तो इसके कारण क्या होगा कि सर इस एरिया में तापमान कम होगा, प्रेशर हाई होगा, तो यहां हाई प्रेशर सिचुएशन है आपके पास में। यहां पे तापमान जो है ज्यादा है, अतएव यहां पे लो प्रेशर सिचुएशन होगी आपके पास में। यस और नो? तो हमारी पृथ्वी पे भूमध्य रेखा के आसपास में, विषुवत रेखा के आसपास में लो प्रेशर, निम्न दाब की परिस्थितियां रहती है, निम्न दाब की परिस्थितियां रहती है, और ध्रुवीय क्षेत्रों के अंदर उच्च दाब की परिस्थितियां रहती है। दोनों ही तापमान जन्य प्रेशर होते हैं, यह याद रखना, है ना। दोनों ही तापमान एक जगह ज्यादा होने के कारण प्रेशर बढ़ा है, प्रेशर कम हुआ है यहां पे, और यहां पे तापमान बेसिकली बहुत ही कम, पोल्स के ऊपर तो जीरो से भी नीचे है, अतएव यहां हाई प्रेशर एरिया है, ठंड के कारण, टेम्परेचर कम होने के कारण। ये दोनों ही पॉइंटर्स आपको क्लियर होने चाहिए। तो यहां पे अब हम प्रेशर समझने के पश्चात आते हैं प्रेशर बेल्ट्स पे। प्रेशर बेल्ट पे आने से पहले मेरा अनुरोध रहेगा आप सभी तमाम स्टूडेंट से, काइंडली इसको नोट डाउन करिए, काइंडली नोट इट डाउन।
या इस डायरेक्शन को बना लीजिए, डायग्राम को बना दीजिए, फिर मैं सब समझा देता हूं आपको, है ना, फिर मैं सब समझा भी देता हूं आपको, निश्चिंत रहे बच्चा आप लोग। चलो, तो इक्वेटर के ऊपर बेसिकली क्या है, लो प्रेशर बेल्ट है, है ना, निम्न दाब पेटी है, विषुवत रेखीय निम्न दाब पेटी, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट है। क्यों? क्योंकि सूर्य की पवनें जो हैं, सूर्य की रेखाएं जो हैं वो ऊर्ध्व पड़ रही हैं, ज्यादा गर्मी है यहां पे। ओके, तो जब यहां लो प्रेशर है, तापमान ज्यादा है, लो प्रेशर है, तापमान ज्यादा, लो प्रेशर में हवाएं गर्म, और हवाएं गर्म होकर के क्या करेगी बच्चा, ऊपर की तरफ उठेगी। अच्छा, ऊपर उठ के कहां जा रही है? बताया गुरुजी, ट्रोपोस्फेयर 18 किलोमीटर की हाइट तक जा रही है। ऊपर जाकर के ट्रोपोस्फेयर एक तरह की सीलिंग है। क्या है सर? अब हम ज्योग्राफी समझा सकते हैं, चैप्टर आप पढ़ाएं। <laughs> That's good, that's good, that's a spirit. यही कॉन्फिडेंस देना है बच्चों के अंदर कि तुम खड़े होके बता सको कि मैं तेरे को बताता हूं पूरी दुनिया कैसे काम कर रही है। हाँ, ये समझ में आया? बिल्कुल आएगा। हर्षिता, होल्ड योर हॉर्सेस। यहां पे क्या होगा, इक्वेटर वाले रीजन में सबसे ज्यादा तापमान है, पहला ये पॉइंट पकड़ लो सर। हाँ, विषुवत रेखा आपने बताया था, सूर्य का सबसे ज्यादा सनरेज यहां पे सीधा गिरता, तापमान ज्यादा होता, तापमान ज्यादा होता तो प्रेशर लो होता, प्रेशर लो होता तो पवनें ऊपर की तरफ गति करेगी, पृथ्वी से ऊपर की तरफ गति करेगी या नहीं करेगी? जी सर, बिल्कुल करेगी। कहां तक गति करेगी? ट्रोपोपॉज तक, 18 किलोमीटर की हाइट तक। फर्स्ट लेयर क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल इक्वेटर के आसपास 18 किलोमीटर की हाइट पे होता है। ठीक है सर, यहां तक पहुंची। अच्छा, अब यहां पे पहुंच करके वो हवाएं नॉर्थ की तरफ और साउथ पोल की तरफ मूव करना शुरू कर दी। अब तुम बोलोगे काहे, क्यों भगा दिया ऊपर और नीचे, जाने देते अंतरिक्ष की तरफ, चंद्रमा की तरफ भी कुछ ठंडी हवाएं, गर्म हवाएं जाने दो। नहीं जाने दे सकते, है ना? हाँ, नहीं जाने दे सकते अभय भैया। क्यों नहीं जाने दे सकते वो सोचो, क्यों नहीं जाने दे सकते? अब इस पे ध्यान देना। कभी घर में अगरबत्ती जलाए हो? अगरबत्ती जलाओ, अगरबत्ती का धुआं इमेजिन करो, अगरबत्ती जलाई तुमने, अगरबत्ती का धुआं ऊपर उठा, ऊपर उठा, ऊपर उठा, कहां तक गया? तुम्हारे कमरे की सीलिंग तक गया, छत तक गया। छत तक जाकर के फिर क्या होगा उस धुएं का? वो कहीं न कहीं आपके पास में इस छत के साथ साथ में नीचे की तरफ आएगा, छत के साथ साथ वापस नीचे की तरफ आएगा, हाँ या ना? आएगा गुरु। हम्म, अगरबत्ती का एग्जाम्पल लो, धुआं ऊपर उठा, छत तक गया, छत पे जाकर के अब ऊपर नहीं जा सकता ना छत फोड़ के, तो, तो वो नीचे की तरफ आया। तो जो ट्रोपोपॉज है वो हमारी एक तरह की सीलिंग है, जितना भी वेदर कंडीशन, क्लाइमेट कंडीशन, पवने कंडीशन, प्रेशर कंडीशन यहीं पे है।
है ना। तो वो ट्रोपोस्फेयर पे जाके क्या होगा, वो पवनें ऊपर उठी, ऊपर जाकर के ठंडी हो गई है। याद करो 18 किलोमीटर की हाइट, 18 किलोमीटर की हाइट, वेरी कोल्ड, है ना। यहां से पवनें जो है बेसिकली नॉर्थ पोल की तरफ और साउथ पोल की तरफ मूव होना शुरू हो जाएगी। नॉर्थ पोल की तरफ, साउथ पोल की तरफ, हाँ है ना, मतलब ये साइड में जाएगी ना, साइड में जाएगी ना, एक बार तो ऊपर उठी फिर साइड में जाएगी, तो यहां पे तापमान ज्यादा है, तापमान ज्यादा है तो टेम्परेचर ज्यादा होने से प्रेशर लो है, लो प्रेशर में हवाएं ऊपर की तरफ उठी, ऊपर की तरफ उठी, पर कितना उठी, ट्रोपोपॉज तक गई और हवाएं पोल्स वर्ड मूव होना शुरू हो जाएगी। हवा यहां से किधर गई भैया, यहां से गई नॉर्थ पोल की तरफ गुरु, यहां से गई साउथ पोल की तरफ, ठीक है। अब इस नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे क्या होगा हवाएं कि सर इक्वेटर से थोड़ा नीचे आओ 30 डिग्री के आसपास में और उसके 5 डिग्री नॉर्थ और साउथ का बेल्ट ले लो, ये वाली रेंज ले लो, यहां पे सब ट्रॉपिकल एरिया होता है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होता है आपके पास में, यहां हाई प्रेशर बनता है। हाई प्रेशर क्यों? क्योंकि यही हवाएं ठंडी हो गई हैं। सोमवती सोचने की कोशिश करो, हवाएं हमारे पास गर्म है, एक किलोमीटर ऊपर गई साढ़े छह डिग्री ठंडी हुई, एक किलोमीटर और ऊपर गई साढ़े छह डिग्री और ठंडी हुई। सोचो ऐसे ऐसे दस किलोमीटर ऊपर गई हो तो हवा का तापमान, हम कहते हैं कि सर यहां पे अगर 50 डिग्री भी होता, हमारे पास में तापमान 50 डिग्री भी होता सतह पे, तो ऊपर जाकर के तो माइनस में तापमान हो जाता, हवाएं ठंडी हो जाती। तो जैसे जैसे हवाएं ऊपर जा रही ठंडी हो रही है, ठंडी हो रही है। अच्छा ठंडी हवाएं क्या करती है दीपक, सोमवती, खुशबू, अंजलि? ठंडी हवाएं तो नीचे गिरती, ठंडी हवाएं तो भारी होती, ठंडी हवाएं तो डिसेंड डाउन करती। Cold air descending down, cold air descending down, cold air ऊपर तक तो गई, वापस नॉर्थ पोल की तरफ जाते जाते डिसेंडिंग डाउन। तो इस सब ट्रॉपिकल एरिया में 35 से 25 के बीच में यह वाला उष्णकटिबंधीय उच्च दाब पेटी, sub tropical high pressure belt, S T H P B, इस क्षेत्र में हवाओं का अवतलन होगा। एयर विल पाइल डाउन, हवाएं नीचे की तरफ आएगी और जब हवाएं नीचे की तरफ आएगी तो क्या होगा, हायर प्रेशर। हवाएं नीचे आ रही है, ठंडी हवाएं नीचे आ रही है, हाई प्रेशर बनेगा, sub tropical high pressure belt. यहां सब जगह पे हवाओं का अवतलन हो रहा है, 30 डिग्री लैटिट्यूड्स है ना, उसके 10 डिग्री ऊपर और 5 डिग्री ऊपर और 5 डिग्री नीचे, 35 से 25 के बीच में सब ट्रॉपिकल एरिया पे हाई प्रेशर बन गया, हाई प्रेशर बन गया हमारे पास में, ठीक है। अच्छा इस हाई प्रेशर के बाद में क्या होगा, हवाएं किधर से किधर जाती है, इस हाई से लो की तरफ, हाई से लो की तरफ, यस और नो, हाई से लो की तरफ, यस और नो। यहां पे भी वापस हवाएं नीचे पाइल डाउन हो रही है, sub tropical high pressure belt, high से लो की तरफ, यस और नो, यस और नो। क्या ये हवाओं का, क्या ये पवनों का पूर्ण एक चक्र बन चुका है गुरु? यस, पवनों का पूरा एक चक्र बन गया है। देखो हवाएं उठी, ट्रोपोपॉज पे गई, पोल की तरफ आई, सब ट्रॉपिकल हाई बेल्ट के अंदर नीचे पाइल डाउन हुई, हाई प्रेशर जोन से लो प्रेशर जोन की तरफ हवाएं गई। तो क्या हवनों का, पवनों का, विंड्स का एक साइकिल सा बना? Anjali, Somvati, Deepak, all of you, yes, यहां पे एक पूरा साइकिल बना। इस साइकिल को हम लोग नाम देते हैं हेडले साइकिल।
क्या नाम देते हैं? हेडले साइकिल, हेडले चक्र, ठीक है ना, हेडले चक्र नाम दिया गया। कहां से कहां तक बना? इक्वेटोरियल लो से सब ट्रॉपिकल हाई के बीच में। पवनें ऊपर की तरफ उठी लो प्रेशर से, ऊपर जाकर के ट्रोपोपॉज से पोल्स की तरफ गई, यहां सब ट्रॉपिकल हाई पे पाइल डाउन हो गई, फिर हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव की। Right, right, all of you able to understand this, able to understand this. Hadley चक्र इक्वेटर के नॉर्थ में, इक्वेटर के साउथ में। अब मेरे को बताओ इसमें क्या टफ था? कुछ भी टफ नहीं। आज रात को तुम नींद में यही बनाने वाले हो, है ना, छह घंटे से ज्योग्राफी पढ़ रहे हो, आज रात को तुम नींद में यही बना दो, है बनाओगे कि नहीं बनाओगे? चलो भैया अब हमको समझ में आ गया कि सर यहां पे हवाएं पाइल डाउन हो रही है, यहां पे हवाएं पाइल डाउन हो रही है। फिर क्या होगा गुरु, फिर क्या होगा? यहां पे तो सोचने की कोशिश करो, यहां पे है हाई प्रेशर बेल्ट, यहां पे है हाई प्रेशर बेल्ट। अब इस हाई प्रेशर बेल्ट पे हवाएं जो है, याद करने की कोशिश, क्या बताया, हवाएं जब भी नीचे आएगी हाई प्रेशर में आएगी, वो चारों तरफ बेसिकली जाएगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवाएं जाएगी, है ना। तो एक तो हाई प्रेशर से बेसिकली इस हाई प्रेशर से इस तरफ आ गया, यहां पे सब ट्रॉपिकल हाई से इस तरफ आ गया, फिर कुछ हवाएं सब ट्रॉपिकल हाई से ऊपर की तरफ भी तो जाएगी, ऊपर की तरफ भी तो जाएगी। तो यहां से जो हवाएं नीचे आ रही हैं वह इस हाई प्रेशर से यहां सब temperate low pressure belt की तरफ जाएगी, टेम्परेट लो प्रेशर बेल्ट की जाएगी। यहां पे शीतोष्ण उच्च दाब पेटी जिसको कहा जाता है बच्चा, है ना, साठ डिग्री प्लस माइनस पांच डिग्री, साठ का प्लस पांच पैंसठ डिग्री, साठ का माइनस पांच पचपन, तो पचपन से पैंसठ डिग्री नॉर्थ, पचपन से पैंसठ डिग्री साउथ के बीच में कौन सा एरिया है? Temperate low pressure belt, temperate low pressure belt. अच्छा लो प्रेशर, रुको, चीटिंग, पागल बनाया सर ने, यहां लो प्रेशर सर बोले थे ध्रुव, ध्रुव पोल, पोल वाला एरिया, तिरछी किरणें, तिरछी किरणें, कम उष्मा, कम तापमान, ठंडा एरिया। लो प्रेशर तो गर्म एरिया में बनता है, पागल बनाए सर। नहीं सुनो राजू भैया, पागल नहीं बनाए। क्यों नहीं बनाए? सुनो अच्छे से। हमने यह भी कहा था कि लो प्रेशर दो कंडीशन में बनता है, एक जब तापमान उच्च होता है जैसे कि इक्वेटोरियल लो, और एक तब भी जब हवाएं ऊपर की तरफ मूव करें। क्या इस लो प्रेशर में हवाएं ऊपर की तरफ मूव कर रही हैं? क्या हवाएं ऊपर की तरफ मूव कर रही हैं? They are rising, yes, तो वहां पे भी लो प्रेशर बनता है। तो सर यहां टेम्परेट एरिया, इस शीतोष्ण एरिया, इस टेम्परेट एरिया में लो प्रेशर बेल्ट क्यों बना दिया? हमारी भावनाओं से खेल रहे हो, हमें ज्योग्राफी नहीं नहीं आती है इसलिए हमारे साथ में नहीं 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 नहीं, नहीं सुनो अच्छे से सुनो। अब आपको समझना है, कोई भी चीज जो लगातार घूम रही है, कोई भी चीज जो लगातार घूम रही है क्या बाहर की तरफ बल लगाती है? कोई भी चीज जो लगातार घूम रही है क्या बाहर की तरफ बल लगाती है? जो अर्थ लगातार रोटेट हो रही है, सपोज ये स्फीयर जो है मेरे पीछे लगातार घूम रहा है, घूम रहा है, चौबीस घंटे में एक चक्र पूरा, तो क्या आपके पास में लगातार बाहर की तरफ हवाओं को फेंकेगा? यस। तो इस एरिया में भी बेसिकली क्या होगा आपके पास में, इस एरिया में, टेम्परेट एरिया में क्या होगा? Outward movement of the air. क्या हुआ है?
हवा का बाहर की तरफ गति, और इसके कारण मैकेनिकल लो प्रेशर बेल्ट बना। मतलब यह तापमान जन्य नहीं है, यह टेम्परेचर के कारण नहीं है लो प्रेशर, यह लो प्रेशर हवाओं के ऊपर की तरफ, अ, कन्वेक्शन के कारण, बाहर की तरफ गति के कारण बना है। तो यहां पे मैंने अगर लो प्रेशर बना दिया तो लो प्रेशर पे क्या होगा, यहां लो यहां हाई, तो हवा किधर से किधर बहती है कि गुरु हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवाएं, यह हाई प्रेशर यहां पे है, सब ट्रॉपिकल हाई से लो प्रेशर की तरफ हवाएं जाएगी, ठीक है सर। फिर क्या होगा, लो प्रेशर से हवाएं वापस ऊपर उठ जाएगी सर, कहां पे जाएगी सर, आपने बताया था ट्रोपोपॉज, याद करो अगरबत्ती दोनों तरफ जाएगी, यहां पे पहुंचेगी, कुछ हवाएं इधर जाएगी कुछ इधर जाएगी, ओके ओके ठीक है। पर फिर ट्रोपोपॉज से किधर जाएगी सर, अगेन आपको यह चीज याद रखना, हवाएं ऊपर जाकर के किधर जाएगी, हवा ऊपर जाकर के वापस यहां पे इक्वेटर की तरफ आएगी, पर इक्वेटर पे आकर के याद करो हाई प्रेशर है, हवाएं पाइल डाउन हो रही है, राइट, हवाएं नीचे आ रही है, तभी तो हाई प्रेशर बन रहा है यहां पे। तो यहां पे हवाएं ऊपर उठी, नीचे की तरफ आई ट्रोपोपॉज के साथ, और हाई प्रेशर सब ट्रॉपिकल पे नीचे आ गई। यहां पे हाई प्रेशर बनाया, यहां से हाई से लो की तरफ गई, यहां से अपकेंद्रीय बाहर की तरफ बल के कारण हवाएं ऊपर उठी। मतलब ये मैकेनिकल लो प्रेशर है, मतलब यह यांत्रिक गति, पवनों की यांत्रिक गति के कारण, बाह्य गति के कारण गतिजन्य जो है प्रेशर बेल्ट है। समझ में आया? किसी को कोई doubt? I hope none, none of the students having any doubt. I am wishing that none of the student is having any doubt. अच्छा, नेक्स्ट में क्या होगा? पोलार एरिया में क्या होगा? पोल पे ठंड है, तापमान जीरो के आसपास है, क्या यहां पे कम temperature, higher the pressure, sir high pressure होगा यहां पे। अच्छा, फिर क्या होगा सर, इस लो प्रेशर से हाई प्रेशर है तो हवाएं किधर से किधर जाएगी सर? लो से हाई की तरफ जाएगी, है ना सर। यहां पे क्या होगा आपके पास में, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवाएं गई, यह टेम्परेट लो प्रेशर की तरफ, ठीक है सर, यहां से यहां हवाएं आई। फिर क्या होगा, लो प्रेशर पे सर हवाएं बाहर की तरफ, याद करो अर्थ घूम रही है, low pressure, mechanical low pressure, गतिजन्य, है ना, ऊपर की तरफ हवाएं उठी, ऊपर उठ के कहां जाएगी, ट्रोपोपॉज, ट्रोपोपॉज से हवाएं कुछ इधर गई, कुछ ऊपर की तरफ गई, ऊपर जाएगी और हवाएं कहां पाइल डाउन होगी, पोल्स पे, पोल्स पे हवाएं पाइल डाउन कर रही है, अवतलन कर रही है, डिसेंड कर रही है, इसी कारण तो हाई प्रेशर है, इसी कारण तो हाई प्रेशर है, हाँ। तो यहां पे जो चक्र मिला इसको हमने कहा है फेरल चक्र। यहां पे आपके पास में जो चक्र बना इसको कहा है हमने ध्रुवीय चक्र, polar cell, Ferrel cell, Hadley cell, polar cell, Ferrel cell, Hadley cell. क्या दोनों साइड में बना? क्या हमारे, यस यस, कोई डाउट है तो पूछ लो, अभी आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, है ना, अभी आपके सारे डाउट्स हो जाएंगे। एक बार जल्दी से कमेंट करके बताओ मेरे को, everyone kindly comment and tell me.
यस, किसी को कोई डाउट तो नहीं है ना इसके अंदर? यहां तक अगर समझ में आ गया तो 100% बाकी पूरे प्रेशर बेल्ट समझ में आएंगे। तो इक्वेटोरियल एरिया में लो प्रेशर है ना, यहां पे बेसिकली फिर सब ट्रॉपिकल एरिया में हाई प्रेशर। हाई प्रेशर क्यों हुआ? हवाओं का अवतलन हो रहा है, तो ये भी मैकेनिकली जनरेटेड है। अच्छा, सब पोलर एरिया के अंदर या टेम्परेट एरिया के अंदर लो प्रेशर, बाहर की तरफ हवाओं के मूवमेंट के कारण हवाएं ऊपर उठी है ना, एयर्स आर राइजिंग। फिर पोलर एरिया में बेसिकली हाई प्रेशर, टेम्परेचर कम है इसलिए हाई प्रेशर। तो ये बहुत अच्छी बात है कि कई स्टूडेंट्स देख रहे हैं और कोई डाउट नहीं, क्योंकि जनरली इस एरिया में डाउट जरूर आता है। अब यहां पे हमको पता चल गया विंड्स की मूवमेंट किधर से किधर है, कि सर हमेशा हाई से लो होगी, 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 हमेशा हाई से लो होगी। सर डायरेक्शन पता चल गई अब आपको, डायरेक्शन पता चल गई आपको। अब इस डायरेक्शन के पश्चात लगा दो कोरियोलिस फोर्स, लगा दो कोरियोलिस फोर्स कि सर जो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवाएं आनी थी, जो हाई से लो की तरफ हवाएं आनी थी, घुमा दो इसको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट की तरफ, हाँ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट की तरफ, राइट की तरफ, राइट की तरफ, हाँ ये हवा जो इस हाई से इधर इस लो की तरफ जानी थी, सीधी जाने की बजाय ये हवा राइट की तरफ, राइट की तरफ, राइट की तरफ, जो यहां पे इस हाई से इस लो तक आनी थी, ये सीधी जाने की बजाय यहां पे राइट की तरफ, राइट की तरफ, राइट की तरफ, राइट की तरफ। तो यहां पे कुछ विंड्स की डायरेक्शन क्लियर हुई हमारी। क्या कुछ विंड्स की डायरेक्शन क्लियर हुई? हुई है सर। कैसे हुई है सर? ये ट्रॉपिकल हाई है और यह पोलार लो है। यहां पे हम देखने की कोशिश की है कि जो हवाएं सीधी आनी थी कोरियोलिस फोर्स के कारण मुड़ गई, अतएव मुड़ गई, तो ये पश्चिम से आती हुई प्रतीत होती है हमको। कैसे यहाँ पे सॉरी ईस्ट से आती हुई प्रतीत होती है हमको, इनको हम लोग ईस्टर्लीज कह सकते हैं। Can I call it easterlies? Can I call it easterlies? Yes sir, यह पश्चिम से आती हुई प्रतीत होती है। अच्छा, जो हवा सीधी जानी थी वो ऐसे जा रही है, these airs are going like this, going like this, from high to low pressure. तो जो हवा सीधी जानी थी क्या हमको पश्चिम से आती हुई प्रतीत होती है? पछुआ पवने वेस्टर्लीज, पछुआ पवने वेस्टर्लीज कह दिया हमने उसको। अच्छा, जो पोल से सीधी हवा आनी थी हायर से, मतलब यहां पे पोलार हाई से आनी थी आपके पास में सब पोलार लो की तरफ, वो पवने क्या हमको सीधी आती हुई नजर आती हैं? नहीं आती सर, राइट में बेंड हो गई सर, पश्चिम से आती हुई प्रतीत होगी, पश्चिम से आती हुई प्रतीत होगी आपके पास में ये पवन है ईस्टर्लीज, ईस्टर्लीज। मजा आया? तो हमको इन एरियाज के अंदर, अब देखो दक्षिणी, दक्षिणी गोलार्ध में, दक्षिणी गोलार्ध में भी इसको रिपीट करो बच्चा, दक्षिणी गोलार्ध में भी इसको रिपीट करो। सर मेरी समझ नहीं आया सर, कोरियोलिस फोर्स पूरा में क्यों नहीं लगता सर, सिर्फ स्पेसिफिक एरिया में क्यों लग रहा है? <laughs> क्योंकि पवनों की दिशा कहां है? हाई से लो की तरफ है ना, हाई से लो की तरफ है ना। पवनों की दिशा कहां है? इस हाई प्रेशर से पवनें इस लो प्रेशर की तरफ जा रही है ना।
यस और नो? तो इन पवनों की तो दिशा बस इतनी ही है ना, इस दिशा के अंदर हर एक चीज अपने राइट में घूम जाएगी, सीधी नहीं जाकर के राइट में। अच्छा, अब इस हाई से पवन ऊपर की तरफ भी तो जा रही है, हाई से लो, पर अब ये सीधी नहीं जाकर के राइट के अंदर घूम जाएगी, राइट के अंदर, राइट के अंदर घूम जाएगी। Point clear? यहां पे भी ये पवनें सीधी नहीं जाकर के राइट में बैंड हो जाएगी। तो ये पश्चिमी ईस्टर्लीज, पूर्वी है ये पवनें, पूर्वा पवनें, ईस्टर, यह बेसिकली जो है पश्चिम से आती हुई प्रतीत होगी, वेस्ट से आती हुई प्रतीत होगी। तो पश्चिमी पर्वों को हम लोग क्या कहते हैं आपके पास में, ये पूर्वी पवन हो गई और ये आपके पास में वेस्टर्लीज हो गई आपके पास में, वेस्टर्लीज, ईस्टर्लीज है ना, ये ईस्टर्लीज है, वेस्टर्लीज है और ये वापस आपकी ईस्टर्लीज है, ठीक है। तो विंड्स जिस डायरेक्शन में जा रही हैं उसके ऊपर लगेगा। नदर्न हेमिस्फीयर में हमेशा राइट में, सदर्न में क्या होगा, दक्षिणी गोलार्ध में देखो, दक्षिणी गोलार्ध में भी इस हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड्स को जाना है, पर कैसे जाएगी आपके पास में, सीधी नहीं जाकर के लेफ्ट में बैंड, लेफ्ट में बैंड। यह भी पश्च-, यह भी पूर्व से आती हुई, पूर्व से आती हुई प्रतीत होगी, है ना। इन पूर्व से आने वाली ईस्टर्लीज को हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग, हम लोग इनको कहते हैं ट्रेड विंड्स। हम इन ईस्टर्लीज को ट्रेड विंड कहते हैं, जो इस बेसिकली सब ट्रॉपिकल से लेके इक्वेटोरियल रीजन में आती है। नॉर्थ में भी सब ट्रॉपिक से, उष्णकटिबंध से विषुवत रेखा की तरफ आती है, और साउथ में भी <clears throat> इस सब ट्रॉपिक उष्णकटिबंध से कहीं ना कहीं विषुवत रेखा की तरफ ही आ रही होती है। सो ये पॉइंटर्स भी हमारे क्लियर हो गए। फिर इस हाई प्रेशर से इस लो प्रेशर की तरफ जो हवाएं जानी होती हैं वह भी बेसिकली हम लोग देखने की कोशिश कर सकते हैं कि they will also be deflected to the left. हवा ऐसे जानी थी, डिफ्लेक्टेड टू द लेफ्ट, हवा ऐसे जानी थी, डिफ्लेक्टेड टू द लेफ्ट, तो यह वेस्ट से आती हुई प्रतीत होती है, है ना, पश्चिम से आती हुई यह प्रतीत होती है भैया आपके पास में। हम्म, पोलर हाई एरिया से यहां पे इस लो एरिया की तरफ जो हवा सीधी आनी थी वो हवा सीधी नहीं आकर के डिफ्लेक्टेड टू द लेफ्ट, यह यहां पे पूर्व से आती हुई प्रतीत होगी, ईस्टर्लीज प्रतीत होगी। तो यह सारे पॉइंटर्स हमको क्लियर होने चाहिए। यहां पे कहां कहां पे आपके पास में ईस्टर्लीज बन रही है, कहां वेस्टर्लीज बन रही है, क्यों बन रही हैं, कोरियोलिस फोर्स के कारण high pressure to low pressure की तरफ मूव होते हुए नदर्न हेमिस्फीयर में चीजें राइट के अंदर, सदर्न में लेफ्ट के अंदर मूव हो जाएगी, डिफ्लेक्ट हो जाएगी। इसी कारण इनकी दिशा का भी चयन व निर्धारण होने वाला है। अच्छा, कितने सेल बनाए हैं सर? सेल बनाए हेडले सेल, है ना, ती-, जीरो से तीस के बीच में हेडले सेल, फिर तीस से साठ के बीच में फेरल सेल, और साठ से नब्बे के बीच में पोल्स के बीच में पोलार सेल। ये तीनों सेल हमने जो हैं यहां पे बना दिए हैं, है ना। और जहां पे यहां इस हाई प्रेशर से इस लो प्रेशर की तरफ विंड्स सीधी नहीं आकर के इस डायरेक्शन में आई, इस डायरेक्शन में आई, इस डायरेक्शन में आई, नीचे से भी ये ट्रेड विंड जो है वो कहीं ना कहीं पूर्वी दिशा से आई, और यहां पे जिस जोन में यह विंड्स कन्वर्ज होगी, जहां पे ये दोनों की दोनों विंड्स कन्वर्ज होगी, मतलब इस ट्रॉपिकल रीजन में, इस उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत बेसिकली जो विंड्स बह रही है, जो बेसिकली ईस्टर्लीज बह रही है, वो इक्वेटर के आसपास में आकर के कन्वर्ज हो रही है, मिल रही है। कहीं ना कहीं इनका क्या हो रहा है सर आपके पास में कन्वर्जेंस हो रहा है, अभिसरण हो रहा है। Inter tropical convergence zones ITCZ बनाते हैं। मतलब ये वही है जिसको हम इक्विटोरियल लो प्रेशर बेल्ट बोले ना अभी, ELBP लिखे, ये वही एरिया है जहां पे बेसिकली क्या है, ईस्टर्लीज ऊपर से आने वाली, ईस्टर्लीज जो नीचे से आने वाली है वो क्या कर रही है, दोनों मिल रही है। हम इसी को दूसरा नाम कह रहे हैं सर, ट्रॉपिक्स से आने वाली पवनें यहां मिल रही है कि सर इंटर ट्रॉपिक्स में जो पवनें हैं वो कन्वर्ज कर रही है। सर ट्रॉपिकल एरिया का convergence zone, inter tropics convergence zone, right. <clears throat> चलो पॉइंटर्स क्लियर हैं, यहां तक भी हमारे पॉइंटर्स क्लियर है। तो सभी लोग इस डायग्राम को बना लिए हैं क्या? सभी लोग इस डायग्राम को बना लिए हैं? जल्दी से कमेंट कर दो। यस, पॉइंट्स क्लियर है सर आपके पास में, राइट। चलिए, तो ये जो आपके पास में हेडले सेल बनेगा, इक्वेटर पे हवा उठी, ट्रोपोपॉज से हवा जो है वापस पोल की तरफ गई, फिर वापस जो है कहीं कहीं हवा ठंडी होकर के यहां पे ट्रॉपिक्स पे गिरी, हाई प्रेशर क्रिएट किया, हवाएं हाई से लो की तरफ आई, है ना। और यहाँ पे जो हवाएं बह भी रही है हायर से लोअर प्रेशर की तरफ, वो बेसिकली कैसे बह रही हैं, आपके पास में कोरियोलिस फोर्स के अंदर बेसिकली इस तरह प्रतीत हो रही है कि सर वह राइट के अंदर बैंड होगी, पूर्व से आती हुई प्रतीत होती है। हवाएं सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट में बैंड हो गई, पश्चिम और पूर्व से आती हुई प्रतीत होती है। तो इन नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड और साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स कहां पे मिलती हैं, इक्वेटोरियल लो प्रेशर में मिलती हैं। और इसी एरिया को हम लोग क्या कहते हैं, I T C Z, I T C Z का नाम देते हैं, राइट। हम्म, I T C Z का नाम देते हैं। तो कौन कौन से प्रेशर बेल्ट है? एक है आपके पास में विषुवत रेखीय निम्न दाब पेटी, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। फिर है सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट, उपोष्ण कटिबंधीय उच्च दाब पेटी। फिर है आपके पास में टेम्परेट लो प्रेशर बेल्ट, शीतोष्ण कटिबंधीय निम्न दाब पेटी। तो यह तीन बेल्ट्स हैं मुख्य, और उसके बाद में है ध्रुव के ऊपर ध्रुवीय उच्च दाब पेटी बनेगी। फिर हमने बताया था अक्सर एक हेडले सेल, एक फेरल सेल और एक पोलार सेल होगा। हेडले चक्र, फेरल चक्र और ध्रुवीय चक्र होगा। लोअर प्रेशर से हवा उठेगी, ट्रोपोपॉज पे बेसिकली जाकर के ध्रुव की तरफ जाएगी और 30 डिग्री के आसपास में हवाएं ठंडी होकर के वापस नीचे पाइल डाउन होगी, हाई प्रेशर बनाएगी, हाई से लोअर प्रेशर तक। तो यह हवाओं का चक्र हेडले चक्र। यहां से हवाएं हाई से इधर लो की तरफ जाएगी, यहां बाहर की तरफ हवाएं मूव कर जाएगी घूर्णन के कारण, ऊपर की तरफ उठते हुए यह मैकेनिकल लो प्रेशर बनेगा, वापस ट्रोपोपॉज से हवाएं दोनों डायरेक्शन में जाएगी और इस एरिया में आकर हाई प्रेशर पे पाइल अप हो जाएगी। यह चक्र फेरल चक्र 30 से 60 के बीच में, 60 से 90 के बीच में हम देखने की कोशिश करेंगे कि ध्रुवीय उच्च दाब क्षेत्र हाई प्रेशर से यहां पे 60 डिग्री के आसपास में टेम्परेट लो प्रेशर पे हवाएं आएगी, बाहर की तरफ हवाएं मूव करेगी लो प्रेशर, और यहां ट्रोपोपॉज से हवाएं ध्रुव की तरफ आएगी नीचे सिंक डाउन हो जाएगी, हाई प्रेशर बनाएगी ध्रुवीय क्षेत्रों में और इसके कारण पोलार सेल बनेगा। यह चीज याद रखना। यहां पे हवाएं जो क्या कर रही है आपके पास में नीचे आकर के डाइवर्ज हो रही हैं कि सर हवाएं वापस जो हैं लो प्रेशर लो प्रेशर की तरफ जा रही हैं, हवाओं का अपसरण हो रहा है 30 डिग्री के आसपास में, जबकि लो प्रेशर जहां बन रहा है 60 डिग्री के आसपास में, वहां हवाओं का क्या चल रहा है आपके पास में अभिसरण हो रहा है, हवाएं दोनों तरफ से आ रही हैं, इकट्ठी होकर के ऊपर उठ जा रही हैं, लो प्रेशर में कन्वर्जेंस होती है, लो प्रेशर में कन्वर्जेंस होती है। यह डायग्राम बना सकते हैं। और हवा हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर में ही बनेगी, यह याद रखना। इनके बहने की दिशा जो है वह निश्चित होती है, वह हमेशा एक सुनिश्चित दिशा के अंतर्गत ही बहता है हवा। तो पहला जो रीजन है इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट, इसको आप लोग समझ लीजिए, विषुवत रेखीय निम्न दाब पेटी कहां, 5 डिग्री नॉर्थ से 5 डिग्री साउथ के बीच में, मतलब इक्वेटर के 5 डिग्री उत्तर व दक्षिण के अंदर तापमान बढ़ने के कारण यहां पे हवाएं गर्म होगी और हवाएं ऊपर की तरफ उठने लगेगी, संवहन होगा, कन्वेक्शन होगा हॉट एयर का, और वायु की सांद्रता धीरे धीरे क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जब यहां की हवा ऊपर उठ चुकी है तो यहां हवा कम है ना, तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ हवा कम होने के कारण यहां पे पवने धीमे और मंद पवने बहती हैं। यहां पे इस पेटी को क्या कहा जाता है, डोल्ड्रम्स कहा जाता है। तो इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट में बहुत ही धीमी मंद पवनें बहती हैं, बहुत ही धीमी मंद पवनें बहती हैं, और धीमी मंद पवनों को डोल्ड्रम्स कहा जाता है, शांत पेटी कहा जाता है। तो इक्वेटोरियल एरिया में ज्यादा यहां पे कोई मूवमेंट्स नहीं दिखेगी आपको हवाओं की। तो यहां पे उष्णकटिबंधीय जोन भी इसको कहा जाता है, अंतः उष्णकटिबंधीय जोन। ट्रॉपिक्स कौन से हुए, 30 डिग्री नॉर्थ 30 डिग्री साउथ, ट्रॉपिकल एरिया कहते हैं। इसके बीच में से बेसिकली हायर से लोअर प्रेशर की तरफ जो हवाएं आ रही है, हायर से लोअर प्रेशर की तरफ जो हवाएं ईस्टर्लीज आ रही है, वो कहीं ना कहीं इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट के आसपास में मिलती है। यहां पे जो एक कन्वर्जेंस जोन बना, इसी को आईटीसीजेड बोल दिया, इसी को जो है हमने इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन की भी श्रेणी दे दी है ना। यहां 5 डिग्री उत्तरी अक्षांश व 5 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के आसपास में पाई जाएगी। Due to the high temperature यहां पे वार्म एयर जो है वो ऊपर की तरफ उठने लगती है, लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है और यहां पे लो प्रेशर कंडीशन सरफेस पे हो जाती है। और ये बेल्ट के अंदर बेसिकली हाई टेम्परेचर होने के कारण इसको टेम्परेचर इंड्यूस्ड बेल्ट कहते हैं। मतलब ये तापमान, ये जो प्रेशर बेल्ट है वो तापमान जन्य है, तापमान जन्य प्रेशर इंड्यूस्ड बेल्ट इसको कहा जाता है। कैसा बेल्ट है दोस्तों ये? प्रेशर इंड्यूस्ड बेल्ट है आपके पास में। और due to the convection of the hot air concentration जो है वो सरफेस पे कम हो जाती है। Therefore there is belt is region is mild wind blow. तो यहां पे हवाएं बहुत ही धीमी बहती हैं, हवाएं चौरसिया जी बहुत ही धीमी बहती हैं, ठाकुर जी यहां पे। अतएव क्या होगा कि सर इस एरिया को हम लोग डोल्ड्रम कहेंगे, काम बेल्ट है, हवाओं की कोई ज्यादा मूवमेंट नहीं है, शांत धीमी पवने, शांत धीमी पवने, डोल्ड्रम्स बहेगी यहां पे, क्या है। तो इस एरिया को 5 डिग्री नॉर्थ और साउथ वाले एरिया को हम लोग क्या बोलेंगे, क्या कहेंगे आपके पास में, ये आईटीसीजेड वाला एरिया है आपके पास में, यह basically equatorial low pressure belt है आपके पास में, और इसके अंदर डोल्ड्रम नाम की पवनें बहेगी जो बहुत ही कम स्पीड से बहने वाली है, बहुत ही कम स्पीड से दोस्तों बहने वाली है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों को पार करने वाली पवनों का यहां अभिसरण होता है और अंत उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहा जाता है आईटीसीजेड। यह विंड जो पास ओवर करती है ट्रॉपिकल जोन कवरेज को, in this region therefore it is called as the ITCZ. अब इससे ऊपर 30 डिग्री की बात करो, 5 डिग्री साउथ और नॉर्थ समझ लिया हम लोग, आईटीसीजेड कहलाया, लो प्रेशर बेल्ट है ना, टेम्परेचर इंड्यूस्ड डोल्ड्रम्स, शांत पवन है। अब इसके ऊपर 30 डिग्री, 30 डिग्री से 5 डिग्री ऊपर और नीचे, मतलब 35 से 25 डिग्री के बीच का जो जोन होगा, जो प्रेशर बेल्ट होगा, जो दाब पेटी होगी, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट, उपोष्ण कटिबंधीय उच्च दाब पेटी, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट। तापमान क्या है आपके पास में यहाँ पे, यहाँ पे तापमान तो थोड़ा बहुत होता है, पर हवाएं पाइल डाउन हो रही है, हवाएं नीचे की तरफ आ रही है। याद करो 30 डिग्री के आसपास में हवाएं नीचे आ रही है, यहां से जो लो प्रेशर से इक्वेटर से हवाएं ऊपर उठी, वह, वह ट्रोपोस्फीयर के आसपास में जाके ठंडी हो गई, नीचे की तरफ उतरना शुरू हो गई, नीचे की तरफ हवाएं उतरना शुरू हो गई। तो यहां पे क्या होगा, यहां क्या होगा आपके पास में, यहां पे क्या होता है, हाई प्रेशर फॉर्मेशन हो जाता है। तो यह उच्च दाब पेटी है क्योंकि यहां पे हवाओं का अवतलन होता है, एयर is descending. यह मैकेनिकली इंड्यूस्ड है, मतलब यह तापमान के कारण उच्च दाब नहीं हुआ है, यहां तापमान निम्न नहीं है, ट्रॉपिक्स है, सूर्य की ऊर्ध्व रेखा है यहां पे आती है, तापमान अच्छा खासा है, पर यह मैकेनिकल इंड्यूस्ड है क्योंकि हवाओं की गति नीचे है ना, हवाओं की गति नीचे होने के कारण कि सर हाई प्रेशर क्रिएट हो गया यहां पे, है ना, हवाओं के अवतलन के कारण हाई प्रेशर है। तो यहां पे इन लैटिट्यूड्स को अक्ष, अश्व अक्षांश भी कहते हैं, हॉर्स लैटिट्यूड कहते हैं हम लोग। क्या कहते हैं? हॉर्स लैटिट्यूड। अब इनको हॉर्स लैटिट्यूड क्यों कहते हैं, इसके पीछे भी एक अच्छी खासी जो है आपके पास में कहानी है जो मैं अभी आपको बताने वाला हूं, ठीक है ना। अच्छा सर, इसके आसपास से जो है हवाएं कुछ इक्वेटर की तरफ जाएगी और कुछ जो है आपके पास में, अ, अ, नॉर्थ पोल की तरफ, मतलब 60 डिग्री के लो प्रेशर की तरफ जाएगी, है ना। और यह हमेशा ठंडी हाई प्रेशर वाली पवनें होगी, अतएव बेसिकली क्या होगी, ये हमेशा ड्राई होगी, इनमें मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी नहीं होगी, वर्षा नहीं होगी इनके कारण। क्या नहीं होगी? वर्षा नहीं होगी। और जब वर्षा नहीं होगी इसके कारण वहां पे इस 30 डिग्री लैटिट्यूड के आसपास में, हॉट लैटिट्यूड के आसपास में आपको हॉट डेजर्ट, गर्म मरुस्थल देखने को मिलेंगे, क्योंकि ना ही तो यहाँ पे हाई प्रेशर में बादल बनते हैं, ना ही हाई प्रेशर सिचुएशन में बारिश होती है, वायुमंडल स्थिर होता है, एटमॉस्फेयर स्टेबल होता है, माइल्ड पवनें होती हैं, पवनें बहुत ही धीमी होती हैं। अतएव यहां पे मरुस्थल होंगे, पहली बात, बारिश नहीं, एरिड जोन मरुस्थल होगा वहां पे, पहला। दूसरा हॉर्स लैटिट्यूड, पवनें बहुत ही मंद है ना। अच्छा, शिप्स जब भी पहले एंशिएंट टाइम में ट्रेवल करती थी, उनको शिप्स को ऊपर देखो बहुत बड़ा पर्दा लगाया जाता था। पर्दा क्यों लगाया जाता था? मूवी देखेंगे, हाँ, पर्दा क्यों लगाया जाता है? कोई बेसिकली प्रोजेक्टर पे मूवी देखनी है? नहीं, पर्दा हमने इसलिए लगाया गुरु के पवनों से पर्दे के ऊपर पवने टकरा के यहाँ पे जहाज को एक पर्टिकुलर दिशा में धकेलती है, तो जो हमारे चप्पू चलाने वाले लोग हैं उनको कम काम करना पड़े, पवने हमारा आधा काम कर जाए। ठीक है सर। लोग पहले ट्रेड किसकी करते थे याद करो, लोग पहले किसकी ट्रेड करते याद करो, बार्टर होता था। इकोनॉमी पढ़ने जा रहे हो तो बार्टर सिस्टम पता होना चाहिए। बार्टर सिस्टम में क्या होता था? बार्टर सिस्टम में यह होता था कि सर टमाटर देके गेहूँ खरीदा, घोड़ा देकर के गधा खरीदा, ऐसा कुछ होता था। तो लोग पहले घोड़ों की ट्रेड करते थे, लोग पहले कई चीजों का, अनाजों का, घोड़ों का, जीव जंतुओं का, कैटल्स का ट्रेड करते थे। तो यहाँ पे एंशिएंट ट्रेडर्स अपनी जहाज में भर के ले जाते थे घोड़े एक जगह से यूरोप से कहीं न कहीं बेचने के लिए अफ्रीका में या फिर आपके पास में उत्तर या दक्षिण अमेरिका में। पर जैसे ही इस 30 डिग्री लैटिट्यूड, इस हॉर्स लैटिट्यूड के आसपास में पहुँचते, हवाएँ मंद, माइल्ड विंड्स, एटमॉस्फेयर स्टेबल, शांत। अब यहाँ पे क्या, जो हवा आपके पास में अच्छी खासी स्पीड में चल रही थी एकदम कम, बंद, एकदम स्टेबल एटमॉस्फेयर, क्या हो गया, अब ज्यादा चप्पू चलाना पड़ रहा है, बहुत ही मुश्किल से उस एरिया में नेविगेशन हो पा रहा है। अतएव क्या होगा आपके पास में, वो कहेंगे घोड़े गिरा दो पानी में, घोड़े तैर सकते हैं, वो अपनी जान बचा लेंगे, वो कहीं न कहीं आसपास के टापू पे पहुँच जाएँगे और अपना जीवन वहन कर लेंगे, खा लेंगे कुछ ना कुछ, नेचर में सर्वाइव कर लेंगे। पर अगर वो इस शिप पे रहे, हमारी शिप दो महीने लेट पहुंचेगी अमेरिका, हमारी शिप ब्राजील दो महीने लेट पहुंचेगी, व्यापार में दिवाले हो जाएँगे, तो वो घोड़े को वहीं पे डंप कर देते थे, फेंक देते पानी में। घोड़ा तैयार करके आसपास के निकटवर्ती पांच दस किलोमीटर के दूर टापू के आसपास में उसको ले जाकर के वो जीने, मतलब वापस बाहर आ जाता, वो मरता नहीं एग्जैक्टली। तो उसको हॉर्स लैटिट्यूड इसलिए कहा गया कि सर यहाँ पे आने के बाद में जहाज बहुत ही मुश्किल बाहर निकलती थी, उनके ऊपर ज्यादा प्रेशर डालना पड़ता था, वो सामान को तो फेंक नहीं सकते, वो घोड़ों को फेंक दे, क्योंकि सामान तो पूरा नष्ट होगा, घोड़ा तो हो सकता है कहीं ना कहीं वापस सर्वाइव भी कर जाएगा, घोड़ा तो सर्वाइव भी कर जाएगा। और पहले लोगों के पास में ओला उबर थोड़ी ना हुआ करता था। पहले लोग क्या है, यहाँ से निकले दूसरे टापू पे पहुँचे और वहाँ पे कोई ऐसा नहीं कि जीपीएस अभी ओला उबर मंगा लो, कुछ नहीं, वो अपना घोड़ा साथ में लेके जाते थे, है ना, अपना लक पहन के चलो, अपना घोड़ा साथ में लेके चलो। <laughs> वैसे ये लोग भी कुछ ऐसे ही थे आपके पास में। तो यह पेटी 25 से 30 तक की पेटी के बीच में जो है, यहाँ पे उच्च दाब देखने को मिलेगा, यहाँ पे हवाओं का अवतलन, एयर विल डिसेंड डाउन, और यहाँ पे बेसिकली क्या है, पछुआ पवनें निकलेगी। This belt region easterlies and the westerlies winds start moving, और इस रीजन के अंदर डिसेंडिंग एयर जो है वह ना ही तो आपके पास में क्लाउड फॉर्मेशन करेगी, the region due to the descending air cloud formation और रेन कंडीशन नहीं होगी, ना ही तो बादल होंगे, ना ही वर्षाएँ होगी, और ना ही यहाँ पे कुछ खास हवाएँ चलेगी। तो पूरा वर्षा नहीं होने के कारण पूरा एरिया क्या होगा, एरिड होगा। और पूरी दुनिया में इन्हीं 25 से लेके 35 डिग्री लैटिट्यूड नॉर्थ और साउथ के अंदर बेसिकली हम देखने की कोशिश करेंगे कि सारे हॉट डेजर्ट, गर्म मरुस्थल इन्हीं क्षेत्रों में पाए जाते हैं, इन्हीं क्षेत्रों में पाए जाते हैं।
राइट, चलो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। This belt region atmospheric stability is found due to which the mild wind blow in this region. तो प्राचीन काल में मंद पवनों के कारण इस क्षेत्र में जहाज गति में अवरोध उत्पन्न होता था, अतः व्यापारी अपने जहाज से घोड़ों को समुद्र में फेंक दिया करते थे ताकि उनका जहाज गति कर पाए, अतः इसे अश्वअक्षांश भी कहा गया है। अभी तो ऐसा कुछ नहीं है, अभी तो आपके पेट्रोल डीजल गैस है ना, इनके थ्रू जो इंजन्स के थ्रू बेसिकली वो सारी चीजें चलती हैं, तो उसमें कोई अवरोध एज सच पैदा नहीं होता है दोस्तों, एज सच कोई अवरोध पैदा नहीं होता है आपके पास में। I hope this point is quite clear to all of you. अच्छा, तो 55 से 65 के बीच में यहाँ पे आ, आ, एक और पेटी होती है, शीतोष्ण पेटी, टेम्परेट लो प्रेशर, <clears throat> हवाएँ बाहर की तरफ जाती हैं, यहाँ पे साइक्लोन फॉर्मेशन हो सकता है, मैकेनिकली जो है हवाएँ बाहर की तरफ मूव करती हैं, तो यह लो प्रेशर क्रिएट होता है 35-65 के बीच में, ठीक है ना। तो यहाँ पे निम्न दाब परिस्थितियाँ होती हैं, लो प्रेशर सिचुएशन होती है, अर्थ के रोटेशन के कारण मैकेनिकली इंड्यूस्ड लो प्रेशर होता है आपके पास में। चक्रवात हो सकता है आपके पास में इस एरिया में, और पोलर एरिया में तो तापमान कम होगा, तो टेम्परेचर इंड्यूस्ड बेल्ट है, है ना, पोलर विंड्स बहेगी यहाँ पे, पोलर विंड्स बहेगी भैया यहाँ पे आपके पास में। This belt is formed at the 90 degree वाला क्षेत्र, और यहाँ पे ठंडी वायु जो है वो अवतरित होगी, डिसेंड डाउन होगी और उच्च दाब बनाएगी, कॉमन सेंस से बताया है सबने। और यहाँ ध्रुवीय पवनें चलना प्रारंभ होगी। This is called temperature induced belt as well. तो हमने सारे प्रेशर बेल्ट जाने हैं और बाकी की सारी चीजों को भी बेसिक रूप से समझा है। प्रेशर बेल्ट जो हैं वो मूव भी हो सकते हैं, क्योंकि सूर्य की सीधी रेखाएँ कभी इक्वेटर पे हैं तो कभी साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ कर्क रेखा पे हैं तो कभी साढ़े तेईस डिग्री साउथ मकर रेखा पे। तो उसी के कारण बेसिकली क्या होगा, ये लो प्रेशर कभी इक्वेटर पे है, कभी इक्वेटर के नॉर्थ में है, कभी इक्वेटर के साउथ के अंदर है। इसी के कारण मानसून पवनें भी चलती हैं, मानसून पवनें भी चलती हैं, यस सर, इसी के कारण मानसून पवनें भी चलती हैं। तो यह भी सारी चीजें हमने जानी वैसी की। यस, सो आई गेस यहां तक आते आते आपने काफी बेसिक जानकारी ले ली है, और अब हम अपने नए चैप्टर की तरफ बात करते हैं। We are moving towards our next chapter, और हमारा नेक्स्ट चैप्टर है विंड्स। क्या है दोस्तों? विंड्स, चैप्टर नंबर 7। नए उत्साह के साथ में, अपनी नई एनर्जी के साथ में, एनर्जी बिल्कुल लो नहीं होने देना है दोस्तों। Yes, go ahead, mark the topic wind. और विंड्स में बेसिकली हम लोग क्या पढ़ेंगे? कभी सुना है पवने? पवने क्या होती है? तो सर आपने कहा सर हाई प्रेशर से कभी भी पवने जो है लो प्रेशर की तरफ मूव करती है, इनको विंड्स का। पर यहां पे लो प्रेशर पे हवाएँ जो ऊपर उठती हैं वो क्या होती है, इनको हम एयर कहते हैं, एयर कहते हैं। ये क्या है? वायु। क्या है आपके पास में? वायु। The air is rising, the air is descending. तो यहां पे जब भी वर्टिकल मूवमेंट होती है तो वो क्या है? एयर।
जब भी हॉरिजॉन्टल मूवमेंट होती है तब वो क्या कहलाती है? पवने। तब वो क्या कहलाती हैं? पवने कहलाती हैं, है ना। तो इन चीजों का हम लोग याद रखेंगे, है ना। तो यहाँ पे एक प्रॉपर शेड्यूल है आपके पास में, हर रोज एक विषय का आपको जो है वन शॉट वीडियो दिया जाएगा और जैसे ही आपके पास में प्रमुख विषयों का क्रम खत्म होगा तो उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे प्रीलिम्स के दृष्टिकोण से। और जब वह क्रमवार विषयवार जब वह सीरीज खत्म होगी तब आपके पास में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस प्रीलिम्स में क्या आएंगे वह भी डिस्कस होंगे। History, polity, geography, economy, current affair, UP specific, हर एक चीज डिस्कस होगी इस चैनल पे। इस चैनल को आप जितना प्यार दिखा पाओ, सपोर्ट दिखा पाओ दोस्तों, यही क्षण है, यही मोमेंट है आपके लिए, ठीक है ना। बिल्कुल सर, UPPSC के लिए देखना चाहिए ये क्लास, बिल्कुल you are to watch this class for the UPPSC as this is specific for that, right. क्या UPSC के लिए देखना चाहिए? मुझे ये बताओ, मॉनसून क्या यूपी में अलग है और आपके पास में UPSC के अंदर अलग है और बीपीएससी में या UPPSC में या आरपीएससी में अलग है? नहीं, कंसेप्ट तो सब जगह सेम है ना। तो हम फिजिकल ज्योग्राफी के बेसिक कंसेप्ट सीख रहे हैं यहाँ पे, है ना, ज्योग्राफी के बेसिक कंसेप्ट सीख रहे हैं जो सब जगह पे सेम है। इस पे प्रश्न बनने वाले हैं दोस्तों। तो विंड्स क्या होती हैं इनको समझने हैं हम लोग। यहाँ पे हॉरिजॉन्टल मूवमेंट है आपके पास में, तीन तरह की होती है, परमानेंट, पीरियोडिक और लोकल विंड्स। परमानेंट पवने, स्थायी पवने क्या होती है? यहां पे हमने देखा कि सर प्रेशर बेल्ट्स के कारण बेसिकली एक जो है आपके पास में, जैसे आपके पास में हाई प्रेशर बेल्ट से लो प्रेशर बेल्ट की तरफ पवने जो है चलने की कोशिश करती है, है ना, तो सीधी नहीं जाकर के डिफ्लेक्ट हो जाती है, फिर वापस हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाने की कोशिश करती है, पर सीधी नहीं जाकर के राइट में डिफ्लेक्ट हो जाती है पवने। क्या इसी तरीके से पवने चल रही है आपके पास में? यस। लो, यहां पे प्रेशर बेल्ट के द्वारा गाइड होती है कि हाई प्रेशर बेल्ट से लो प्रेशर बेल्ट की तरफ पवने जाती है आपके पास में। जो पवने पूरे साल भर चलती रहे, पूरे साल भर चलती रहे, मतलब ऐसा नहीं कि सर ये सर्दियों में है या गर्मियों में है, है ना, ये बेसिकली दिन में है या रात में है, ये पहाड़ों में है या मैदानों में है, नहीं सर, ये सारे वर्ष चलेगी, पूरे ग्रह पे चलेगी, प्लेनेटरी ग्रह ये पवने कहते हैं। और क्योंकि ये लगातार चलती रहती है इन्हें प्रिवेलिंग विंड्स भी कहते हैं। तो प्रिवेलिंग विंड्स कह दो, प्लेनेटरी विंड्स कह दो, है ना, जो प्रेशर बेल्ट्स को फॉलो करती हो उनको स्थायी पवने परमानेंट विंड्स के नाम से भी कह सकते हैं, उनको इस नाम से भी जान सकते हैं। तो these winds blow between the particular pressure belt, है ना, जैसे हम कहते हैं ईस्टर्लीज, वेस्टर्लीज, वो पर्टिकुलर प्रेशर बेल्ट्स में जाती है ना, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ, है ना। ये सारी चीजें हम लोग याद रख सकते हैं। और ये पवनें सामान्यतः अपनी दिशा में परिवर्तन नहीं करती हैं, कुछ भी हो जाए, और पृथ्वी के बहुत बड़े भूभाग पर चलती हैं। जैसे हमने कहा कि सर इक्विटोरियल जीरो डिग्री से लेकर के तीस डिग्री के बीच में बहती है, तो सर सोचो तीस डिग्री बहुत बड़ा क्षेत्र, हमने कहा एक डिग्री एक सौ ग्यारह किलोमीटर, दस डिग्री एक हजार एक सौ दस किलोमीटर, तो तीस डिग्री कितना हुआ? तीन हजार तीन सौ तीस किलोमीटर के क्षेत्र में, लगभग तीन साढ़े तीन हजार किलोमीटर के क्षेत्र में विंड्स एक डायरेक्शन में चल रही है। बहुत बड़ी बात है ये, बहुत बड़ी बात है आपके पास में, ठीक है ना। और यह ग्रही पवने भी कहा जाता है क्योंकि पूरे प्लेनेट पे चलती है। अभी हमने फोटो बनाया, याद करो, वो पूरा का पूरा सर्कल बना करके विंड्स बनाई, पूरे पवने साल भर एक निश्चित दिशा में बेल्ट्स को, प्रेशर बेल्ट्स को फॉलो करते हुए फ्लो होती है राजू जी यहाँ पे, है ना। इन्हें प्रचलित या प्रिवेलिंग विंड्स भी कहा जाता है। क्या हमने पढ़ा कि सर यहाँ पे हाई प्रेशर से low pressure, equatorial low pressure, वही आईटीसीजेड है ना, यहाँ पे इस हाई से इस इक्वेटोरियल लो प्रेशर आईटीसीजेड की तरफ आएगी, है ना। यह ईस्टर्लीज और ये ईस्टर्लीज जहां मिल जाएगी आईटीसीजेड बना लेगी, वापस हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड जाएगी आपके पास में, है ना। और इस बार जो है वो बेसिकली इस तरफ से आती हुई प्रतीत होगी तो इसको वेस्टर्लीज नाम दे देंगे। इस बार जो है यह इस तरफ से आती हुई प्रतीत होगी तो वेस्टर्लीज नाम दे देंगे, हाई से लो की तरफ। फिर पोल्स के अंदर तो बेसिकली हमने ये सारी चीजें देखी है क्या सर आपके पास में पोल से इस लो प्रेशर की तरफ, टेम्परेट लो की तरफ विंड जाएगी, अगेन नॉर्थ से साउथ आ रही है, राइट में डिफ्लेक्ट हो जाएगी, तो polar easterlies, again polar easterlies दोनों तरफ हमको देखने को मिलेगी। यह क्या है? पूर्वा पवने ईस्टर्लीज, पछुआ पवने वेस्टर्लीज, ध्रुवीय पवने पोलार विंड्स और विषुवत रेखीय पूर्वा पवने, यह इक्वेटोरियल ईस्टर्लीज कहलाती है, नंबर वन एंड नंबर वन। तो I hope ये पॉइंटर्स आपके क्लियर होते हुए चल रहे हैं, राइट। सो पूर्वा पवन ईस्टर्लीज देखें कि सर जो सब ट्रॉपिकल हाई से इक्वेटोरियल लो आईटीसीजेड की तरफ जा रही हैं, पूर्व से आती हुई प्रतीत होती है, एक आती है नॉर्थ ईस्ट से, एक आती है आपके पास में साउथ ईस्ट से, और ये दोनों ही जो है कहीं ना कहीं ईस्ट से पूर्व से आती हुई प्रतीत होती है, अतएव इन्हें पूर्वा पवन ईस्टर्लीज कहा जाता है। यही पूर्वा पवनों को ट्रेड विंड्स भी के नाम से भी जाना जाता है। क्या नाम से? ट्रेड विंड, है ना, व्यापारिक पवनों के नाम से कहा जाता है। ये पूरे ट्रॉपिक्स तीस से जीरो और तीस से जीरो ट्रॉपिकल एरिया के बीच में यह कवर होती है, जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पूर्वी तट पर वर्षा करती है, है ना। और यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके पास में ट्रॉपिकल साइक्लोन भी फॉर्म कर सकती है। कोई भी कॉन्टिनेंट है तो ये पवनें अगर यहाँ पे मैं कह रहा हूं पूर्व से आ रही है, ये पवनें अगर पूर्व से आ रही है तो ये कहां वर्षा करेगी? पूर्वी तट पे ही वर्षा करेगी। और पश्चिम तक आते आते क्या इनमें कोई मॉइस्चर बचेगा कि नहीं सर? जो भी पवनें थी उन्होंने यहीं पे बेसिकली वर्षा कर दी जितनी करनी थी। यहां तक जब पवनें पहुंची तो इनके अंदर क्या है, मॉइस्चर ही नहीं है, कोई तरह की वर्षा यहां पे नहीं होगी। तो यहां पे क्या होगा कि सर इनके जितने भी पश्चिमी, इनके जितने भी पश्चिमी यहां पे इस एरिया के रीजन जो रहेंगे इस क्षेत्र के अंतर्गत वर्षा नहीं होगी, एरिड शुष्क रीजन होगा, डेजर्ट्स पाए जाएंगे, वर्षा नहीं होगी, शुष्क और एरिड रीजन पाया जाएगा। सर लाइव है क्या? सर लाइव भी है और अलाइव भी है, आप भी लाइव हैं? कमेंट करके बताएं। <laughs> चलो ठीक है दोस्तों।
इसको पढ़ो अच्छे से। तो पूर्वी तट पे यहां पे वर्षा हो सकती है। This winds blow from the subtropical high pressure towards the equatorial low ITCZ. और यहां पे बोथ हेमिस्फीयर के अंदर ये पवनें जो हैं आपके पास में ईस्ट पूर्व दिशा से आती हैं तथा इन्हें पूर्वी पवनें भी कहती हैं, ईस्टर्लीज के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण ईस्टर्ली पवनें आप सभी के लिए। These winds blow in tropical region और because of this winds rainfall is received on the eastern coast of the continent. Continent पे पूर्वी तटों के ऊपर बेसिकली क्या है, यह वर्षा करने वाली है। और यहां पे ट्रॉपिकल साइक्लोन्स भी आ सकते हैं। याद करने की कोशिश करो, क्या यहां पे हमारे बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी के अंदर क्या कई बार यहां पे ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आते हैं? क्या यहां पे अरब सागर में कई बार साइक्लोन्स आते हैं? तो वो क्यों आए? वो आए इन पूर्वा पवनों के कारण। वो किसके कारण आए सर आपके पास में? क्या सर हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जो विंड्स बह रही है वो इन लो प्रेशर और यहां कोरियोलिस इफेक्ट में सर्कुलर वे में ऊपर की तरफ बहेगी। साइक्लोन हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं शुरुआत की क्लास के अंदर। तो यहां ट्रॉपिकल साइक्लोन्स भी आएंगे इन्हीं पूर्वा पवनों के कारण। फिर है वेस्टर्लीज। वेस्टर्लीज कहां? 30 से 60 के बीच में बहेगी, 30 टू 60 नॉर्थ और 32 डिग्री 60 साउथ के अंदर। तो यहां पे बेसिकली क्या होगा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट की तरफ बेंड हो जाएगी, सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट की तरफ बेंड हो जाएगी। मतलब इधर से यहां आते हुए प्रतीत होगी, इधर से यहां आते हुए प्रतीत होगी, दोनों में ही यहां पे साउथ, यहां साउथ वेस्ट है तो यहां नॉर्थ वेस्ट है, तो दोनों में ही बेसिकली इनकी दिशा जो है वह पश्चिम से है। वह दिशा पश्चिम से होने के कारण इनको बेसिकली हम पछुआ पवने वेस्टर्लीज का नाम दे देंगे। अच्छा अब बताओ ये कहां वर्षा करेगी? जो पश्चिम से आएगी वह पश्चिमी तट पे ही तो वर्षा करेगी। तो दोनों ही बेसिकली वेस्टर्न कोस्ट पे ज्यादा यहां पे बारिश होगी और ईस्टर्न कोस्ट पे नहीं के बराबर बारिश होगी। यह चीज याद रख सकते हैं। अब मेरे को एक चीज बताओ कि हमारे पृथ्वी के ऊपर इक्वेटर के नॉर्थ में ज्यादा से ज्यादा, जैसे कि नॉर्थ अमेरिका हो गया, सेंट्रल अमेरिका हो गया, थोड़ा बहुत, अ, साउथ अमेरिका हो गया, यूरोप हो गया, रशिया, चाइना, एशिया, इवन हमारा पूरा भारत और अफ्रीका भी पूरा का पूरा लगभग ज्यादा से ज्यादा जो है तटीय भाग, लैंड भाग, कॉन्टिनेंटल भाग नॉर्थ हेमिस्फीयर के अंदर है। सदर्न हेमिस्फीयर में बहुत ही कम जगह, <laughs> जैसे साउथ अमेरिका का छोटा भाग, अ-, अफ्रीका का छोटा भाग, ऑस्ट्रेलिया और कुछ आपके पास में, अ, अ, जो है साउथ ईस्ट एशियन कंट्री के छोटे-छोटे आइलैंड कंट्रीज है ना। तो बहुत ही कम लैंडमास है आपके पास में सदर्न हेमिस्फीयर में। तो यहां पे मैंने क्या बताया था कि सर घर्षण के कारण भी पवनों की स्पीड कम होती है। तो वही वेस्टर्लीज जब 30 से 60 के बीच में नदर्न हेमिस्फीयर में फ्लो होती है ना, वेस्ट से आती हुई प्रतीत होती है ना आपके पास में, वेस्ट से आती हुई प्रतीत होती है आपके पास में, तो वह बेसिकली क्या है, इन कॉन्टिनेंट्स के कारण, लैंड सरफेस के कारण स्पीड कम होती है। जबकि अगर इसी 30 से 60 में वह जो फ्लो हो रही होती है, ठीक है ना, याद रखना यहां पे कोई अवरोध नहीं है, यहां कोई भी बैरियर नहीं है, तो क्या यहां पे स्पीड ज्यादा होगी?
क्या यहाँ पे स्पीड ज्यादा होगी? तो दोनों ही हेमिस्फीयर में बेसिकली जो है वेस्टर्लीज बहती है, पर सदर्न हेमिस्फीयर दक्षिणी गोलार्ध के अंदर उनकी स्पीड ज्यादा होगी। तो 30 डिग्री के आसपास में चालू होगी, फिर 40, 50 और 60 डिग्री तक चलेगी। याद रखना यहां पे स्पीड बहुत ज्यादा हो जाएगी। जैसे 40 डिग्री के आसपास में रोरिंग फोर्टीज, 50 के पास में फ्यूरियस फिफ्टी, सिक्सटीज के पास में श्रीकिंग सिक्सटीज, गरजती चालीसाएं, प्रचंड पचासा, चीखती साठा। तो यह प्रश्न पूछा गया आपके पास में, westerlies are having higher speed in the southern latitudes, what is the reason? The absence of the landmass, absence of the absence of the continents, वहां पे लैंडमास बहुत ही कम है। क्या ये पॉइंट क्लियर हुआ? बहुत ही कम बच्चों को ये पूरा पॉइंट्स पता होता है। There are very less number of the students who are clear about these points, right sir. Mountain है, कॉन्टिनेंट्स है, ये रेजिस्ट करते हैं, है ना। चलो, तो these winds start blowing from the sub tropical high pressure belt to the temperate low pressure belt, और यहां पे दोनों ही गोलार्ध में पश्चिमी दिशा से चलना प्रारंभ करती हैं। वेस्टर्लीज जो है इस तारीख से पश्चिम से आती हुई प्रतीत होती हैं भैया आपके पास में, और इनको वेस्टर्लीज तो कहते ही कहते हैं। और ये विंड जो होती हैं टेम्परेट जोन में, जो ठंडा जोन है वहां पे बहती हैं, और यहां पे इसके कारण जो है rainfall, this winds rainfall is received on the western coast, obviously पश्चिम से आ रही है, जहां पे भी मॉइस्चर उठा है पश्चिमी कोस्ट पे, पश्चिमी तट पे सबसे पहले बारिश करने वाली है आपके पास में। तो साइक्लोन भी कहां पे आएगा? वेस्टर्न कोस्ट पे ही आएगा। तो यहां पे ज्यादा से ज्यादा विंड वेस्ट कोस्ट पे ही टकराएगी, बारिश वहीं, साइक्लोन वहीं आएगा। दक्षिणी गोलार्ध में महासागर का विस्तार अधिक है, महासागर ज्यादा है और महाद्वीप बहुत ही कम है। तो अतएव बेसिकली यहां पे क्या होगा, कोई अवरोध नहीं, अतएव यहां पे क्या होगा, ये पवनों की गति बहुत ज्यादा हो जाती है, बहुत ही तेज होती है। तो गरजती चालीसा है, प्रचंड पचासा है और चीखती साठाएं नाम की यहां पे जो है विभिन्न नामों से इन वेस्टर्लीज को जाना जाता है, इनको जाना जाता है। I appreciate your effort, your marvelous sense of humor, sir. Thanks a lot for wonderful session which helps us a lot in our revision. Thank you, thank you so much. That means truly the world to me that you guys are able to gain momentum and gain confidence in your preparation. I'm just nothing but a stepping stone in your preparation journey. बस आपको एक मार्क्स एक क्लास से भी अगर आगे बढ़ा पाया <clears throat> तो डेफिनेटली ये क्लास सक्सेसफुल है। चलिए दोस्तों, <clears throat> फिर ध्रुवीय पवनें सर नॉर्थ पोल से चलेगी 90 डिग्री से टेम्परेट की तरफ चलेगी, है ना, तो हाई से लो की तरफ आएगी। अब नॉर्थ के अंदर बेसिकली राइट की तरफ, मतलब आपके पास में पूर्व से आती हुई प्रतीत होगी। साउथ में भी बेसिकली जो हाई प्रेशर से लो प्रेशर टेम्परेट की तरफ जाएगी। यहां पे भी बेसिकली क्या होगी, ये ऊपर की तरफ जाते तक इस डायरेक्शन में पूर्व से आती हुई प्रतीत होगी। तो दोनों को ही हम लोग पोल से, ध्रुव से आती हुई, ईस्ट से आती हुई प्रतीत होगी, पोलार ईस्टर्लीज कहलाएगी, पोलार ईस्टर्लीज कहलाएगी, ठीक है ना। और यहाँ पे जो विंड स्टार्ट होती है आपके पास में पोलार हाई प्रेशर से टेम्परेट लो प्रेशर की तरफ बहती हैं, और दोनों हेमिस्फीयर में ये जो विंड्स होती हैं वह ईस्ट डायरेक्शन में बहती हैं। किस डायरेक्शन में बहती है बच्चा, है ना, ईस्ट डायरेक्शन में बहती हैं, इसलिए इनको पोलार ईस्टर्लीज कहा गया, ध्रुवीय पूर्वा कहा गया। और ये पवनें अतिरिक्त ठंडी होती हैं और ध्रुवीय क्षेत्र में चलती हैं, दे आर वेरी कोल्ड। मतलब ये पवनें जहाँ बहेगी ना, आसपास का पूरा एरिया बर्फमय, पूरा बर्फ से ढक देगी, क्योंकि माइनस में टेम्परेचर ये कर देती है किसी भी एरिया में, ब्लिजर्ड्स एटसेट्रा इसका एग्जाम्पल है। ये तो थी planetary winds, easterlies, westerlies, polar easterlies etcetera etcetera. Trade winds का नाम दिया हमने, फिर कुछ और वेस्टर्लीज का नाम दिया हमने, फिर हमने साउथ वाली वेस्टर्लीज भी पढ़ी, पोलार ईस्टर्लीज भी पढ़ी। अब हम पढ़ते हैं प्रिवेलिंग विंड्स के अलावा, परमानेंट विंड्स के अलावा कौन कौन सी जो है आपके पास में पीरियोडिक विंड्स है, सामयिक पवन है। सामयिक पवन कौन सी होती है जो समय समय पर अपनी दिशा परिवर्तन कर दे, मतलब कभी इधर चली नॉर्थ की तरफ, कभी इधर चली साउथ की तरफ। तो यहाँ पे यह विंड जो है अलग-अलग समय में अलग-अलग डायरेक्शन में बहती है, मतलब इनकी दिशाओं में परिवर्तन होगा, है ना। तो इन पवनों में कौन-कौन सी पवनें होगी? मॉनसून। मॉनसून क्या है? Seasonal reversal of the wind. क्या सर जो पवनें सीधी जानी थी कभी घूम करके इंडिया के अंदर एंटर कर जाती है, और जो कभी इंडिया के अंदर एंटर कर गई थी जून के महीने के अंदर, वही बेसिकली जो है अक्टूबर नवंबर में वापस रिवर्सल भी करती है, रिवर्सल भी करती है। मतलब कभी हवाओं का डायरेक्शन ये तो कभी डायरेक्शन ये, है ना, कभी हवाएँ इधर चली तो कभी हवाएँ इस डायरेक्शन में भी जाती है। ये मानसून क्या है? Seasonal reversal of the wind है, है ना, इसको याद रख सकते हैं। Friction more speed, friction more speed is less, friction less speed is more. Yes Shruti, you are right. चलो फिर है sir mount, mountain and the valley breeze, के सर दिन में बेसिकली हवाएँ कहाँ से कहाँ चलेगी, वैली से माउंटेन की तरफ या माउंटेन से वैली की तरफ, तो हवाओं में परिवर्तन होता है, है ना, इन्वर्जन के कारण, तापमान विलोम के कारण। पढ़ेंगे लैंड एंड सी ब्रीज, समुद्री किनारों के आसपास में भी हम लोग इसको पढ़ने की कोशिश करेंगे। मानसून में क्या होता है क्या सर, गर्मियों में क्या होगा, जमीन जल्दी गर्म होती है और पानी जल्दी ठंडा होता है आपके पास में, तो आपके पास में पानी धीरे धीरे जो है गर्म हो रहा होता है, तो यहाँ लो प्रेशर है, तापमान ज्यादा है, तो हवाएँ जो है हाई से लो प्रेशर की तरफ बहती हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे मानसून विंड्स की डायरेक्शन ये होती है गर्मियों में। सर्दियों में क्या होगा आपके पास में क्या सर, जमीन पे ठंडी है, दिसंबर का महीना है आपके पास में, रिश, शीत ऋतु है, और इस शीत ऋतु के समय में क्या होगा, इस शीत ऋतु के समय में बेसिकली क्या होगा, हाई प्रेशर के अंदर हवाएँ जो हैं, यहाँ उच्च दाब है, हमारे यहाँ तो ठंड चल रही है भारत में, सर्दियों का सीजन है और आसपास का पानी गर्म है, अतएव यहाँ पे क्या होगा आपके पास में, लो प्रेशर, हाई से लो प्रेशर। तो जो विंड्स कभी भारत के अंदर जा रही थी बारिश लेकर के, वही विंड्स कहीं के सीजनल रिवर्सल भी हो रहा है। तो यह यहाँ पे पूरे मेनलैंड इंडिया के अंदर जो है कब बारिश करती है, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, है ना। और रिट्रीवल जो कहीं ना कहीं विंटर मानसून हम कहते हैं, वो बे ऑफ बंगाल से भी बेसिकली पानी उठाता है और यहां पे कोरोमंडल कोस्ट पे, आंध्रा मंडल के तट के ऊपर बारिश करता है, ठीक है ना। ये सीजनल रिवर्सल हो गया कि सर विंड्स बह रही थी, डायरेक्शन चेंज कर दी, सर्दियों में अलग है, गर्मियों में अलग है। ये पॉइंट्स भी क्लियर होते गए सर हमारे पास में। नेक्स्ट है सर आपके पास में लैंड एंड सी ब्रीज कि सर <clears throat> याद करो बॉर्डर मूवी का वो डायलॉग, बॉर्डर मूवी का वो डायलॉग याद करो सबसे पहले, है सुनील शेट्टी का, कि धरती मेरी माता है। और मम्मी का एक बहुत ही बढ़िया कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, गर्मी भी बहुत गर्म बहुत जल्दी होती है, गुस्सा बहुत जल्दी होती है और प्यार भी बहुत जल्दी होता है, है ना, ठंडा भी बहुत जल्दी हो जाते हैं वो, है ना। गर्म होके दो थप्पड़ भी लगा दिया और प्यार से फिर आपको हाथ से खाना भी खिलाएगी, हाँ है ना। तो ये धरती हमारी माता है और हमारी माता जी बहुत ज्यादा जल्दी गर्म हो जाते हैं, बहुत ज्यादा जल्दी ठंडे भी हो जाते हैं। तो land is having a characteristics कि वह पानी की तुलना में स्थल जो है वह जल की तुलना में बहुत जल्दी गर्म होगा, बहुत जल्दी ठंडा भी होगा। तो दिन में तो क्या होगा, सूर्य के प्रकाश से बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा, बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा, अतएव लो प्रेशर। पास का समुद्र अभी इतना ज्यादा जल्दी गर्म नहीं हुआ, तापमान कम है अभी, हाई प्रेशर। तो दिन में पवनें कहां से कहां चलेगी? दिन में वॉइस नहीं आ रही है, किस किस को वॉइस नहीं आ रही है? सबको वॉइस आ रही है। My voice is clear. Stop spamming or else I will be blocking you gentlemen. Stop spamming or else you will be blocked. You will be blocked from the channel. Kindly refrain doing it. <clears throat> तो यहां पे पवने जो हैं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव हो जाएगी। जब पवने हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव हो जाएगी सर आपके पास में, तो क्या होगा सर, समुद्र से पानी, समुद्र से पानी बेसिकली किस तरफ चलेगा आपके पास में? यस, चलो सर, जब समुद्र से पानी की तरफ चलेगी, इसको मैं कहूंगा सर सी से लैंड की तरफ हवा आ रही है, ब्रीज आ रही है, इसको मैं कहूंगा समुद्र से आने वाली ब्रीज सी ब्रीज। और सर जो सी ब्रीज होगी, जिसको मैं कहूंगा आपके पास में जल समीर, है ना, सी ब्रीज है आपके पास में, तो दिन में क्या समुद्र से ठंडी पवनें स्थल पे आसपास में आएगी और इस एरिया का तापमान कम करेगी, मॉडरेट करेगी और टेम्परेचर रहने लायक बनाएगी। रात में क्या होगा, याद करो धरती बहुत जल्दी गर्म होती है, बहुत जल्दी ठंडी भी होती है, रात को बहुत जल्दी ठंडी भी हो गई, ठंडी हो गई, तापमान कम हो गया, तापमान कम हो गया, प्रेशर आएगा, हाई प्रेशर। और इस बार बेसिकली क्या होगा, इस बार क्या हो गया सर आपके पास में, यहां पे तापमान क्या है कम होने के कारण हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जो है हवाएं चलेगी, मतलब लैंड से सी की तरफ चलेगी। तो रात में बेसिकली कौन सी पवनें चल रही हैं, लैंड ब्रीज। दिन में कौन सी पवनें चल रही है आपके पास में, सी ब्रीज। और इन पवनों के अंदर बेसिकली हमने देखा कि सर दिशा परिवर्तन हुआ, पीरियोडिक विंड्स है। क्यों हुआ? क्योंकि सर लैंड और वाटर के, जल और स्थल के कहीं ना कहीं तापांतर के कारण, है ना, कि सर उनकी रिलेटिव कूलिंग और हीटिंग लैंड की ज्यादा जल्दी होती है और वाटर की थोड़ा धीमे धीमे होती है। I hope this point is quite clear to you, है ना। <laughs> चलिए, तो ये सारे बिंदु हम लोग लिख चुके हैं। अब हम बात करते हैं mountain and the valley breeze की। माउंटेन और वैली ब्रीज में हम लोग अगर समझने की कोशिश करें बच्चा लोग, तो जो यहाँ पे माउंटेन्स होती हैं उनके बीच में कहीं ना कहीं घाटियाँ भी होती है, वैलीज भी होती है, आपने देखा होगा, है ना। माउंटेन जो है दिन के अंदर जो है सूर्य का प्रकाश जो है वो बेसिकली लगातार आकर के यहाँ पे माउंटेन के टॉप के ऊपर गिर रहा है, तो यहाँ की जो पवनें हैं, वायु है, एयर है, वो गर्म हो जा रही है, तो यहाँ एक लो प्रेशर मेंटेन हो जाता है। उसके ठीक विपरीत दिन के अंदर क्या होता है कि सर यहाँ वनस्पति होती है, कैनोपी होती है, पेड़ पौधे होते हैं और वैली में, घाटी में ठंडा माहौल होता है, हायर प्रेशर होता है। तो दिन में हवाएँ कहाँ से कहाँ जाएगी सर? इस हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ, मतलब वैली से माउंटेन की तरफ, वैली से माउंटेन की तरफ। तो जिस दिशा से हवाएँ आ रही है उस दिशा का नाम दे दूँगा मैं, जिस दिशा से हवाएँ आ रही है उस दिशा का नाम दे दूँगा मैं। तो सर दिन में बहेगी आपके पास में वैली ब्रीज, घाटी समीर, दिन में बहेगी वैली ब्रीज, घाटी समीर का नाम आप लोग याद रख सकते हैं। इसका ठीक उल्टा रात में, रात में क्या होगा कि सर अब सूर्य नहीं है और ना ही मेरे पास में ये माउंटेन का जो टॉप है यहां पे जो है हवाएँ गर्म हो रही है। इसका ठीक उल्टा होगा आपके पास में कि सर यहां पे धीरे धीरे क्या होगा, हाई प्रेशर क्रिएट होगा ठंडा होने के कारण हवाएँ, और यह हवाएँ जो है ठंडी हवाएँ जो है हाई प्रेशर वाली हवाएँ लो प्रेशर की तरफ जाएगी। तो रात को हवाएँ माउंटेन की टॉप से बेसिकली लो प्रेशर के एरिया के अंदर जाती है, तो यहां पे हाई से लो की तरफ हवाएँ जाती है, माउंटेन से वैली की तरफ जाती है, तो रात को कहीं ना कहीं माउंटेन ब्रीज चलती है। तो माउंटेन ब्रीज का पॉइंट समझ में आया? हाँ, तापमान ज्यादा होने के कारण दिन में कहां से कहां हवाएँ चलेगी, वहां लो प्रेशर है, तो वैली से माउंटेन की तरफ, है ना, वैली ब्रिज। रात में बेसिकली क्या है, यहां हाई प्रेशर, यहां लो प्रेशर, तो बेसिकली क्या है, यहां पे माउंटेन ब्रिज चलेगी, पर्वत समीर, है ना। इसको, इसको भी आप लोग पॉइंटर्स की फॉर्मेट में लिख सकेंगे। I hope यह भी आपका पॉइंट क्लियर हो चुका है, यह भी आपका पॉइंट क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो यहां पे अब आपको नेक्स्ट टॉपिक करना है, है ना। तो आपका कौन-कौन से टॉपिक्स क्लियर हो चुके हैं, मैं एक बार लिस्ट देख रहा हूं दोस्तों, अपना पेशेंस बनाए रखें कि सर कौन-कौन से टॉपिक्स बाकी रह गए हैं, मैं थोड़ा सा उसकी एक बार लिस्ट देख लेता हूं। चलिए, यहां तक समझ में आया सबको? क्या आप सभी लोग क्लास एंजॉय कर पाए? अभी हम बेसिकली नेक्स्ट टॉपिक पढ़ रहे हैं और उस नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग क्या पढ़ेंगे, ह्यूमिडिटी पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? ह्यूमिडिटी पढ़ने वाले हैं। तो जल्दी से आओ, यहां पे अभी हम लोग एक टॉपिक का ये डाल देते हैं, हेडिंग डाल देते हैं ह्यूमिडिटी।
ठीक है, <clears throat> let me drink some water. Yes, तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा आर्द्रता, ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी के ऊपर हम यहाँ पे बहुत ही बेसिक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को बेसिकली दोस्तों सीखेंगे, समझेंगे और आपके UPPSC exam point of view से क्या कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और क्या यह मेंस में आपको कहाँ तक हेल्प कर पाएगा, उसकी भी हम जो है विषयवार चर्चा करने की कोशिश करेंगे। आपको यहाँ पे, अ, अ, डेफिनेटली साथ-साथ में पेन और पेपर लेके, जैसा कि मैंने हमेशा शुरुआत से ही कहा है, बने रहना है। फ्लो चार्ट, पॉइंटर जैसे भी आप बना सकें, एंड ऑफ द डे आपको तमाम जो नोट्स हैं, पीडीएफ हैं, वो अवेल करवाई जाएगी जैसे ही ये क्लास कंप्लीट होती है। यस, तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा आर्द्रता, ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी के ऊपर हम यहाँ पे बहुत ही बेसिक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को बेसिकली दोस्तों सीखेंगे, समझेंगे। कंसेप्ट लिख रहे हैं उस कंसेप्ट का। यस, तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा आर्द्रता, ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी के ऊपर हम यहाँ पे बहुत ही बेसिक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को बेसिकली दोस्तों सीखेंगे, समझेंगे और आपके UPPSC exam point of view से क्या कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और क्या यह मेंस में आपको कहाँ तक हेल्प कर पाएगा, उसकी भी हम जो है विषयवार चर्चा करने की कोशिश करेंगे। आपको यहाँ पे, अ, अ, डेफिनेटली साथ-साथ में पेन और पेपर लेके, जैसा कि मैंने हमेशा शुरुआत से ही कहा है, बने रहना है। फ्लो चार्ट, पॉइंटर जैसे भी आप बना सकें, एंड ऑफ द डे आपको तमाम जो नोट्स हैं, पीडीएफ हैं, वो अवेल करवाई जाएगी जैसे ही ये क्लास कंप्लीट होती है। आइए आगे बढ़ते हैं, आर्द्रता और ह्यूमिडिटी के बारे में हम बेसिक जानकारी लेते हैं दोस्तों। सो दोस्तों, ह्यूमिडिटी, आर्द्रता जो है, सबसे पहले तो हमको यह कहा गया है कि हवा में जो नमी पाई जाती है, जो वाटर वेपर पाई जाती है, है ना, उसी को हम बेसिकली क्या कहते हैं, आर्द्रता कहते हैं। उसी को हमने अंग्रेजी में क्या बोल दिया था, उसी को हमने अंग्रेजी में ह्यूमिडिटी बोल दिया था। अच्छा, इसको मैं मेजर कैसे करूंगा? इसको मेजर करता हूं सर हाइग्रोमीटर से। किससे मेजर करता हूं? हाइग्रोमीटर से। अच्छा, हाइग्रोमीटर से जब इसको मैं मेजर करता हूं तो डेफिनेटली मेरे को पता चलता है कि मेरे आसपास की हवा में या जहां मैं मेजरमेंट कर रहा हूं, जहां मैं मापन कर रहा हूं, वहां कितनी वायु में आर्द्रता, ह्यूमिडिटी, मॉइस्चर, वाटर वेपर है। ठीक है, इतना मेरे को समझ में आ चुका है। तो वायु में पाई जाने वाली जलवाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहेंगे, right. The amount of water vapour in the air is called humidity. तो कई बार तकिया कलाम लोगों को नहीं पता होता है। जब मैं यह कहने की कोशिश करता हूं कि लोगों को तकिया कलाम नहीं पता होता है, what do I mean by that? Sir, एक सिंपल सी मीनिंग है हमारे पास में कि स्टूडेंट्स को बेसिकली पता ही नहीं होता है कि सर हम जब यहां पे कोई भी कंसेप्ट लिख रहे हैं, उस कंसेप्ट का समझ रहे हैं, एग्जाम में पूछा जा रहा है, सपोज मेरे को अगर लिखना हुआ आपके पास में what is difference between the relative, uh, humidity and absolute humidity, है ना, आपके पास में सापेक्ष और निरपेक्ष आर्द्रता में क्या अंतर है, तो पहले तो आर्द्रता बताओ ना, तो लोगों को पता ही नहीं है, वो उसकी उल जुलूल पता नहीं कैसी डेफिनेशंस लिख रहे होते हैं, है ना। इसको भी याद रख सकते हैं। बिल्कुल वॉइस आ रही है आरिफ, प्लीज रिफ्रेश करें क्लास को। बिल्कुल आप सभी स्टूडेंट्स को वॉइस क्लियर है, ऑडियो क्लियर है, वीडियो क्लियर है, एक बार मेरे को थम्स अप लिख के दे दो। सो, आर्द्रता को हाइग्रोमीटर से मापा जाता है, it is measured by hygrometer. अच्छा, आर्द्रता की इकाई क्या होगी कि सर मैं अगर एक वायु का, एक पर्टिकुलर एयर का एक कॉलम ले लेता हूं, suppose I take this column, आपको suppose I take this column के सर यहां पे <clears throat> जो ये मैंने कॉलम लिया है, इस कॉलम में बेसिकली मैं यहां पे क्या करने की कोशिश कर रहा हूं, सो इस एक मीटर बाई एक मीटर बाई एक मीटर, तो यहां पे मीटर घन या मीटर क्यूब एरिया में कितने ग्राम जो है मेरे पास में क्या है, कितने ग्राम मेरे पास में आर्द्रता है, वह किसमें दर्शाई जाएगी, ह्यूमिडिटी की फॉर्मेट में दर्शाई जाएगी यहाँ पे। सो हाइग्रोमीटर क्या है, क्या काम करने वाला है, यह बेसिक चीजें भी आपको पता होनी चाहिए। अतएव टाइप्स ऑफ द ह्यूमिडिटी पता होनी चाहिए। हम समझ चुके हैं कि सर एक आयतन, एक निश्चित आयतन में दीपक भैया हमारे पास में कितना अमाउंट है वाटर वेपर का, कितनी आर्द्रता है, उसको मैं कह रहा हूं this is humidity, this is आर्द्रता। रीमा यह क्लियर है, दीपक यह क्लियर हो चुका है पॉइंट। चलो अब हम पढ़ते हैं कितना, कितने कितने आपके यह है प्रकार हो सकते हैं। जब मैं प्रकारों को पढ़ने की कोशिश करता हूं मेरे दोस्तों, तो यहां पे मैं निरपेक्ष आर्द्रता की भी बात करता हूं। I am talking about absolute humidity. चलो सर, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी क्या होता है? जब मैं और आप बेसिकली लेमैन टर्म्स में बात करते हैं, है ना, कि सर एक निश्चित तापमान पर वायु के प्रति इकाई आयतन में कितनी जलवाष्प की मात्रा उपस्थित है, उसको हम लोग क्या कह देते हैं, आर्द्रता कह देते हैं। क्या कह देते हैं? आर्द्रता कह देते हैं, है ना। एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के ऊपर कितनी वाटर वेपर प्रेजेंट है पर यूनिट वॉल्यूम, मतलब क्यूब स्क्वायर जो है मीटर क्यूब एरिया या फिर जो भी बेसिकली एक घन इकाई एरिया के अंदर उस हवा में कितनी जो है वाटर वेपर प्रेजेंट है। मतलब यहां पे मैंने इसको निरपेक्ष क्यों कहा है, why did I call it as the absolute, मतलब इसको मैं किसी से कंपेयर नहीं कर रहा हूं, I am not comparing it with anything, है ना। जैसे मैं आपको कहता हूं person A is taller than person B, मतलब मैंने क्या दिया, एक रेफरेंस दे दिया है। मैं कहीं ना कहीं बेसिकली दोनों को क्या कर रहा हूं, रिलेट कर रहा हूं, ए को और बी को बेसिकली क्या कर रहा हूं, एक सापेक्षता में लेके आ रहा हूं, एक रिलेटिविटी में लेके आ रहा हूं। मैं बेसिकली यहां पे क्या कर रहा हूं, बता रहा हूं कौन बड़ा है कौन छोटा है। पर अगर मैं कह दूं आपके पास में कि ए की हाइट जो है पांच फीट चार इंच है, ठीक है भैया, अब मेरे को ना ही तो बी का पता और ना ही एग्जैक्टली पता कि ए की हाइट और बढ़ेगी और कितना बढ़ सकती है और फुल हाइट कितनी हो सकती है। I hope you are able to understand this point, है ना। आशा करता हूं आप ये समझ पाए। तो निरपेक्ष आर्द्रता, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी क्या होने वाली है कि जब आप किसी भी हवा के अंदर एक निश्चित आयतन के अंदर, एक निश्चित एरिया के अंदर, आयतन के अंतर्गत कितना वॉल्यूम के अंतर्गत जो है वाटर वेपर प्रेजेंट हो सकता है उसको बता रहे हैं। मतलब अभी तक मैंने कंपेयर नहीं किया है किसी दूसरे एयर मास के साथ में, और ना ही यह बताया है कि यह मैक्सिमम कितना बेसिकली अटेन कर सकता है। सपोज मैं कह रहा हूं किसी हवा के अंदर, सपोज आपके पास में 50 ग्राम है ना आ, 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 वाटर वेपर्स हैं पर मीटर क्यूब, चलो सर ठीक है, मतलब ये एब्सोल्यूट कहलाता है। मतलब इसका ना ही मेरे को हेड पता है, ना ही टेल पता है, ना ही लेफ्ट पता है, ना ही राइट पता है। मैंने सीधा एक एयर पॉकेट लिया और उसकी आर्द्रता आपको बता दी। मतलब मैं किसी से रिलेट नहीं कर रहा, मैं किसी से भी बेसिकली सापेक्षता नहीं कर रहा। यह है एब्सोल्यूट, जिसको हम लोग कहते हैं निरपेक्ष आर्द्रता। कई बार आपकी परीक्षाओं में पूछी गई है विद्यार्थियों, और इस बार अगर आपके पास में वापस पूछ जाए तो आप बेसिकली डेफिनेटली इसको लिख के आने वाले हैं। अच्छा, इसके ठीक विपरीत अगर मैं कहूं आपके पास में रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होती है, सापेक्ष आर्द्रता क्या होगी। सापेक्ष आर्द्रता तो बेसिकली क्या बताएगी सर, डेफिनेटली यहां पे हम एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी वाला कंसेप्ट उठाएंगे कि सर एक निश्चित आयतन में, एक निश्चित जो है आपके पास में वॉल्यूम में कितनी वाटर वेपर है, उठा ली सर कि सर जो आपके पास में एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी है वो उठा ली, एक आयतन में कितनी वाटर वेपर है प्लस उसके अंदर बेसिकली कितनी वाटर वेपर झेलने की क्षमता है, है ना, उसमें कितनी वाटर वेपर झेलने की क्षमता है कि सर हवा के अंदर बेसिकली मैं कहता हूं 100 ग्राम पर मीटर क्यूब वाटर कैपेसिटी है उसकी, कि सर वो इतना मॉइस्चर, इतना वाटर वेपर, इतनी जलवाष्प रख सकता है, पर वो रखे हुए सिर्फ 40 है। तो जो 40 वाला नंबर है ना भैया वो यहां पे आ जाएगा, जो 100 वाला नंबर है भैया वो यहां पे आ जाएगा। इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, तो ये बेसिकली क्या निकल जाएगा आपके पास में, कट करने की कोशिश करो आपके पास में, you will have the idea around 40%, around 40%। तो फिर मैं क्या कहूंगा कि यह जो हवा है इस हवा में सापेक्ष आर्द्रता 40% है। तो जैसे ही मैं आपको यह कहता हूं कि इस हवा में 40% आ, आपके पास सापेक्ष आर्द्रता है, मतलब क्या हुआ कि सर प्रति इकाई आयतन per unit volume 40% only capacity का, कैपेसिटी का 40% ओनली ये हवा है। मतलब अभी भी इसमें और मॉइस्चर ऐड कर सकता हूं। Can I add some more moisture to this? Yes. ये है relative humidity. And guess what, इस बार मैं रिलेट कर रहा हूं, इस बार मैं सापेक्षता बता रहा हूं। सर कितना हो सकता है, कितना है। सपोज आज मैं आपका एक टेस्ट लेता हूं कि बच्चा मेरे को बताओ रिलेटिव ह्यूमिडिटी के ऊपर ये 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 क्वेश्चंस है, आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हैं और 50 नंबर में से आपको नंबर मिलते हैं 25 नंबर सपोज, तो 25 नंबर क्या है, which you got, प्राप्तांक है ना, और 50 नंबर क्या है? पूर्णांक, द फुल मार्क्स, राइट। तो हवा कितना फुल, अ, मॉइस्चर होल्ड कर सकती है, उसमें से हवा में कितना मॉइस्चर है, तो यह रिलेटिविटी बताती है कि यहां मैं रिलेट कर सकता हूं कि सर ये बच्चा 50 नंबर ला सकता था पर लाया 25 ही है, है ना। तो सर 50% इसका क्या हो गया आपके पास में कि सर मार्क्स इसके 50% मार्क्स है, 50 में से 25 है, 50% आधा लगभग, है ना। सो यहां पे जब भी मैं रिलेट करता हूं रिलेटिव ह्यूमिडिटी, सापेक्ष आर्द्रता जो होगी ना मेरे बच्चों, वह किसमें आने वाली है? सापेक्ष आर्द्रता हमेशा परसेंटेज में दर्शाई जाएगी, प्रतिशत में दर्शाई जाएगी। अच्छा, जब मैं एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी की बात करता हूं, निरपेक्ष आर्द्रता की बात करता हूं, उसको मैंने कहा था कि प्रति, प्रति इकाई आयतन में, जैसे मीटर क्यूब में कितना वाटर वेपर है, कितना ग्राम्स वाटर वेपर है, इसकी हम बात करते हैं। क्या समझ में आया? क्या मजा आया? अगर समझ में आ गया कि सर पहली बार अब हमको समझ में आया कि सर एब्सोल्यूट क्या है, रिलेटिव क्या है, अब तो सर मैं बेसिकली किसी भी जो है टॉम डिक हैरी को रास्ते में बता सकता हूं, इधर आकर को निरपेक्ष और सापेक्ष आर्द्रता समझा देता हूं चुटकियों के अंदर, है ना। तो यह चीज समझ में आ गई आपको। I hope her concept की तरह यह कंसेप्ट भी बहुत सहजता से आपको समझ में आया होगा, ये मेरी आशा है आप सभी के साथ में। तो अगर मैं ये कहूं कि सर आपके पास में फुल वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, जैसे रिलेटिव ह्यूमिडिटी कितनी है, 100%। अच्छा 100% हो गई तो क्या मतलब हुआ भैया कि सर मैं जो शुरुआत में कह रहा था कि सर इस वाटर, अ, वॉल्यूम के अंदर, इस एयर वॉल्यूम में 100 यूनिट जो है वाटर वेपर आ सकती हैं, और सर शुरुआत में हमने कहा सर 40 ही थी, तो सर रिलेटिव ह्यूमिडिटी वहां 40% थी, पर अगर 100 में से अगर जितना वो उसकी कैपेसिटी है उसके बराबर अगर मैं जाकर के यहां पर रख देता हूं, if all the capacity a air is having to hold the moisture, I'm supplying that amount of the moisture. What will happen? What will happen is multiply it with 100 again and you will have 100% relative humidity. और जो 100% relative humidity है ना बच्चा, वह क्या होगा? वह क्या है? जो आपके पास में जब भी मैं कहता हूं कि सापेक्ष आर्द्रता 100% है, मतलब पानी अब बेसिकली क्या है, 100% है। एक बूंद और बढ़ाई, पानी कंडेंस होना शुरू हो जाएगा, पानी जो है बूंदों में परिवर्तित होना शुरू हो जाएगा। समझने की कोशिश कर रहे हैं, हम्म? समझने की कोशिश कर रहे हैं, I hope यह याद रखेंगे। तो जब आपके पास में रिलेटिव ह्यूमिडिटी 100% होता है, इसका मतलब आपके पास में वह एयर सैचुरेट हो चुकी है, वह हवा, वह वायु संतृप्त हो चुकी है। और जब कोई भी हवा संतृप्त हवा कहला रही है आपके पास में, then what do we mean by that? What do we mean by that? Sir जब कोई भी हवा संतृप्त हवा कहला रही है, what do I mean by that? उस वक्त सर मेरे को यहां पे सीधा सा ये देखना है कि सर वहां पे कंडेंसेशन होगा, वहां पे कंडेंसेशन होगा मतलब अभी तक जो वाटर वेपर्स थी वो धीरे धीरे बेसिकली देखो आर्द्रताग्राही केंद्र के चारों तरफ वो बेसिकली धीरे धीरे वाटर ड्रॉपलेट कंडेंस होना शुरू कर जाएगी, धीरे धीरे वाटर ड्रॉपलेट्स बनाएगी, जल की बूंदें बड़ी होती जाएगी, कंडेंसेशन होगा, क्लाउड बनेगा, क्लाउड बनेगा, धीरे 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 रेन भी हो सकती है। यस और नो? कितने लोग मुझसे इसमें कंकर करते हैं?
राइट। इसको याद रख सकते हैं हम लोग, ठीक है ना, इसको भी याद रख सकते हैं। अच्छा, अब कुछ लोग स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि क्या इसमें आइस बनेगा हुकुम? देखिए, जब भी बारिश होते समय अगर आसपास का तापमान, क्लाउड का टेम्परेचर और क्लाउड के आसपास के एरिया का टेम्परेचर जीरो से नीचे है तो यह वाटर ड्रॉपलेट आइस क्रिस्टल्स में कन्वर्ट हो जाएगी। हम सबको पता है फ्रीजिंग पॉइंट जीरो डिग्री से नीचे, हम्म? और अगर ये जीरो डिग्री से ऊपर है और कंडेंसेशन हो रहा है तो वाटर ड्रॉपलेट्स बन जाएगी आपके पास में। I hope this point is quite clear. तो सैचुरेशन का मतलब समझ में आया आपको? हाँ, अच्छा, ये देखने की कोशिश करो प्रभाकांत, करमवीर, अभी तक किसी स्टूडेंट्स को नहीं समझ में आया सैचुरेशन का क्या मतलब है, तो आ, मैं संतृप्त वायु के बारे में ये बताना चाह रहा हूं। जैसे आप उठा लो <clears throat> आ, एक बेसिक पॉइंटर उठाओ, एक बेसिक पॉइंटर इसको इस तरीके से उठाओ आप लोग कि जस्ट अ सेकेंड, या हम्म, उसको इस तरीके से लेने की कोशिश करना। घर में कोई भी रुई उठा लो, छोटी सी रुई, या घर में कोई भी कपड़ा उठा लो, सूती कपड़ा, और पानी गिरा हुआ है उसके ऊपर हम रखते हैं तो वो क्या करता है, उसको एब्जॉर्ब करता है। आरिफ दुबे जी, गुप्ता जी, एब्जॉर्ब करता है, राइट। कब तक एब्जॉर्ब करता है? जितनी उसकी कैपेसिटी है, जितनी उसकी कैपेसिटी है, जितनी कैपेसिटी के बराबर अगर उसने एब्जॉर्ब कर दिया तो उसमें से एक भी बूंद बाहर नहीं आएगी पानी की। अगर सोचो उसकी कैपेसिटी से ज्यादा पानी उसने एब्जॉर्ब कर दिया तो क्या होगा? Tip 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 वापस वह टपकना शुरू हो जाएगा। The maximum amount of the water air can hold will be saturated air, है ना। अगर वो मैक्सिमम अमाउंट तक पहुंच गया तो वो सैचुरेटेड एयर होगी आपके पास में, ठीक है ना। इसको याद रख लेना, इसको लिख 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 सकते हैं पॉइंटर्स में आप कि एक पर्टिकुलर तापमान पे, है ना, एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर कितना परसेंट रेशियो है एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी का और, अ, हवा की मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी का, इसको रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहते हैं। मतलब उसमें कितना मॉइस्चर है और कितना मॉइस्चर हो सकता है मैक्सिमम, कितना अधिकतम जो है उसमें आर्द्रता हो सकती है, वह कितना मॉइस्चर है, कितनी आर्द्रता है। जब मैं इन दोनों को कंपेयर करता हूं, जिसका रेशियो अनुपात निकालता हूं, तो मेरे पास में एक रेशियो आता है जिसमें सापेक्षता मैं रिलेट कर पाता हूं कि सर इसमें और कितना ऐड किया जा सकता है। सपोज मैं आपको यह कह रहा हूं कि सर यहां पे 80% जो है वो क्या रिलेटिव ह्यूमिडिटी है। सत्या, अभिषेक, अगर मैं यहां पे कहूं शाहीन कि सर हमारे पास में 80% के करीब क्या है रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, इसका क्या मतलब हुआ? अगर मैंने 20% वाटर वेपर और डाला ना मोहित, अगर 20% इसमें और ऐड कर दिया, मजा आ जाएगा सर, एयर सेचुरेट हो जाएगी। और फिर इसमें 21 के बाद में मतलब 100% हो गया, 80 प्लस 20 100 हो गया, 80 प्लस 20 100 हो गया। अब उसमें एक प्रतिशत क्या, आधा प्रतिशत क्या, 0.1% भी थोड़ा और ऐड किया, टप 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 कंडेंसेशन चालू। I hope you are able to understand. हम सब एक मानसिक एकता बना के चलते हैं इस बिंदु पे एटलीस्ट। आइए आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं।
सापेक्ष आर्द्रता की कोई इकाई नहीं होती है, इसे प्रतिशत में दोहराया जाता है और यहां पे जो है it is represented in the percentage. और बताया जाता है कि जब सापेक्ष आर्द्रता 100% हो जाती है वह संतृप्त वायु कहलाती है, मतलब उस वायु में अब और मॉइस्चर नहीं ऐड कर सकता और वाटर वेपर होल्डिंग कैपेसिटी नहीं है, नहीं है, राइट। इतना सा आपको लिख लेना है और मैं आशा करता हूं आप लिख भी चुके हैं। मैं आशा करता हूं कि इतना तो आप लिख भी चुके हैं। तो संतृप्त वायु हो जाएगी तो क्या होगा, संघनन होगा, कंडेंसेशन हो जाएगा। और जब ये संघनन होगा, यहां पे एयर, सैचुरेटेड एयर में ही हमेशा संघनन होगा। तो कंडेंसेशन कहां होना है? क्या कंडेंसेशन कभी ऐसी हवा में होगा जहां पे रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70% है? नहीं भैया, अभी हवा कहेगी अभी हमें और लेके आओ, अभी और मॉइस्चर लेके आओ, अभी और मॉइस्चर लेके आओ, अभी और मॉइस्चर लेके आओ। हाँ? और जैसे जैसे मैं मॉइस्चर और गेन करूंगा, जब मैं 100% मेरी कैपेसिटी का पहुंच जाऊंगा, तब मैं कहूंगा हाँ अब मैं देने लायक हूं, अब मैं कंडेंस होने लायक हूं। हाँ, अदरवाइज हवा कहेगी अभी तो और लेके आओ, है ना, ये दिल मांगे मोर। चलो ये दो चीजें हो गई। अब हम एक तीसरे और कलिष्ठ कंसेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे जिसको कहेंगे विशिष्ट आर्द्रता, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। विशिष्ट आर्द्रता, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, यह क्या है? अब इस बार मैं जो बेसिकली शुरुआत में यह समझने की कोशिश करना है कि सर मैंने आयतन लिया था, मैं वहां पे metre by metre by metre देख रहा था, है ना, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, मतलब मैं घन मीटर की बात कर रहा था, एक आयतन एक वॉल्यूम की बात कर रहा था बच्चा। अब मैं बेसिकली एक आयतन में नहीं बात कर रहा, मैं इस बार बात कर रहा हूं वजन में, किलोग्राम्स में। मैं किलोग्राम्स में बात कर रहा हूं। जब मैं यहां किलोग्राम्स में बात करूंगा, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी होगी कि सर प्रति हजार ग्राम वायु में कितनी जलवाष्प की मात्रा है, उसे विशिष्ट आर्द्रता कहेंगे। तो एब्सोल्यूट मतलब समझ गए, मैं आयतन की बात कर रहा हूं, दिशा, दीपक, श्रुति, एब्सोल्यूट में आयतन की बात हो रही है। यहां जब मैं ग्राम्स, और ग्राम्स क्या है, भार की यूनिट, वेट की यूनिट, और जब मैं यहां पे 1000 ग्राम या 1 केजी एयर वॉल्यूम को देखूं, उसमें कितना वाटर वेपर है, उसमें कितनी आर्द्रता है, है ना, तो वह जलवाष्प की मात्रा को विशिष्ट आर्द्रता कहा जाएगा। Are we clear on that? Are we clear on that? आप निश्चिंत रहें, आपको तमाम नोट्स दिए जाएंगे जो आप बोर्ड पे देख पा रहे हैं। मेरा लक्ष्य क्या है, आपको अच्छे से समझाना, क्योंकि आप एक बार अच्छे से समझ गए ना, तो जो आपने छठी में, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं ग्रेजुएशन पास करके भी नहीं सीखा है, जो ज्ञान के मोती बिखरे हुए हैं, उनको एक माला में पिरोना है। तो सब करें, प्लस क्लास के साथ में अगर आप सोचेंगे कि सर ये पॉइंट नहीं लिखा, सर पिछली स्लाइड पे कोई पॉइंट नहीं लिखा, निश्चिंत रहें, होल्ड योर हॉर्सेज। हमें तो बेसिकली क्या करना है, समझ को स्ट्रांग करना है। आप समझिए, ये सारा कंटेंट आपको मिलने वाला है, आप पूरा निश्चिंत होकर के बैठने वाले हैं, ठीक है। चलो शाबाश। तो विशिष्ट आर्द्रता आ गई, तो सर वहां पे 1000 ग्राम 1 केजी के अंदर कितना वाटर वेपर है। अच्छा याद करो हम जो बेसिकली यहाँ पे शुरुआत में बात किए थे उस वक्त हम क्या चीज पढ़े थे सर एक है एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी भी थी आपके पास में, वहाँ पे हम एक प्रॉपर जो है हमने कहा था मीटर क्यूब के अंदर कितनी वाटर वेपर है, तो दोनों ही समझ में आ चुकी है। I hope यह याद रखना है आपके पास में। चलो सो इसकी इकाई क्या होगी? ग्राम्स पर केजी, कि कितने एक केजी हवा में कितने ग्राम वाटर वेपर है, कितने ग्राम जल वाष्प है। यह बेसिकली क्या है आपकी विशिष्ट आर्द्रता, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का इकाई हो सकता है। तो अगर मैं आपसे एक प्रश्न पूछ डालूं, अगर मैं आपसे एक प्रश्न पूछ डालूं कि सर आपके पास में यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ परसेंटेज, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ आपके पास में आ, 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 पर ग्राम्स पर मीटर क्यूब, यहाँ मैं लिख ले रहा हूँ ग्राम्स पर आ, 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 ग्राम्स पर किलोग्राम, ठीक है ना। अब मेरे को बताओ इसमें से रिलेटिव ह्यूमिडिटी किसका इकाई होगा? यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, यहाँ मैं क्या लिखूँगा? रिलेटिव ह्यूमिडिटी, सापेक्ष आर्द्रता, ठीक है ना। अच्छा जब मैं यहाँ पे आयतन में बात कर रहा हूँ तो ये क्या हो गया आपके पास में? एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। हम्म अच्छा जब मैं यहाँ केजी में भार में बात कर रहा हूँ तो ये क्या हो गया आपके पास में? इसको हमने क्या कहा? Specific, specific humidity, specific humidity. Are we clear on this? तो ऐसा भी तो पूछा जा सकता है ना, है ना। आपको यहाँ पे बेसिकली तीन इकाइयाँ दे दी और उसमें से पूछ लिया जा सकता है आपके पास में which of the following is the unit to show relative humidity, तो एक परसेंटेज दे दिया जाएगा, वह सही होगा, है ना। I hope this point is quite clear to all of you. बहुत ही अच्छे से समझ में आया, शाबाश आप लोगों को। अब हम लोग बच्चा आ, आ, यहाँ पे नमी क्षमता की बात करेंगे। किसकी बात कर रहे हैं? वी आर टॉकिंग ऑफ नमी क्षमता। नमी क्षमता क्या है? नमी की क्षमता क्या होगी? हाँ, आपके पास में सर मॉइस्चर कैपेसिटी जिसको हम लोग कहते हैं कि सर एक हवा के अंदर कितना मॉइस्चर, कितना जलवाष्प, कितना वाटर वेपर होल्ड करने की कैपेसिटी है, है ना। तो उसको हम लोग नमी क्षमता या मॉइस्चर कैपेसिटी भी कह सकते हैं आपके पास में, या फिर इसको आर्द्रता क्षमता भी कहा जा सकता है। अच्छा, यह आपको याद रखना है कि सर इसका एक प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है, इसका एक प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है किसके? तापमान के साथ में। मतलब अगर किसी हवा का मैं तापमान बढ़ाता जाऊँ, अगर किसी हवा का तापमान बढ़ाता जाऊँ, उसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी, उसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी। याद रखेंगे, यह याद रखना कि अगर मैं किसी भी हवा का तापमान बढ़ा रहा हूँ तो मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ रही है, पर अगर मैं किसी भी हवा का तापमान घटा रहा हूँ तो मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी भी घट रही है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि ठंडी हवाएँ समुद्र के ऊपर से भले कितना भी निकल जाएँ, वो कभी भी समुद्र से मॉइस्चर नहीं उठा सकती। कारण टेम्परेचर कम है हुकुम, कारण मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी कम है, तो जब मॉइस्चर ही नहीं, जलवाष्प ही नहीं, तो वो बहेगी। मिड लैटिट्यूड्स पे याद करो, मिड लैटिट्यूड थर्टी, अ, फाइव से ट्वेंटी फाइव के बीच में वो भले ही ओशन से बेसिकली लैंड की तरफ चल रही हैं ठंडी हवाएँ, पर वो कभी भी बेसिकली बारिश नहीं करा रही है, वहाँ पे डेजर्ट्स ही मिलेंगे। याद करो हॉट डेजर्ट्स हमने पढ़े थे, है ना। यह चीज भी आपको क्लियर होनी चाहिए। तो क्या है आपके पास में नमी क्षमता का तापमान से रिलेशन, कि सर ये प्रोपोर्शनल रिलेशन है, एक बढ़ेगा दूसरा भी बढ़ेगा, एक को घटाओगे तो दूसरा भी घटने वाला है, है ना। इसको भी हम लोग याद रख सकते हैं। अच्छा, इसको भी याद रख सकते हैं, ठीक है। नमी व आर्द्रता में क्या फर्क होता है? देखिए मॉइस्चर जो होता है ना शाहीन, उसको हम लेमैन्स टर्म्स में यूज करते हैं, जबकि उसी को हम ज्योग्राफी में थोड़ा सा साइंटिफिक वे में पढ़ेंगे, we call it humidity, we will call it humidity, है ना। तो यहाँ पे बेसिकली जो है इनको इंटरचेंज करके थोड़ा सा पढ़ा जाता है कई बार, but you are suppose to know about the humidity as a concept and we delivered it to you in a very simply format. I hope this point is quite clear. Yes, example Sahara, right. So relative humidity अगर हम बात करें सर, ह्यूमिडिटी तो सो तापमान के साथ में जो है, आ, आ, प्रोपोर्शनल रिलेशन में, पर सर सापेक्ष आर्द्रता क्या होगी? सर सापेक्ष आर्द्रता के साथ में अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो वह बेसिकली क्या है, यहाँ पे नमी क्षमता के, मतलब इस मॉइस्चर कैपेसिटी के ठीक उल्टा होगी। मतलब अगर नमी क्षमता ज्यादा है तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम होगी, अगर नमी क्षमता कम है तो यह ज्यादा होगी, रिलेटिव ह्यूमिडिटी ज्यादा होगी आपके पास में, राइट। तो इन दो चीजों को, दो रिश्तों को आप लोगों को बहुत अच्छे से समझना है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी परसेंटेज के अंदर मैं दर्शा रहा था, राइट, परसेंटेज में मैं ये दर्शा रहा था। और हवा की नमी क्षमता कब बढ़ेगी? जब तापमान बढ़ेगा। तापमान बढ़ा, नमी क्षमता बढ़ी, तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी घटेगी, घटेगी। तो जिस भी एरिया में तापमान अधिक होगा उस एरिया में रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम होगी, कम होगी। इस चीज को भी हम लोग याद रख सकते हैं, इस चीज को भी हम लोग याद रख सकते हैं। बस ये दो पॉइंटर्स थे जिसको आपको याद रखना था। किसी भी वायु की जलवाष्प ग्रहण करने की अधिकतम क्षमता को नमी क्षमता कहते हैं, है ना। आपके पास में इसको मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी कहते हैं, ह्यूमिडिटी होल्डिंग कैपेसिटी कह सकते हैं। और जो मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी होती है वह इंक्रीज होती है तापमान के साथ में, प्रोपोर्शनल रिलेशन में होती है यह इसके साथ में। अतएव यहाँ पे मॉइस्चर कैपेसिटी जैसे जैसे कम होगी वैसे वैसे तापमान कम होगा, और जैसे जैसे आपके पास में, अ, कम होगा moisture holding capacity, humidity, relative humidity जो है वो इंक्रीज होगी। मतलब कैपेसिटी यहाँ पे कम हुई तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी इंक्रीज हो जाती है। इसको हम लोग सापेक्ष आर्द्रता जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वन बाई नमी क्षमता, water holding capacity, moisture holding capacity. This point should be clear. <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल, शाबाश, वेरी गुड। तो यहां तक ये सारे पॉइंटर्स हमारे क्लियर हुए। तो जिस तापमान पर वायु संतृप्त होती है उसे वायु का औषांक कहा जाता है। देखो मैंने क्या कहा था आपको, याद करने की कोशिश करो। अभी हमने थोड़ी देर पहले एक कपड़े का एग्जांपल लेकर समझा था कि एक पोछा जब हम लगाते हैं, कपड़ा जब हम लगाते हैं गीली सरफेस के ऊपर, वो जितना होल्ड कर सकता है तब तक वो होल्ड कर रहा है नहीं था। और उसके पश्चात क्या हो रहा है, उसके पश्चात ठीक एक पॉइंट पे पहुंचेगा कि उसकी होल्डिंग कैपेसिटी से ज्यादा पानी उसके अंदर एब्जॉर्ब हो गया, तो अब वो धीरे धीरे रिसने लगेगा, बूंद उसमें से गिरने लगेगी। यस और नो? यस और नो? वही होगा। हवाओं के साथ में भी वही है कि सर हवा जो है अपनी फुल कैपेसिटी, कितनी वो आर्द्रता रख सकता है उतनी आर्द्रता वह बनाए हुए हैं। पर सोचने की कोशिश करना, अगर वह उस आर्द्रता से थोड़ा सा भी ज्यादा अगर अपने पास में लेके आएगा, हंड्रेड परसेंट तक मॉइस्चर उसके पास में हो जाएगा, तो वहां पे क्या हो जाएगा, उस बिंदु पे, उस तापमान पे जहां पे वाटर जो है हंड्रेड परसेंट जो है मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी के ऊपर पहुंच चुका है। याद करो हमने क्या कहा था, water holding capacity is proportional to the temperature, है ना। तो याद रखना उस तापमान पे जहां पे हंड्रेड परसेंट जो है कि सर मेरी कैपेसिटी का हंड्रेड परसेंट वाटर वेपर है मेरे पास में, उस तापमान को हम ओसांक कहेंगे। मतलब उस बिंदु से ज्यादा, उस बिंदु पे पहुंचते ही वह जो हवाएं हैं अब संतृप्त हो चुकी है, सैचुरेट हो चुकी है, अब वो हवाएं आसपास में ओस बनाना शुरू करने वाली है, वो आसपास में ड्यू बनाना शुरू करेगी। ड्यू पता है आपको, ओस पता है आपको? सुबह सुबह सर्दियों में हम उठते हैं तो बेसिकली वहां क्या देखते हैं बच्चा, ओस देखते हैं, है ना। ओस के कण देखते हैं कि नहीं देखते हम? पत्तियों के ऊपर हैं, घरों के ऊपर हैं, दीवारों के ऊपर है, देखते हो ना ओस, गाड़ियों के ऊपर है। वो कैसे दिखी? क्योंकि जो हवा अचानक से तापमान बेसिकली रात का कम रहता है, हमको वहां ओस गिरती हुई दिखती है, ड्यू पॉइंट दिखता है कि हवा के अंदर जो मॉइस्चर है वो कहां तक पहुंच चुका है। हमने क्या बताया, तापमान बढ़ा, मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ी, पर तापमान घटा तो जो हवा में मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी वो भी घट गई। सर्दियों में तापमान घटा तो मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी भी घट गई, मतलब सैचुरेशन पॉइंट बहुत ही कम है ना। तो रात को ठंडी हवाओं के कारण, तापमान घटने के कारण सैचुरेशन पॉइंट जो है वो बेसिकली संतृप्त हवाएं बहुत ही कम तापमान पे भी पहुंच पाती हैं। अतः बेसिकली क्या होगा, कम तापमान है, वो ज्यादा वाटर होल्ड नहीं कर पा रही है, उसका जो बेसिकली सैचुरेशन पॉइंट बहुत जल्दी पहुंच जा रहा है। आसपास में वो कंडेंसेशन शुरू कर देगी क्योंकि वो सैचुरेट हो चुकी है, संतृप्त हो चुकी है, संतृप्त हवाएं संघनन करेगी, कंडेंसेशन होगा, कंडेंसेशन होते वाटर वेपर छोटी छोटी प्यारी प्यारी बूंदों के रूप में पत्तियों पे, फूलों पे, घरों पे, गाड़ियों पे, दीवारों पे दिखने की कोशिश करेगी। क्या यह समझ में आया? एक बार कमेंट करके बता दो, है ना। तो ड्यू पॉइंट पे बेसिकली क्या होगा, ड्यू पॉइंट पे कंडेंसेशन शुरू हो जाएगा कि जो वाटर मॉलिक्यूल्स जो थे आपके पास में हवा में, वो वाटर मॉलिक्यूल जो हैं धीरे धीरे बेसिकली क्या है यहां पे कंडेंस हो जाएंगे वाटर ड्रॉपलेट्स के अंतर्गत, है ना, और हमें ड्यू दिखने लग जाती है, राइट। तो ओसांक क्या है आपके पास में, अब एक विद्यार्थी ने थोड़ी देर पहले कमेंट किया था, क्या यहाँ पे बर्फ गिरेगी, क्या यहाँ पे बर्फ गिरेगी या नहीं गिरेगी? तो ओसांक जो ड्यू पॉइंट है हमारा, जो तापमान है हमारा, अगर वो जीरो डिग्री से कम है, अगर वो जीरो डिग्री से कम है तो वहाँ पे जो जल वाष्प है, वाटर वेपर है, वो कंडेंस होकर के हिमकण बनाएगी, आइस क्रिस्टल्स के अंदर आ जाएगी। और जब आइस क्रिस्टल्स गिरेंगे तो हम बेसिकली बच्चों की तरह खुश होंगे, वाह बर्फबारी हो रही है, हाँ हिमपात हो रहा है। समझ में आया? चलो सर, अच्छा अगर ये जीरो डिग्री से अधिक है मतलब अभी भी लिक्विड स्टेज में रहेगा, मतलब आपके पास में ये जलवाष्प जल में संघनित हो जाएगी, वाटर वेपर वाटर में कंडेंस हो जाएगी और हमें आसपास की सतहों के ऊपर क्या देखने को मिलेगा, we will find water droplets over here. तो ये समझ में आया क्यों हमें कई बार जो है सुबह उठते ही कुछ एरिया, ठंडे एरियाज में बेसिकली क्या दिखेगी, पत्तियों के ऊपर बर्फ जमी हुई दिखेगी, आइस क्रिस्टल जमे हुए दिखेंगे। जबकि गर्म एरिया होगा आपके पास में जीरो डिग्री से ऊपर अगर ड्यू पॉइंट बन रहा है, कंडेंसेशन हो रहा है, सैचुरेशन पहुँच रहा है, वहाँ पे हमको वाटर वेपर देखने को मिलेगी। ठीक है ना, ये याद रखना। फॉग क्या है? फॉग बेसिकली क्या होता है, कोहरे में तो क्या होता है कि सर एटमॉस्फेयर के अंदर अभी कंडेंसेशन चल रहा है, एटमॉस्फेयर में जो है धीरे धीरे जो है जलवाष्प जो है वो धीरे धीरे संघनित हो रही है हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस के आसपास, आर्द्रताग्राही केंद्र के आसपास में। पर यहाँ पे वह धीरे धीरे क्या है, अभी भी एटमॉस्फेयर के अंतर्गत ही है, वह एक एरिया के ऊपर नहीं, एक सरफेस के ऊपर नहीं पहुँची है। तो जो ड्यू होती है वो किसी सरफेस के ऊपर पहुँचती है, गाड़ी पे, दीवार पे, पेड़ पौधों पे, पत्तियों पे, घास पे। आपके जूते बाहर रखे हैं रात को, याद करो ठंड के अंदर, तो सुबह सुबह उस पर हल्का हल्का मॉइस्चर दिखता है, तो क्या है, वह ड्यू है, वह ओस है। याद रखने की कोशिश करो। और जब वही बेसिकली, अब अच्छा उसमें से किसका क्या मतलब हुआ कि सर हवा में कुछ मॉइस्चर ज्यादा था, सैचुरेशन पहुँच गया, सैचुरेशन पहुँच के एक ड्यू पॉइंट पे पहुँच करके हवा ने बेसिकली वो मॉइस्चर जो है एक सतह के ऊपर कंडेंस कर दिया। ठीक है सर, समझ में आ गई हमें ये बात। बट अगर सोचने की कोशिश करो, यो तो कुछ मॉइस्चर है ना, अभी तो कुछ कई सारा मॉइस्चर जो है अभी हवा में, अभी उस एयर पॉकेट में मौजूद, मौजूद है, जो बेसिकली हवा के अंदर वाटर वेपर्स हैं, वो हमको धुंध कोहरे के रूप में दिखाई देती है, वो हमें फॉग के रूप में दिखाई देती है। ठीक है, यह याद रख सकते हैं। अभी हाल ही में बारिश हुई तो बर्फ गिरा, उसका क्या रीजन है? बारिश के साथ में आपको दो चीज याद रखनी है। अगर बारिश हो रही है तो उसके साथ में अगर बर्फ गिर रहा है तो बर्फ के ओले गिरेंगे, हेल्स गिरेंगे। और हेल्स कैसे बनते हैं वो हम प्रेसिपिटेशन के साथ में समझेंगे। तो आप अपने डाउट्स को बेसिकली थोड़ा सा सहेज के रखें, है ना, एक पोटली बाँध के ऊपर वाली जेब में डाल के रखें कि क्यों बारिश के साथ में बर्फ के ओले गिर गए, है ना, वो समझेंगे हम। ओलावृष्टि डिजास्टर्स में आता है, ओलावृष्टि प्रेसिपिटेशन वर्षण में आता है। इसको हम बेसिकली एक, अ, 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 वेदर फिनोमेना के रूप में भी समझने की कोशिश करेंगे। इसको हम डिजास्टर्स के रूप में, क्रॉप को क्या नुकसान पहुँचता है, एनिमल्स को क्या नुकसान पहुँचता है, उसको भी जानने की कोशिश करेंगे। पर अपने आप में वो एक बड़ा सब्जेक्ट है और बड़ा टॉपिक है जिसमें हम अच्छा खासा समय देने की कोशिश करेंगे। I hope this point is quite clear. चलो।
Yeah, I hope you are able to understand the topics that I just covered with you, all of you. समझ में आया बहुत ही अच्छे से? यस, हम सबको ये टॉपिक बहुत ही अच्छे से समझ में आ चुका है। <clears throat> एक मिनट का समय दीजिएगा मुझे। <clears throat> I'll just take my medicine. I guess fever थोड़ा ज़्यादा हो चुका है। <laughs> बट स्टिल अभी क्या है, the session is going on over here, right? The session is still going on. तो वह आप लोग ध्यान रखेंगे। Just take some notes. <clears throat> या तो अब हम आज की क्लास का अंतिम टॉपिक की तरफ बढ़ चुके हैं दोस्तों। आपका जोश कम नहीं होना चाहिए, राइट? और इसी जोश को बनाए रखने के लिए अब हम नेक्स्ट टॉपिक की हेडिंग डालने वाले हैं। और नेक्स्ट टॉपिक की हेडिंग क्या है अभय भैया? यहां ओशनिक करंट्स हम पढ़ने की कोशिश करेंगे, महासागरीय जल धाराओं को बेसिकली हम समझने की कोशिश करने वाले हैं। <clears throat> तो यहां महासागरीय जल धाराओं की अगर हम बात करें, महासागरीय जल धाराओं की अगर हम लोग यहां पे बात करेंगे दोस्तों, तो जल्दी से आप लोग हेडिंग डाल दीजिए। क्या यहां पे ओशन करंट्स हमारा अंतिम टॉपिक है, टॉपिक नंबर 10। यस, इसको हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो जब महासागरीय जल जो है बहुत अधिक मात्रा में एक दिशा में बेसिकली प्रवाहित होने लगे तो इसको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के कारण महासागरीय धारा कहा जाता है। और ऑब्वियसली यहां पे यह कोई छोटा मोटा नहीं होगा, मतलब आपके पास में सैकड़ों हजारों किलोमीटर में एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में <clears throat> एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जो है यह फ्लो हो रहा है, अतएव हमें पता होना चाहिए, ठीक है ना। बिल्कुल बिल्कुल, अभी 2 घंटे और पढ़ सकते हैं, क्या बात है, आप 2 घंटे और पढ़ सकते हो, हम 10 घंटे और पढ़ा भी सकते हैं अभी, ठीक है। हाँ चलिए आगे बढ़ने की कोशिश कीजिएगा। आपने ये चीज लिख चुके हैं तो यहां पे लिखे मेजर जो ऑब्जेक्टिव क्या है ओशन करंट्स के, कि सर किस तरीके से जो है हम रिडिस्ट्रीब्यूट करें। अर्थ पे जो हीट है खाली जमीन पे ही नहीं, ओशन भी तो हीट रिसीव कर रहा है, पानी भी तो जो है वह हीट रिसीव कर रहा है। तो जो ओशन यहां पे उष्मा जो हीट रिसीव कर रहा है, किस तरीके से वह इक्वेटोरियल रीजन से ध्रुवीय क्षेत्रों की तरफ ले जाई जा सकती है, कि सर हम विषुवत रेखीय क्षेत्र से किस तरीके से पोलार रीजन में ध्रुवीय क्षेत्रों के अंदर उसको ले जा सकते हैं। महासागरीय धाराएं हमेशा <clears throat> उच्च जल स्तर से निम्न जल स्तर की ओर ही बहती हैं, इसको याद रखना। अच्छा, उच्च जल स्तर से का क्या मतलब हुआ सर आपके पास में? Currents always flow from high water level towards the, towards the lower water level. आओ इस पॉइंट को समझते हैं मित्रों, कहना सर बनाओ हमारा अर्थ, है ना, बनाओ हमारा इक्वेटर, और इक्वेटर के आसपास में बनाओ हमारा सन का डायरेक्ट कहीं ना कहीं जो है ट्रॉपिक्स और इक्वेटर के आसपास में यहां पे है, ठीक है सर। तो इस इक्वेटोरियल रीजन में जीरो डिग्री के आसपास में क्या होगा, ज्यादा गर्मी होगी। तो सर यहां पे जो महासागरीय जल, जो ओशनिक वाटर होगा, क्या वो भी ज्यादा गर्म होगा? जी हां होगा सर। और अतएव बेसिकली क्या होगा, इसके कारण बेसिकली क्या होगा कि सर यहां पे महासागरीय जल जो होगा वो ऊपर की तरफ थोड़ा सा उठेगा, है ना। ये पानी ठंडा है तो यहां पे सर महासागरीय जल का बेसिकली सी वाटर लेवल होगा वो पोल्स के आसपास में कम होगा और यहां पे थोड़ा ऊपर की तरफ उठा होगा। क्या हम कहते हैं कि सर गर्म हवा फैल जाती है? Shruti, Kirti, Nutan, Mahavir, Anjali, Harshita, Yogita, Anshu and all, yes. तो क्या हम ये भी जान सकते हैं कि सर अगर पानी को भी गर्म करूंगा तो वो भी थोड़ा फैलेगा, हाँ या ना, उसमें भी थोड़ी मूवमेंट होगी, हाँ या ना। तो वह बेसिकली क्या करेगा आपके पास में, इक्वेटर के आसपास में हाई सनरेज इंसोलेशन के कारण बेसिकली क्या होगा, सौर तापमान के कारण बेसिकली क्या होगा, वह यहां पे पानी भी ज्यादा हीटेड है, पानी ज्यादा गर्म है और पानी भी ज्यादा क्या करेगा, फैलेगा, एक्सपेंड होगा। एक्सपेंड होने के कारण क्या होगा कि सर यहां पे सी लेवल जो है वह थोड़ा रिलेटिवली हाई होगा, पोल्स पे पानी ठंडा है, सी लेवल लो रहेगा। क्या यहां पे एक ग्रेडियंट देखने को मिला हमें श्रुति? क्या हमें एक ग्रेडियंट, एक ढलान देखने को मिली यहां पे अभय? यस। क्या सर यहां पे ज्यादा ऊंचाई, यहां कम ऊंचाई, तो यहां से पानी जो है इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएगा? यस। क्या इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएगा? यस। क्या इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएगा? यस। क्या इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएगा? यस। सर एक ढलान सी देखने को मिलती है, एक <clears throat> ढलान सी देखने को दोस्तों मिलती है आपके पास में। तो मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है कि सर यह इस इक्वेटोरियल क्षेत्र के अंदर जो हीट है, इस हीट को रीडिस्ट्रीब्यूट करे। किस तरीके से पानी जो है वह यहां भूमध्य सागर से, इक्वेटोरियल रीजन से बेसिकली हम ध्रुव की तरफ लेके जाएं, ताकि ध्रुव पे भी थोड़ी उष्मा, थोड़ी हीट पहुंचे, और ध्रुव का ठंडा पानी इक्वेटर की तरफ लेके जाए, ताकि जो यहां गर्म तापमान हो चुका है वह थोड़ा सा शीतल हो जाए, थोड़ा सा ठंड हो जाए। ओके राइट। तो यहां पे अलग-अलग महासागरीय धाराओं के ओशनिक करंट्स के टाइप हो सकते हैं। क्या वह गर्म है? गर्म होगा तो क्या मतलब होगा, जीरो डिग्री इक्वेटर से चलेगा पोल्स की तरफ, पोल्स की तरफ वो बेसिकली रन होने वाला है सर। सर ठंडी धाराएं क्या होगी सर? सर ठंडी धाराएं ठीक विपरीत सर, हमारे पोल्स से निकलेगी और इक्वेटर की तरफ बहेगी सर, ठंडी जल धारा है सर, ठंडी जल धारा है, ठीक है ना। तो जो गर्म पानी को इक्वेटर की तरफ ले जाए, वार्म ओशनिक करंट, गर्म महासागरीय धारा है। जो ठंडे पानी को इक्वेटर की तरफ ले जाए, ठंडी महासागरीय धारा है। तो इनकी प्रकृति के ऊपर यहां पे यह भी निश्चिंत रहने वाला है हमारा, बिल्कुल, है ना। इनका नेचर क्या है उसके ऊपर भी डिपेंड करने वाला है, है ना। यस, ज्योग्राफी का नाम आज से जे जे ग्राफी होगा। अरे भाई साहब ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया? <laughs> होल्ड योर हॉर्सेस। चलो आओ आओ को आगे इसको समझने की कोशिश करते हैं। गर्म महासागरीय जल धाराएं जो हैं वो इक्वेटर विषुवत रेखा के आसपास भी बहेगी, वापस ट्रॉपिक्स के आसपास भी बहेगी, और यह ह्यूमिडिटी को भी कंट्रोल करने की कोशिश करती है, आर्द्रता को, ह्यूमिडिटी को। क्या ह्यूमिडिटी टॉपिक अभी हमने कंप्लीट किया है? क्या ह्यूमिडिटी का टॉपिक अभी हमने कंप्लीट किया है? यस सर, कुछ सेकंड्स पहले ही हमने ह्यूमिडिटी का टॉपिक भी कंप्लीट कर लिया है। तो सर इक्वेटोरियल करंट्स कहां बहेंगे? कि सर ये हमेशा आपके पास में इक्वेटर से लेकर के ट्रॉपिक्स के रीजन में जो है गर्म पानी की जल धाराओं को यहां पे लेके जाएंगे। बहुत ज्यादा क्वांटिटी में गर्म पानी जो है नॉर्थ पोल या साउथ पोल की तरफ जाएगा। ओके बॉस, समझ में आ गया। तो यहां पे इन जलधाराओं का निर्माण इक्वेटर विषुवत रेखा के क्षेत्र में, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र ट्रॉपिकल रीजन में ही होता है। ये धाराएं निम्न अक्षांशों से उच्च अक्षांशों की तरफ चलती है। याद करो जब लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड पढ़ाया था, मैंने बताया था कि कभी अगर मैं बोलूं हाई लैटिट्यूड तो लो लैटिट्यूड समझ में आना चाहिए। तो यहां पे, यहां पे मैंने बताया था कि सर 90 डिग्री के आसपास में क्या है, हायर लैटिट्यूड, फिर आपके पास में ये क्या है, मिडल लैटिट्यूड, हायर लैटिट्यूड और ये लोअर लैटिट्यूड। तो अभी हम वापस पढ़े इसको कि यह निम्न अक्षांश मतलब इक्वेटर और ट्रॉपिक्स के आसपास से निकलेगा और हायर अक्षांश मतलब आपके पास में मिड से हाई लेटीट्यूड पोल की तरफ जाएगा, है ना। तो यह भी हो सकता है, ठीक है ना, यह भी हो सकता है आपके पास में। तो ये जा रहा है निम्न अक्षांशों से उच्च अक्षांश की तरफ, लोअर लैटिट्यूड से मिडल और मिडल से हायर की तरफ जाएगी। So these currents flow from lower latitudes toward the higher latitude, लिख दिया सर हमने। और करंट जो है बेसिकली यहां पे क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं ह्यूमिडिटी और कॉज द रेनफॉल। क्या हमने ये पढ़ा है कि सर ह्यूमिडिटी जो है हवा में आर्द्रता जो लिए होती है आपके पास में, क्या हमने पढ़ा था तापमान पे रिलेट करता है? श्रुति, अंजलि, अंशु, यस सर, हमने ये सारी चीजें पढ़ी थी भैया कि सर ये सारी चीजें किस पे, तापमान पे निर्भर करती है। और जब ये यहां पे आर्द्रता तापमान पे निर्भर करती है, गर्म जल धाराएं जाएगी, तापमान आर्द्रता को प्रभावित करेगा, ठंडी जल धाराएं जाएगी, यहां पे तापमान फिर आर्द्रता को प्रभावित करेगा, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को, और वहां पे रेनफॉल को कॉज करवाने या रेनफॉल को नहीं करवाने में गर्म जल और ठंडी जल धाराओं का भी एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहने वाला है। और कोल्ड ओशनिक करंट, अब कोल्ड बेसिकली कहां से आएगा, ठंडा पानी कहां है, इक्वेटर के आसपास तो नहीं है सर, ध्रुवों के आसपास में। तो सर ध्रुवों से बेसिकली ये ठंडा पानी जो है वो विषुवत रेखा की तरफ, मतलब हायर लैटिट्यूड से लोअर लैटिट्यूड की तरफ फ्लो होगा। पोलर रीजन में से बेसिकली क्या होगा, ठंडे पानी का क्या होगा, अपवेलिंग होगी आपके पास में। क्योंकि ठंडा पानी जब आएगा, ठंडा पानी तो लगभग आपको पता होना चाहिए कि ठंडा पानी हमारा क्या होता है, भारी होता है। ठंडा कोई भी चीज ठंडी होती है, डेंसिटी ज्यादा, कोल्डर, और वो नीचे की तरफ सबसाइड करेगा। और जब वो ठंडी जलधारा नीचे से बह के आ रही है, वो पानी ऊपर की तरफ अपवेलिंग करेगा, उसको हम लोग अपवलन भी कहेंगे। अच्छा, जहां पे भी ठंडा पानी है, क्या वहां से ऊपर से पवनें निकली, वहां से ऊपर से पवनें निकली तो क्या वो कोई मॉइस्चर उठा पाएगी? अभी हमने ह्यूमिडिटी का चैप्टर पढ़ा और इसीलिए उसको पहले पढ़ाया ताकि आप जैसे तमाम विद्यार्थियों को यह चीज पहले से नॉलेज में रहे कि सर ठंडे पानी के आसपास में, ठंडी पवनों के आसपास में कभी भी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी नहीं होगी, बारिश नहीं होगी उन पवनों के कारण। तो यहाँ पे जहाँ जहाँ पे कोल्ड करंट होगा उसके आसपास के क्षेत्र में भले कितनी भी पवनें निकले, इस कोल्ड करंट से पानी को नहीं उठा पाएगी और ना ही यहाँ पे ठंडी पवनों के कारण कोई वर्षा होगी, हाई प्रेशर के कारण ना ही कोई वर्षा होगी, ठीक है ना। <clears throat> हम्म, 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 बहुत ही बढ़िया mister Dutta, salute my salutes and my respects to them, धन्यवाद। चलिए, तो यहाँ पे आपके पास में कोई भी एरिया अगर कोल्ड ओशनिक करंट के आसपास में है, कोई भी एरिया अगर कोल्ड ओशनिक करंट ठंडी जल धाराओं के आसपास में, वो क्या होगा? गया काम से, वो क्या होगा? शुष्क एरिड डेजर्ट होगा। वो क्या होगा गुरु? डेजर्ट होगा सर आपके पास में, है ना। यस सर, नदियाँ क्यों नहीं जमती हैं? नदियाँ भी जमती हैं, पोलार एरिया के अंदर जमती हैं, पहली बात। दूसरा जमती हैं आपके पास में एल्टीट्यूड हाई हो तो दूसरी बात, जिनको हिमनद कहते हैं, ग्लेशियर्स कहते हैं हम लोग, ठीक है। अबे <clears throat> ये लिख लो। तो यहाँ पे इसका अगर आप पॉइंटर लिखो तो बताओ कि यह करंट जो है ध्रुवीय क्षेत्रों में बनते हैं, अतः ये बेसिकली यहाँ पे क्या है, पोलार रीजन्स के अंदर होंगे, ध्रुवीय क्षेत्रों में होंगे आपके पास में, और जहाँ ठंडे जल का अपवलन होगा, ठंडा पानी नीचे की तरफ जाएगा, और करंट फ्लो करते हैं हायर लैटिट्यूड से लोअर लैटिट्यूड, मतलब 90 से 60 और 60 से 30 डिग्री की तरफ, इक्वेटर की तरफ पानी आएगा, निम्न अक्षांशों से उच्च से निम्न की तरफ। यह धाराएँ शुष्क परिस्थितियों का निर्माण करती है, जहाँ भी कोल्ड करंट का पानी पहुंचेगा वहाँ बारिश बंद करवा देगा। क्या? हुक्का पानी सब बंद। सर क्लास में महिलाओं की संख्या ज्यादा है, यह देख के बहुत अच्छा लग रहा है। विमेन एम्पावरमेंट, इस एम्पावरमेंट में आई की जगह ई लगा दो <laughs> है ना। चलो, सबसे बड़ी चीज क्या है आपके पास में पता है? एक लड़की जब वाकई में, अ, पढ़ाई करना शुरू करती है ना, वह 10 लड़कियों के लिए पढ़ाई के, सशक्तिकरण के और जीवन निर्माण के, आजीविका के स्रोत खुल सकती है। यहाँ पे एक लड़का जब बेसिकली बन के निकलेगा ना, वो मुश्किल से अपने परिवार, अपने पिता माता का ध्यान रख पाएगा, उसी भरण पोषण में उसका जीवन निकल पाएगा। सर आप तो मजाक कर रहे हो, नहीं, क्योंकि उस लड़की को देख करके बाकी उसकी गली की, उसके गाँव की, उसके मोहल्ले की 10 लड़कियाँ और कहेगी, देखो पापा वो दीदी को देखो, वो अंशु दीदी, वो कीर्ति, वो श्रुति को देखो, है घर बैठे भी तैयारी की पर सिलेक्शन पा लिया, तो मैं क्यों नहीं कर सकती, मैं भी तो कर सकती हूँ, है ना। जबकि आपके पास में लड़कों के साथ में कई बार देखा गया, सामान्यतः, है ना, मैं रूढ़िवादिता में नहीं कहूँगा, सामान्यतः यह देखा गया है लड़कों को तो कमाना ही होता है भैया, ऑब्वियसली बर्डन होता ही है घर का, पर एक लड़का जब बेसिकली सक्षम होता है तो उसको क्या कहा जाता है, ये तो होना ही था, ये तो होना ही था। एक लड़की जब होती है तो आसपास वालों को मोटिवेशन दोगुना मिलता है, अरे यार शर्मा जी की, मिश्रा जी की, पांडे जी की, खान साहब की लड़की सेलेक्ट हो गई क्या, क्या बात कर रहे हो, क्या किया था उसने, नौवीं में तेरे साथ ही थी, आठवीं में तेरे पास ही थी, हाँ पापा मम्मी बस ये ये काम किया, तो क्यों तू क्यों नहीं कर लेती। तो वो कहीं ना कहीं आपके पास में एक विंडो, एक अपॉर्चुनिटी खोलती है। और जब उस लड़की का सिलेक्शन नहीं होता है तो वो 10 लड़कियों के आगे बढ़ने के रास्ते भी रोक देती है। हाँ देखा वो शर्मा जी की लड़की पढ़ने के लिए दिल्ली गई, लखनऊ गई, वाराणसी गई, है क्या हुआ उसका? कुछ नहीं हो पाया ना, पैसे बर्बाद हुए। तुम भी बैठो घर पे, शादी कराएंगे अच्छे घर में तुम्हारी। तो महिलाओं का पढ़ना और खुद से जागना बेहद जरूरी है। लड़कों का तो जागना, सोना, गिरना, पटकना अंत समय तक चलता रहेगा। महिलाओं के लिए यही उम्र है, कंपल्शन है। सक्सेस बॉयज के लिए कंपल्शन है, पर महिलाओं के लिए कंपल्शन ही नहीं, महिलाओं के लिए एक तरीके से वो एक महिला दस को एम्पावर कर जाएगी। ठीक है, बिल्कुल हम्म, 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 बिल्कुल बिल्कुल। चलो भैया आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, मुद्दे की बात करते हैं। ड्यू टू विच मेजर जो हॉट डेजर्ट्स होते हैं ना दुनिया के, वो कहां पे बनेंगे? सारे के सारे जो गर्म जितने भी मरुस्थल होंगे वह सारे के सारे उन एरियाज में हैं जहां पे उसके पास में से ठंडी जलधारा पहुंच रही है, ठंडी जलधारा पहुंच रही है। तो जो region where the cold and the warm oceanic currents meet, के सर इक्वेटर से, इक्वेटर से ऊपर की तरफ जा रहा है वार्म करंट, तो ऊपर से आ रहा है कोल्ड करंट, जिस एरिया में ये दोनों मिलेंगे अब वहां क्या होगा? दुम धड़ाम डिशुम क्या हो सकता है सर? यहां पे कोल्ड और वार्म ओशनिक करंट जहां जहां मिलेंगे वहां न्यूट्रिएंट्स बढ़ जाएंगे, क्योंकि कोल्ड करंट का अपवेलिंग होगा, वह नीचे से जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं, जितने भी मिनरल्स हैं वो ऊपर की तरफ लेके आएगा। ओके सर, तो वहां पे क्या होगा? मछलियों को ज्यादा से ज्यादा खाने के लिए पोषण मिलेगा, न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, और जब मछलियों को ज्यादा से ज्यादा पोषण मिलने वाला है तो वहां पे फाइटोप्लैंक्टन्स की ग्रोथ ज्यादा होगी, और फाइटोप्लैंक्टन्स की ग्रोथ ज्यादा जब होती है, फाइटोप्लैंक्टन्स क्या है? मछलियों के लिए ब्रेकफास्ट है, उनके लिए बेसिकली क्या है? मैगी है, पार्ले जी है, है ना? हाँ, ये चीज याद रखो। हम्म, हम्म, हम्म। चलो भैया आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं अभय जी। और देयरफॉर ऐसे रीजन्स में बेसिकली क्या है, फिशिंग के लिए, मत्स्य पालन के लिए बहुत ही अनुकूल परिस्थितियां हो जाती हैं। और प्रमुख दुनिया के मत्स्य केंद्र इन्हीं क्षेत्रों में हैं जहां पे गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा मिलती है, वहीं पे बेसिकली देखा जाता है। मेजर फिशिंग सेंटर दुनिया के इन्हीं क्षेत्रों के अंदर पाए जाते हैं जहां गर्म जलधारा, ठंडी जलधारा मिलती है, पोषक तत्वों का अपवेलिंग होता है, न्यूट्रिएंट्स यहाँ पे इस जोन में बहुत ज्यादा पाए जाते हैं, फाइटोप्लैंक्टन जो होते हैं वो पादप प्लावक होता है वो बढ़ जाता है, मछलियां इनको खा खा करके ये मोटी हो जाती है, तगड़ी हो जाती है, ठीक है ना। हाँ, अब तगड़ी खासी मछलियों को पकड़ने के लिए आएंगे मछुआरे, है ना। अच्छा, जब मछुआरे आएंगे, कोहरा भी है, अब जब कोहरा भी है इस एरिया में तो बेसिकली क्या होगा, कॉलिजन। तो यहां पे क्या नहीं होता आपके पास में, विजिबिलिटी बहुत कम है कोहरे के कारण, फॉग के कारण, हेंस यहां पे एक्सीडेंट्स भी बहुत ज्यादा होते हैं, यहां एक्सीडेंट्स भी बहुत ज्यादा होते हैं दोस्तों। चलिए, अच्छा, यहां पे आपके पास में कौन-कौन से करंट्स बनते हैं उनके बारे में हम एक बेसिक जानकारी लेने की कोशिश करते हैं, एक बेसिक जानकारी लेने की कोशिश करेंगे दोस्तों। कौन-कौन से करंट्स बन रहे हैं जल्दी से फोकस कर लीजिए, है ना। सर सबसे पहले ये देखिएगा कि सर जो भी गर्म करंट है वो रेड में बनाना है आपको, जो भी ठंडा है वो बेसिकली जो है ब्लू कलर से आप यहां पे बना पाएंगे।
यहाँ पे पहले आपके पास में जो है पृथ्वी के घूमने की दिशा क्या है कि सर यहाँ पे पृथ्वी जो है पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है, लगातार जो है वेस्ट से ईस्ट रोटेट हो रही है। तो एक यहाँ पे पास में क्या चलेगा आपके पास में, लगातार काउंटर इक्वेटोरियल करंट चलेगा जो हमेशा इस दिशा में चलेगा। किस दिशा में चलेगा भैया? सर इस पश्चिम से पूर्व की तरफ, पश्चिम से पूर्व की तरफ, पश्चिम से पूर्व समुद्र के अंदर काउंटर इक्वेटोरियल ओशनिक करंट चलेगा। गर्म होगा, इक्वेटर का रीजन है, गर्म होगा। अच्छा, इसके ठीक विपरीत दो काउंटर इक्वेटोरियल करंट चलते हैं। एक नदर्न हेमिस्फीयर में, नदर्न हेमिस्फीयर के अंदर क्या है, नॉर्थन इक्वेटोरियल करंट चल रहा है, सदर्न में सदर्न इक्वेटोरियल करंट चल रहा है, और ये ठीक विपरीत दिशा में चलते हैं, ये ठीक विपरीत दिशा में चलते हैं। वही चीज काउंटर इक्वेटोरियल करंट जिस दिशा में पृथ्वी घूम रही उसके ठीक विपरीत काउंटर इक्वेटोरियल के करंट के ठीक विपरीत equatorial current, north and south equatorial current, north and south. सिर्फ इंडियन ओशन में क्या होता है कि सर ये नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है ना वह नहीं बनता, क्योंकि सर इतना ज्यादा बड़ा एरिया नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ पे इंडियन पेनिनसुला आ गया ना, तो सर करंट को मूव होने के लिए फ्री स्पेस भी चाहिए, वह नहीं है, वह नहीं है भैया हमारे पास में। हेंस ये सारी चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। अब क्या होगा कि सर इस इक्वेटोरियल रीजन से गर्म पानी, गर्म जलधारा ऊपर की तरफ जाएगी। ये गल्फ स्ट्रीम है, अमेरिका के पास से होते हुए निकल रही है, यह गल्फ स्ट्रीम है, अमेरिका के पास से होते हुए चल रही है। अच्छा, यहां पे जो है यह नॉर्थ अटलांटिक स्ट्रीम के रूप में ऊपर की तरफ जाएगा गर्म पानी, यह ठंडा पानी ऊपर से आएगा लेब्राडोर करंट के फॉर्मेट में, यह आ, आ, अफ्रीका के पास से कैनरी करंट के फॉर्मेट में, यह नॉर्थ करंट के फॉर्मेट में, ठीक है ना। तो ये हो गया नॉर्थ अटलांटिक ओशन में। साउथ अटलांटिक ओशन में नीचे से ठंडा पानी फॉकलैंड करंट, यहां पे अफ्रीका के पास में बेंगुएला करंट, ये अगुलास करंट आपके पास में, फिर ऑस्ट्रेलिया के पास ठंडा पानी वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट, यहां पे गर्म पानी ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट होगा आपके पास में। इधर आ जाओ पेरू के पास में पेरुवियन करंट, ठंडा पानी नीचे से ऊपर जा रहा है। यहां पे आ, आ, कहीं न कहीं आपके पास में आ, आ, कैलिफोर्निया करंट है, ये ये क्या है आपके पास में, कैलिफोर्निया करंट होगा आपके पास में। गर्म पानी यहां से भी बेसिकली जो है पैसिफिक ओशन का ऊपर की तरफ जा रहा होता है। यहां पे आप आने की कोशिश करेंगे आपके पास में, तो यहां पे दो करंट मिलेंगे, एक ठंडा और ऊपर से आता हुआ ठंडा और नीचे से आता हुआ गर्म, जैसे ओयोशियो करंट और क्यूरोशियो करंट जापान के कोस्ट के पास में मिलेंगे, जापान के कोस्ट के पास में मिलेंगे। अतएव हमें भी यह पता होगा, बराबर। ये सारी चीजें याद रखना। चलो सर, ये पॉइंटर्स हैं, आप लोगों को याद रखते हुए चलना है किस तरीके से गल्फ स्ट्रीम, नॉर्थ अटलांटिक और यह नॉर्वेजियन रीजन तक गर्म पानी जाता है, है ना। और ग्रीनलैंड और लेब्राडोर करंट जो है यहाँ पे आपके पास में फिशिंग बैंक्स बनाते हैं। किस तरीके से अलास्का के आसपास में गर्म पानी पहुंचता है, कैलिफोर्निया कोल्ड करंट नीचे की तरफ आता है, पेरू के आसपास में कोल्ड करंट की अपवेलिंग होती है और बेनेगोला जो है यहाँ पे अपवेलिंग करता है, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे। तो क्या यहाँ पे डेजर्ट है, क्या यहाँ पे डेजर्ट है, क्या यहाँ पे भी डेजर्ट है? कमेंट करके बताओ, कमेंट करके बताओ, क्या यहां पे भी डेजर्ट है, क्या यहां पे भी डेजर्ट है? कमेंट करके बताओ। नेवाडा डेजर्ट, Atacama desert, Kalahari desert, Sahara desert, the great Australian desert, yes और नो? हाँ, सारे क्या है वेस्टर्न मार्जिन पे, सारे क्या है वेस्टर्न कोस्ट पे, वेस्टर्न कोस्ट पे, वेस्टर्न कोस्ट, वेस्टर्न कोस्ट, और वह रीजन जहाँ कोल्ड करंट है। अमित, कीर्ति, यूके, अंजलि, सभी लोग सुनो, क्या यहाँ पे सब जगह पे डेजर्ट्स है वर्ल्ड मैप में उठा करके देखोगे, हैं? अच्छा क्यों बना ये? एक तो हमने कहा था कि सर यह बेसिकली वही रीजन है, याद करो हॉर्स लैटिट्यूड, याद करो हॉर्स लैटिट्यूड, याद करो हॉर्स लैटिट्यूड, याद करो हॉर्स लैटिट्यूड, हम्म, 25 से 30 डिग्री के आसपास में, हाँ, पवनें चल ही नहीं रही है, और चल भी रही है तो हाई प्रेशर है, हाई प्रेशर ठंडा क्षेत्र, ऊपर से ठंडा करंट, क्या यहाँ बारिश की सिचुएशन होगी? नहीं होगी गुरु। और जब फाइटोप्लैंक्टन क्या है ये मान के चल लो कि यह बेसिकली जो है आपके पास में छोटे-छोटे पेड़ पौधे टाइप में, पादप टाइप में होता है जो समुद्र में उगता है। ज्यादा न्यूट्रिएंट होने के कारण ज्यादा फाइटोप्लैंक्टन होगा, मछलियों को खाने के लिए ज्यादा मिलेगा, तो मछलियाँ ज्यादा ग्रो होगी उस एरिया में। अतएव यहाँ पे जहाँ भी आपके पास में ठंडा करंट गर्म करंट से मिलता है वहाँ पे ज्यादा न्यूट्रिएंट मिलेंगे, ज्यादा न्यूट्रिएंट के कारण ज्यादा फाइटोप्लैंक्टन, ज्यादा फाइटोप्लैंक्टन खाने को मिलेंगे तो मछलियाँ भी ज्यादा होगी, इसलिए वो फिशिंग बैंक्स होते हैं, इसलिए उनको मत्स्यन केंद्र भी कहा जाता है, है ना एलेक्स? ये पॉइंट क्लियर हो गया हमारे पास में। Peruvian, Benguela, West Australian, Canary और कैलिफोर्निया, यह पाँच जो है मुख्य आपके पास में क्या है, यह पाँच मुख्य आपके पास में अमित जी कोल्ड करंट से, और इन सभी के पास में देखो क्या है, हमेशा एरिड सिचुएशन, हमेशा कहीं न कहीं डेजर्ट्स यहाँ पे पाए जा रहे हैं आपके पास में, है ना। और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो है ऑब्वियसली हर एक चीज राइट में बेंड कर रही है, हर एक चीज राइट में बेंड कर रही है, तो यहाँ पे क्लॉकवाइज जो है इक्वेटोरियल करंट देखेगा। और सदर्न हेमिस्फीयर में जितने भी करंट्स हैं वो लगभग आपको एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट करते हुए दिखेंगे। देखने की कोशिश करो, clockwise current, anti clockwise current, clockwise current, anti clockwise current, हाँ या ना हर्षिता, एलेक्स, सही है? हाँ, ये पॉइंटर भी क्या मैं लिख सकता हूँ सर? इजीली मैं इस पॉइंटर को भी समझ सकता हूँ और समझा भी सकता हूँ। ओके गुरु, ये समझ में आया। अब हम बात करते हैं नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट और काउंटर इक्वेटोरियल करंट्स की, कि सर नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट और साउथ इक्वेटोरियल करंट दो तो लगते हैं सर, इक्वेटर के नॉर्थ में पश्चिम से पूर्व की तरफ लगेंगे, है ना, नॉर्थ और साउथ में भी पश्चिम से पूर्व से पश्चिम की तरफ लगेंगे सर। दोनों ही बेसिकली क्या है आपके पास में ये करंट होंगे, उत्तरी विषुवत धारा और दक्षिणी विषुवत धारा होगी, और दोनों ही इक्वेटर पे है, दोनों ही राजू इक्वेटर पे है विकास, अतएव दोनों ही क्या है गर्म होंगे आपके पास में। और दोनों ही बेसिकली क्या है, ये बेसिकली हमने कहा कि सर पूर्व से आ रहे हैं, पूर्व से क्यों आ रहे हैं याद करो ट्रेड विंड्स, भैया कविता जी, अंजलि जी याद करो क्या है आपकी ट्रेड विंड, सर हाई से लो प्रेशर की तरफ आ रही है हवाएँ, ऐसे आ रही है पर वो राइट में घूम जा रही है, तो हवाएँ पूर्व से आती हुई प्रतीत होती है, हवाएँ पूर्व से आती हुई प्रतीत होती है। अतएव यहाँ पे बेसिकली ईस्ट से, ईस्ट से वेस्ट की तरफ आती हुई जलधारा भी प्रतीत होगी। अच्छा यहाँ पे जलधाराएँ क्यों, क्यों है जलधाराएँ? कारण हवा का ड्रैग, हवाएं लगातार ड्रैग कर रही है और कहीं ना कहीं सैलिनिटी भी रीजन रहता है, है ना। टेम्परेचर, विंड्स, सैलिनिटी, ये सब मिलकर के तो यहाँ पे कम से कम आपके पास में ओशनिक करंट्स का फैक्ट्स है, वो सारी चीजें बना दी है आपके पास में, राइट। तो इन पॉइंट्स को हमने यहाँ पे सुनिश्चित किया, गर्म जल धाराएं क्या है और ईस्टर्लीज क्या है वो भी समझा। तो यह करंट जो है तभी बनते हैं ईस्टर्लीज के कारण आपके पास में। तो पूर्व से आती हुई ईस्टर्लीज पूर्वा पवनों के साथ साथ में यह भी पूर्व से पश्चिम की तरफ, ईस्ट से वेस्ट की तरफ जो है यहाँ पे करंट चलते हैं। ये गर्म जल धाराएं हैं जो पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली है और ये धाराएं अन्य गर्म धाराओं का निर्माण करती है। मतलब लिटरली इस डायग्राम में, इस डायग्राम में जो आप देख रहे हैं ना बच्चा, कि जितनी भी जो बाकी की गर्म जल धाराएं हैं ना, उन सबका निर्माण कौन कर रहा है? ये इक्वेटोरियल करंट, नॉर्थ और साउथ इक्वेटोरियल करंट ही कहीं ना कहीं पोल्स की तरफ जा रहा है और यही पानी आगे जाकर के कहीं हम लोगों ने इसको पैसिफिक करंट बोल दिया, कहीं अटलांटिक ड्रिफ्ट बोल दिया, कहीं आपके पास में इसको जो है दूसरा नाम दे दिया, जैसे साउथ इंडियन है आपके पास में, साउथ पैसिफिक है, etcetera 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 etcetera, right. So ये धारा अन्य गर्म जल धाराओं का निर्माण करती है। फिर क्या है? काउंटर इक्वेटोरियल करंट। के सर जो इक्वेटोरियल करंट पूर्व से पश्चिम की तरफ लग रहा है गुरु, जो यहां पे साउथ में भी पूर्व से पश्चिम की तरफ लग रहा है, पर आपके पास में इसके ठीक विपरीत दिशा में काउंटर इक्वेटोरियल करंट लगता है कि सर पृथ्वी जिस दिशा में घूम रही है उस दिशा में, है ना, पश्चिम से पूर्व की तरफ लगता है। यह क्यों? तो यहां पे यह होता है गर्म जल धाराओं के अभिसरण के कारण। तो कई बार यह प्रश्न पूछा गया है कि सर इक्वेटोरियल करंट चल रहा है नॉर्थ और साउथ हेमिस्फीयर में, थम्स अप, ओके गुरु, बट यहां पे इसके काउंटर में भी क्यों चल रहा है? क्यों यहां पे जो है प्रतिविषुवतीय धारा चलती है, काउंटर इक्वेटोरियल करंट चलता है? तो कारण क्या है सर आपके पास में? जब ये दोनों कन्वर्ज कर जाते हैं, जब ये दोनों मिल जाते हैं, तो मिल, देखो पानी को क्या करो, पूल देखा है, अब ऐसे सोचो ओशन एक पूल है, श्रुति, अंशु, महावीर, विकास, ये सोचो ओशन एक पूल है, आप क्या करो पानी को धक्का दो दीवार की तरफ, पानी क्या करेगा, पानी क्या करेगा आपके पास में, पानी जो है आपके पास में हिंडोले खाएगा। एक बार आपने धक्का दिया पूल के अंदर पानी को दीवार की तरफ, दीवार पे धक्का खा के पानी कहां आया? समझ में आया? सर मुझे यूजीसी नेट का बैच ज्वाइन करने के लिए कुछ इंफॉर्मेशन लेनी है, कैसे कांटेक्ट करूं, है ना? तो आप टेलीग्राम पे लिखिए J J sir PW, J J sir PW और टेक्स्ट कर दिए, ये ये डाउट है, हम उसमें आपको कैसे मदद कर पाएंगे बताएंगे, है ना। सर बहुत रात हो गई है, लाइब्रेरी से ये जा रहे रूम पे, आप बता दीजिएगा कितनी देर में क्लास चलेगी। आधा घंटा, 20 मिनट, 25 मिनट, 10 मिनट, 5 सेकंड ज्यादा से ज्यादा, है ना। चलो पेशेंस बनाए रखो और पढ़ो। तो यह पानी इधर से इधर आया, हिंडोले खाया, पर कुछ पानी इधर कहीं ना कहीं टकरा के वापस भी तो जाएगा, हाँ या ना? इसको डायग्राम में देखो बच्चा, देखो यहां पे north equatorial south equatorial current टकरा के कुछ पानी तो वापस जाएगा, टकरा के कुछ तो काउंटर में वापस जाएगा, टकरा के कुछ तो काउंटर में वापस जाएगा। तो यह है क्या, जैसे ही पानी वहाँ पे टकराया वापस कुछ तो आएगा, है ना। तो क्योंकि पानी कन्वर्ज हो रहा है, दोनों के दोनों नॉर्थ और साउथ इक्वेटोरियल करंट कन्वर्ज हो रहे हैं और वो मिलके टकरा के वापस भी तो आ रहा है, तो वो काउंटर इक्वेटोरियल करंट हो गया। और इक्वेटोरियल करंट क्यों? पूर्वा पवनों के कारण। काउंटर इक्वेटोरियल करंट क्यों? पृथ्वी के घूर्णन की दिशा में पश्चिम से पूर्व की तरफ। रीजन बताया गुरु हमने, convergence of these, these oceanic current. Sir इनके कन्वर्जेंस के कारण, इनके कन्वर्जेंस के कारण, गर्म धाराओं के अभिसरण के कारण। चलो sir, so current is form due to the convergence of the warm current. और जो करंट है आपके पास में, यह धारा पश्चिम से पूर्व की तरफ बहती है, एनईसी और एसईसी द्वारा लगाए गए गए गर्म जल को पूर्व की ओर ले जाती हैं, right. It carries the warm water by the NEC and the SEC toward the east. It is a warm current. ये भी गर्म होगा क्योंकि इक्वेटर पे हर करंट क्या होता है? वार्म होता है। सर ये क्या है, सारे वार्म हैं तो इक्वेटर पे तो सारे वार्म ही होंगे, गर्म ही होंगे। सर UPPSC की सारी प्रिपरेशन यूट्यूब पर ही करवाएँगे या बैच ज्वाइन करना होगा? सर ये क्रैश कोर्स है, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं टिप ऑफ आइसबर्ग है, है ना, टिप ऑफ आइसबर्ग है, पर इसमें भी इतनी क्वालिटी है तो सोचो अगर आप बैच में आओगे तो वारे ही न्यारे हैं, है ना। तो हमारी तरफ से यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं कि लगातार आपको आठ घंटे से पढ़ा रहे हैं, दोपहर को दो बज गए, रात की दस बज गई है, अभी इसी जगह पे हिले भी नहीं है, है ना, ना ही खाना और एक पानी, एक बोतल पानी और दो डोलों के साथ में आपकी क्लास ली गई है, <laughs> है ना। I am having fever but still आप लोगों की गुणवत्ता में, टीचिंग गुणवत्ता में कोई कमी नहीं आई है। तो आप लोग भी सुनिश्चित करें कि बेस्ट एफर्ट्स देने की कोशिश करेंगे आज की क्लास में। तो सारे विषुवत रेखा के आसपास में, गर्म पानी के आसपास में करंट्स गर्म ही होने वाले हैं दोस्तों। और यहाँ पे अब हम बात करेंगे वेस्ट विंड ड्रिफ्ट, पश्चिमी पवन प्रवाह क्या होता है। यह एक ठंडी धारा का निर्माण पछुआ पवनों के कारण होता है। तो यह वेस्ट विंड ड्रिफ्ट क्या होता है? कोल्ड करंट होता है, वेस्टर्लीज के द्वारा फॉर्म होता है, जो ऊपर की तरफ जा रही है ना, वेस्टर्लीज ध्रुवों से नीचे की तरफ। यह धाराएँ दक्षिणी गोलार्ध में पाई जाती हैं। These currents are found in the southern hemisphere. और ये कोल्ड करंट को फॉर्म करती हैं। Cold current forms other cold current, है ना। यह, यह धारा अन्य ठंडी धाराओं का निर्माण करती है। तो कौन कौन सी है आपके पास में? ये ठंडी धाराएँ विभिन्न महाद्वीपों में मरुस्थलों का निर्माण करती है। याद करो, Peruvian current, Falkland current, Benguela current, West Australian current. क्या ऑलरेडी बता चुका हूं, पेरुवियन करंट क्या करेगा साउथ अमेरिका में? भैया साउथ अमेरिका में क्या करेगा? ये अटकामा डेजर्ट बना दिया, क्योंकि कोल्ड करंट, ठंडा करंट बारिश नहीं करवाएगा, शुष्क एरिड सिचुएशन होगी और धीरे धीरे डेजर्ट बन जाएगा वहाँ पे। Falkland current Patagonia again south के अंदर ही, ठीक है ना, South America. Benguela current again आपके पास में कालाहारी नामिब डेजर्ट जो हम आप देखने पाएँगे अफ्रीका के अंतर्गत। यहाँ पे वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट आप देखेंगे तो ये पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया जलधारा विक्टोरिया और ग्रेट सैंडी डेजर्ट जो है वो फॉर्म करती है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। क्या ये पॉइंटर्स क्लियर हो रहे हैं? Are these pointers clear enough for all of you? तो यहाँ पे जो गल्फ है, the current of the Atlantic Ocean, इनकी बात की जा रही है। सर अटलांटिक ओशन में क्या गल्फ स्ट्रीम होती है? इक्वेटर से आसपास से निकलती है और नॉर्थ पोल की तरफ जाती है, मतलब गर्म धारा है आपके पास में, ये नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट के कारण बनती है। This is formed because of the north equatorial current, इसको भी हम लोग याद रख सकते हैं, है ना। और यह गर्म जा रहा है उत्तरी अमेरिका से पूर्वी तट पर वर्षा करवाती है। याद करने की कोशिश करो, जब भी कोई गर्म जल धारा होगी वह आसपास के एरिया को भी गर्म करेगी, हवा को गर्म करेगी, और गर्म हवा आर्द्रता को बढ़ाएगी, आर्द्रता की कैपेसिटी बढ़ेगी, उसमें मॉइस्चर ज्यादा होगा, और वो मॉइस्चर ज्यादा लिए हुए हैं। अब वही हवाएं जब कॉन्टिनेंट की तरफ जाएगी, जिन हवाओं में मॉइस्चर है, वाटर है, एच टू ओ है, वाटर वेपर है, क्या करवाएगी? बारिश करवाएगी, है ना। तो यहाँ पे हॉट करंट जो है वह क्या कराएगा? रेनफॉल कराएगा आपके पास में नॉर्थ अमेरिका के कोस्ट के ऊपर। और यह करंट जो है आपके पास में लैब्राडोर करंट से मिलेगा, ऊपर से आते हुए ठंडे करंट से, पोलर रीजन से आते हुए से, और वहाँ पे क्या बनाएगा आपके पास में? ग्रैंड फिशिंग बैंक बनाया जाएगा, जो कि आपके पास में फॉकलैंड आइलैंड कनाडा के पास में, और वहाँ पे क्या होगा? मत्स्य पालन होगा, है ना। सर बैच कब तक ज्वाइन कर सकते हैं, लास्ट डेट कब तक है सर? नीचे दिए गए नंबर्स पे आप लोग टेस्ट कर सकते हैं, है ना, वहाँ पे सारा कुछ मिल जाएगा आपको, क्योंकि यहाँ पे हम लोग कोई भी बैच प्रमोशन नहीं कर रहे, यहाँ पे आपको पूरे ईमानदारी की और सेल्फलेस भावना से पढ़ाया जा रहा है, दैट्स इट। आप ज्वाइन नहीं भी करेंगे तब भी हमारे लिए आप उतने ही अमूल्य है, और तब भी आपका सिलेक्शन हमारे लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है, है ना। तो आप चाहते हैं मेंटोरशिप तो आप जरूर ज्वाइन करें, पर हम यूट्यूब के ऊपर कोई भी बैच प्रमोशन नहीं कर रहे। यह सतत, कंसिस्टेंट और एक ऑनेस्ट एफर्ट है आपकी अंडरस्टैंडिंग सब्जेक्ट के लिए बढ़ाने के लिए, है ना। चलिए दोस्तों आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। Due to which Grand Bank जो है वो फिशिंग सेंटर्स बनता है कि सर ऊपर से आता हुआ कोल्ड करंट, ऊपर से आता हुआ कोल्ड करंट और नीचे से आता हुआ हॉट करंट मिलते हैं, तो यहाँ फिशिंग सेंटर बनता है। गल्फ स्ट्रीम पछुआ पवनों के प्रभाव से आ जाती हैं और पश्चिम से पूर्व की ओर बहने लगती हैं, और यहाँ से नॉर्थ अटलांटिक धारा का निर्माण होता है। तो वही गल्फ स्ट्रीम आगे जाकर के नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट बनाती है, वही नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट बनाती हैं। हायर लैटिट्यूड मतलब यूरोप में जाकर के गल्फ स्ट्रीम क्या करती हैं आपके पास में वेस्टर्लीज के अंडर में आती हैं, और वह जो है वेस्टवर्ड फ्लो होना शुरू कर जाती हैं towards the east, which leads to the formation of the North Atlantic drift. और वार्म वाटर जो है गल्फ स्ट्रीम के अंतर्गत बेसिकली यूरोप तक जाता है और वहाँ पे वार्म ब्लैंकेट बना देता है। It is called the warm blanket of the Europe. तो एक बार प्रश्न पूछा गया कि क्या है वार्म ब्लैंकेट, कि सर ये कुछ नहीं है, ये वही गल्फ स्ट्रीम है जो आगे जाकर के बेसिकली नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट बन चुका है। यूरोप में जाकर के बेसिकली क्या कराता है, वहाँ के जमे हुए बंदरगाहों को आसपास की बर्फ पिघला देता है और आसपास के एरिया में गर्मी कर देता है। जो ठिठुरन माइनस में टेम्परेचर था उसको कहीं ना कहीं सुहावना प्लेजेंट कर देता है वापस से। तो यह वार्म वाटर है गल्फ स्ट्रीम के अंदर, इसको बेसिकली क्या बोला गया है आपके पास में, बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से warm blanket of the Europe भी कहा गया, इसे यूरोप का गर्म कंबल भी कहा गया, यूरोप का गर्म कंबल कहा गया। किसको? नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट को। किसको कहा गया है? N A D, North Atlantic drift को कहा गया है। चलो भैया ये पॉइंट क्लियर हुआ। फिर नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट जो गर्म धारा का निर्माण पछुआ पवनों के कारण, वेस्टर्लीज के कारण होता है, तो यह वेस्ट से ईस्ट की तरफ जाते हैं। यह धारा यूरोप में पश्चिमी तट पर जाकर टकराती हैं, दो शाखाओं में विभाजित हो जाती हैं, ठीक है ना। इसकी एक धारा नॉर्वे की तरफ जाती है तो नॉर्वेजियन करंट कहलाती है, जबकि दक्षिणी शाखा कैनरी की तरफ नीचे की तरफ जाती है आपके पास में और कैनरी करंट कहलाती है। नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट और नॉर्वेजियन करंट दोनों गर्म जलधारा है, ऊपर की तरफ जा रही है। इक्वेटर का गर्म पानी पोल्स की तरफ जा रहा है, है ना, और यूरोप के बंदरगाहों पर वर्ष भर इनको खुला रखती है। अगर ये नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट ना हो, अगर ये गर्म पानी वहां ना पहुंचे, तो बेसिकली क्या होगा, पूरे के पूरे पोल, पूरे के पूरे पोल्स, जितने पोर्ट्स हैं, बंदरगाह हैं, वो सब जमे रहेंगे। तो क्या कोई नौकाएं, कोई शिप्स जा पाएगी, कोई डॉकिंग होगी? नहीं होगी। सर बैच में बहुत मजा आती है, जबरदस्त टीचर के साथ बेस्ट क्लासेस है। Yes yes yes, it is there, best of the team. Yes. तो आपके पास में कैनरी करंट क्या है, कैनरी जो है वो नीचे आएगा कि sir north Atlantic drift Europe से टकराया, दो भाग में टूटा, नॉर्वेजियन करंट ऊपर गया और, और फिर आपके पास में कैनरी करंट नीचे आया। कैनरी करंट में क्या है, ऊपर का ठंडा पानी नीचे आएगा, तो कैनरी करंट कोल्ड करंट है, शीत करंट है, और इसके कारण क्या होगा, जो ईस्टर्लीज डिस्प्लेस हो जाएगी आपके पास में region, easterlies displace the warm water and upwelling of the cold water takes place, है ना। और इस रीजन में क्या होगा आपके पास में, यह Sahara desert, due to this cold current Sahara desert is form. तो सहारा डेजर्ट किस कारण बना, कैनरी करंट। कैनरी करंट कैसा है कविता, कोल्ड करंट है। कैसा है राजू, कोल्ड करंट है। सरगोसा सी, सरगोसा सागर के बारे में पता होना चाहिए आपको। यहां पे सैलिनिटी बहुत बढ़ जाती है, सरगोसम एल्गी पैदा होने लग जाता है और बिना तट वाला सागर यहां पे जो है कोस्टलेस सी भी इसको कहा जाता है। सरगोसा सी है क्या? अगर मैं देखने की कोशिश करूं कि सर यहां से इक्वेटोरियल करंट है, यहां से जो है गल्फ स्ट्रीम है, यहां से जो है आपके पास में नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट है, यहां से कैनरी करंट है और यहां से वापस जो है यहां पे कैनरी करंट इसके अंदर मिल गया। तो लगातार यहां पे क्लॉकवाइज सर्कुलेशन देखने को मिल रहा है। यस सर विकास, बिल्कुल देखने को मिल रहा है। पर बीच में क्या है सर, आसपास का, किनारों के आसपास का, तट के आसपास का तो पानी जो है मिक्स हो रहा है, पर क्या यहां पे जो सैलिनिटी है ओशन की, वो बीच में कहीं पानी जो है उसमें कोई मूवमेंट नहीं है, देयर इज नो मूवमेंट। यह पानी पूरा का पूरा क्या है, ये जो सी है, ये सरगोसा जो है आपके पास, इसमें बीच में क्या हो जाता है, इतनी सैलिनिटी बढ़ गई, इनरे मिनरल्स बढ़ गए इसके अंदर, लवणता, और इसके अंदर पाए जाने वाले जो मिनरल्स है वो इतने बढ़ चुके हैं कि अब इसमें एल्गी बढ़ने लगी और एल्गी इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि सैकड़ों मीलों के अंतर्गत बेसिकली जो है चारों तरफ जो है सरगोसम एल्गी पाई जाती है। और इस सरगोसम एल्गी के अंदर बेसिकली क्या पाया जाएगा, ऐसा लगेगा कि सर ये चारों तरफ फैल चुकी है, पूरे समुद्र में फैल चुकी है। और इस पूरे बीच वाले सागर को हम सरगोसा सी कहते हैं। सरगोसम नाम की शैवाल यहां फैल चुकी होती है, तो बिना तट वाला सागर कहते हैं। तो UPPSC ने एक साल प्रश्न पूछा, कोस्टलेस सी किसे कहते हैं? सरगोसा सी, है ना। आप उठा के देखो अटलांटिक ओशन में, आप उठा के देखो अटलांटिक ओशन में आपको वहां पे सरगोसा सी मिलने वाला है दोस्तों, आपको वहां पे भी सरगोसा सी मिलने वाला है दोस्तों। सो यहां पे gyral system is found in the North Atlantic Ocean, इसको सरगोसा सी कहते हैं। ये गायरल होगा, मतलब उत्तरी अटलांटिक सागर में पाए जाने वाले भंवर तंत्र को, क्या एक भंवर तंत्र ही हो गया कि सर पानी गोल गोल घूम रहा है, भंवर में घूम रहा है और बीच में बेसिकली क्या है, सॉल्ट रुक गया है, है ना, सॉल्टी पानी रुक गया है, लवण बढ़ गए, मिनरल्स बढ़ गए, मिनरल्स बढ़ गए तो एल्गी को अच्छे खासे क्या मिल गए, मिनरल मिल गए, एल्गी को खाने को कुछ मिल गया, एल्गी बहुत ज्यादा फैल गया और ज्यादा फैल गया। और सैलिनिटी बढ़ने के कारण, यहां पे प्रॉपर वाटर की मिक्सिंग नहीं होने के कारण, एक भंवर के बीच में जो है लवणता बढ़ने के कारण सरगोसम एल्गी बढ़ जाता है, सरगोसा सी कहलाता है। कोस्टलेस सी, यहां पे बिना तट वाला सागर इसी को ही कहते हैं, है ना। तो सरगोसा सी क्या है पता होना चाहिए। इस सागर का जल अटलांटिक महासागर के जल में मिश्रित नहीं होता है, बस ये इसी एरिया में है और इसी एरिया में बहुत खारा पानी है, बहुत ही ज्यादा खारा पानी इकट्ठा हो जाता है। इस सागर में लवणता ज्यादा पाई जाती है, देर इज कोस्टलेस ओशियन, और इस सागर में सरगोसम शैवाल का निर्माण होता है, अतः यहां नौकायन अवरोध होता है। कोई नौका गई, उसका कहीं न कहीं रोटर होगा, ब्लेड होगा, वह उसमें शैवाल अटक जाएगी, बस वही फंस गया, बाहर ही नहीं निकल पाएगा, उसको खींच के वापस कोई न कोई बाहर निकालेगा सर आपके पास में। तो सरगोसम शैवाल का निर्माण होता है, अतः यहाँ नौकायन में अवरोध पैदा होता है। फिर हम बात में पढ़ते हैं ब्राजील के आसपास। अब हम कहां पे आ गए, एटलांटिक ओशन में ही है विकास, एलेक्स, हम कहां हैं, एटलांटिक ओशन में, पर अब नीचे आ जाओ ब्राजील के पास में। तो यहां पे बढ़े गए ब्राजीलियन करंट, ब्राजील धारा, है ना। यहां पे ऑब्वियसली इक्वेटर से नीचे की तरफ यह धारा बह रही है, तो गर्म जल धारा होगी आपके पास में। इसका निर्माण जो है साउथ इक्वेटोरियल करंट के कारण होता है, और यह करंट जो है वह साउथ इक्वेटोरियल करंट से तो बन ही रहा है, दक्षिण अमेरिका, साउथ अमेरिका के ईस्टर्न कोस्ट के पास यह वर्षा कराएगा। गर्म जल धारा हमेशा आसपास की वायु को गर्म करेगी, वायु का तापमान बढ़ते ही उसकी आर्द्रता ग्राही क्षमता, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी। पानी जो है, हवा जो है वो समुद्र के ऊपर से पानी मॉइस्चर को उठा करके कहां पे, तट पे, ब्राजील पे वर्षा कराएगी। The current causes rainfall in the eastern coast of South America. और यहां पे फिर हम फाकलैंड करंट की बात करते हैं।
याद करो नीचे से एंटार्क्टिका के पास में से बेसिकली एक ठंडी जलधारा जो है साउथ अमेरिका की तरफ आती है, तो यह ठंडी जलधारा है, ध्रुव का पानी लेकर आ रही है। तो ठंडी जलधारा जहां पे भी बहेगी उसके पास में क्या है, एरिड सिचुएशन, कोई बारिश नहीं, शुष्कता, रेगिस्तान होगा। तो यह करंट कोल्ड करंट है जो कोल्ड डेजर्ट्स बनाएगा। तो यहां पे पेटागोनिया डेजर्ट देखो, पेटागोनिया डेजर्ट एटलस में देखो कहां मिलेगा आपको, उसी दक्षिण अमेरिका के फाकलैंड आइलैंड, फाकलैंड करंट के पास में। फाकलैंड आइलैंड क्यों? क्योंकि यहां पे फाकलैंड आइलैंड नाम का एक, अ, क्षेत्र भी है, एक द्वीप भी है यहां पे। फिर हम बेनेगोला, बेंगुएला धारा, बेंगोला करंट की बात करते हैं। अब हम कहां पे आ चुके हैं आपके पास में, इक्वेटोरियल रीजन से आप लोग थोड़ा सा नीचे आओ। यह एक तरह का कोल्ड करंट है, है ना, जो आपके पास में हॉट नामीब और कालाहारी डेजर्ट्स बनाता है अफ्रीका के अंदर। यह वही जलधारा है, ठंडी जलधारा, जो यहां पे कहां पे आ रही है, साउथ से, कोल्ड से इक्वेटर की तरफ जा रही है साउथ अटलांटिक के अंदर, है ना, इसको याद रख सकते हो। एगुलास करंट कहां है आपके पास में, साउथ इक्वेटोरियल करंट से बन रहा है आपके पास में। पहली बात अफ्रीका के साउथ ईस्ट में बेसिकली बन रहा है, मेडागास्कर के आसपास में। देखो मडागास्कर और अफ्रीका, साउथ जैसे दक्षिण अम-, दक्षिण अफ्रीका, साउथ अफ्रीका लिखा है ना, उसके आसपास में। तो दक्षिण पूर्वी तट पर वर्षा करवाता है आपके पास में यह, इसको याद रखना, क्योंकि यह गर्म जलधारा है, इक्वेटर से होते हुए गर्म पानी ला रही है, आसपास के एरिया को गर्म कर रही है, वायु गर्म हो रही है, मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी, मॉइस्चर लेकर के बारिश करवाएगी। Point clear, point clear sir and ma'am. चलिए, तो यहां पे वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट की भी हम लोग बात करें, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया धारा, तो ये ठंडी धारा है, ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम भाग में बहुत सारे मरुस्थलों का निर्माण करती है। ऑब्वियसली जहां भी ठंडी जल धारा आएगी, जिस भी एरिया में बहेगी, वहां पे क्या ठंडे मरुस्थलों का निर्माण करेगी। यहां पे ये पॉइंट क्लियर होना चाहिए आप सभी को। I hope this point is clear. फिर है हम लोग प्रशांत महासागर की बात करते हैं। जापान वाला एरिया देखो, नदन, नदन नॉर्थ उत्तरी प्रशांत के अंतर्गत, वहां पे क्यूरोशियो करंट देखने को मिलेगा आपको। यह कैसी जलधारा है आपके पास में, नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट से, इक्वेटर से पानी से जनरेट हो रही है, गर्म जलधारा होगी सर आपके पास में, ठीक है ना, एक नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट से जन्मी हुई गर्म जलधारा, वार्म करंट है सर। और इसी क्यूरोशियो में क्या हो रहा है आपके पास में, यह जापान के कोस्ट पे टकराती है और यहां पे क्या होती है, leads to the formation of the tsunami current. इसको सुनामी करंट भी कहा जाता है। सोमवती जी यह पूछा गया था और आपको यह बताना है। तो जापान के ईस्ट कोस्ट के पास क्यूरोशियो धारा जो है वह ठंडी है ना आपके पास में ओयोशियो धारा से मिलती है। यह क्यूरोशियो धारा क्या है, क्यूरोशियो धारा क्या है, गर्म है, और वह ऊपर से आने वाले इक्वेटर, अ, पोल से आने वाले, ध्रुव से आने वाले ठंडी जलधारा पैसिफिक में बहती है। ये भी ओयोशियो, बोलो मेरे साथ ओयोशियो, नीचे से आई इक्वेटर से क्यूरोशियो, ऊपर से आई ओयोशियो, और दोनों की दोनों टकराती हैं आपके पास में जापान के ईस्ट कोस्ट पे। अच्छा, जहां भी जल ठंडी और गर्म जलधारा टकराएगी, याद करो Grand Bank, Labrador current and North Atlantic drift, Gulf current के आसपास में, है ना, वहां पे क्या हुआ था आपके पास में? कोहरा, fog, fishing bank, phytoplankton. Yes, यहां पे भी वही चीज होगी, यहां पे भी फिशिंग बैंक्स बनने वाले हैं। मत्स्यन के लिए अनुकूल परिस्थितियां बनेगी आपके पास में, favourable condition for the fishing. और क्यूरोशियो करंट जो है वह पछुआ पवनों के कारण, वेस्टर्न पवनों के कारण जो है पश्चिम से पूर्व की ओर बहने लगती हैं और हाई लैटिट्यूड में Kuroshio starts flowing from the west to east under the influence of the westerlies. अब यहां पे जो है आपके पास में एनपीडी धारा का निर्माण होता है, which leads to the formation of the NPD current. NPD मतलब North Pacific drift, North Pacific drift यह आपके पास में उत्तरी अमेरिका पश्चिमी तट से टकराकर दो भागों में बढ़ जाती है। एक होती है आपके पास में अलास्का करंट, है ना, और, और यह अलास्का करंट गर्म धारा होती है, नीचे की तरफ आती है। फिर होती है कैलिफोर्निया करंट, ये ठंडी जल धारा है, ऊपर ध्रुव से नीचे की तरफ आती है। यहां पे अपवेलिंग होगी, ऑब्वियसली कैलिफोर्निया के पास में मोजावे डेजर्ट है, आपके पास में सोनोरन डेजर्ट है, ये हॉट डेजर्ट इसी ठंडी गर्म, ठंडी जलधारा के आसपास बनने वाला है। ठीक है, चलो भैया यह पॉइंटर भी आपके क्लियर हो गए। कैलिफोर्निया करंट कैसे बना यह भी क्लियर हो गया। फिर है ईस्ट ऑस्ट्रेलिया, हमारे ऑस्ट्रेलिया के, हमारे ऑस्ट्रेलिया के यहां पे ईस्ट के अंदर भी एक करंट बह रहा होता है और यह करंट जो है आपके पास में साउथ इक्वेटोरियल करंट से बहता है, है ना, इसी से जनरेटेड है, क्योंकि जीरो डिग्री इक्वेटर से आ रहा है, गर्म पानी होता है, तो गर्म जलधारा इसके अंदर रहने वाली है, गर्म जलधारा इसमें रहने वाली है। Peruvian current, Peruvian current basically क्या होगा कि सर यह साउथ का पानी, साउथ पोल का पानी ऊपर की तरफ लाएगा, कोल्ड करंट लेकर आएगा, ठंडी जलधारा लेकर आएगा। तो यहां पे यह बेसिकली क्या बनाएगा आपके पास में कि यह साउथ अमेरिका के अंदर अटाकामा डेजर्ट्स बनाएगा, अटाकामा डेजर्ट्स बनाएगा। जहां पे भी आपके पास में कोल्ड करंट, वहां वहां पे cold desert, cold current, cold deserts बनाने वाले। ठीक है भैया, <clears throat> चलो आज की यह क्लास कैसी लगी आपको मुझे जरूर बताएं कमेंट करके। लगातार हम लोगों ने लगभग आठ सवा आठ घंटे की आपकी ये क्लास के अंदर पूरी तन्मयता और ईमानदारी से शुरुआत से अंत तक समान एनर्जी को मेंटेन करते हुए एक प्रोफेशनल और एकेडमिक कोशिश की है कि आपकी इस UPPSC की जर्नी को हम और सरल बना पाए, आपको और सक्षम बना पाए और हमारी पीएससी टीम की तरफ से एक जेन्युइन कोशिश है कि आपका यह अटेम्प्ट बहुत ही अच्छे मार्क्स के साथ में सफलता की ओर जाए। इस थ्योरी के साथ साथ में आप काफी कॉन्सेप्ट और फैक्ट्स के साथ में क्लियर कर चुके हैं। इसकी पीडीएफ जो है कल मॉर्निंग तक या कल आफ्टरनून तक आपको टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल होगी, तो प्लीज अपना पेशेंस बनाए रखिएगा क्योंकि अभी रात के साढ़े दस बजे हैं, टीम को भी समय लगेगा, तो कम से कम चौबीस घंटे दीजिएगा। चौबीस घंटे में ये पीडीएफ भी अवेलेबल रहने वाली है। I hope आप लोग कमेंट सेक्शन में अपना व्यूज और अपना ओपिनियन जरूर दर्शाने वाले हैं और इस वीडियो को शेयर करके डेफिनेटली जरूरतमंद स्टूडेंट तक पहुंचाएं, ताकि जितना भी, और मैं बिल्कुल ऑनेस्टी से कह रहा हूं, कलम मेरे हाथ में है, इस वीडियो में मैंने तमाम उन कंसेप्ट्स को पढ़ाया है जिसको मैंने पेड बैच में भी पढ़ाया है। इसका क्या मतलब है कि सर हमारी तरफ से यूट्यूब पे और पेड में बिल्कुल वो डिफरेंस नहीं रखा जा रहा है कि सर यहां हम थोड़ा फ्री में पढ़ा रहे हैं तो थोड़ा सा, अ, घास काट दें या बेकार कंटेंट दे दें, नहीं, हमारी तरफ से वही आपके पास में एनर्जी लग रही है जो पेड में एनर्जी लग रही है, है ना। तो pw हमेशा आपके लिए कहता आया है कि जो कहीं नहीं मिलेगा वो बेस्ट कंटेंट यहां मिलेगा, जो कहीं भी पॉसिबल नहीं हुआ आपके लिए बेसिकली कंटेंट का बैरियर, लैंग्वेज का बैरियर, हिंदी इंग्लिश दोनों में बेस्ट कंटेंट आपको दिया जा रहा है। I hope आप लोग इस कंटेंट को एंजॉय कर पाए हैं, और अगर आप कर पाए हैं तो एक कमेंट के थ्रू जरूर बताएं कि क्या आप इस मेहनत को रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, और अगर कर रहे हैं तो दूसरों के साथ में भी जरूर शेयर करें। Thank you, जय हिंद, सर्वदा शक्तिशाली, गॉड ब्लेस यू ऑल। आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद एंड लव यू ऑल। जय।